Good morning everyone. चलिए आज लॉ की बात करें तो लॉ के अंदर हमारे दो पार्ट है, एक है कमर्शियल लॉ और एक और एथिक्स है। कमर्शियल लॉ 70 मार्क्स का है, जिसके अंदर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट है, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट है। तो ये तीन चीज हमारे को यहाँ पर कमर्शियल लॉ में मिलती है। सर आप फाइनल का कब दे रहे हो? फरवरी से। फाइनल का भी फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए हमें सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हम नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट करेंगे, उसके बाद हम सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट करेंगे, फिर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है नहीं। Negotiable instrument, sales of goods act, फिर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट। एथिक्स का मैं रिकॉर्डेड डालूंगा तो वो आप एथिक्स का देख लेंगे रिकॉर्डेड फॉर्म में। पैंतालीस मार्क के पच्चीस तीस मिनट की क्लास होगी, वो रिकॉर्डेड में देखेंगे एथिक्स का। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अपना नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, छोटे से स्टार्ट करते हैं, दस मार्क्स कवर करते हैं, फिर आगे बीस मार्क्स के लिए जाएंगे, ऐसे ऐसे करके करेंगे, कवर करेंगे। तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट पहले करेंगे, फिर उसके बाद सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट करेंगे, एंड then हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट पे चलेंगे। अभी आपको क्लियर दिख रहा है व्यू, ब्लर तो नहीं हो रहा? अब ज्यादा ठीक है। हाँ चलो आओ, ऑल क्लियर, ठीक है सर। स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितने हैं पहले। हमारे पास सत्ताईस, चालीस, फोर्टी फाइव है टोटल। आओ जल्दी जल्दी करते हैं। लॉ तो जल्दी जल्दी हो जाएगा, मैथ में तो सॉल्व करना पड़ता है, पर लॉ में सॉल्व नहीं करना पड़ता है, ये जल्दी हो जाएंगे, जल्दी से खत्म करते हैं। पेपर में यहीं से आएगा, मैं बता रहा हूं आपको। जो आज क्लास में आप पढ़ोगे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, जो एमसीक्यू मैं आज कराने वाला हूं स्टडी मैट के, sales of goods act, Indian contract, paper यहीं से आने वाला है, पेपर यहीं से आएगा। कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप अपने मॉक टेस्ट पेपर उठा के देख लीजिए जो इंस्टीट्यूट ने रिलीज करे हैं ट्वेंटी फाइव, वो भी उसके जितने भी क्वेश्चन है वो भी स्टडी मैट से ही है। तो ये कर लिया बहुत इनफ है, ये कर लिया सर इनफ है, उसके अलावा और कुछ आपको करने की नीड नहीं है।
चलो आओ स्टार्ट करा जाए। वही है पूरा स्टडी मैट है, स्टडी मैट ही कर लेते हैं ना, हमारा मेन फोकस स्टडी मैट था। मैंने आपको मैराथन में यही कहा था कि स्टडी मैट करवाएंगे मैराथन में। चलो सबसे पहले मैं अपने नोट्स भी खोल लेता हूँ, साथ के साथ आपको दिखाऊंगा भी कि नोट्स के अंदर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के नोट्स कहाँ हैं भाई, अब मिलेंगे नहीं, यही तो दिक्कत है। नेगोशिएबल ये रहा, ये रहा, ये रहा, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया भाई, मिल गया। किस्मत खुल गई मेरी सुबह सुबह। अरे सुबह की कहानी बताता हूँ आपको। सुबह मैं छः बजे उठा, रात को ना लेट नाइट मैंने लग दो बजे तक लग, लगातार रिकॉर्डिंग करी, क्योंकि इंटरमीडिएट की काफ़ी टाइम से रिकॉर्डिंग हो नहीं रही थी, बच्चे डिमांड करते सर क्लासेस चाहिए, तो दो बजे तक मैं रिकॉर्ड कर रहा था, तो फिर उसके बाद नींद आ गई। अब मैं सोया और सुबह उठा छः बजे, क्योंकि सुबह छः बजे का अलार्म लगता है और उठ से पहले पाँच मिनट पहले उठकर अलार्म बंद करने के लिए मुड़ जाता हूँ, और यही मतलब मैक्सिमम लोगों के साथ होता है। तो मैं सुबह उठा छः बजे और छः बजे उठकर पाँच मिनट पहले उठा, छः बजे से अलार्म बंद करा और मैंने कहा यार क्लास तो नौ बजे है, चलो कोई बात नहीं स्टार्ट करेंगे। छः बजे थोड़ा पाँच दस मिनट आधे घंटा और सोता हूँ, आधा घंटा सोकर अपना साढ़े छः सात बजे उठकर अपना नहा धोकर बढ़िया से फिर एक घंटा अपना प्रिपेयर करके क्लास स्टार्ट कर देंगे बढ़िया से। अब मैं आधा घंटा पहले मैं उठा छः बजे, मैंने सबसे पहले अलार्म बंद करा कि अलार्म बजे ना दिमाग खराब होता है सुबह सुबह, अलार्म बंद करके साइड में रख दिया और मैं सो गया। मैंने कहा यार आधे घंटा थोड़ी देर और सोता हूँ, पंद्रह बीस मिनट, फिर आराम से उठ के बढ़िया से, और मैं सोया और मैं उठा और मैंने देखा <laughs> ये तो साढ़े दस बज गए। वो ये मैंने कहा अभी तो सोया था मैं दस मिनट पहले, ये साढ़े दस कैसे हो गए भाई, अभी तो सोया हूं मैं, अभी उठा था पिछली बार, अभी तो साढ़े छह बज रहे थे दस मिनट पहले, <laughs> अभी दस मिनट पहले साढ़े दस कैसे हो गए। मतलब कंबल इतना गर्म होता है और भाई आपका नहीं उठने का मन करता, फिर भी हम मैं रोज मैं उठ जाता हूँ साढ़े छह बजे, क्योंकि कल ना लेट नाइट रिकॉर्डिंग करा था तो आंख दर्द करती है जब आप आ, पूरी बहुत ज़्यादा लाइट के अंदर रात के ना रात में लाइट के अंदर जब रिकॉर्डिंग करते हो ना आंखों में बहुत ज़्यादा वो पड़ता है प्रेशर। मैं साढ़े छः छः बजे उठा, हमने देखा दस मिनट बाद उठते हैं, दस पंद्रह मिनट लगाते हैं, और ये साढ़े दस हो गए यार। मैंने कहा तेरी, मैं तुरंत तुम्हें मैसेज करा, मैंने कहा यार अब ग्यारह गुड मॉर्निंग करके फिर मैंने गुड में मैसेज करा, मैंने कहा ग्यारह बजे करते स्टार्ट। मैं आधे घंटे में खाना खाया, नहाया धोया, तैयार होके सीधा आधे घंटे में यहाँ पर इतनी स्पीड से मैंने काम करा। मैंने कहा तेरी आज एक मग्गा पानी ही डाल देते हैं, देखी जाएगी।
मैंने कहा यार अभी दस मिनट पहले तो छह बज रहे थे, अभी दस मिनट पहले साढ़े दस कैसे हो गए? ये हुआ आज मेरे साथ। चलो यार कुछ भी होता रहता है, अब क्या करें यार। वैसे मैं उठ जाता हूँ रेगुलर बेसिस पर, बट आज ना, कल मैंने कहा ना जैसे रिकॉर्डिंग हुई तो आंख दर्द करने लग जाती है बहुत ज्यादा लाइट्स के अंदर। सबसे पहले मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूँ, ये मेरे नोट्स हैं, चाहिए होंगे तो DEEPAK CLASSES आप डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पर डाल रखे हैं मैंने। इन्हीं नोट्स के अंदर देखिए जो भी एमसीक्यू है वो नोट्स के अंदर से ही मिलेंगे आपको। हाँ, मैं आपको डेफिनेशन दिखाना चाह रहा था प्रोमिसरी नोट की। प्रोमिसरी नोट की जब हम डेफिनेशन को पढ़ते हैं तो क्या कहता है, a promissory note is instrument in a writing not being a bank note और currency note containing an unconditional undertaking. Promissory note के अंदर हम कहते हैं अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होता है। क्या होता है? अनकंडीशनल अंडरटेकिंग। देख रहे हो आप नोट्स के अंदर क्या है, unconditional undertaking. What is the meaning of undertaking? Means promise. Undertaking का मतलब क्या होता है? प्रॉमिस होता है। जब भी दोस्तों हम प्रोमिसरी नोट साइन करते हैं तो प्रॉमिस जो होना है वो कंडीशनल नहीं होना चाहिए, अनकंडीशनल होना चाहिए। तो प्रॉमिस को नाम दिया अंडरटेकिंग। तो अंडरटेकिंग का मतलब क्या होता है? प्रॉमिस होता है। और हम बात करें अगर बिल ऑफ एक्सचेंज की, तो बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर देखो बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है? अनकंडीशनल ऑर्डर। ये दोनों में फर्क है। जहां प्रोमिसरी नोट की बात करते हैं वहां अनकंडीशनल अंडरटेकिंग वर्ड का यूज किया जाता है और बिल ऑफ एक्सचेंज में ऑर्डर वर्ड का यूज किया जाता है। प्रोमिसरी नोट में अंडरटेकिंग का, बिल ऑफ एक्सचेंज में ऑर्डर का। अब बात करें कि प्रोमिसरी नोट के अंदर हमने कहा अनकंडीशनल अंडरटेकिंग है और बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर हमने क्या कहा? अनकंडीशनल ऑर्डर है। और इसी से हमारे दो एमसीक्यू खत्म होते हैं। An unconditional containing a promise note to pay a certain sum of money. Unconditional क्या था प्रोमिसरी नोट के अंदर? अंडरटेकिंग या order? Sir unconditional undertaking, unconditional undertaking तो था, कैसा था? कंडीशनल था या अनकंडीशनल था? सर अनकंडीशनल था। हो गया ना सॉल्व? कैसा था? अनकंडीशनल था। अब bill of exchange containing an unconditional order, क्या था? Unconditional order. B will be the right answer. हो रहे ना जल्दी जल्दी? अगर आपको डेफिनेशन पता है, पूरे एक एक एमसीक्यू स्टडी मैट से है, जो जो मैंने आपको पढ़ाया था क्लास के अंदर उसी से बिलोंग करेगा पूरा एमसीक्यू। चेक, चेक की बात करते हैं। चेक एक प्रोमिसरी नोट है, बिल ऑफ एक्सचेंज है, क्या है? तो चेक के बारे में मैंने लिखवाया था, नोट्स में आइए, चेक के बारे में देखिए, चेक में भी सारा लिखवा रखा है। Cheque is a bill of exchange. एक चेक क्या है? एक बिल ऑफ एक्सचेंज की तरह है। तो cheque is a bill of, notes is very important for law. Cheque is a bill of exchange. Cheque क्या है? एक तरीके का बिल ऑफ एक्सचेंज है।
कहता है the term negotiable instrument define, कौन सा सेक्शन में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट को डिफाइन करा गया है? आइए जरा, नोट्स में सब है, सब नोट्स है तो सब है। मैं आपको साथ साथ इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि ये नोट्स मैंने बनाए हैं स्टडी मैट से और स्टडी मैट से ही पेपर आता है। देखिए व्हाट इज नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट डिफाइन करा है section 13 of the act, define a negotiable instrument. Negotiable instrument को किस सेक्शन में डिफाइन करा गया है दोस्तों? सेक्शन 13 में डिफाइन करा गया है। आप मेरी बात मानिएगा एक बार, जिस दिन पेपर होगा ना उस दिन एक दिन पहले या उससे दो दिन पहले, जैसे अभी चल रहा है जो टाइम चल रहा है, खाली टाइम पर ना रट लो सारे एमसीक्यू रट लो इसके, नेगोशिएबल के, सेल्स ऑफ गुड्स के सारे रट लो। और मैं आपको लिख कर देता हूं 50 के 50 एमसीक्यू। जब आपको चीजें पता होती है ना तो उसके लिए आपको आधा घंटा नहीं चाहिए होता, एक घंटे का टाइम होता है लॉ का पेपर करने के लिए। आप ना 15 मिनट में सोल्व कर दोगे 50 के 50। अगर आपको पता होता है ना कि सारे आंसर का, इसका आंसर तो मुझे एकदम ही पता है, 15 मिनट में सोल्व हो जाएंगे वो। और फिर आएगा आपके अंदर कॉन्फिडेंस कि यार ये आया मजा मेरे को इस पेपर में करने में। चलो, the term negotiation section 14 of the negotiable instrument act 1881 refer. तो नेगोशिएशन का मतलब क्या होता है? नेगोशिएशन का मतलब क्या होता है दोस्तों? नेगोशिएशन का मतलब होता है ट्रांसफरेबल। नेगोशिएशन का मतलब होता है transferable of bill of exchange, promissory note या cheque to any person as to constitute person holder thereof. Negotiation का मतलब क्या होता है सर? ट्रांसफर। ट्रांसफर, जब भी हम बिल ऑफ एक्सचेंज को, प्रोमिसरी नोट या चेक को ट्रांसफर करते हैं किसी दूसरे पर्सन को, उसको नेगोशिएशन कहते हैं, नेगोशिएबल कहते हैं। ट्रांसफर को क्या कहते हैं? Negotiation. A will be the right answer. आगे, if an instrument may be constructed either as a promissory note, ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम प्रोमिसरी नोट भी कह सकते हैं और बिल ऑफ एक्सचेंज भी कह सकते हैं? एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट को हम एज अ प्रोमिसरी नोट भी ट्रीट कर सकते हैं और बिल ऑफ एक्सचेंज भी ट्रीट कर सकते हैं। When an instrument due to faulty drafting and interpreted either as a bill or note, जब भी कोई इंस्ट्रूमेंट ऐसा ड्राफ्ट हुआ है और वो फॉल्टी ड्राफ्ट हुआ है, जो दो इंटरप्रिटेशन दिख रहे हैं, या तो वो बिल दिख रहा है बिल ऑफ एक्सचेंज, या वो नोट दिख रहा है प्रोमिसरी नोट, इसको क्या कहते हैं? एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट। अगला, if a minor draw, endorse, deliver or negotiate an instrument, such instrument is bind all the party to the instrument including the minor, only the minor, not other party to the, all the party of the to the। अब आप कॉन्ट्रैक्ट पढ़कर आ चुके हो तो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमने क्या सीखा था कि माइनर को हम कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं एज अ बेनिफिशियरी पर्पस, फिर माइनर किसी भी लायबिलिटी के लिए लायबल नहीं होता। तो माइनर किसी भी लायबिलिटी के लिए लायबल नहीं होगा एक्सेप्ट माइनर, बाकी सारी पार्टी लायबल होगी, पर माइनर किसी भी चीज के लिए लायबल नहीं होता, सिर्फ बेनिफिशियरी के लिए होता है as per Indian contract act, right.
चलो आ जाओ। If a promissory note, the amount of money payable must be certain, may be certain or uncertain, is usually uncertain और none of this. Promissory note के अंदर जो अमाउंट होता है दोस्तों वो कैसा होना चाहिए सर? मस्ट बी सर्टेन। कैसा होना चाहिए? Must be certain. Sir कैसे पता चला आपको? डेफिनेशन, जिस बच्चे को डेफिनेशन याद है उसको सब पता है। प्रोमिसरी नोट की डेफिनेशन दिखाते हैं आपको फिर दोबारा से। A promissory note is an instrument in writing containing an unconditional undertaking signed by the maker to pay a certain, must be certain sum of money, है ना? Certain होना चाहिए, uncertain नहीं, certain होना चाहिए, must be certain, right? आगे बढ़ते हैं। A check is a crossed, एक चेक क्रॉस्ड है when it is bear across its face on the addition of the name of the banker either with or without word not negotiation। तो ऐसे चेक को क्या कहते हैं? ऐसे चेक को क्या कहते हैं? देखिए, जब भी आप कोई चेक, सुनिए ध्यान से, जब भी आप कोई चेक में ऐसे करके क्रॉस लगाते हैं और उसमें बैंक का नाम लिख देते हैं, बैंकर का नाम लिखते हैं विथ, जो भी बैंकर, बैंकर है उसका नाम लिख देते हैं, विथ बैंकर या विदाउट बैंकर ऐसे लिख देते हैं या विथ नेगोशिएशन लिख देते हैं। ऐसे चेक को क्या कहते हैं? स्पेशली ड्राफ्टेड चेक कहते हैं, स्पेसिफिक चेक कहते हैं। ऐसे को क्या कहते हैं? स्पेसिफिक। जनरल के अंदर तो सिर्फ सिंपल होता है, क्रॉसिंग कर दो बस। क्रॉसिंग के बाद अंदर उसमें जब कुछ लिखते हैं तो स्पेसिफिक चेक माना जाता है, स्पेशली, इसलिए वर्ड का स्पेशली लिया है। Under section 118 of the Negotiable Instrument Act 1881, it is pre-assumed until the contrary, contrary is proved that every transfer of negotiable instrument was after its maturity, before its maturity, at its maturity या none of this. देखिए ट्रांसफर, आप एक एक लॉजिक है, आप खुद समझिए, इससे सिंपल लॉजिक और क्या होगा आप मुझे बताइए। मैं क्या कह रहा हूं, मेरे पास एक बिल ऑफ एक्सचेंज है, ठीक है ना। अब मैं अपना बिल ऑफ एक्सचेंज आपको कब ट्रांसफर करूंगा? मैच्योरिटी डेट से पहले करूंगा ना। अगर वो बिल ऑफ एक्सचेंज मैच्योर हो चुका है तो फिर वो बिल ऑफ एक्सचेंज ट्रांसफरेबल कैसे होगा? वो बिल ऑफ एक्सचेंज तो खत्म हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास बीआर है और आपके पास बीपी है, आपने मुझे पेमेंट करनी है, ठीक है ना, और आपने पेमेंट, पेमेंट करनी है 10 दिन बाद। अब मैं जितना भी इस बिल ऑफ एक्सचेंज को कहीं पर ट्रांसफर करूंगा वो 10 दिन से पहले पहले करूंगा ना। जैसे ही आपने मुझे पेमेंट कर दी तो बिल ऑफ एक्सचेंज खत्म हो जाएगा ना सर। बिल ऑफ एक्सचेंज की पेमेंट कैसे हो, खत्म करने के बाद बिल ऑफ एक्सचेंज का कोई भी महत्व नहीं रहता। अगर आप अपने बिल ऑफ एक्सचेंज को ट्रांसफर, एंडोर्स, डिलीवर किसी को भी करना चाहते हैं, ट्रांसफर करना चाहते हैं, एंडोर्स करना चाहते हैं, तो वो बिफोर द मैच्योरिटी डेट होगा। तो वही कह रहा है कि भैया एक सेक्शन 118 आपको ये बताता है कि आप अपना बिल ऑफ एक्सचेंज को, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को कब ट्रांसफर कर सकते हैं। आप तब ट्रांसफर कर सकते हैं जब वो मैच्योरिटी ना हुआ हो, बिफोर द मैच्योरिटी ट्रांसफर कर सकते हैं। सिंपल है, बिफोर इट्स मैच्योरिटी, मैच्योरिटी से पहले आप उसको ट्रांसफर कर सकते हो। जैसी मैच्योरिटी हो जाएगी फिर कैसे ट्रांसफर होगा ये।
कौन सा इनमें से क्रॉस नहीं कर सकता चेक? फॉरेनर नहीं कर सकता, बाकी कर सकते हैं। मैंने आपको लास्ट में एक कौन सा समझाया था, who can cross the cheque. मैंने आपको लास्ट में कौन सा समझाया था, who can cross the cheque. कहां है वो? Who can cross the cheque, देख रहे हो, पढ़ाया था ना लास्ट में, who can cross the cheque. कौन चेक क्रॉस कर सकता है? Sir cheque is cross generally the holder, holder कर सकता है, specific holder and added the word not negotiable, holder कर सकता है। चेक इज क्रॉस बैंकर कर सकता है, या जिसको चेक दिया गया है वो पर्सन कर सकता है। मतलब मेरा चेक है तो मैं कर सकता हूं, मैंने आपको दिया है तो आप कर सकते हो, और आपने भी नहीं करा तो बैंकर कर सकता है। तो मैं कर सकता हूं जिसने चेक इशू करा, जिसको दिया गया चेक वो पर्सन भी चेक को क्रॉस कर सकता है अगर मैंने नहीं, मैं करना भूल गया तो सेफ्टी के लिए, और अगर आपने भी नहीं करा तो बैंक अपने हैंड से कर सकता है। तो who can cross the cheque, who can cross the cheque? Drawer, holder और बैंकर। ड्रॉअर तो मैं हो गया जिसने चेक इशू करा, होल्डर आप हो गए जिसको चेक दिया गया, और बैंकर जिससे आप पैसा लोगे। फॉरेनर नहीं कर सकता चेक को क्रॉस। चलिए सर, कुछ प्री एजम्पशन है हमारे स्टडी मैट के अंदर ना, अगर आप स्टडी मैट देखेंगे तो the pre assumption as to the date of the negotiable instrument under section 118 is that every negotiable instrument bearing a date was made और drawn prior to the date on such date may be on और prior to that date और नन ऑफ द अबव। क्या कह रहा है सेक्शन 18, क्या कहता है हमें? Every negotiable instrument bearing on a date was made और drawn, bearing a date was made और ड्रॉन। अच्छा ये क्या, ये सुनो मेरी बात पहले समझ तो लो, आंसर पहले दे देते हैं, सुन लो भाई क्या कह रहा है वो। वो ये कह रहा है कि जब भी आपको नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ड्रॉ करते हो, बनाते हो, तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में कौन सी डेट आएगी? जिस दिन आपने बनाया उस दिन की डेट आएगी या फिर कोई दूसरी डेट आएगी? सर जिस दिन हम बना रहे हैं, जिस दिन हम ड्रॉ कर रहे हैं उस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को, उस दिन की डेट आएगी ना नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, तो कौन सी डेट आएगी? ऑन सच डेट। ये कह रहा है। ये प्री एजम्पशन होती है। प्री एजम्पशन का मतलब है कुछ चीजें हमें पहले से अज्यूम करके चलनी होती है कि हाँ भाई जिस दिन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ उसी दिन की तो डेट डालूंगा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में। ऑब्वियस है कि जब मैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को ट्रांसफर करूंगा वो ड्यू डेट से, बिफोर मैच्योरिटी से पहले होना चाहिए। ये कुछ प्री एजम्पशन है जो हमें पहले से पता है। Where a cheque is cross generally the banker on whom it is drawn. जब कोई चेक जनरली क्रॉस होता है, जनरली मतलब क्रॉसिंग कर दी सीधी, तो the banker on whom it is drawn, जिस बैंकर को वो ड्रॉ करा, shall not be pay it otherwise that than to a banker, shall not be pay it otherwise than to the banker, और shall not be pay, shall not pay it is it to a banker और नन ऑफ द अबव। पहले तो आप इसका मतलब समझो। When a cheque is cross generally, जब आप कोई चेक क्रॉस करते हो जनरली द बैंकर, जो बैंकर है, on whom it is drawn, on whom it is drawn shall not pay it otherwise than to a banker. मतलब क्या है, देखिए मेरे पास चेक है, अभी चेक में मैंने क्रॉस कर दिया, क्रॉस करके मैंने यहां पर लिख दिया अकाउंट पे ही, ठीक है ना, या सीधा क्रॉस कराए। तो इस क्रॉसिंग का मतलब क्या होता है कि जो बंदा चेक इशू कर रहा है वो बैंक को ऑर्डर दे रहा है कि बैंक भैया ये चेक लेकर जो भी पर्सन आए ना उसको हाथ में पैसे मत देना, उसके अकाउंट में ट्रांसफर करना। और पैसा देगा कौन? सिर्फ बैंकर, और कोई नहीं दे सकता। और कौन देगा? सिर्फ बैंकर देगा, ठीक है। तो वो कह रहा है जब भी कोई चेक जनरली क्रॉस किया जाता है तो जो बैंकर है on whom it is drawn, जिस पर्सन को वो चेक ड्रॉ करा था, मैंने चेक ड्रॉ करा था आपको, तो आप हो गया on whom it is drawn, आपके ऊपर ड्रॉ करा आप। आप जब बैंक से पैसा लेने जाएंगे तो बैंक वाला ही, जो बैंकर है वो ही पे करेगा और कोई पे नहीं कर सकता। Shall not pay it otherwise, और किसी तरीके से पे होगा then to a banker, only banker will pay on your account, on in your account, account में ही पे करेगा वो और कहीं पर पे नहीं करेगा। Shall not pay it otherwise than to the holder, holder नहीं पे करेगा। कौन पे करना है? पे करने वाला होगा सर बैंकर, और दूसरा पर्सन पे नहीं कर सकता, सिर्फ बैंकर ही उस चेक की पेमेंट करेगा, वो भी अकाउंट में करेगा, आपको कैश नहीं देगा। तो A will be the right answer. The banker on whom it is, the banker on whom it is drawn shall not pay it otherwise than to a banker. हाँ ठीक है। The negotiable instrument act applicable whole of India. अब तो सर ये हो गया है कि होल ऑफ इंडिया है, इंक्लूडिंग एक्सेप्ट, ऐसा कुछ नहीं है एक्सेप्ट अगर हट गया, अब जो भी आएगा, चाहे वो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है, चाहे नेगोशिएबल है, चाहे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट है, अब सारे act whole of India applicable हो गए हैं। अब सारे act whole of India applicable हो गए हो। द नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट कब आया था बताओ? ये भी मैंने आपको नोट्स में लिखवा रखा है और मैंने कहा था कि याद करना जरूरी है, एमसीक्यू में पूछेगा आपसे। दिखा दूं नोट्स में मैंने आपको सारा लिखवाया है। नोट्स अगर आप देखते हैं तो नोट्स में मैंने, जब मैं आपको हिस्ट्री पढ़ा रहा था नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की, तो मैंने आपको बताया था कि negotiable instrument act came into force on 1 मार्च 1882 में आया था। कितना आया था? 1 मार्च 1882 में। ये लो, ठीक है सर।
The term negotiable instrument define in section, अब सेम दोबारा आ गया, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट को सेक्शन 13 में डिफाइन करा है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट को सेक्शन 13 में डिफाइन करा है। The undertaking containing a promissory note कैसा होना चाहिए, अनकंडीशनल, फिर दोबारा कॉपी कर दिया है, फिर दोबारा कॉपी करता है। Which of these is not a negotiable instrument as per the negotiable instrument act. Sir negotiable instrument act के तहत इनमें से कौन सा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं है? नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के तहत इनमें से देखो bill of exchange negotiable instrument होता है, प्रोमिसरी नोट नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है और चेक होता है। तो देखो ये हो गया प्रोमिसरी नोट, ये हो गया बिल ऑफ एक्सचेंज, ये हो गया चेक। तो इन तीनों को तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में डिफाइन करा गया है। और भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं पर जिनको डिफाइन नहीं करा पर होते हैं, जिनके ने-, अंदर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के फीचर्स होते हैं, जैसे कि शेयर सर्टिफिकेट, पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट द्वारा इनको डिफाइन नहीं करा। अदर ये ना क्या है, ये शेयर सर्टिफिकेट जो है या और अदर जो है वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के फीचर्स को मैच करते हैं, इसलिए इनको भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। पर एक्ट द्वारा सिर्फ तीन ही नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को डिफाइन करा गया है। तो हमारे केस के अंदर शेयर सर्टिफिकेट जो है दोस्तों उसको डिफाइन नहीं किया गया। शेयर सर्टिफिकेट नहीं पता क्या? अरे मैंने क्लास में बताया था बेवकूफ। शेयर सर्टिफिकेट का होता है जब भी आप किसी कंपनी के शेयर खरीदते हो तो वो आपको उसके बदले में कुछ एक डॉक्यूमेंट देता है जिसके अंदर लिखा होता है शेयर सर्टिफिकेट, वो होता है शेयर सर्टिफिकेट। और ये देखिए ये जो मुझसे पूछ रहा है ना ये कि क्या होता है शेयर सर्टिफिकेट, और मैंने गूगल पे भी दिखाया था तुम्हें शेयर सर्टिफिकेट करके दिखाया था इसमें मैंने क्लास के अंदर, भूल जाता है, भूल जाता है बेवकूफ, अब बता रखा है क्लास के अंदर। Dash is not a negotiable instrument as per the customer usage. हमने कहा था कि देखिए कस्टमर यूसेज के हिसाब से, मैंने आपको दिखाता हूं पहले कहां लिखवाया था मैंने कस्टमर यूसेज में, ये रहा। स्टेटस का मतलब होता है as per act, as per act मतलब एक्ट के अनुसार नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के, bill of exchange, promissory note, cheque. और कस्टमर यूसेज का मतलब क्या होता है, कस्टमर यूसेज का मतलब होता है लोगों द्वारा बनाया गया नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। लोगों ने कहा कि ये भी तो एक टाइप का नेगोशिएबल है, पर एक्ट ने डिफाइन नहीं करा, लोगों द्वारा चला आ रहा है कि हाँ ये इसको नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट मान लेते हैं। सर इसमें यहां पर through act speak only three type of negotiable instrument but it does not consider other kind of negotiable instrument form, but being a treated as negotiable instrument provide they have a characteristics of negotiable. जैसे कि मैं कह रहा हूं बहुत सारे ऐसे भी है जिसमें नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स ऐड ऑन हो रखे हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स मिलते हैं, मैच करते हैं, इसलिए लोगों ने उसको भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कह दिया गया है। इनको नेगोशिएबल बाय कस्टमर यूसेज कहा जाता है। पर एक्ट द्वारा तो तीन ही डिफाइन है, बिल ऑफ एक्सचेंज, प्रोमिसरी और चेक। इसके अलावा लोगों ने जिनको नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहा, और क्यों कहा, क्योंकि उसके कैरेक्टरिस्टिक्स नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के फीचर्स वहां मैच करते थे उसमें, इसलिए लोगों ने कहा, तो उसको कहते हैं कस्टमर यूसेज। ठीक है जी।
चलिए ये पढ़ाया। तो अब इसमें से कह रहा है इसमें से कौन सा कस्टमर यूसेज नहीं है, इसमें से कौन सा कस्टमर यूसेज नहीं है। चेक तो कस्टमर यूसेज नहीं है, cheque is not a negotiable instrument as per customer usage. Cheque नहीं है ना, चेक को तो एज पर स्टेटस कहा गया। देखो ना, आप चेक खोलो, इधर देखो cheque negotiable instrument as cheque को एज पर कस्टमर यूसेज नहीं कहा, चेक को एज पर स्टेचू का, जो कि एज पर एक्ट होता है। तो यहां पर हम कहेंगे कि cheque is not a negotiable instrument as per customer usage, as per statute है वो। ठीक है सर, चलो बहुत बढ़िया। An instrument is incomplete in an, अरे यार ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट जो इनकम्प्लीट होता है उस इंस्ट्रूमेंट को क्या कहते हैं बताओ? इनकोटेड इंस्ट्रूमेंट। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो इनकम्प्लीट होता है, जिसके अंदर अभी कुछ बातें अभी इनकम्प्लीट है, उसको इनकोटेड कहते हैं। और ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो किसी गलत ड्राफ्ट की वजह से, गलत बनाने की वजह से वो दो चीज इंटरप्रेट कर रहा है, बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी नोट, उसको एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। अब bill of exchange containing an unconditional order, order undertaking आता है, अंडरटेकिंग का मतलब होता है, याद रखना, अंडरटेकिंग का मतलब होता है प्रॉमिस, और वो प्रोमिसरी नोट में आएगा। यहां होता है unconditional order. Cheque is a bill of exchange, फिर आ गया cheque is a bill of exchange. A corporation can be party to a negotiable instrument. कौन कौन सी पार्टी, एक कॉर्पोरेशन क्या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की पार्टी बन सकती है? यस, दिखाता हूं मैं आपको, मैंने लिखवाया ये भी, जब मैंने आपको बताया था party to a negotiable instrument, एक कॉन्सेप्ट बढ़ाया था मैंने आपको क्लास में, ये रहा party to a negotiable instrument, नहीं, capacity to become a party of a negotiable instrument. कौन कौन सी पार्टी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के अंदर कैपेबल है कि वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इशू ड्राफ्ट कर सकती है? और यहां पर मैंने लिखवाया था कॉर्पोरेट, देखो आ रहा ना, कॉर्पोरेट भी क्या बचे, the corporate can be a party to a negotiable instrument. बस ये होना चाहिए उनके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में, कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा होना चाहिए कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इशू कर सकती है। A corporate can be to a party, can be a party to a negotiable instrument, yes yes. Authorization by it article of association, AOA, ये रहा authorization by its article of association. आ रहा है ना स्टडी मैट से, देख रहे हो आप, यही है फाउंडेशन में बस। और फाउंडेशन में क्या है, इंटर में भी स्टडी मैट से आता है, बच्चे पढ़ते नहीं है। भैया ग्रेस डे कितने दिन की होती है? तीन दिन की होती है। भाई चेक का सेक्शन कौन सा है? A cheque is an electronic form define in a negotiable instrument under section, बताओ चेक एक तरीके का इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है, तो इसको किस सेक्शन के तहत डिफाइन करा गया? सेक्शन सिक्स तो होता है चेक का, चेक का डेफिनेशन, चेक का सेक्शन सिक्स है, सेक्शन फोर है प्रोमिसरी नोट, सेक्शन फाइव है बिल ऑफ एक्सचेंज और सेक्शन सिक्स है चेक। सेक्शन सिक्स के एक्सप्लेनेशन वन ए में डिफाइन करा गया है cheque is an electronic form.
दोबारा सुनो, पहले प्रोमिसरी नोट आता है, फिर बिल ऑफ एक्सचेंज और फिर चेक। प्रोमिसरी नोट का सेक्शन 4 है, बिल ऑफ एक्सचेंज का सेक्शन 5 है, चेक का सेक्शन 6 है और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का सेक्शन 13 है। चेक के सेक्शन 6 में एक्सप्लेनेशन, सेक्शन 6 का एक्सप्लेनेशन 1A कहता है कि cheque is a negotiable instrument. Cheque एक तरीके का क्या है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। चेक एक तरह का क्या है दोस्त, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। आ जाइए, if a minor draw endorse deliver, अभी मैंने आपको बताया था कि भाई यही वाला केस कि ऑल पार्टी लाइबल होगी सिर्फ माइनर को छोड़कर। How many party can involve in a bill of exchange? Bill of exchange में तीन पार्टी होती है, ड्रॉ, ड्रॉई और पे। ठीक है सर। अब promissory note, bill of exchange, cheque drawn और made in India and made payable और अपॉन ड्रॉन और पर्सन रेसिडेंट इंडिया। एक चेक जो बनाया भी इंडिया में गया है और उसकी पेमेंट भी इंडिया में हो गई, उसको कहते हैं डोमेस्टिक इनलैंड इंस्ट्रूमेंट। डोमेस्टिक मतलब इनलैंड, इंडिया में जो बना हुआ है और इंडिया में ही हुई है तो इनलैंड। फॉरेन कब होगा? या तो इंडिया में बना हो बाहर पेमेंट हुई हो, बाहर बना हो इंडिया में पेमेंट हुई है, बाहर बना हो बाहर, मतलब बाहर का कहीं ना कहीं एक पॉइंट पर रोल आ रहा हो। या तो बनाया ड्रॉ और पेमेंट, इन दोनों में से अगर ये दोनों इंडिया में है तो फिर वो इनलैंड होगा, इन दोनों में से अगर एक भी बाहर है या दोनों बाहर है तो वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट माना जाएगा। If an instrument may be constructed either as a promissory note or bill of exchange, उसको क्या कहते हैं? Ambiguous. If an instrument may constructed either as a promissory note or bill of exchange, उसको क्या कहते हैं? 29 एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट कहते हैं ना, एन अनएम्बिगुअस की बोल रहा है। If an instrument, ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसको कंस्ट्रक्ट करा गया है, आइदर वो प्रोमिसरी नोट बन जाता है या फिर bill of exchange, it is an ambiguous instrument होगा ना, वो अनएम्बिगुअस क्यों बोल रखा है। आगे अगर हम द वर्ड नॉट नेगोशिएबल लगा दो, बच्चा मैंने आपको एक हाईलाइट करके बताया था, याद है आपको पॉइंट जब क्लास में पढ़ा रहा था कि अगर आप क्रॉसिंग करते टाइम बीच में नॉट नेगोशिएशन लिख देते, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो नेगोशिएबल नहीं हो सकता, वो ट्रांसफर नहीं हो सकता। याद है ये मैंने कहा था, याद आ रहा है? हाँ बच्चे कह रहे हैं हाँ मुझे याद आ रहा है सर, आपने ऐसे कहा था कि नॉट नेगोशिएशन वर्ड का मतलब नेगोशिएशन नहीं कर सकते। बच्चा ये समझ लेता है नॉट नेगोशिएबल तो तुरंत लगाएगा नॉट ट्रांसफरेबल। नहीं सर, वो ट्रांसफरेबल होता है, वो ट्रांसफरेबल होता है। इसमें गलत दे रखा है, बुक में गलत दिया हुआ है शायद, दिखाता हूं आपको।
Not negotiable crossing, the word not negotiable does not mean not transferable. Not negotiable का मतलब नॉट ट्रांसफरेबल नहीं होता। The word not negotiable are use with a special crossing check, the check is transferable होता है, ट्रांसफरेबल, नॉट ट्रांसफर लिख रखा है, ये गलत है सर। बुक में ती-, तीसवें का थर्टी नंबर, बुक में थर्टी का, अरे बुक में थर्टी का ए दे रखा होगा, वो गलत है, ट्रांसफरेबल होता है, ठीक है जी, ट्रांसफर होता है। यहाँ पर साफ साफ लिखा है स्टडी मैट में कि नॉट नेगोशिएबल वर्ड का मतलब ये मत समझ लेना नॉट ट्रांसफरेबल, बस ये वर्ड इसलिए लगाते हैं but if give more protection देता जनरल क्रॉसिंग, बस ये ज्यादा प्रोटेक्शन देता है लोगों को, नॉट नेगोशिएबल वर्ड का मतलब ज्यादा प्रोटेक्शन देता है। जब हम नॉट नेगोशिएबल क्रॉसिंग करते हैं ना, इसका मतलब क्या है कि ये चेक जिसको भी जाएगा वो ध्यान से देखिएगा कहीं ये चेक डिफॉल्ट वाला चेक तो नहीं है, ये आगा करते हैं, मतलब हम प्रोटेक्ट हो जाएंगे। जो बंदा नॉट नेगोशिएबल लिखा, मैं चेक, मैंने चेक बनाया, मैंने उसमें नॉट नेगोशिएबल लिख दिया और आपको दिया, तो नॉट नेगोशिएबल लिखकर आपको दिया ना, तो आपका काम है कि हाँ इसमें नॉट नेगोशिएबल है, ट्रांसफरेबल तो है वो, क्या इसमें नॉट नेगोशिएबल है, तो हमारा, मेरा, मैं तो फ्री हो गया, मैं प्रोटेक्ट हो गया कि भाई मैंने जो चेक दिया है वो मेरी तरफ से बिल्कुल सही है, आप देख लो कहीं ये चेक डिफॉल्ट तो नहीं है, आपका काम है, मैं अपनी तरफ से प्रोटेक्ट हूं। जो ड्रॉ करने वाला है वो प्रोटेक्ट ज्यादा रिस्क ना लेता हुआ, ज्यादा प्रोटेक्शन चाहिए होती है उसको, तब उस केस के अंदर वो नॉट नेगोशिएबल चेक इशू करता है। But it give more protection than general को, जनरल क्रॉसिंग से ज्यादा प्रोटेक्शन देता है। And special crossing, it is a warning to the payee and collector bank कि भाई जो भी पर्सन इस पे, इसको पेमेंट करे, भाई जब भी किसी को नॉट नेगोशिएबल चेक मिले तो लेना मत, क्योंकि जब आप बैंक से इसको लेने जाओगे तो बैंक आपकी जांच पड़ताल करेगा कि हाँ हाँ तुम ही हो क्या, तुम्हें देना है, सब कुछ चेक करेगा। तो नॉट नेगोशिएबल चेक कभी लेना नहीं है और नॉट नेगोशिएबल चेक हमेशा इशू करना है, क्योंकि आप तो प्रोटेक्ट हो जाओगे। तो जो पर्सन इशू करता है वो प्रोटेक्ट हो जाता है। ठीक है सर, चलिए, तो इट इज अनट्रांसफरेबल होता है, यह गलत दे रखा है यहाँ पर। सर बच्चा कह रहे हैं सर ट्वेंटी नाइन का answer none of the above होगा। अरे मैंने यहाँ पर काट दिया ना, ये काट दिया ना मैंने, एम्बिगुअस होकर दिया, मैंने ठीक कर दिया उसको, मैंने यहाँ पर इस, इस वर्ड को काट कर बी बोल दिया, अब तो बन गया ना एम्बिगुअस, तो वो इसलिए मैंने करा है। Crossing of a cheque effect, negotiability of the cheque, mode of payment of the cheque, both A and B. Crossing of a cheque का मतलब क्या होता है, जब हम किसी चेक में क्रॉसिंग कर देते हैं तो हम उसको ट्रांसफर कर सकते हैं, नेगोशिएबिलिटी कर सकते हैं, नेगोशिएबिलिटी ऑफ द चेक, और पेमेंट का बहुत इशू हो जाएगा क्योंकि जैसे ही मैं क्रॉसिंग करूंगा फिर कैश पेमेंट नहीं मिलेगी, फिर अकाउंट ट्रांसफर ही किया जाएगा। तो मतलब इसका आंसर क्या है sir, both A and B. हम उस चेक को ट्रांसफर भी कर सकते हैं पर पेमेंट कैश में नहीं मिलेगी, अकाउंट में मिलेगी, मोड ऑफ पेमेंट में चेंजमेंट आ जाएगा चेक के। When a promissory note bill of exchange transfer to any person so as to continue the person hold thereon the instrument is said to be। अरे ये तो बड़े सिंपल है, जब भी कोई promissory note, bill of exchange या चेक ट्रांसफर किया जाता है किसी पर्सन को, ट्रांसफर किया जाता है किसी पर्सन को as to continue the person the holder thereof, तो उसको हम कहते हैं नेगोशिएबल चेक, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। क्या कहते हैं उसको हम? Negotiable. Is to be, the instrument is said to be negotiated. हमने वो ट्रांसफर कर दिया है, ट्रांसफर कर दिया है। तो ये वर्ड का यूज करते हैं नेगोशिएटेड का, ट्रांसफर्ड वर्ड का यूज नहीं करते। दोनों का मतलब एक होता है, पर ट्रांसफर वर्ड जो होता है वो इंग्लिश वर्ड है। मैं किसको ट्रांसफर कर रहा हूं पैसे, ये इंग्लिश वर्ड है। लॉ का वर्ड होता है ट्रांसफर का, लॉ में वर्ड क्या बना है? नेगोशिएटेड। कि हाँ, नेगोशिएटेड वर्ड का मतलब होता है ट्रांसफरेबल। तो कभी भी आप ट्रांसफर वर्ड का यूज नहीं करते, नेगोशिएटेड वर्ड का यूज करते हैं। जब भी मैं कोई बिल ऑफ एक्सचेंज, चेक या प्रोमिसरी नोट किसी को ट्रांसफर कर देता हूं तो हम कहेंगे वो नेगोशिएट हो चुका है, ट्रांसफर हो चुका है ऐसा नहीं कहेंगे, नेगोशिएट हो चुका है in the language of law. चलिए 33 का देखते हैं। 33 का क्या है? कहता है the maturity of promissory note of bill of exchange is the date at which it is fall due date. क्या है भाई, ये तो सिंपल है भाई। प्रोमिसरी नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज की मैच्योरिटी कब होगी? जब ड्यू डेट आएगी। जिस दिन ड्यू डेट होगी उस दिन मैच्योरिटी डेट भी होगी। बस 3 दिन का ग्रेस डे और ऐड कर देना उसमें अगर आपको करना है तो, नहीं तो जिस दिन डेट ड्यू आएगी पेमेंट करनी है उस दिन मैच्योर भी करना पड़ेगा आपको। ये तो सिंपल था। और देखो ये कितना हलवा है, बिल ऑफ एक्सचेंज अकाउंट में भी पड़ा था। The when the day on the which promissory note of bill of exchange maturity is public holiday. अगर पब्लिक हॉलिडे आता है तो आपको पहले से पता था कि ये पब्लिक हॉलिडे है, तो एक दिन पहले आपको चेक की पेमेंट करनी चाहिए थी, प्रीसीडिंग डे पे चेक की पेमेंट होनी चाहिए थी। पब्लिक हॉलिडे है ना, पब्लिक हॉलिडे तो आप जानते हो, आपको पता है 15 अगस्त आने वाले बैंक बंद होंगे, तो एक दिन पहले करते। कितना सिंपल है। Bearer instrument is negotiated by, अब बियरर इंस्ट्रूमेंट कैसे करेंगे भाई? सिर्फ डिलीवरी से होगा या डिलीवरी एंड एंडोर्समेंट से होगा? सिर्फ डिलीवरी से होगा या डिलीवरी एंड एंडोर्समेंट से होगा? ओनली डिलीवरी होता है। बियरर चेक जो होते हैं वो सिर्फ ओनली डिलीवरी से होते हैं, आप बियरर चेक को देखिए, डिलीवरी और एंडोर्समेंट में फर्क क्या होता है पहले समझो। डिलीवरी का मतलब होता है फिजिकल डिलीवर करना चेक को। मेरे पे बियरर चेक है, मैंने आपको फिजिकल डिलीवर कर दिया, खत्म कहानी, आपका नाम नहीं लिखा उस पर। जब मैं आपका नाम भी लिख देता हूं इसको कहते हैं एंडोर्समेंट करना। तो जब भी आप कोई बिल ऑफ एक्सचेंज चेक में एंडोर्स कर रहे हैं उसमें नाम लिखते हो ना, तब एंडोर्समेंट वर्ड का यूज करते हैं। और जब नाम नहीं लिखते सिर्फ डिलीवर कर देते हो तो डिलीवरी वर्ड का यूज करते हैं। सर दोनों करते हैं तो मान लो कि मैंने नाम लिखा और फिर फिजिकल डिलीवरी कर, उसको कहते हैं डिलीवरी एंड एंडोर्समेंट। जब बियरर चेक जो होता है उसमें नाम लिखने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो क्या होता है, जाओ पैसा निकाल लो बैंक से। बियरर चेक में तो सीधा सीधा आप चेक दे दो उसको, नाम लिखने की जरूरत नहीं। मैंने लिखा यहाँ पर सेल्फ, अपना नाम नहीं लिखा मैंने, मैंने सेल्फ लिख दिया, आपको दिया, आप पैसा निकाल के लिया वहां से, कोई दिक्कत नहीं है। बियरर चेक डिलीवरी ओनली होता है सिर्फ। डिलीवरी और एंडोर्समेंट का समझ में आया ना? डिलीवरी मतलब फिजिकल डिलीवरी, एंडोर्समेंट मतलब नाम लिख कर ट्रांसफर करना कि हम इस पर्सन को ट्रांसफर कर रहा हूं। चलिए, और जहां पर एंडोर्समेंट आएगा वहां डिलीवरी भी होगी। क्यों? क्यों आप नाम लिख दोगे, मैंने कहा मैं आपको ट्रांसफर कर रहा हूं, आपका नाम लिख दिया, तो क्या आपके पास फिजिकली नहीं पहुंचाना पड़ेगा, मुझे चेक देना पड़ेगा ना, तो डिलीवरी भी तो होगी। फिजिकल देना डिलीवरी है और नाम लिखना एंडोर्समेंट, तो जहां एंडोर्समेंट होगा वहां डिलीवरी भी होगी, पर डिलीवरी केस में सिर्फ डिलीवरी होगी, नाम लिखने की जरूरत नहीं है। तो बियरर चेक का, बियरर चेक का sir next preceding business day, नहीं नहीं नहीं, प्रीसीडिंग डे होगा, बिजनेस डे नहीं होगा, प्रीसीडिंग डे। पंद्रह हॉलीडे, इसके हॉलीडे के बाद कह सकते हैं कि यार बिजनेस डे, अजीब ये गलत है, इसने लिखा यहाँ पर गलत है। Next preceding business day, business day क्या होते हैं? बिजनेस डे काउंट होता है Monday to Friday, Saturday Sunday off रहता है बिजनेस डे की अगर हम बात करें, पर बैंक सैटरडे को खुलते हैं, तो इसलिए हमने प्रीसीडिंग डे का यूज करा गया है। आप कह सकते हो उसको, आप कह सकते हो बिल्कुल प्रीसीडिंग डे में आप कह सकते हो। मान लो एक आप ये हो सकता है, सुनो ऐसे भी हो सकता है कि सैटरडे को और संडे को, सॉरी संडे को, संडे को पंद्रह तारीख थी, ठीक है, सॉरी चौदह तारीख थी, और, अ, मंडे को पंद्रह तारीख थी। अब पंद्रह अगस्त को तो छुट्टी होती है और चौदह अगस्त को फिर बैंक होंगे, तो इससे पिछला बिजनेस, अ, प्रीसीडिंग बिजनेस डे कब होगा? सैटरडे। तो ये भी आप कह सकते हो, this will be the right answer, इसको हटा दो, ये ज्यादा अच्छा है बिजनेस डे, क्योंकि अगर ये पॉसिबिलिटी आ गई तो हमने कहा पंद्रह तारीख अगस्त को मंडे था, उससे एक पहले दिन, अ, पेमेंट करनी थी, तब संडे था, तो बिजनेस डे जब होगा, जब बैंक खुलेंगे तब, ये वाला सही है। नेक्स्ट प्रीसीडिंग बिजनेस डे मतलब जिस दिन बैंक खुलेंगे उससे पहले वाले दिन में तब आपको पेमेंट करनी होगी, बिल्कुल ठीक। चौंतीस का भी ही ठीक है। चलो थर्टी सिक्स पे आ जाओ। Bill of exchange must be unconditional in writing, properly stamp, all of this. Bill of exchange में राइटिंग में भी होना चाहिए, अनकंडीशनल होना चाहिए, प्रॉपरली स्टैम्प भी होनी चाहिए, all of three. Promissory note unconditional होना चाहिए, राइटिंग में होना चाहिए और साइंड बाय द मेकर होना चाहिए, बिल्कुल सही, ऑल ऑफ थ्री, बिल्कुल सही।
बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टी होती है, प्रोमिसरी नोट में दो पार्टी होती है, चेक के अंदर तीन पार्टी होती है। क्या था ये तो 38 में। बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर दोस्तों एक्सेप्टेंस की जरूरत होती है, याद है ना। मैं बिल ऑफ एक्सचेंज बनाऊंगा और कहूंगा आपने मुझे पैसे देने हैं तो आप उसको एक्सेप्ट करोगे, और मैं प्रोमिसरी नोट बनाता हूं, कहता हूं मुझे आपको पैसे देना है, फिर एक्सेप्टेंस की जरूरत नहीं होती। तो याद रखिएगा बिल ऑफ एक्सचेंज में एक्सेप्टेंस की जरूरत होती है और प्रोमिसरी नोट में एक्सेप्टेंस की जरूरत नहीं होती। When an instrument When an instrument is drawn conditionally for a specific purpose as a collateral security, not for the purpose of transferring the property, there it, it called. ऐसे कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम as an conditional specific purpose के लिए हम करते हैं, कोलेटरल पर्पस के लिए हम करते हैं। देखो इनकोटेड वो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो इनकम्प्लीट होते हैं, एम्बिगियस वो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिसको हम बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी ट्रीट कर सकते हैं। एस्क्रो इंस्ट्रूमेंट वो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो किस पर्पस के लिए होते हैं, स्पेशल पर्पस के लिए इशू करते हैं as a collateral security, second security के तौर पे कि हाँ भैया अगर ये पैसा नहीं देगा इसकी गारंटी मैं ले रहा हूं, मैं आपको बिल ऑफ एक्सचेंज इशू कर रहा हूं, एस्क्रो इंस्ट्रूमेंट कहते हैं उसको। When a cheque is payable across the counter, जब कोई चेक पेमेंट पेबल करा जाता है काउंटर पे, काउंटर पे पेमेंट करा जाता है of a bank, it called, कौन सा चेक होगा जब वो क्रॉस चेक तो नहीं होगा, है ना, क्रॉस चेक नहीं होगा, उसको बोलते हैं open cheque. Open cheque mean bearer cheque. बात देखिए काउंटर पे जिसका पेमेंट होता है, यहाँ पेमेंट किस पे हो रहा है, काउंटर पे हो रहा है कि मैं गया चेक दिया और पैसे निकाले वहीं पर, that is called open cheque, जिसका पेमेंट काउंटर पे किया जाता है। ग्रेस डे कितने दिन का मिलता है सर? तीन दिन का मिलता है। और चेक क्या होता है? Cheque is always payable on demand, on demand. On demand क्यों होता है? आप आज भी चेक बैंक में लेगा, पैसा देगा बैंक, बैंक आपको पैसा ऑन डिमांड देता है। जब भी आप बैंक में जाओगे अपना चेक लेकर जाओगे पैसा देगा वो। चेक की पेमेंट ऑन डिमांड होती है सर। वहां ये नहीं होता कि इतनी तारीख के बाद ही आपको पैसा मिलेगा ना, चेक लेकर जाओ बैंक आपको पैसा देगा हाथ के हाथ, ऑन डिमांड होती है चेक की पेमेंट। 41 में नॉट रिक्वायर्ड बोला है, ओके मैं देख लेता हूं एक बार। 41 बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर, अच्छा नॉट रिक्वायर्ड बोला है। बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर क्या जरूरी नहीं है? क्रॉसिंग जरूरी नहीं है, ठीक है सर, सॉरी मैंने वो पूरा पढ़ा नहीं। खत्म हो गए सारे एमसीक्यू। मैचिंग, मैचिंग तो आएंगे नहीं।
आ जाइए, आंसर सामने दे रखिए, क्या बताऊं यार, सेक्शन ही तो है। देखो प्रोमिसरी नोट का सेक्शन 4 होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज का सेक्शन 5 होता है, चेक का सेक्शन 6 होता है, नेगोशिएबल का 13 होता है, होल्डर का 8 होता है। खत्म। याद रखिएगा सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में सेक्शन आ जाते हैं। मैं दोबारा बताता हूं, प्रोमिसरी नोट से स्टार्ट करना। प्रोमिसरी नोट का सेक्शन 4, बिल ऑफ एक्सचेंज का 5, चेक का 6, होल्डर का 8, होल्डर इन ड्यू कोर्स का 9, होल्डर का 8 है, होल्डर इन ड्यू कोर्स का 9 है और नेगोशिएबल का 13। यही आएंगे 5 सेक्शन। दोबारा बताता हूं, देखो प्रोमिसरी नोट का सेक्शन 4 है, इधर देखो, इधर देखो, इधर ध्यान दो। प्रोमिसरी नोट का सेक्शन 4 है, बिल ऑफ एक्सचेंज का सेक्शन 5 है, चेक का सेक्शन 6 है, होल्डर का सेक्शन 8 है, होल्डर इन ड्यू कोर्स का कितना है 9 है, और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का कितना है 13 है। याद रहेगा? चलो बहुत बढ़िया। इधर देखो होल्डर इन ड्यू कोर्स का सेक्शन 9 है, ग्रेस डे कितने की मिलती है 3 डी की। इन कोर्ट इंस्ट्रूमेंट को क्या कहते हैं इनकम्प्लीट। प्रोमिसरी नोट क्या होता है unconditional undertaking. Bill of exchange क्या होता है अनकंडीशनल ऑर्डर। यार क्या मजा आ रहे हैं। चेक एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है, सेक्शन 6 के एक्सप्लेनेशन 1 ए में दे रखा है, ठीक है ना। बिल ऑफ एक्सचेंज क्या है, चेक जो होता है ऑलवेज पेबल ऑन डिमांड होता है। ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, एंडोर्समेंट एंड डिलीवरी दोनों होती है ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट के अंदर। ऑर्डर जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसमें एंडोर्समेंट लिखना होता है, नाम देना होता है चेक पे किसको एंडोर्स कर रहे हो, और साथ में फिजिकल डिलीवरी भी करनी होती है। इसके बाद बियर इंस्ट्रूमेंट में सिर्फ डिलीवरी होती है, इसका मतलब होता है मियर का मतलब होता है ओनली, इंग्लिश में मियर, लॉ में तो मेयर कहते हैं, इंग्लिश में ओनली। ओनली डिलीवरी कब होगा बियर इंस्ट्रूमेंट में। ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट में डिलीवरी के साथ एंडोर्समेंट भी की जाती है, मतलब फिजिकल डिलीवर तो करना होगा, साथ में ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट में नाम भी लिखना होगा किसको डिलीवर कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद bill of exchange does not required crossing, bill of exchange, bill of exchange does not required crossing. True false. क्या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को कितनी बारी इनफाइनाइट टाइम ट्रांसफर करा जा सकता है? यस। क्या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को ट्रांसफर सिर्फ डिलीवरी से करा जाता है? नहीं, एंडोर्समेंट एंड डिलीवरी से भी किया जा सकता है। सिर्फ फिजिकल डिलीवरी करना ट्रांसफरेबल नहीं कहलाते, एंडोर्समेंट एंड डिलीवरी भी होनी चाहिए। अच्छा, ओनली तो नहीं लगाया ना, ठीक है, ट्रू है ये। हम नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को डिलीवरी से भी कर सकते हैं और एंडोर्समेंट एंड डिलीवरी से भी कर सकते हैं सर। तो डिलीवरी वाला भी तो ठीक ही है, इससे भी कर सकते हैं। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में लिखा है, मस्ट नहीं लिखा। मस्ट का मतलब होता कि इसी से कर सकते हैं, सिर्फ इसी से और किसी से नहीं, तब गलत होता। मे का मतलब है इससे भी कर सकते हैं और दूसरा तरीका भी होगा डिलीवरी एंड एंडोर्समेंट वाला, दोनों से कर सकते हैं। The holder in due course of a negotiable instrument can sue on the instrument in his own name. क्या जो holder in a due course होता है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का, वो स्यू कर सकता है इंस्ट्रूमेंट जिसके नाम लिखा होगा वो किसी पे भी कर सकता है सर, फॉल्स है। सिर्फ इंस्ट्रूमेंट में जिसका नाम होगा उस पे नहीं, अपने से पीछे जितने होंगे वो किसी पे भी कर सकता है holder in due course. Holder in due course जो इंस्ट्रूमेंट पे नाम लिखा हो उस पे नहीं, उसके पीछे किसी पे भी केस कर सकता है। इसमें कहा सिर्फ जो नाम लिखा होगा उस पे लिखा होगा ऑन नेम में, जिसके किसी के भी ऊपर केस कर सकता है वो उससे पीछे। A negotiable instrument is subject to a certain presumption under section 119 and 120 to consider the date, timing, transferable, endorsement. गलत है। आ, एक मिनट दो यार, the holder in due course, एक मिनट दो, ये, ये the negotiable instrument may be transfer by delivery, delivery से भी हो सकता है और एंडोर्समेंट एंड डिलीवरी से हो सकता है। डिलीवरी से वो वाला इंस्ट्रूमेंट जो बियर होता है वो डिलीवरी से हो सकता है। May be transferred by delivery. The holder in a due course of a negotiable instrument can sue on the instrument in his own name. अच्छा देखिए, इसका मतलब तो ये है वो अपने नाम से किसी पे भी सू कर सकता है। ध्यान से नहीं पढ़ा, इधर देखो, इसका थोड़ा मेरे को डाउट हो रहा है। यहां पर डाउट ये है कि, कि यहां पर लिखा है एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट जो होता है may be transfer by delivery होता है, एंडोर्समेंट में भी होता है। अगर मैं कहूंगा कि ये सिर्फ डिलीवरी कह रहा है तो गलत है, क्योंकि डिलीवरी एंड एंडोर्समेंट से भी होता है, तो ये फॉल्स माना जाएगा। अगर यहां लिखा है कि हाँ डिलीवरी से भी हो सकता है और दूसरे से भी हो सकता है, तब तो ये ट्रू भी है। तो ये थोड़ा रिस्की पार्ट है। बुक में देखना क्या दे रखा है इसका, बुक की अजम्पशन क्या है कि ये कह रहा है कि सिर्फ डिलीवरी से होगा और किसी से नहीं होगा, तब तो फॉल्स है ये। और अगर ये कह रहा है कि डिलीवरी से भी हो सकता है और दूसरे से भी हो सकता है, एंडोर्समेंट से भी, तो ट्रू है ये। बुक में देख लेना क्या अजम्पशन है इसकी। The holder in due course, जो होल्डर इन ड्यू कोर्स होता है नेगोशिएबल, वो स्यू कर सकता है अपने नाम से किसी पर भी, ये ट्रू है, मैंने गलत पढ़ लिया था। अपने नाम से, अपने नाम, अपने नाम से वो आने वाले पीछे वाले कितने भी जो इन्होंने ट्रांसफर करा उन सब पे स्यू कर सकता है होल्डर इन ड्यू कोर्स अपने नाम से, ये ठीक है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का प्रिजम्पशन वाली लिस्ट सेक्शन 19 और 120 में दे रखी है।
मैं चेक करता हूँ, मुझे याद नहीं, सही में याद नहीं है, चेक करना पड़ेगा कौन से सेक्शन में दी है, मेरे ध्यान से नहीं है। 118-19 में है या 119-20 में है, किसी में तो है। ये दे रखा है आपको, बुक में दे रखी है, प्रीजम्पशन की लिस्ट दे रखी है बुक के अंदर। ये रही, ये है प्रीजम्पशन की लिस्ट, कहाँ दे रखी है? Until the county provide the following except the presumption of the negotiable instrument. Section कहाँ लिखी है भाई इसमें? देखो 18-19 में दिया, वही मैं कह रहा था, मेरे ध्यान में नहीं आ रहा, 18-19 है या उन्नीस, एक सौ उन्नीस, एक सौ बीस है, 118 119 में है, ना कि 119 120 में, तो वो फॉल्स हो जाएगा। वो कह रहा है 119 और 120 में है, नहीं 118 और 119 में है, इसलिए हम उसको फॉल्स कह देंगे। तो यही थोड़ी दिक्कत थी। जो प्री एजम्पशन की लिस्ट है कि हाँ एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट जब हम, अ, ड्रॉ करते हैं तो कुछ प्री एजम्पशन होती है, टाइमिंग, डेट, ड्रॉन कैसे करना है, कौन एक्सेप्ट करेगा, ये सब पहले से होता है, प्री एज्यूम करना पड़ता है। तो ये कह रहा है कि भैया इन दो सेक्शन में दिया, गलत, 118 में और 119 में दिया हुआ है, 19-20 में तो दिया ही नहीं है, तो फॉल्स है इसका answer. Share certificate with bank, blank transfer deed, deposit receive, made receive are negotiable instrument. क्या ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है? देखिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के तहत ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, बट लोगों ने कस्टमर यूसेज के हिसाब से इसको नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बना दिया, पर हम पढ़ रहे हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, तो एक्ट के अनुसार तो सिर्फ तीन ही नेगोशिएबल होता है और कोई नहीं होता, इसलिए मैं इसको फॉल्स कह रहा हूं। सिक्स देखेंगे, a bill which is not an inland bill, इसको फॉरेन बिल कहेंगे, यस, ऐसा बिल जो इनलैंड बिल नहीं है तो वो फॉरेन बिल हो गया, right. A bill is drawn, accepted, endorsed for the consideration, it is a fictitious bill. ऐसा बिल जिसको हम ड्रॉ कर रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं, एंडोर्स ट्रांसफर कर रहे हैं, क्या वो फिक्टिशियस है? नहीं, फिक्टिशियस बिल वो होता है जब हम ड्रॉ करते हैं किसी फिक्टिशियस पर्सन को, ऐसा पर्सन जो सिर्फ नाम में ही है, एक्चुअल इसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस है ही नहीं, उसको फिक्टिशियस पर्सन कहते हैं, तो हम कहेंगे फॉल्स है। An instrument complete in some respect, incomplete होता है, उसको इनकॉर्डेट कहते हैं, बिल्कुल सही। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो इनकम्प्लीट ना नेचर होता है इनकॉर्डेट कहते हैं। अब a cheque, a cheque is a bill of exchange drawn on specific bank payable on demand, true. एक चेक क्या होता है? बिल ऑफ एक्सचेंज है, ड्रॉन किसको करता है? स्पेसिफिक बैंकर को कि तुम पेमेंट करो, जो भी पर्सन हमारा चेक लेकर आएगा उनको ऑन डिमांड पेमेंट करो। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या है? Writing document by which a right is given to a person and which is transfer according to the provision of, सही है, यही मतलब होता है इसका। खत्म हो गया दोस्तों नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट यहां पर। तो यहां पर हमारा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट खत्म हो गया है, ठीक है। अब हमारा क्या बच गया है सर? अब हम स्टार्ट करेंगे अपना सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट। अभी कराऊं या आधे घंटे के रेस्ट पर, या 1 बजे से 2 बजे कराऊं?
एक सौ दो कराऊं, रेस्ट ले लो फिर पढ़ते हैं, खत्म आज ही करेंगे सारा, उसमें भी ज्यादा नहीं है। सबसे ज्यादा टाइम लगेगा इसमें, कॉन्ट्रैक्ट में। कितना है पता है? दो सौ छियासठ, टू सिक्सटी सिक्स है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। चलो कॉन्ट्रैक्ट तो बाद में करेंगे, चलो फिर अभी करते हैं, तुम कह रहे हो तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं अपना खोलता हूँ, कौन से notes, sales of goods act, ठीक है, पूरी यही नोट्स है। आ जाओ सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट के, हाँ सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट करेंगे, उसके बाद फिर आ, अपना शाम में कॉन्ट्रैक्ट उठा लेंगे, शाम के टाइम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट उठा लेंगे, उसको करेंगे। टोटल कितने चेक करें एक बार, जल्दी हो जाते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, छोटे छोटे हैं ये, पचास भी होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो सीरियस ले रहा बात को। पचपन है, चलो ठीक है भाई। मैं आपसे बार बार यही कहूँगा, स्टडी मैट के अलावा कुछ मत पढ़ो, यही जन्नत है और यही आपको सौ नंबर दिलाएगी, सौ। यार मेरे बच्चे के एक, एक लड़की थी महाराष्ट्र से, वो मेरी बात बहुत सुनती थी। मैंने उससे कहा बेटा तू कुछ मत कर, इन क्वेश्चन को दस दस बार करे कर ले। पता है उसने हकीकत में इन क्वेश्चन को पता है कितनी बार करा, बीस बीस बार। ये जितने भी एमसीक्यू ट्रू फॉल्स फिल ब्लैंक्स है ना, बीस बार करके आई, वो डबल कर दिया। मैंने उसको दस बार बोला, उसने बीस बार कर दिया। मैंने कहा यार बहुत बढ़िया, निन्यानवे नंबर आए थे उसके लॉ में, महाराष्ट्र से थी वो लड़की, निन्यानवे लॉ के अंदर। मजाक है लॉ के अंदर निन्यानवे लाना। और तब सारे एमसीक्यू नहीं होते थे, ये बात का ध्यान बता दूं आपको, तब सारे एमसीक्यू नहीं होते थे, तब सिर्फ थर्टी मार्क्स में, आई थिंक थर्टी मार्क्स में नहीं, तीस मार्क्स में लगभग एमसीक्यू होते थे, फिर सेवेंटी मार्क्स का आपका थ्योरी वो होता था, तो इतने एमसीक्यू होते थे पहले। फिफ्टी मान लो, चलो फिफ्टी मान लो एमसीक्यू, फिफ्टी वो प्रैक्टिकल जो लिखना होता था आपको पूरी लैंग्वेज। मैंने कहा था लैंग्वेज जो याद करिए ना वो स्टडी मैट की लिख कर आई है, वो स्टडी मैट की लिख कर आई। निन्यानवे भैया बहुत बड़ी बात है, निन्यानवे नंबर लेकर आना लॉ के अंदर।
मेरे को ना वो रिजल्ट मैंने फेसबुक पे डाला था, तब मिल ही नहीं रहा यार, मैं दिखाता तुम्हें यहीं पर, नहीं गायब कर दिया कहीं से। फेसबुक पेज पे डाला था मैंने वो रिजल्ट। हाँ, साढ़े चार, साठ चालीस था, साठ नंबर एमसीक्यू आते थे, चालीस नंबर ओके वैसे थ्योरी आते थे। चलिए तो स्टार्ट करा जाए सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, और इसमें लगभग 55 एमसीक्यू है, तो एक एक करके इनको लेते हैं। पेज नंबर बताइए तो, देखो मेरे को पेज नंबर पता था, मैं भी तो ऊपर नीचे करके ढूंढा ढूंढा। ये पेज नंबर वाले मानते क्यों नहीं है, मेरे को तो समझ नहीं आता। अरे मेरे को पेज नंबर पता था क्या, मैं भी तो ऊपर नीचे करके ही ढूंढ रहा था। ये पता था कि नेगोशिएबल से पहले सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है। इन बच्चों, आज के टाइम के बच्चों को चाहिए बस आसानी यार, बस किसी तरह से सीधी सीधी मिल जाए, हमें ढूंढना ना पड़े, मेहनत नहीं करना पड़े। मेहनत करने के लिए इतना कतराते हैं, मेहनत तो करनी, सीधा सीधा पता चल जाए पेज नंबर। चलिए सर आइए स्टार्ट किया जाए multiple choice question of sales of goods act, फिर कॉन्ट्रैक्ट हम शाम को करेंगे, ठीक है ना। पहला question, governing sales of goods are early contain, बताओ सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पहले कहां पर हुआ करता था? सभी ने बताया होगा, कोई कहीं से पढ़ा, सब ये कहते हैं कि सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पहले इंडियन कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट था, फिर इसको अलग कर दिया। Simple. Sales of goods act 1930 के अंदर ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी का क्या मतलब होता है? मूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल या दोनों, मूवेबल या इमूवेबल या all types of property. Sir sales of goods act के अंदर सिर्फ और सिर्फ मूवेबल प्रॉपर्टी, मतलब प्रॉपर्टी का मतलब गुड्स, मूवेबल गुड्स की बात होती है और कुछ नहीं। गुड्स का मतलब क्या है? What is the meaning of goods? Goods means every kind of movable property other than auctionable claim and money. बहुत बढ़िया, पहली लाइन में आ गया आंसर। तो गुड्स का मतलब क्या है? Every kind of movable property, सिर्फ ऑक्शनेबल क्लेम और मनी को छोड़कर। यार मनी दस रुपए के पैसे कितने, मेरे पास ना एक सौ का नोट है, तो ये बताओ कितने में खरीदोगे आप? आप कह रहे हो सर नब्बे दे दूंगा। मैंने कहा पागल है क्या भाई, सौ से तो कम लूंगा ही नहीं मैं, सौ का तो नोट ही है वो। और आप भी पागल नहीं हो कि सौ के नोट के बदले एक सौ पांच दे दोगे, तो सौ का नोट के बदले सौ ही तो मिलेगा। क्या क्या आप सौ का नोट बेच सकते हो क्या आप? तो मनी कांट बी सेल।
चलिए, which one of the following does not, does not, can not, है कोनोट, ये तो कनोट हो गई, वो जो एक वैसी लैंग्वेज नहीं होती भाई, कनोट है क्या तू, है है भाई कनोट है क्या, ये तो कनोट हो गई, connote. Which of the following does not connote <laughs> can not goods, does not, क्या पढ़ू यार इसको मैं, goods are divine in the goods, भाई क्या रहा है इसमें से कौन से गुड्स नहीं है, इनमें से कौन से हम गुड्स के अंदर इंक्लूड नहीं करते। क्या हम एनिमल्स को बेचते हैं, खरीदते हैं? यस, एनिमल को बेचते हैं। <laughs> मैं आपसे एक काम, मैं यार एक काम कर दो यार, यार मुझे ना किसी को दस हजार रुपये देने हैं यार, वो दस हजार खरीद लो मेरे, जिसको देने हैं ना, मेरी लाइबिलिटी खरीद लो यार। तो कैसी बातें कर रहे हो, लाइबिलिटी क्यों खरीदूं भैया मैं आपकी, या तो ऐसे खरीदने की बात होती है यार, मुझे किसी को दस हजार रुपये दे रहे हैं, मेरी लाइबिलिटी है, डेप्ट है मेरे, खरीद लो यार, ये कितने में खरीदोगे? चलो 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 ठीक है, तुम्हारे लिए हजार रुपये में दे दिया, लो दस हजार की लाइबिलिटी मेरी पे कर देना, हजार रुपये दे दो मुझे उसके बदले में। <laughs> तो हम कभी भी सौ का नोट सौ रुपये में नहीं बेचेंगे, और कभी भी अपनी दस हजार की लाइबिलिटी किसी को हजार रुपये में, तो कह रहा हूँ फ्री में ही ले लो यार, <laughs> क्या ही दोगे तुम पैसे, मेरे को दस हजार रुपये देने किसी को, रुको, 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 टॉफी खाना। चलिए, तो हमारे पास मनी और डेप्ट को हम गुड्स के अंदर, both A and C will be the right answer, ठीक है ना, both A and C will be the right answer. Money और डेप्ट को हम नहीं सेल आउट करते। Which of the following are not include in the meaning of goods as a definition. देखो एक तो हो गया सर एक्शनेबल क्लेम, ये तो है ही है, इसको तो हम, और एक legal tender money, legal tender money ये भी हम सेल नहीं करते, गुड्स की डेफिनेशन में कवर नहीं किया जाता। पांचवे हमारा हो गया, एक तो एक्शनेबल क्लेम हो गया, एक लीगल। अब बता सकता है कोई लीगल टेंडर मनी किसे कहते हैं?
लीगल टेंडर मनी पता है किसी को किसी कहते हैं? देखिए मान लो आपके, आपके भाई के साथ डिस्प्यूट चल रहे हैं, भाई दो, दो भाई है, उनको प्रॉपर्टी के लेकर डिस्प्यूट चल रहे हैं, तो उन्होंने कोर्ट पे केस करा दोनों के खिलाफ कि भाई मेरे को ये प्रॉपर्टी चाहिए मेरे को। तो अब एक भाई के ऊपर जज साहब ने क्या कर दिया, चालान लगा दिया 2 लाख रुपए का कि तुमने झूठ बोला, तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं है, प्रॉपर्टी इसके नाम पे है, तुम झूठ बोल रहे हो, तुम गलत, अ, क्लेम कर रहे हो, तो यहाँ पर 2 लाख का चालान कर दिया। अब जो पहला भाई है जिस पे चालान हुआ वो कह रहा है कि यार मेरा जो ये लीगल लॉ द्वारा जो मेरा मनी आया है, मेरे ऊपर चालान आया है 2 लाख रुपए का, ये तू पे कर दे, ये ले ले, खरीद ले मेरी तरफ से। एक तरीके का डेप्ट होता है लीगल टेंडर मनी जो पे करना होता है गवर्नमेंट को, ठीक है जी। एक तरीके का डेप्ट भी हो गया जो कि गवर्नमेंट को पे करना होता है, और डेप्ट कभी भी गुड्स के डेफिनेशन के अंदर कवर नहीं होते, एक्शनेबल क्लेम कवर नहीं होते, डेप्ट कवर नहीं होते। एक्शनेबल क्लेम भी एक तरीके का वही पार्ट होता है, वही जो मैंने आपको बताया, जैसे लायबिलिटी अराइज होती है फ्रॉम द पॉइंट ऑफ, ठीक है, इसके अंदर लीगल टेंडर मनी के अंदर कवर हो जाता है। जैसे टैक्स का मनी आपने नहीं दिया, तो मैं मान लो मेरे को टैक्स पे करना था 1 लाख रुपए, मैंने पे नहीं करा, मैंने कहा यार तुम खरीद लो मेरा टैक्स, कर दो यार पे। अब भाई पागल है क्या, टैक्स पे करूंगा क्या अब तुम्हारा, मैं क्यों करूं, पैसा कमाओ तुम, टैक्स पे करूं मैं, चलो। तो इसलिए लीगल टेंडर मनी भी कभी भी हमारा केस के अंदर सेल की डेफिनेशन के अंदर कवर नहीं होता। हम अपनी लायबिलिटी किसी को बेच थोड़ा सकते हैं, टैक्स का पेमेंट करना नहीं करी तो, कॉन्ट्रैक्ट की पेमेंट करना, कोई डैमेजेस हो गया उसकी पेमेंट करना। अब वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, एक contract of sale, valid contract of sale कब माना जाएगा? जब, जब सेल हो या एग्रीमेंट टू सेल हो। एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के अंदर इंक्लूड होता है agreement to sell, yes include होता है। या तो आपने सेल कर दिया या आपने सेल करने का एग्रीमेंट कर दिया है, तो वो भी क्या हो जाता है, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल माना जाता है। भाई मैंने या तो किसी को बेच दिया, ये एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है, या मैंने बेचने का एग्रीमेंट कर दिया, तो ये वैलिड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के अंदर एग्रीमेंट टू सेल इंक्लूड होता है। डेफिनेशन क्या आती है ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल की, दिखा दूं क्या?
Contract of sale is equal to sale and agreement to sell. Contract of sale is equal to sale and agreement to sell, ठीक है ना sir. An agreement to sell क्या होता है? एक एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट होता है या एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट होता है? ये where the property in goods transfer to the buyer at a some future date on a fulfillment of a certain condition. That is why is called contract conditional sale. Not when the condition fulfill, the agreement to sale become sale. इसके बारे में बताया नहीं है। एग्रीमेंट टू सेल क्या होता है? एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट होता है, क्योंकि यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट एट द टाइम पूरा नहीं होता, हम फ्यूचर डेट पर पूरा करते हैं। एग्जीक्यूटेड का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो चुका। एग्जीक्यूटर का मतलब क्या है? एक पार्टी ने अपनी ऑब्लिगेशन पूरी कर दी, दूसरी की पार्टी भी फ्यूचर डेट पर होनी बाकी है। आपने मेरे से गुड्स खरीदा, मैंने कहा गुड्स आपको दूंगा दस दिन बाद, आप अभी पेमेंट कर दो। तो हमारे बीच में जो एग्रीमेंट हो गया वो एग्रीमेंट टू सेल है, क्योंकि मैं अभी गुड्स पेमेंट तो रिसीव कर ली, आपकी ऑब्लिगेशन तो खत्म हो गई, और मैंने वो पेमेंट का गुड्स आपको देना है फ्यूचर डेट पर, तो यह एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कवर हो जाता है। ठीक है सर, तो क्या है ये? एक एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट है। Goods as a define a sales of goods include, यार मैंने सारी लिस्ट दे रखी है, गुड्स के अंदर क्या क्या इंक्लूड होता है सब लिस्ट में दे रखा है। रेयर कॉइन्स बिल्कुल, गुडविल, मनी नहीं, growing crops agreed to serve before sale, old coin, copyright बिल्कुल, ये तो बी तो कंफर्म्ड है। गुडविल हो गया, कॉपीराइट हो गया, पेटेंट हो गया, फॉरेन करेंसी, फॉरेन करेंसी बेची जाती है क्या? हाँ, फॉरेन करेंसी बेची जाती है। गुड्स की डेफिनेशन दिखा रखी है मैंने आपको, दिखाता हूँ, देखो मैंने लिस्ट दे रखी है गुड की डेफिनेशन की, ये रहा सर गुड्स की डेफिनेशन में, गुड्स की डेफिनेशन सेक्शन टू सेवन में लिखी है, क्या रहा है? Foreign currency, old currency, growing crop, quarter और ये सब चीजें, स्टॉक, ट्रेडमार्क, गुडविल, ठीक है सब, और ये सेम नहीं होता। तो हमने कहा हमारे पे मेरे हिसाब से ये जो आंसर है ये ग्रोइंग क्रॉप्स वाला आ गया और एक सी गुडविल वाला आ गया, तो मैं कह सकता हूँ both C B and C, both B and C, goodwill, both B and C. एक मिनट दीजिएगा, कॉल आ रहा है।
देखिए पेटेंट जो है वो गुड्स की डेफिनेशन में कवर नहीं होता सर। पेटेंट को हम खरीदा तो यहाँ पर पेटेंट आ गया है। आठवें का जो है हम कहेंगे B is the right answer. Growing crops हो गया, सेल करने से पहले जब हम उसको ग्रोइंग बेचते हैं। ओल्ड कॉइन्स हम बेच सकते हैं और कॉपीराइट हम बेच सकते हैं, मतलब गुड्स का पार्ट माना जाएगा। पेटेंट गुड्स के अंदर कवर नहीं होता, इसलिए B will be the right answer, इसका बी राइट आंसर होगा। ठीक है, फ्यूचर गुड्स क्या होते हैं? फ्यूचर गुड्स, फ्यूचर गुड्स हो गए हमारे पास, can be the subject matter of sale, can not be the subject matter of sale, sometime may be the subject matter of sale depending on the circumstance. यार फ्यूचर गुड्स को हम बेचते नहीं बेचते? हाँ बेचते हैं। आप मेरे पास आए, क्या वो सेल के सब्जेक्ट मैटर में कवर होता है? यस। क्या हम फ्यूचर गुड्स को सेल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप मेरे पास आए, आपने कहा कि सर मुझे ना एक, अ, कंप्यूटर बनाना है, कस्टमाइज करवाना है। मैंने कहा ठीक है, आप पैसे दे दो और आपके कंप्यूटर आपको दस दिन बाद मिलेगा। तो कंप्यूटर बनेगा दस दिन बाद ना, तभी तो दे पाऊंगा। तो फ्यूचर गुड्स है कंप्यूटर हमारा, क्या मैं उसकी एग्रीमेंट नहीं कर सकता, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल नहीं कर सकता? क्या वो सेल नहीं हो सकता? हो सकता है। फ्यूचर गुड्स भी सब्जेक्ट मैटर ऑफ सेल के अंदर कवर होता है, हम उसको सेल कर सकते हैं। The sales of goods act extend to whole of India, ये तो आंख बंद करके होल ऑफ इंडिया कर देना आप, चाहे कुछ भी हो जाए। अब मैं देखूं पहले, बताइए सर ग्यारहवें का आंसर बताइए, कब आया था सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट? एक जुलाई उन्नीस सौ तीस में आया था, कब आया था? एक सितंबर में आया था, कब आया था? Waiting for your comments. A में, ठीक है, बहुत बढ़िया, एक जुलाई उन्नीस सौ तीस को आया था। कंडीशन एज टू स्टिपुलेटेड, क्या मतलब हुआ था? कंडीशन एज टू स्टिपुलेटेड का मतलब क्या है? जब भी कंडीशन एज टू स्टिपुलेटेड कहते हैं इसको बोलते हैं essential for the main purpose of the contract, essential for the main purpose of the contract. Class के अंदर बताया था मैंने आपको ये, essential to the main purpose of the contract, condition as to stipulation कहते हैं उसको, essential to the main purpose of the contract.
ठीक है। अब warranty stipulation collateral to the main purpose of the contract. Condition जो होता है वो essential to the main purpose of the contract होता है, जबकि वारंटी कोलेटरल होता है। पता है मतलब क्या है इसका? देखिए कंडीशन क्या होता है, गारंटी। जब भी मैं कोई सामान खरीद के लाता हूं, मेरा पर्पस क्या था भाई, मेरा पैनल है, ये मैंने खरीदा, ठीक है, मेरा पर्पस था इसमें मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है, मैं पढ़ा नहीं पा रहा, ये मेरा मेन पर्पस था इस पैनल को खरीदने का। तो मैं कह रहा हूं ये पैनल को खरीदने का मेरा मेन पर्पस क्या था, इसमें मैं पढ़ाऊंगा, और अगर मैं पढ़ा नहीं पा रहा तो उसको कहते हैं कंडीशन एज टू स्टिपुलेशन। उसको कहते हैं जो हमारी कंडीशन एज टू स्टिपुलेशन है वो main purpose of the contract हो। जिस चीज के लिए मैंने पैनल खरीदा था अगर मैं वही नहीं कर पा रहा तो भाई मैं पैनल चेंज करवाऊंगा, मुझे दूसरा पैनल ला कर दो, ये भाई कर नहीं पा रहा मैं काम इस पे। यार ये पैनल में लेकर आया था, खरीदा था, मेरा काम था इसमें पढ़ाना, पर एक बार मैं मूवी देख रहा था इसमें, और मूवी देख रहा था तो यहां पर क्या हो रहा था, एक मक्खी आती है और मूवी को वो आगे बढ़ा देती थी टच करके ना। एक बार हम पैनल खरीदा, पैनल खरीदने का पर्पज क्या था, पढ़ाना। मैं एक दिन मूवी देख रहा और मूवी इसमें चल नहीं रही, तो मैंने कॉल करा, मैंने कहा भैया ऐसा है इसमें मूवी नहीं चल रही, ये वापस ले जाओ आप। कहेगा सर मूवी देखने के लिए थोड़ा ना है ये पैनल। मैंने कहा भैया ऐसा है इसमें मूवी चला चल रही थी एक बार, एक बार मक्खी आती है इसमें रात के टाइम जब, और मक्खी आके ना यहाँ से वो चल रहा होता है, यहाँ पर टच बैठ जाती है वो मक्खी, वो टच हो जाता है, ये सेंसिटिव टच है भैया इसका, मजा नहीं आ रहा, वो सीधा क्लाइमेक्स दिखा देती है, वहां टच, वहां बैठती है तो वहां टच हो जाता है, क्लाइमेक्स आ जाता है सीधा सीधा। नहीं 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 भैया वापस ले जाओ, ये मुझे नहीं चाहिए। कह रहे सर नहीं, जब आपने ये पैनल खरीदा था आपका मेन पर्पज था पढ़ाना, क्या आप वो पूरा कर पा रहे हो? मैंने कहा हाँ वो तो पूरा हो रहा है। तो सर ये वारंटी का कंडीशन में वही चेंज नहीं होगा, हाँ इसको हम ठीक करके जाएंगे, जो सेंसिटिव टच हो रहा है, मक्खी बैठ जाती है, टच हो जाता है, ये हम ठीक कर देंगे। वारंटी में क्लेम होता है। तो वारंटी क्या होती है, कोलेटरल। मेरा मेन पर्पस तो पूरा हो रहा था, पर मेरा दूसरा पर्पस जो मैं मूवी देखना चाहता था वो पूरा नहीं हो रहा, तो इसके लिए ये पैनल चेंज होकर नया नहीं आएगा सर, वो ठीक करा जाएगा, वो वारंटी में कवर होता है। तो जिस चीज के लिए आप सामान खरीदते हैं, जिस चीज का, जिस पर्पस के लिए आपने सामान खरीदा, अगर वही पर्पस पूरा नहीं हो रहा उस चीज से, तो वापस करो, नया लाओ, तब आता है कंडीशन। जिस पर्पस के लिए सामान खरीदा था वो पर्पस तो पूरा हो रहा है, पर उसके, उससे दूसरा मेरा कोई पर्पस पूरा नहीं हो रहा, पर मेन पर्पस नहीं था, दूसरा सेकेंडरी था, लाने के बाद पता चला मैं यूज कर रहा हूं, मेरे को प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर रिपेयर होगा, गारंटी रिटर्न नहीं होगा, रिपेयर होगा। समझ में आ रहा है दोनों का मतलब? कंडीशन में क्या होता है, सीधा प्रोडक्ट चेंज करके नया आता है, क्योंकि जिस पर्पस के लिए आपने प्रोडक्ट खरीदा था वही पूरा नहीं होगा। जबकि रिपेयर, अ, वारंटी के अंदर आपका प्रोडक्ट वापस नहीं आता, रिपेयर होता है, अगर रिपेयर हो सकता है तो उसको रिपेयर करेंगे, वो आपका मेन पर्पस तो पूरा होता है पर दूसरा पर्पस जो है वो नहीं हो पा रहा। ठीक है, मेरा मेन पर्पस था इस पैनल में पढ़ाना, पर वो मक्खी आके बैठकर टच हो जा रही है, तो ये इसका कोई हो रही है, इसके लिए रिपेयर करा जाएगा, पैनल वापस नहीं होगा।
अरे मूवी देखते टाइम लॉक कर देना स्क्रीन वर्क। अरे यही तो नहीं होता यार इसमें भाई, यही तो नहीं हो रहा इसमें। नेटफ्लिक्स में एक दिन मैं मूवी देख रहा था, कंतारा, कंतारा मक्खी आके बैठ गई, लास्ट पंद्रह मिनट में दिखा दिया उसने मुझे, पूरा मूवी का क्लाइमेक्स खत्म हो गया। वाओ, देखिए आपने Kantara. Whether a stipulation is condition or a warranty depend on the construction of a contract, conduct of a party, trade custom और लोकल। भाई कॉन्ट्रैक्ट बनाते टाइम, अच्छा 14 थन करा देना, 14 का बताइए, जब भी मैं कॉन्ट्रैक्ट बनाऊंगा तो वहीं पर मुझे बताया जाएगा कि आपके पास वारंटी है या आपके पास कंडीशन है, सॉरी वारंटी है या कंडीशन है। बिल्कुल सही बात। मैं कॉन्ट्रैक्ट बताऊं, पूछूंगा भैया क्या है, अगर ये खराब हो जाए तो क्या वापसी है या रिपेयर करके जाओगे? जी वापसी है, कंडीशन है, फिर जी रिपेयर करेंगे वारंटी है। तो कॉन्ट्रैक्ट के टाइम ही आपको पता चल जाएगा कि आपकी कंडीशनल है, कंडीशनल, अ, स्टिपुलेशन है या वारंटी स्टिपुलेशन है। कंस्ट्रक्शन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट के टाइम ही आपको पता चल जाएगा। Where a contract of sale is subject to any condition to be fulfilled by the seller and the seller commit a breach of that contract. भाई कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल करा था to any condition to be fulfilled by the seller, seller ने फुलफिल करनी थी वो कंडीशन, पर सेलर ने फुलफिल नहीं करी, सेलर ने कंडीशन को ब्रीच कर दिया। तो ऐसे केस के अंदर the buyer has to compulsory treat the breach of condition as a breach of warranty only. आपको एक चीज बता दूं मैं, जब भी ब्रीच ऑफ कंडीशन होगा तो ब्रीच ऑफ वारंटी ऑटोमेटिकली हो जाती है, और जब ब्रीच ऑफ वारंटी होती है तो ब्रीच ऑफ कंडीशन नहीं होता। तो ब्रीच ऑफ कंडीशन में वारंटी भी ब्रीच हो जाती है, जबकि वारंटी में ब्रीच में कंडीशन ब्रीच नहीं होती। हम ये नहीं कहेंगे कि ब्रीच ऑफ वारंटी है तो कंडीशन भी है ना, कंडीशन में ब्रीच होगा तो वारंटी में भी ब्रीच हो जाएगा। देखिए थोड़ा सा आपको इसके बारे में पढ़ना भी पड़ेगा, ये नहीं सिर्फ एमसीक्यू पूरा कर लिया तो हो गया, थोड़ी नॉलेज भी होनी चाहिए। अब मुझे लगता है कि आप भूल गए हो sales of goods act. Buyer may voluntary waive the condition. देखिए यहां पर क्या है कि अगर बायर अगर सेलर ने कुछ कंडीशन फुलफिल करनी थी और सेलर ने कंडीशन नहीं फुलफिल करी तो बायर के ऊपर है कि बायर उस कॉन्ट्रैक्ट को खत्म करे, बायर उस कंडीशन को भूल जाए, कह रहा कोई बात नहीं चलो छोड़ो यार मैं ले लूंगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पर पैनल है, पैनल के अंदर मैंने खरीदा और मुझे पैनल में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो मैंने उनसे बोला कि सर ठीक कर दो ये वो, नहीं रिस्पॉन्स करे, मैंने कहा हटाओ यार तो कर लेंगे, मैं, मैंने कर दिया ठीक, जो छोटी मोटी प्रॉब्लम थी। तो मैंने उनको, मैंने कहा buyer may voluntary waive the condition, ये इसका राइट आंसर हो सकता है।
बायर चाहे तो उस कंडीशन को वेव ऑफ कर सकता है या चाहे तो वो खत्म भी कर सकता है। In a sample, in the sale by sample, अगर मैं कोई सेल करता हूं सैंपल और description, there is an implied condition. क्या इंप्लाइड कंडीशन होती है उसके अंदर? अगर मैं सेल करता हूं सैंपल दिखाकर या डिस्क्रिप्शन बताकर, भाई मेरे इस गुड्स में ये ये डिस्क्रिप्शन है, ये लो सैंपल, आप मेरे पे खरीदना आए दस हजार बल्ब और मैंने आपको एक बल्ब दिखाया कि ऐसी रोशनी आएगी, ये ये इतने वाट का बल्ब है, ये इसके फीचर्स है, ये वारंटी है वगैरह। पर अगर कुछ इंप्लाइड कंडीशन होती है, क्या इंप्लाइड है? The bulk of the goods corresponding with that sample, the bulk of the goods corresponding with description as well as sample. ये रहा, जब आप सैंपल और डिस्क्रिप्शन दोनों दिखाकर, दोनों दिखाकर सेल करते हो तो हम ये मानकर चलते हैं कि जैसा आपने सैंपल या जैसा डिस्क्रिप्शन दिखाया था बाकी सारे गुड्स भी वैसे ही होंगे। तो इसलिए that the bulk of goods must be correspond to the description जो आपने बताया था वो, एज वेल एज सैंपल जो आपने दिखाया था वो। भाई आप मेरे पे गुड्स खरीदने आ रहे हो, आप मेरे से गुड्स खरीदने आ रहे हो, आप मेरे से गुड्स खरीदने आ रहे हो, ठीक है, मैंने आपको सैंपल दिखाया, आपने मेरे से एक हज़ार गुड्स खरीदने, मैंने आपको सैंपल दिखाया, तो आप ये चाहोगे ना कि जैसा आपने सैंपल दिखाया वैसे ही बाकी गुड्स भी होंगे और जो मैंने डिस्क्रिप्शन है बाकी वैसे ही होंगे। तो यही वाली कंडीशन यहां पर आती है। डॉक्ट्राइन ऑफ कैविट एम्पिटर का मतलब क्या होता है? डॉक्ट्राइन ऑफ कैविट एम्पिटर, सॉरी कहां पर एप्लीकेबल नहीं होता, is not applicable. बताओ डॉक्ट्राइन ऑफ कैविट एम्पिटर कहां applicable? Where the seller is guilty is fraud. जब सेलर ये मान लेता है कि मेरी गलती है, मैंने फ्रॉड किया था, तो वहां पर डॉक्ट्राइन ऑफ कैविट एम्पिटर नहीं होता। क्या मतलब होता है डॉक्ट्राइन ऑफ कैविट एम्पिटर का, बताना एक बार। जब सेलर खुद कह रहा है कि मेरी गलती है, मैं मान रहा हूं मैंने फ्रॉड किया है, तो फिर क्यों लगा रहे हो भाई doctrine of caveat emptor? Let the buyer be aware, boy बहुत बढ़िया, yo boy, let the buyer be aware, इसको बोलते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ कैविट एम्पिटर, कि बायर बायर को अवेयर रहना है, सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि माल देते टाइम कि हाँ भाई ये ऐसा है वैसा है। बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जब भी वो माल खरीदे, जब भी वो गुड्स खरीदे, तो आप ध्यान से चेक करके गुड्स खरीदो। Let the buyer be aware, ठीक है। पर सेलर, आपने सामान खरीदा, वो डिफेक्टिव निकला, आपने देखा डिफेक्टिव निकला, बायर ने आपने देखा तब वो डिफेक्टिव नहीं था, बायर ने दूसरा माल पकड़ा दिया। मान लो आपने कोई सामान खरीदा उससे और तब वो आपने चेक करा प्रॉपर ठीक था, आपने कहा पैक कर दो, पैकिंग में दूसरा दे दिया उसने, फ्रॉड करा। तो जब यहाँ पर बायर ने फ्रॉड, सेलर ने फ्रॉड कर दिया तो सेलर पे करेंगे ना हम कार्रवाई करेंगे। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि बायर तो अवेयर था ही पर सेलर ने इधर फ्रॉड करा है, तो यहाँ पर क्या टेम्पर लगेगा, सेलर ने फ्रॉड करा है तो सेलर पे कार्रवाई की जाएगी। ठीक है सर। अठारहवें में आ जाओ, एटीन में। एटीन कह रहा है merchantability quality of goods means.
Merchantability quality of goods means that the goods are commercially saleable. Merchant का मतलब होता है कमर्शियल, कि हम कमर्शियल सेल कर सकते हैं। मर्चेंट लॉ भी कमर्शियल लॉ बात एक ही है। मर्चेंट वर्ड का मतलब होता है कमर्शियली हम इसको बेच सकते हैं। They are fit for the purpose for which they are generally used. सही है यार, दोनों सही है कि भाई मर्चेंट क्वालिटी ऑफ गुड्स का मतलब क्या होता है। मर्चेंट मतलब जो भी गुड्स आप बाहर मार्केट में बेच रहे हो, जिस पर्पस के लिए बेचा है वो पूरा हो जाए और आप उसको बाहर बेच सकते हो, ये पूरा हो जाए। भाई मैं जो एक गुड्स है मैं बाहर बेचना चाहता हूँ, क्या मैं बेच पाऊंगा? यस, आप बेच पाओगे। जिस पर्पस के लिए आपने गुड्स बेचा वो पूरा होगा, यस। ये दोनों चीज पूरी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो हम कहते हैं मर्चेंटेबिलिटी क्वालिटी ऑफ गुड्स है, आप बेच सकते हो, दोनों है, both A and B, both A and B. Property in goods in the sale of goods act क्या मतलब होता है? प्रॉपर्टी इन गुड्स का मतलब क्या है सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर? ये तो बहुत सिंपल है, बताइए सर। प्रॉपर्टी का मतलब इधर क्या होता है? प्रॉपर्टी इन गुड्स का मतलब, प्रॉपर्टी का मतलब होता है ऑनरशिप। लोग प्रॉपर्टी का मतलब समझने लग जाते हैं वो प्रॉपर्टी गुड्स एक तरीके, प्रॉपर्टी इन गुड्स का मतलब होता है ऑनरशिप ऑफ गुड्स। और मैं एक क्लास के अंदर बार बार आपको कहता था कि प्रॉपर्टी, जहां भी वर्ड प्रॉपर्टी इन गुड्स आएगा वहां समझ लेना प्रॉपर्टी का मतलब है ऑनरशिप ऑफ गुड्स। बहुत बढ़िया, जो बच्चे क्लास में मेरे से पढ़े उनको सब याद है। It is necessary to determine the precise moment of time at which the ownership of goods pass from seller to buyer. It is necessary to determine the precise moment of time at which the ownership of goods, ownership of goods pass from seller to buyer because of risks pass with the property. Action can be taken by, taken only by the owner. Suit for prices by the seller does not lie unless the property has passed to the buyer. या all of the above. कहता है क्या ये जरूरी है, it is necessary, determine करना जरूरी है the precise moment of time at which the ownership of goods pass from seller to buyer. जब भी सेलर से बायर की तरफ ऑनरशिप पास करी जाएगी, ट्रांसफर की जाएगी, तो उस टाइम का, जिस टाइम पे पास किया उसको डिटरमाइन करना जरूरी है। क्यों? क्योंकि यस, क्योंकि जब आप ऑनरशिप ट्रांसफर करते हो तो रिस्क भी ट्रांसफर होता है, बिल्कुल ठीक। Action can be taken only by the owner, action can be taken only by the owner. भाई जो गुड्स का ऑनर है, मान लो मैं आपको गुड्स ट्रांसफर कर रहा हूं, तो अब आप ऑनर बन गए, तो अब सारा काम गुड्स में जो भी एक्शन है रिलेटेड टू आप वो करोगे। मैंने आपको बाइक बेची, अब बाइक का काम करवाना, बाइक चलाना, बाइक को बेचना, खरीदना, जो भी आपको करना है वो आप करोगे, जो भी owner. Suit for prices by the seller does not lie unless the property pass to the. अगर मैंने आपको गुड्स बेच दिए, मैं सेलर हूँ आप बायर हो, मैंने आपको गुड्स बेच दिया, ऑनरशिप ट्रांसफर कर दिया, प्राइस देने से मना कर रहे हो तो मैं आप पे केस कर दूंगा, यस ये भी ठीक है। तो ऑल ऑफ द अबव है। हाँ, जब भी बायर, जब भी सेलर, अ, प्रॉपर्टी पास करता है, ऑनरशिप ट्रांसफर करता है, तो रिस्क भी पास हो जाता है। फिर बायर ओनर जो होता है उसका मेन है, उसके पास सारे काम, अ, राइट आ जाते हैं, एक्सेस आ जाते हैं जो भी वो ले सकता है अपने गुड्स में। और अगर बायर ने पैसे देने से मना कर दिया तो सेलर उस पर सूट भी कर सकता है। तीनों आंसर ठीक है, तो आपका यहां पर आ गया D. In case of appropriate of goods which are essential requirement, in case of appropriation of goods, appropriation of goods, पहले बाईसवें में आओ, बाईसवें में आओ और बाईसवें में देखो कि अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का मतलब क्या होता है। अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का मतलब क्या होता है? अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का मतलब होता है गुड्स को सेपरेट रखना, separating the goods sold from the other goods, goods को आप सेपरेटली सोल्ड कर रहे हो, putting the quantity of goods sold in a suitable receipt, receptacles, delivering the goods to the carrier or other bailees for purpose of transmission to the buyer by reserving the right of the disposal, all of the above. देखिए तीनों ही मतलब होता है। पहला मतलब क्या है कि अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का मतलब क्या है? अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का मतलब क्या है कि जो गुड्स आप बेच रहे हो उसको सेपरेट कर लो, सेपरेट करने के बाद जितनी क्वांटिटी बोली गई थी उतनी क्वांटिटी में बेचो। मतलब बायर है आप, आपने कहा मुझे हंड्रेड बल्ब चाहिए ये वाले, तो मैंने उस बल्ब को अलग कर लिया और उस हंड्रेड अलग कर लिया और उस हंड्रेड में से मैं आपको जितनी क्वांटिटी बोली उतनी भेजूंगा और जहां बोलोगे वहां भेजूंगा। तो ये होता है अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स। जो गुड्स बोले वो बेचोगे, अलग कर दोगे टोटल गुड्स में से, जितनी क्वांटिटी बोली उतनी भेजनी है और जो बोलेगा जहां बोलेगा वहां भेजनी है बायर, तो उसको गुड्स को कैरियर तक भी पहुंचाना है। इसको बोलते हैं अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स। मतलब ये आ गया सर आपका all of the above. Appropriation of goods which are essential requirement, क्या रिक्वायरमेंट होगी? The goods should be confirmed और description quality stated in the contract, the goods must be delivery state, the appropriation must be seller with the assent of the buyer. बिल्कुल सही है, ये भी ऑल ऑफ द अबव आ गया, बिल्कुल सही है। ये देखिए अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स के अंदर क्या क्या एसेंशियल रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। एसेंशियल रिक्वायरमेंट ये गुड्स को कंफर्म करो कि कौन सा गुड्स आपको चाहिए, डिस्क्रिप्शन और डिस्क्रिप्शन के बेस में, क्वालिटी के बेस में गुड्स पहले कंफर्म कर लो। गुड्स डिलीवरी स्टेट पे होनी चाहिए और appropriation must be seller to the assent of the buyer. जैसी बायर असेंट देगा कि हाँ भेज दो, फिर भेज देना, ऑल ऑफ द अबव, और इसका मतलब भी ऑल ऑफ द अबव। तो ये याद कर सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है। The general rule of sales of goods act is risk prima facie pass with the ownership. ये तो ना चाहते हुए मुंह से निकल गया। जैसे तुम्हारे को जब तुम अपने दोस्त को गाली बकते हो तो ना चाहते हुए मुंह से निकल जाती है ना गाली कि यार तू तो गाली खाने के लिए ही पैदा हुआ है। वैसे ये भी था, ये भी था risk prima facie pass with ownership, ना चाहते हुए भी निकल गया।
वो कह रहा है सर मैं डेली देता हूँ गाली। भाई डेली खाता भी तो है, वो भी तो बता, आधी आधी बात क्यों बता रहा है? डेली देता है तो डेली खाता भी तो है, वो तो क्या दूसरा चुप रहेगा क्या? नेमो डेट क्यू नॉट हैबिट का मतलब क्या है? Nemo dat quod not non habet क्या मतलब था इसका? No one can give who does not himself possess. भाई जो चीज मेरे पास है ही नहीं मैं उसको बेच नहीं सकता, ये मतलब है। No one give, no one give who does not himself, जो उसके पास खुद नहीं है वो क्या बेचेगा? Nemo dat quod not habet, non habet. B will be the right answer. बहुत बढ़िया शिवम पाल, तो भाई लड़का बढ़िया है, एक एक चीज याद कर रखी है। No one can give better title, better title मतलब बेटर गुड्स, जो गुड्स उसके पास है ही नहीं, जो टाइटल वो जब गुड्स का ऑनर ही नहीं है तो वो कैसे सेल कर सकता है गुड्स? भाई अगर मेरे पास कोई ऐसे गुड्स है जिसका मैं ऑनर नहीं हूं तो मैं उसको बेच भी नहीं सकता, ऑब्वियस है। तो वो होता है nemo dat quod not habet. Shivam Pal छा गए। Transfer of document of a title to the goods sold to the buyer amounting to actual delivery constructed symbolic. अब एक बता दो यार, जब मैं डॉक्यूमेंट ट्रांसफर करता हूं, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल मतलब ऑनरशिप ट्रांसफर करता हूं गुड्स की सेलर को, सेलर से बायर की तरफ, तो उसको कौन सी डिलीवरी कहा जाता है? भाई मैंने कार खरीदी, सॉरी मैंने घर खरीदा, तो घर खरीदने में आप घर उठा के थोड़ा ले जाते हो, घर के डॉक्यूमेंट ही तो मिलते हैं आपको, ऑनरशिप तो मिलती है, सिंबॉलिक है। एक्चुअल डिलीवरी में क्या होता है, गुड्स आपको फिजिकली ट्रांसफर करते हैं, पर आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो जो आपको फिजिकली नहीं सकते, आप उसकी ऑनरशिप ही ले सकते हो, तो क्या है वो सिंबॉलिक डिलीवरी। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने कोई शेयर खरीद लिए तो शेयर के आपको डॉक्यूमेंट मिलेंगे, फिजिकली शेयर थोड़ा ना मिलते हैं, उसके डॉक्यूमेंट मिलते हैं कि हाँ आपके नाम पे शेयर है, सिंबॉलिक डिलीवरी। बहुत बढ़िया। Under section 242 subsection 4 of the Sales of Goods Act, a delivery order enabling a person to obtain delivery on a payment of price. A delivery order enable a person to obtain delivery on payment of payment of price है कि तब मैं डिलीवरी करूंगा। डिलीवरी का ये मीनिंग है, तो बताओ कहां पर सेक्शन 2(4 के अनुसार डिलीवरी के बारे में बताया है, तो उसको बोलेंगे document of title, not a document title, document enabling the title of goods, not a valid document at all. इसके लिए आपको ये दिखाना पड़ेगा मुझे, where is the meaning of document of title.
Any document used in ordinary course of business as a proof of possession और control of goods are called document of title of goods. और सेम बात है यहां भी लिखी हुई है कि a delivery of order enabling a person to obtain delivery on a payment of price. जैसी प्राइस मिल जाएगा आप उसको ऑनरशिप ट्रांसफर कर दोगे, जैसी आपको पेमेंट मिल जाएगी आप उसकी ऑनरशिप उसको ट्रांसफर कर दोगे। इसी को क्या कहते हैं, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल कहते हैं। भाई डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल का मतलब ऑनरशिप ट्रांसफर कर दो भैया। आपको बाइक के पैसे मिल गए ना तो बाइक के नाम भी तो कराओ मेरे, ठीक है। शेयर सर्टिफिकेट क्या है sir? A share certificate is a document of title, bill of exchange, instrument of transfer या document showing title to goods. Share certificate तो होता है सर, डॉक्यूमेंट तो होता है पर गुड्स का डॉक्यूमेंट होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने शेयर खरीदे, अब शेयर जो मैंने खरीदे हैं उसको शेयर फिजिकली तो मेरे पास आएंगे नहीं, पर शेयर के डॉक्यूमेंट मुझे मिल जाएंगे। तो इस केस के अंदर गुड्स जो शेयर है उसके डॉक्यूमेंट आपको दिखाई देंगे, शेयर नहीं दिखाई देगा आपको, इसलिए C will be the right answer. Share के डॉक्यूमेंट मिले, गुड्स का आपको डॉक्यूमेंट मिल जाएंगे पर गुड्स एक्चुअल में आपको नहीं मिलता, शेयर आपको एक्चुअली मिलेंगे, उसको डॉक्यूमेंट के साथ आपको वो दिखेंगे, हाँ आपके ने शेयर है। सत्ताईसवां बिल ऑफ एक्सचेंज क्या है? अरे बिल ऑफ एक्सचेंज कहां से आ गया यहां पर? अच्छा, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में आया है। अब बिल ऑफ लैडिंग लिखा हुआ है, bill of lading is a document of title of goods. Bill of exchange थोड़ा ना होगा यार, प्रॉमिसरी चेक। अब खुद ये इतना या सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में ये कहां से आ जाएगा तीनों लॉजिक, ये तो अंडरस्टूड है। Section 19 of the sales of goods act deal with the passing of property dash goods. कौन से गुड्स है? सेक्शन 19 किस पे बात करता है? कौन सी गुड्स की ऑनरशिप ट्रांसफर करने की बात करता है? फ्यूचर गुड्स की, अनसर्टेन की, स्पेसिफिक या कंटीजन गुड्स की। सेक्शन 19 आपको क्या कहता है? असर्टेन स्पेसिफिक गुड्स की प्रॉपर्टी को पास करने को हम सेक्शन 19 में डिफाइन करते हैं। सेक्शन 19 आपको कहता है जब भी आप स्पेसिफिक गुड्स की ऑनरशिप ट्रांसफर करते हो, स्पेसिफिक गुड्स की ऑनरशिप ट्रांसफर करते हो, उसको सेक्शन 19 में लिखा गया है। तो section 19 of the sale good deal with the passing of a specific goods, passing of property, ownership, property मतलब ऑनरशिप को पास करना है, कौन से गुड्स की? स्पेसिफिक गुड्स की, वो लिखा है सेक्शन 19 में। ये आपको सेक्शन दे रखा है कि सेक्शन 19 में क्या लिखा था, स्पेसिफिक गुड्स की प्रॉपर्टी को पास करना है। Voluntary transfer of possession from one person to another person is called delivery. Possession का मतलब है जब आप फिजिकल गुड्स को ट्रांसफर करते हो उसको डिलीवरी कहा जाता है। जब आप अपनी मर्जी से फिजिकली गुड्स को ट्रांसफर कर रहे हो एक पर्सन से दूसरे पर्सन को, उसको डिलीवरी कहा जाता है।
Which of the statement is incorrect in connection with the duty of seller and buyer? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है सेलर और बायर की ड्यूटी के हिसाब से? It, it is a duty of seller to deliver the goods, ये ठीक है। It is the duty of the buyer to accept and pay them, ये भी ठीक है। It is not the duty of seller to deliver, हाँ ये गलत है सर। सेलर की ड्यूटी होती है डिलीवर करना, यहाँ लिखा है सेलर की ड्यूटी नहीं है गुड्स को डिलीवर करना, ये गलत है, ये वाली स्टेटमेंट गलत है। It is duty to buyer to take deliver goods, तो C will be the wrong answer. C एक गलत स्टेटमेंट है। सेलर की ड्यूटी होती है गुड्स को डिलीवर करना और बायर की ड्यूटी है उसको पे करना, डिलीवरी लेना और पेमेंट पेमेंट कर देना, बस। तो यहाँ पर C will be the right wrong statement. Delivery of goods का मतलब क्या है? वॉलेंट्री ट्रांसफर ऑफ पोजेशन। जब मैं पोजेशन को ट्रांसफर करता हूं वॉलेंट्री, उसको डिलीवरी ऑफ गुड्स कहते हैं। डिलीवरी में भी कैसे हो सकती है? एक्चुअल, कंस्ट्रक्टिव, सिंबॉलिक तीनों हो सकती है। Delivery of key of godown, भाई एक सिंबॉलिक डिलीवरी है। जब मैं एक की दे रहा हूं गोडाउन की, गोडाउन नहीं उठाकर दे दिया मैंने, क्या दे दिया? गोडाउन की चाबी, और चाबी क्या एक सिंबल है, उसको हम क्या कहते हैं? सिंबॉलिक डिलीवरी कहते हैं। There are dash mode of delivery, कितने मोड ऑफ डिलीवरी होते हैं सर? तीन मोड, एक्चुअल, सिंबॉलिक और कंस्ट्रक्टिव। ठीक है जी। द टर्म अनपेड सेलर, इसका मतलब क्या है? Agent of the buyer, agent of the seller, agent of the carrier transporter, या all of the above. Unpaid seller लिखा है तो बायर कहां से आ गया यहां पर? भाई जब बात ही अनपेड सेलर की हो रही है तो बायर और ट्रांसपोर्टर कहां से आ गए? सेलर ही तो होगा। अनपेड सेलर कौन होता है? सेलर का एजेंट बोल दो या सेलर खुद कह दो। Unpaid seller include the buyer agent to whom the bill of lading endorse. यार बायर एजेंट कहां से आ जाएंगे अनपेड सेलर में? ये तो आप काट ही दो, बायर एजेंट वाले तो कट गए, होगा तो इन दोनों में से एक होगा। Seller agent to whom the bill of lading is endorsed, seller agent to whom the goods has been delivered. Unpaid seller के अंदर कौन, वो सेलर का एजेंट जो गुड्स को डिलीवर करेगा बायर को, या जो बिल ऑफ लैडिंग एंडोर्स करेगा, मतलब जो बिल, जो गुड्स का डॉक्यूमेंट वगैरह, इसमें कितने गुड्स है, कितने टाइप्स के गुड्स है, कितनी क्वांटिटी में है, क्या प्राइस है, वो। तो अनपेड सेलर के अंदर ये इंक्लूड होता है the seller agent to whom the bill of lading is endorse. Goods को डिलीवर तो the seller agent whom the goods have been delivered, deliver हो चुके हैं, वो अनपेड सेलर नहीं है भाई, गुड्स आपके डिलीवर हो चुके हैं, तो अनपेड का सेलर कहाँ रहा? अनपेड सेलर तो वो है ना जो अभी बिल ऑफ लैडिंग डिलीवर कर रहा है, मतलब डॉक्यूमेंट डिलीवर कर रहा है, पैसे अभी आने बाकी है, पैसे नहीं दिए। जब गुड डिलीवर हो चुके हैं तो पैसे भी मिल गए होंगे, ठीक है।
Unpaid seller can exercise his right of lien even when the property in a goods has passed to the buyer, only when the property of goods has not passed to the buyer. भाई बताओ कब राइट टू लीन, लीन का मतलब रिटेन, लीन का मतलब क्या है? रिटेन कर लेना। कब राइट टू लीन कर सकता है अनपेड सेलर? जब गुड्स पास हो चुका हो या गुड्स पास ना हुआ हो। Even when property in goods has passed to the buyer, भले ही प्रॉपर्टी ऑफ गुड्स पास हो गई है बायर को, तब भी राइट टू लीन का दिखाता हूं आपको right to lien. Lien is a right to retain the possession of goods until the payment of price. जब तक प्राइस का पेमेंट नहीं करेगा तब तक गुड्स रिटेन कर सकते हैं। अब कब रहेंगे? When where the goods has been sold without any stipulation to the credit, where the goods has been sold on credit but period on a credit expire, the become insolvent. हाँ, कहां पर लिखा हुआ है? The goods must be possession of seller, the ownership must have passed to the buyer and the whole of the part. Goods seller की पोजीशन में होना चाहिए तभी अन-, तभी राइट टू लीन लगेगा। Even when the property, property का मतलब था ऑनरशिप, ऑनरशिप भले ही पास हो गई हो उससे फर्क नहीं पड़ता, गुड्स का पोजीशन सेलर पर रहना, मतलब गुड्स जो है, गुड्स की ऑनरशिप मैं ट्रांसफर कर चुका हूं आपको, फर्क नहीं पड़ता, गुड्स मेरे पास है ना तो मैं रिटेन कर सकता हूं। तो यहां पर only when, even, even when, only लगा रखा ना इसलिए गलत है, ओनली नहीं लगाता ना तो मैं कहता आइदर ए और बी में से। Even when property on, property मतलब ऑनरशिप, भले ही मैं ऑनरशिप ट्रांसफर कर दूं सेलर पर, बायर को, तब भी मैं गुड्स का रिटेन कर लूंगा, क्योंकि गुड्स तो मेरे पास ही है। ऑनरशिप से क्या होता है, मैंने तो सिर्फ नाम ही तो ट्रांसफर करा है, गुड्स तो अभी मेरे पास है तो मैं रिटर्न कर लूंगा अगर पैसे नहीं देगा तो, जब वो पैसे देगा तो मैं गुड्स भी दे दूंगा। तो 38 का आपका आंसर ए है सर। बी इसलिए नहीं है क्योंकि बी में वर्ड यूज करा है ओनली, ओनली का मतलब होता है सिर्फ यही और कुछ भी नहीं। ओनली का मतलब है कि आप जब तक ऑनरशिप, आपने ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं करी है तभी आप, मतलब मैं किसी गुड्स की ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं करी तभी मैं रिटेन कर सकता हूं। मतलब इसका मतलब यह है कि अगर आपने ऑनरशिप ट्रांसफर कर दी तो रिटेन नहीं कर सकते, तो इसलिए गलत है स्टेटमेंट है, ये टिक नहीं करा इसलिए मैंने, क्योंकि यहाँ ओनली वर्ड का यूज लगाया है कि जब आप प्रॉपर्टी ऑफ गुड्स ट्रांसफर नहीं कर पाओगे, नहीं करते सेलर को, तभी रिटेन कर सकते हो। नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आपने ऑनरशिप ट्रांसफर भी कर दी सेलर को, बायर को, तब भी सेलर रिटेन कर सकता है क्योंकि गुड्स उसके पास भी है। ठीक है जी। तो ऑनरशिप भले ही ट्रांसफर हो गई, प्रॉपर्टी इन गुड्स का मतलब है ऑनरशिप गुड्स भले ही पास हो गई बायर पे, तब भी गुड्स रिटर्न होएगा क्योंकि गुड्स अभी भी सेलर के पास है। Unpaid seller can exercise his right of resale of goods even when the property in goods, property in goods का मतलब क्या होता है? वही ownership goods. Ownership goods, goods चले जाए कोई दिक्कत नहीं है, यही है भाई। भले ही आपका ऑनरशिप ट्रांसफर हो गई हो, भले ही ऑनरशिप ट्रांसफर हो गई हो, अगर तू मेरे गुड्स का पैसा नहीं दे रहा, मैंने तेरे गुड्स तेरे नाम कर दिए, मैंने गुड्स के, गुड्स की ऑनरशिप तेरे नाम कर दी, अगर तुम मुझे पैसा नहीं दे रहे तो भैया मैं गुड्स भी नहीं दूंगा, और अगर तुमने लेट करा देने पैसा मैं कहीं और भी भेज दूंगा, ये मेरे पास अधिकार है। ऑनरशिप से कोई मतलब नहीं, पैसे दो भाई, सही है। चलो 39 के बाद 40, unpaid seller exercise his right of withholding delivery of goods even with the, फिर वही ऑनरशिप से कोई मतलब नहीं है, वही है सारा कि भाई आप ऑनरशिप ट्रांसफर हो गई है, मैं राइट टू लीन भी ला सकता हूँ, right to resale, right to withhold भी कर सकता हूँ, ठीक है जी। इन तीनों का एक ही है, इवन प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो जाए तब भी आप तीनों राइट लगा सकते हैं, विथहोल्ड वाला, राइट टू लीन और राइट टू रीसेल वाला। Right to stoppage in transit तो तभी होगा ना जब गुड्स ट्रांजिट में हो। जब गुड्स ट्रांजिट, गुड्स अभी मेरे पास है ट्रांजिट में है, तो right to stoppage in transit वाला अप्लाई नहीं कर सकता मैं, वो तभी अप्लाई हो सकता है राइट जब गुड्स ट्रांजिट पर जा रहा हूं और मैंने रुकवा कर स्टॉप करवा दिया। तो right of stoppage candidate can be exercise by the unpaid seller where the buyer is insolvent, become insolvent. हाँ अनसॉल्वेंट हो जाए तो, अगर बायर इंसॉल्वेंट होगा हमें पता चल गया कि अरे बायर तो इंसॉल्वेंट हो गया भैया, और अरे, अरे मैंने सेलर को फोन, मैंने ट्रक वाले को फोन करा, गाड़ी रोक, गाड़ी रोक, वापिस ला, बायर इंसॉल्वेंट है, पैसे नहीं देखा, वापिस लेकर आ। सही है। तो यहां पर स्टॉप, स्टॉपेज इन ट्रांजिट का तब लगा सकता हूं जब बायर इंसॉल्वेंट हो जाए। ऊपर वाला भूल गया मैं करना है। Right of stoppage in transit can be exercise on seller where he has lost his right of lien, still enjoy the right of lien, lost in, uh, lost his right of lien. बस भाई एक बात बताओ, राइट ऑफ लीन तो आप तभी लगा सकते हो जब गुड्स का पोजीशन आपके पास हो, ठीक है ना। अब गुड्स का पोजीशन आपके पास नहीं है, आपने गुड्स ट्रांसफर कर दिए थे और बाद में पता चला गुड्स ट्रांसफर ऑनरशिप तो भेज दी पहले ही, अब गुड्स भेजे जा रहे हैं, ट्रक में लोड करे जा रहे हैं, गुड्स जा रहे हैं, और जैसे ही गुड्स फैक्ट्री से निकले, हमारे गोडाउन से निकले, मेरा राइट टू लीन लॉस्ट हो गया। कैसे? राइट टू लीन मैं तभी अप्लाई कर सकता हूं जब गुड्स का पोजीशन मेरे पास हो, मतलब गुड्स मेरे पास हो, गुड्स निकल चुके हैं तो राइट टू लीन गया, अब बायर इंस्टॉलमेंट हो गया, तो अब मैं गुड्स स्टॉप करूंगा ट्रांजिट में ही, तभी तो दूसरा राइट आता है, पहला राइट जब लॉस्ट हो जाता है तभी तो दूसरा राइट आता है। लो जी, जब राइट टू लीन छोड़ देंगे खत्म हो जाएगा, तब जाकर दूसरा राइट होगा। 40 तो करवा दिया ना। तब sale by the seller buyer with the seller consent lead to loss the right of stoppage in transit, right not effect, true, false या नन ऑफ द अबव। क्या कह रहा है? Sub sale by the buyer with seller consent lead to loss of right of stoppage in transit. ठीक है, ये कह रहा है कि भाई सेलर ने ना गुड्स भेजे, सेलर ने क्या करा, सेलर ने गुड्स भेजे यहां से, गुड्स भेजने पर जब सेलर यहाँ से गुड्स भेज रहा था, भेजे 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 और पता चल गया गुड्स को राइट ऑफ स्टॉपेज करने वाला तो हुआ नहीं, गुड्स पहुँच गया बायर के पास। अब बायर ने उसको सेल कर दिया आगे, तो कर सकता है क्या बायर सेल? कर सकता है बायर, बिल्कुल सेल कर सकता है। अच्छा एक बात मुझे बताओ, मैंने ना आपको यहाँ से गुड्स भेजे, आप बायर हो, मैंने यहाँ से गुड्स भेज दिए आपके पास, स्टॉपेज इन ट्रांजिट, अब मुझे पता चल गया आप इंसॉल्वेंट हो गए, आपने मुझे बताया कि सर मैं इंसॉल्वेंट हो गया, मैं पैसे नहीं दे पाऊँगा, तो मैंने ट्रक वाले को फोन करा, उसका फोन नहीं लगा, फोन लगा, आपको कुछ देर बाद मुझे फोन आया कि सर ये गुड्स ना आपके मेरे पास पहुँच गए हैं, तो क्या करना है बता दो, आप वापस भिजवा दूँ या आप ईमानदार हो भाई, आप ईमानदार हो, आपने कहा सर वापस भिजवा दूँ या क्या करना है बताओ, या इसको मैं बेच दूँ, जो भी पैसा आएगा आपको भेज दूँगा। हमने कहा वापस क्या भिजवाओगे, अगर आप बेच सकते हो तो उसको आगे बेच दो। हमारे कहने पर बायर ने बेच दिया और पैसा हमें दे दिया, तो क्या ये गलत है? नहीं, गलत नहीं है, सही है भाई। क्या लिखा है? सब सेल, सब सेल मतलब बायर द्वारा दोबारा सेल हो गई। एक तो सेलर ने बायर को बेचा था, बायर इंसॉल्वेंट हो गया, बायर पैसे नहीं दे पाए, तो सेलर ने कहा कि बायर तुम मेरी कंसर्न लो और इसको आगे भेज दो, क्योंकि मैं आपको स्टॉप नहीं करवाया ट्रांजिट में, क्योंकि पहुँच चुका था तब तक, आप इसको आप आगे भेज के पैसे दे देना मुझे। बायर ने कहा ठीक है, ट्रू है, क्या दिक्कत है। फोर्टी का रिपीट कर दूँ? फोर्टी क्या बोल दिया मैंने? इसका तो ट्रू है, कर रहा हूँ भाई, फोर्टी रिपीट कर रहा हूँ, रुक जाओ रुक जाओ, पहले ये खत्म कर लेते, फोर्टी भी पढ़ा रहा हूँ अभी। कितना इतना इतना एग्रेसिव क्यों हो जाते हो? रुक जा भाई रुक जा, पढ़ा दो, फोर्टी भी पढ़ा दूँगा, पढ़ो फोर्टी फोर पढ़ो, पहले खत्म कर लो, नीचे के फिर पढ़ा दूँगा, क्या दिक्कत आ रही है? फोर्टी का बता दूँगा दोबारा, गलत हो गया तो क्या, क्या ए बोल दिया बी बोल दूँगा करते, चलिए करा दूँगा, फोर्टी दोबारा पढ़ा दूँगा। एस एक सेल ने करा certain goods to B of Bombay, S था सेलर जिसने बी ऑफ बॉम्बे को बेचा। The goods handed over to the railway for transmission to B, in mean time B sell the goods to third party for T consideration with without the consent of S, B becomes solvent. In this case S has right to stoppage in transit, S has right loss his right to stoppage in transit. देखिए अभी मैंने ये वाला केस पढ़ा था, इसमें वही कहानी हुई कि भाई देखो क्या हुआ कि ऐसे एक सेलर था, उसने बी ऑफ बायर को आ, सामान बेचा और ट्रेन में लोड करवा दिया, और बायर से कह दिया सेलर ने कि भाई मैं ट्रेन में ट्रेन में डाल चुका हूँ सामान। अब बायर ने बिना सेलर से पूछे वो ट्रेन ट्रेन में ही सामान बेच दिया किसी तीसरी पार्टी को कि हाँ भाई ट्रेन से सामान आ रहा है, तुम खरीदोगे ना, कहाँ खरीद लूँगा, तुम ले लेना। तो बायर ने सामान बेच दिया ट्रेन में ही, सेलर को बनाए बताए बिना, without consent of seller, without consent of seller.
तो अब क्या कहता है, और बायर इंसॉल्वेंट हो गया, अब सेलर के पास अधिकार है कि वो ट्रेन को रुकवाकर गुड्स वापस ले सकता है, या बायर ने अपना अधिकार खो दिया है, या station master has right to stoppage in transit. तो इनमें से कौन सा अधिकार सेलर को दिया जाएगा? देखो सेलर तो रोक ही नहीं सकता, ट्रेन को कौन रुकवा सकता है? सिर्फ स्टेशन मास्टर। वो जो ट्रेन मास्टर है वही रुकवा सकता है, ऑब्वियस है। सेलर तो रुकवा ही नहीं पाएगा, वो ट्रक में थोड़ा जा रहा है, कॉल करके थोड़ा बोलेगा ट्रेन वाले को, हाँ भाई जरा लगाइए, साढ़े साइड में गाड़ी लगाइए जरा, सामान निकालना थोड़ा निकालिए निकालिए। कौन हो भाई? अरे तुम जानते नहीं हो, चाचा प्रधान है हमारे, विधायक है चाचा हमारे, लगाओ लगाओ साइड में लगाओ जरा, साइड में पार्किंग करो, ट्रेन की पार्किंग साइड करो जरा। <laughs> ऐसे तो ना होगा, स्टेशन मास्टर को रिक्वेस्ट करेंगे और वही ट्रेन को रुकवा कर गुड्स को निकालेगा। भाई बायर इंसॉल्वेंट हो गया ना, बायर इंसॉल्वेंट हो गया, और बायर ने पूछा भी नहीं सामान बेचने से, या तो पूछता कि हाँ सेलर मैं सामान बेच रहा हूं, हम कहते हैं हाँ बेच दो, और बायर इंसॉल्वेंट होता फिर वो जिसको सामान बेचता वो पैसा हम ले लेते, बिना पूछे बेच दिया और इंसॉल्वेंट में पैसा नहीं देगा, हमें पता है। ट्रेन रुकवाया स्टेशन मास्टर रिक्वेस्ट करके कि हाँ भाई ट्रेन को रुकवाओ और पैसा सामान निकलवा लो। चलिए, right of stoppage in transit may exercise by the unpaid seller by the taking actual possession of goods, giving a notice of his claim to carrier bailee who hold the goods, either A or B or both A and B. कहता है right of stoppage in transit का आ, हम राइट कैसे एक्सरसाइज कर सकते हैं, unpaid seller right to stoppage in transit कैसे एक्सरसाइज करता है? Taking actual possession of goods, giving notice to of his claim to the carrier bailee who hold the goods, either A और बी या बोथ ए एंड बी। देखिए right to stoppage in transit का राइट अनपेड सेलर तभी ले सकता है जब गुड्स का पोजेशन, जब गुड्स का possession actual by taking actual possession of goods. ये तो ठीक है बी कि भाई हम जो जिस कैरियर से हमने भेजा था उसको बताया कि भाई वो जो अपना बायर है वो इंसॉल्वेंट हो गया, अब ये रोक दो, नोटिस दे दिया कि पैसा नहीं आएगा रोक दो। ए तो ठीक, बी तो ठीक है कि giving notice of his claim to carrier bailee who hold the goods. अच्छा समझ गया मैं। देखो ये कह रहा है कि एक सेलर है जिसके गुड्स आ रहे थे, अब ये बायर के पॉइंट ऑफ व्यू, सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सेलर के गुड्स आ रहे थे, तो मैंने सेलर ने कहा कि भाई इस ये जो गुड्स इसके अंदर ट्रक के अंदर लोड है ये मेरे हैं, ये देखो तो ये ट्रक के जो गुड्स है मेरे को दे दो, taking actual possession of goods, क्योंकि गुड्स का पोजीशन तो ओनरशिप मेरे पास है, पोजीशन मेरे पास है, तो ही मेरे पे अधिकार होगा, क्योंकि जो एक्चुअल पोजीशन किसके पास है गुड्स का, मेरे पास, तो ही मेरा पास अधिकार है कि मैं गुड्स को स्टॉप करवा के सामान ले सकता हूं अपना। दूसरा कि भाई मेरे को क्लेम नहीं मिलेगा, मुझे ऐसा लग रहा है, तो मैंने नोटिस दिया कैरियर वाले को जो गुड्स लेकर आ रहा था कि जाएगा कि भाई पैसा नहीं आएगा, तो मैं लिखवा सकता हूँ। तो दोनों में से कोई सा भी एक्सरसाइज कर सकता है। जब दोनों में से कोई भी कंडीशन हो तो उसमें से हम राइट टू स्टॉपेज वाला हम यूज कर सकते हैं। आइदर ए और बी लगा सकते हैं यहाँ पर, या तो ए होगा या दोनों एक टाइम पे नहीं होगा ना, दोनों एक टाइम पे पॉसिबल नहीं है। आगे, in an actual auction sale of goods the seller makes use of pretending bidding to raise the price, the seller is. In auction sale of goods seller make use of pretending, इधर ध्यान दो, ऑक्शन सेल के पॉइंट ऑफ व्यू से the seller make use of pretended bidding to raise the price, the seller is valid. Seller make use of pretending bidding the raise the price. ओहो गलत है ना ये काम। ऑक्शन सेल के अंदर जो पर्सन माल बिकवा रहा है, जो पर्सन सेल कर रहा है, ऑक्शन सेल के अंदर जो पर्सन सेल कर रहा है वही पर्सन बोली लगा रहा है प्राइस को इंक्रीज करने के लिए, तो ये गलत है ना, वो नहीं लगा सकता। वो तभी लगा सक, वो तभी खरीद सकता है जब वो बताए लोगों की हाँ भाई मैं ही सेलर हूं, मैं ही खरीद रहा हूं। ठीक है सर। चलिए, तो यहां पर ये क्या है, voidable at the instance of the buyer. 46 का आपके पास क्या होगा, देखो ना, जो पर्सन सेलर है, जो इधर ध्यान दीजिए, जो सेलर है जो माल बेच रहा है वही वहां खड़ा होकर किसी और को खड़ा करके कह रहा है कि तुम बोली लगवाना और प्राइस को इंक्रीज करना जिससे मेरा माल ज्यादा बिकेगा, तो गलत है ये। Voidable at the option of the buyer, buyer चाहे तो उस सेलर पे केस कर सकता है कि तुम हमें धोखा दे रहे हो। Voidable at the option of the buyer.
चलिए इसके बाद an auction sale is complete on the delivery of goods, fall of hammer, fall of hammer, payment of price. आपको पता है ऑक्शन सेल कब कंप्लीट होती है, जब हैमर फॉल हो जाता है। Where the sale is not notified to the subject to the right to bid on behalf of the seller, it shall not be lawful from the seller to bid for himself, to employ any person to bid at a such sale, either A or B or neither nor B. By seller is not notified to subject, where the seller, where the sale is not notified to be subject to the right to bid on behalf of seller, it shall not be lawful for the seller to bid for himself, to employ any person to bid for seller. देखिए सेलर के पास ये कोई भी अधिकार नहीं है कि जब उसके सामान बिक रहा हो तो वो खुद वहाँ खड़ा होकर बोली लगाए या किसी पर्सन को वहाँ खड़ा करके बोली लगवाए, ये अधिकार उसके पास नहीं है सेलर के पास, ये गलत है। तो हम कहेंगे ना तो वो खुद बोली लगा सकता है, ना ही किसी पर्सन को बोली लगाने के लिए बोल सकता है, ये लॉफुल नहीं है, इट्स सेल लॉफुल नहीं है। बट, बट, बट और ये तब लॉफुल होगा, ये तब लॉफुल होगा कि सेलर चाहे तो बोल लगा। सेलर कह रहा है यार मेरा घर बिक रहा है, मेरे घर की नीलामी हो रही है, जैसे मैंने आपको दिखाया था एक मूवी के एग्जाम्पल में, सेलर कह रहा है मेरे घर की नीलामी हो रही है, ठीक है, और मेरी नीलामी, घर की नीलामी मैं खरीदना चाहता हूं अपना घर, बता रहा है कि भाई मैं अपना खरीदना चाहता हूं, उसने नोटिफाई कर दिया कि भाई मैं भी बोली लगाऊँगा, मुझे भी अपना घर खरीदना है। तो ऐसे केस के अंदर सेलर अगर ये बताए कि मैं अपना घर खुद खरीदना चाहता हूं, मेरे घर की नीलामी है, मैंने कर्जा लिया था, इस वजह से मैं घर खरीदना चाहता हूं, ये जो भी कोई गुड्स होगा मूवेबल वगैरह बताएगा तो फिर वो लॉफुल माना जाएगा, वो अनलॉफुल नहीं माना जाएगा कि हाँ मुझे ये प्रोडक्ट, अपना प्रोडक्ट खुद चाहिए तो मैं या तो खुद बिड करूँगा या अपने किसी को लगा दूँगा। तो आइदर ए और बी हो जाएगा। सेलर चाहे, it shall not be lawful, it shall not be lawful, वो लॉफुल नहीं होगा। कब नहीं होगा? अगर सेलर खुद कर रहा है या उसको अपने एम्प्लॉय बैठा रखा है बिड करने के लिए, गलत है। पर सेलर अगर ये नोटिफाई कर दे कि यार मैं भी बिड लगाना चाहता हूँ, सभी को बता दे मैं सेलर हूँ, मेरे गुड्स मैं भी खरीदना चाहता हूँ, तो फिर वो लॉफुल माना जाएगा। तो अभी नॉट लॉफुल है क्योंकि उन्होंने नोटिफाई नहीं करा था, नॉट नोटिफाई, सेलर ने बताया नहीं था कि मैं खरीदूँगा, बिड में मैं लगाऊँगा, इसलिए वो लॉफुल नहीं है करने के लिए। ठीक है सर। इसके बाद where the sale is not notified to be subject to a right to bid on behalf of seller and the auctioneer knowingly take any bid from the seller or any such person, the sale shall, shall be treated as dash by the buyer. क्या बोल दिया इसने? वही कहानी बोल दी है, फिर दोबारा सेम चीज बोली है। भाई एक सेल है, सेल हो रही है, पर सेलर ने उसको नोटिफाई नहीं करा कि मैं भी बिड लगाऊँगा। Auctioneer knowing taking any bid from the seller और एनी सच पर्सन, ऑक्शनरी जानता था इस बारे में, तो सेल जो होगी वो अनलॉफुल मानी जाएगी सर, गलत है वो सेल।
इलीगल भी बोल सकते हो, इलीगल नहीं बोलोगे, बाय द बायर, इमोरल बोल दो आप इसको। एन ऑक्शनरी, क्या लिखा है, an auctioneer knowingly take any bid from seller on any such person, the sale shall be treated as immoral by the buyer. गलत है ये बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई ऑक्शनरी को पता था, हमें क्यों नहीं बताया तुमने। ऑक्शनरी को पता था कि यार सेलर भी बिड कर रहा है या सेलर कोई पर्सन बिड कर रहा है, वैसे तो गलत होता है, ऑक्शनरी जानता था और बायर को नहीं बताया, बाकी लोगों को नहीं बताया, अदर बायर को, तो वो इमोरल हो जाएगा बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है सर। लास्ट फिफ्टी, फिफ्टी कितना है, फिफ्टी फाइव है, चलो जल्दी खत्म करते हैं। An act by which an intent bidder is discouraged and dissuaded from bidding in the auction sale is called puffer, damping, dumping और नॉकआउट। क्या मतलब हुआ इसका? देखिए डैम्पिंग क्या होता है, ऐसा कोई भी काम जिसकी intention, intent bidder is discourage from bidding an auction sale. जब भी कोई, बच्चे पहले से जानते हैं, ऐसा कोई भी सेलर, ऐसा कोई भी आ, क्या कहते हैं पर्सन जो जिसकी इंटेंशन क्या है डिस्करेज करना बिडर्स को, उसको डैम्पिंग कहा जाता है, डिस्करेज करने के लिए। हाँ, प्राइस को बहुत ज्यादा बढ़ाना जानबूझकर, डिस्करेज करना। तो डैम्पिंग क्या होता है, प्राइस इंक्रीज करने के लिए आप कोई पर्सन बैठा दिया जिसने कहा कि भाई तुम ऐसा काम करियो, तू ना प्राइस बढ़ाइयो, प्राइस बढ़ाइयो, बोली लगाते रहियो, खरीदना नहीं है, बोली लगाते रहियो। जैसे कोई एक लाख बोले तो दो लाख बोल दियो, जैसे तीन बोले तो तीन लाख एक बोल दियो, इस तरीके से डैम्पिंग कहा जाता है इसको, गलत काम है ये। प्राइस इंक्रीज करने के लिए तुम एक पर्सन बिठा रहे हो जो अदर बिडर को डिस्करेज कर रहे हैं, जो बोली लगाने वाले पर्सन है। हाँ बिल्कुल सही बात। दूसरे को बोलता है कि बायर है, रहने दे, मत खरीद इसको, बेकार प्रोडक्ट है, ये सब, ये भी एक डैम्पिंग का पार्ट हो गया। गलत बोली लगाना भी एक तरीके का डैम्पिंग है, ठीक है। उसके बाद बायर को किसी भी तरीके से इन्फ्लुएंस करना, ये सब, ये सब डैम्पिंग का पार्ट माना जाता है, ठीक है सर। डैम्पिंग क्या है, डिस्करेज करना अदर बिडर्स को, जो अदर बायर है कि यार ये इस प्रोडक्ट में तो गलत बड़ा है कुछ, ये सर बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Dash is a form of combination of buyer to pretend competition among themselves at a auction sale, knockout agreement, oligopoly agreement, monopoly agreement, puffing agreement.
अब क्या होगा इसका, dash is a combination of buyer to prevent competition among themselves at auction sale. Knockout agreement कहते हैं इसे। Knockout agreement is a form of combination of buyer. बहुत सारे बायर मिलकर कंपटीशन करते हैं प्राइस के अंदर, that is called knockout agreement, कि किसके हाथ लगेगा ये प्रोडक्ट। आप सब हम दस जने मिले यहाँ पर, एक प्रोडक्ट बिक रहा है, मैंने कहा भैया मैं खरीदूंगा दस हजार रुपये में, आप कह रहे हो नहीं मैं दस हजार ग्यारह में खरीदूंगा, कोई कह रहा बारह में खरीदूंगा। तो बहुत सारे बायर मिलकर जब कंपटीशन करते हैं और किसी एक का नॉकआउट हो जाता है कि हाँ कोई इसी एक को ही मिलेगा, उसको नॉकआउट एग्रीमेंट कहते हैं। तो बहुत सारे बायर मिलकर जब बहुत सारे बायर मिलकर जब कंपटीशन करते हैं ऑक्शन सेल के अंदर, है ना, जैसे कि एक प्रोडक्ट, अ, जैसे कोई वो है, इस, अ, अ, पेंटिंग है, पेंटिंग के लिए ऑक्शन सेल हुआ, बहुत सारे बायर को पसंद आई, पांच छह बायर को, सब अपनी बिडिंग कर रहे हैं, बिडिंग कर रहे हैं, बिडिंग कर रहे हैं, तो बायर के बीच में कंपटीशन हो रहा है बिडिंग को लेकर, किसी एक को ही मिलेगा, that is called knockout agreement, इसको नॉकआउट एग्रीमेंट कहा जाता है। ठीक है सर, डैम्पिंग और नॉकआउट एग्रीमेंट के बारे में आ गया। बहुत बच्चे कह रहे थे सर डैम्पिंग क्या होती है, नॉकआउट एग्रीमेंट क्या होता है। डैम्पिंग क्या होता है, जब भी कोई सेलर या कोई ऐसा पर्सन किसी दूसरे बायर या बिडर को क्या करे, डिस्करेज करता है, कहता है ये मत खरीदो, ये बेकार सामान है, ये गलत है, ये चोरी का है, ऐसे मत खरीदो, डिस्करेज करता है किसी वजह से, डैम्पिंग कहा जाता है। नॉकआउट का मतलब होता है बहुत सारे बायर मिलकर जब सामान खरीदते हैं, बहुत सारे बायर मिलकर जो कंपटीशन करते हैं बिड लगाने पर, that is called knockout agreement, इसी से एक को ही मिलता है। चलिए इसके बारे में यहां भी लिखा हुआ है, मैं आपको एक बार और पढ़ा दूं, कहीं पीछे भी लिखा था ना इसके बारे में, हाँ, लिखा था। It is a tacit understanding agreement among the intending buyer to still competition by the not bidding against each other in auction sale. Such agreement are illegal and seller protect his interest against such agreement by reserving his right to bid the auction and fixing a reserve price. बिल्कुल सही बात कि बायर क्या करते हैं, कंपटीशन, अ, प्रिवेंट ना हो करके, मतलब एक तरीके का, जैसे एक तो हो गया कंपटीशन हमारे बीच में हो रहा है, ठीक है, एक तो इस तरीके से कंपटीशन हुआ, बहुत सारे बायर हैं मिलकर इन्होंने कंपटीशन करा, पर इनमें दो तीन बायर ऐसे हैं जिन्होंने साइड में खोपचे में आकर कि भाई कितने में खरीदेगा, कह रहा यार इस वैल्यू तो दस हज़ार रुपये की है, इससे ज़्यादा तो है ही नहीं, कह रहा हाँ दस हज़ार से ज़्यादा बोली लगानी नहीं है, अपने में कंपटीशन क्यों करें हम, इससे फ़ायदा क्या होगा, प्राइस बढ़ जाएगा, किसी एक को मिल जाएगा, तो ऐसा करते हैं पाँच हज़ार से स्टार्ट करेंगे, बढ़ेंगे बढ़ेंगे बढ़ेंगे, मैक्स दस हज़ार पे चलेंगे और वहीं रुक जाएंगे, बस किसी एक को मिल जाएगा बस ले जाएंगे। तो यहाँ पर दो बायर मिलकर, दो तीन बायर मिलकर चार बायर है, मान लो एक सीनरी, एक, अ, पेंटिंग खरीदने के लिए दस बायर, पांच बायर है, पांचों साइड में आए, कह रहा भाई लोग पांचों में से किसी एक को ही मिलेगा, पर दस हजार से ज्यादा की बोली लगानी नहीं है।
ये एक करोड़ में भी चली जाती है, लाखों में चली जाती है, क्या फायदा, दस हजार तक ही सेट करेंगे, इसका दे रहा है देगा, नहीं देगा नहीं देगा। जो बोलेगा दस हजार एक, वहीं इसको मिल जाएगी, खत्म कहानी। तो ये गलत है ना, इससे क्या होगा, सेलर का नुकसान है, इसका क्या होगा, सेलर से सेलर का नुकसान हो जाएगा, इसको क्या होगा, सेलर से सेलर का नुकसान, इससे क्या होगा, सेलर का नुकसान हो गया कि सेलर कह रहा है यार ये क्या बात हुई, पांच हजार से स्टार्ट कर दस हजार में खत्म हो गई, ये कौन सी साजिश लगी है इन्होंने। हम तो सोच रहे थे एक बार का आएगा पंद्रह हजार, बीस हजार, तीस हजार ऐसे चलेगा, यहाँ तो पांच हजार एक, पांच हजार पांच सौ दो, पांच हजार सात सौ एक ऐसे चल रहा है। <laughs> सेलर बेचारा परेशान, कह रहा है यार मैं तो लॉस हुआ। ये सर इलीगल है, ये इलीगल है। रिजर्व प्राइस रखना कि हाँ दस हजार पंद्रह हजार से ज्यादा का नहीं खरीदेंगे, इतने पे ही बोली लगाएंगे और किसी एक को मिल जाएगा, बाकी देख लेंगे, आगे बेच कर कमाल। यहाँ हमने दस की खरीदी, आगे हम इसको बेचेंगे एक लाख रुपए में, fifty fifty, that is called knockout agreement, ठीक है ना। कंपटीशन होता है पर अपने ही बीच में कंपटीशन ना होने देना, पहले से ही एक रिजर्व प्राइस सेट करना, उससे ज्यादा का प्राइस बोली लगाना ही नहीं, इससे सेलर का नुकसान हो जाता है। पफर क्या होता है? पफर वो पर्सन होता है जो पर्सन सेलर के बिहाफ पर जाता है और बोली बढ़ाने के लिए बिड करता है, सिर्फ उसका काम क्या होता है, सिर्फ बोली को बढ़ाना, बिड करता है, उसको पफर कहते हैं। डैम्पिंग मैंने आपको बता ही दिया, ऑक्शन सेल आपको पता ही है, अनपेड सेलर भी आपको पता ही है। दो ही चीज रह गई थी ना, एक नॉकआउट एग्रीमेंट रह गया था, एक डैम्पिंग रह गया था। भाई है अपने भाई भाई को बिडिंग कंपटीशन क्या करना है, ऐसी लेके बाहर बेचेंगे। प्रिटेंडिंग बिडिंग जो होती है, pretended bidding sale is voidable at the option of sale. Pretending, pretended bidding क्या होती है सर बताइए, प्रिटेंडेड बिडिंग क्या होती है? कि आप गलत बिड कर रहे हो, सेलर क्या कर रहा है, किसी पर्सन को पफर को रखकर बिड करवा रहा है और बिड करवाने के बाद क्या कर रहा है, बोली बढ़वा रहा है जानबूझकर, जिससे बायर को महंगा पड़े, that is called pretended bidding. और ऐसे केस के अंदर ये वॉइडेबल होता है the option of buyer, buyer चाहे तो उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करके सेलर पे केस कर सकता है कि तुमने गलत तरीके से कराया और ये प्राइस बढ़वाया है। In auction sale the property shall be sold to the highest bidder, जो सबसे ज्यादा हाईएस्ट लगाएगा उसको प्रॉपर्टी बेच दी जाएगी। On auctioneer will be liable for damage, an auctioneer will be liable for damages if auctioneer had no authority to sell the goods, if there is a defective in a principal title, बिल्कुल सही है, ये भी ठीक है, ऊपर वाला भी ठीक है। If the buyer possession is distribute by the auctioneer principal and auctioneer himself, अच्छा बायर की पोजीशन को, पोजीशन को डिस्टर्ब कर दिया ऑक्शनरी ने या प्रिंसिपल ने, तो ये ऑल ऑफ द अबव है भैया, इसका आंसर तो बिल्कुल तीनों के तीनों ठीक है। भाई ऑक्शनरी किस चीज के लिए लायबल होगा? अगर ऑक्शनरी के पास कोई भी अथॉरिटी नहीं गुड्स को बेचने की और उसने बेच दिया तब वो लायबल हो जाएगा। ऑक्शनरी के पास जो गुड्स वो बेच रहा है उसके बाद डिफेक्टिव टाइटल है, लोगों को गलत गुड्स बेच रहा है, चोरी का माल बेच रहा है, वो एक लायबल हो जाएगा। बायर ने सामान खरीदा, ऑक्शनरी और उसके प्रिंसिपल जो मेन सेलर है वो अब गुड्स डिलीवर करने में आनाकानी कर रहे हैं, तब भी वो डैमेजेस पे करेगा। तीनों all of the above is the right answer.
Last, unless excluded by the agreement to the contrary, where after a contract has been made but before it has been performed, excise duty is increased. The buyer would have to pay increased price. The seller cannot charge increased price. The seller can charge increased price both A and C unless exclude the agreement in the contrary. Where after a contract has been made but before it has been performed. Where after a contract has been made unless excluded by an agreement to the contrary. Agreement में नहीं लिखा था, exclude था। Where after a contract has been made, contract बना लिया गया, but before it, उससे पहले it has been performed, कुछ प्राइसेस बढ़ गया, एक्साइज ड्यूटी इंक्रीज हो गई। एक्साइज ड्यूटी का मतलब होता है टैक्स। इधर देखो, मैं पूरी कहानी बताता हूँ, इसको आसान तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। एक्साइज ड्यूटी का मतलब होता है टैक्स। अब क्या हुआ, मैंने आपके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ और मैंने कहा कि भैया देखो ये सामान ना दस हजार का बेचूँगा, इसमें टैक्स इंक्लूड है। आपने कहा ठीक है, हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ। अब जैसे ही हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ, एक्साइज ड्यूटी बढ़ गई, मतलब टैक्स बढ़ गया। तो मैं कहूँगा भैया टैक्स बढ़ चुका है, आप ज्यादा प्राइस में आपसे चार्ज करूँगा। तो मैं आपको ऐसा कह रहा हूँ कि भैया देखो टैक्स पहले कम था इसलिए प्राइस कम था, अब गवर्नमेंट ने टैक्स बढ़ा दिया तो प्राइस अब ज्यादा चार्ज करा जाएगा सेलर द्वारा, या बायर क्या होगा, मतलब ये आपको बताना है। 55 का आपका आंसर बताना है कि सिंपल सी बात, आप खुद समझदार हो यार, ये तो ऑब्वियस है। आप किसी बा-, मैं बायर हूं, मैं किसी के साथ सामान लेने जा रहा हूं, मैंने कहा लैपटॉप लेना है, उसने कहा जी पच्चीस हजार रुपये का लगेगा, हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, मैंने कहा लैपटॉप मैं कल खरीदूँगा, पैसे भी कल दूँगा। अब कल देखा गवर्नमेंट ने टैक्स बढ़ा दिया, अब पच्चीस से हो गया वो सत्ताईस हजार रुपए का। तो मैंने कहा भैया मैं नहीं दूँगा ज्यादा प्राइस, ये नहीं हो सकता ना, क्योंकि उसने प्राइस थोड़ा बढ़ाया है, गवर्नमेंट ने टैक्स बढ़ा दिया भाई। अब गवर्नमेंट ने टैक्स बढ़ा दिया, जो भी आप भरोगे सब एक्स्ट्रा दो हजार रुपये वो गवर्नमेंट को ही तो जाएगा, तो सेलर की क्या गलती है? तो जो भी प्राइस इंक्रीज होगा बायर को उसको पे करना होगा, तो बायर को वो प्राइस पे पे करना होगा जो इंक्रीज प्राइस है, या सेलर चार्ज करेगा इंक्रीज प्राइस, सेलर बेचेगा ही नहीं, मना कर देगा भाई पच्चीस में दूँगा क्योंकि मैं अपनी जेब से थोड़ा टैक्स बढ़ा कर दूँगा गवर्नमेंट को। तो भैया टैक्स बढ़ चुका है पीछे से, तो आपको भी देना पड़ेगा। तो both A and C, buyer को इंक्रीज प्राइस पे पे करना होगा, सेलर भी इंक्रीज प्राइस चार्ज करेगा। लो जी खत्म हो गए सर यहाँ पर सारे के सारे एमसीक्यू, ठीक है। इसके ट्रू फॉल्स कर लोगे या? सिंपल है इसके ट्रू फॉल्स। अब बताओ वो कौन सा क्वेश्चन था जिसमें तुम बता रहे थे मुझे सबसे पहले? अच्छा ये वाला था क्या, इसको गलत लिख दिया था क्या मैंने? सबसे पहले बताओ विथ होल्ड डिलीवरी क्या होती है, जल्दी से, क्या होता है विथ होल्ड डिलीवरी बताइए, वेट कर रहा हूं जल्दी से।
मैं बताता हूं, देखिए विथहोल्ड डिलीवरी का मतलब होता है जब भी कोई प्रॉपर्टी पास नहीं होती बायर की तरफ सेलर से, सेलर ने कोई भी प्रॉपर्टी बायर को पास नहीं करी और बायर सेलर को पता चल गया कि बायर तो इंसॉल्वेंट हो गया है, तो बायर अब सेलर जो है अब बायर को वो प्रॉपर्टी पास नहीं करेगा, प्रॉपर्टी कह रहा हूं पोजीशन गुड्स का नहीं देगा, वो अपने पास ही विथहोल्ड करके रखेगा। विथहोल्ड डिलीवरी का मतलब होता है जब भी, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात, ऋतिक ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। ऑनरशिप और पोजीशन दोनों ही गुड्स का बायर सेलर के पास रहता है और सेलर तब तक उसको होल्ड करके रखता है गुड्स को जब तक प्रॉपर्टी, जब तक बायर उसके पैसे ना दे दे, इसको कहते हैं विथहोल्ड डिलीवरी। तो इसका आंसर है ओनली, ये वाला आंसर है ओनली, ऊपर से गलती से कर दिया, only when the property in goods has not pass to the buyer. Property of the goods भी पास नहीं होना चाहिए और पोजीशन ऑफ द गुड्स भी पास नहीं होना चाहिए सेलर की तरफ से, दोनों का दोनों सेलर के पास रहेगा और वो होल्ड तब तक करता रहेगा जब तक बायर उसकी पेमेंट ना कर दे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। विथ होल्ड का मतलब समझ में आया ना, सिंपल सी लैंग्वेज में बता रहा हूं। विथ होल्ड का मतलब है जब भी बायर, बायर जब भी सेलर अपनी प्रॉपर्टी मतलब गुड्स का ऑनरशिप और गुड्स का पोजीशन दोनों अपने पास रखता है और तब तक रखता है जब तक बायर पे ना कर दे, इसको हम विथ होल्ड कहते हैं और इसमें आंसर आपका बी है। फरजान कह रहा है मेरा आंसर कॉपी टू ऋतिक। ठीक है सर, खत्म हो गया। ये सब आप करेंगे। मैचिंग, मैचिंग तो आएंगे नहीं पेपर के अंदर, एमसीक्यू आएंगे। हाँ, ट्रू फॉल्स में से एमसीक्यू बन सकता है, घर से ट्राई करेंगे, कोई प्रॉब्लम होगी मुझे बताएंगे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में कॉन्ट्रैक्ट की रखूंगा, ट्रू फॉल्स एमसीक्यू में से ही होते हैं। नेक्स्ट क्लास कॉन्ट्रैक्ट की करेंगे, ठीक है, और वो स्टार्ट करेंगे सात बजे। आज सात बजे स्टार्ट करेंगे, थोड़ा क्यों कॉन्ट्रैक्ट बड़ा है तो बहुत टाइम लगेगा उसको करने में। चलिए bye bye, take care, have a nice day. मेरा दूसरी क्लास है अभी बाकी बैच की, तो मैं बोलूँगा, तब तक के लिए बाय बाय। चलिए स्टार्ट करते हैं आ, अपना कॉन्ट्रैक्ट का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ठीक है, तो लगभग लगभग हमारे पास दो सौ पार क्वेश्चन है।
चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। 266 कह रहे हैं बच्चे कि दो सौ छियासठ एमसीक्यू है, कोई बात नहीं, दो सौ छियासठ के छियासठ करेंगे आज ही, और उसके बाद ही क्लास खत्म होगी। लगभग लगभग दो ढाई घंटे की क्लास रहेगी, दो ढाई घंटे में हम दो सौ छियासठ क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे अपना, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आते हैं, जल्दी जल्दी करेंगे, टाइम नहीं लगाएंगे, रिवीजन भी आपकी हो चुकी होगी पूरी की पूरी, साथ ब साथ कोई समझ नहीं आएगी चीजें तो पूछ लेना, मैं बता दूंगा आपको, और साथ में नोट्स भी दिखा दूंगा आपको। पहला क्वेश्चन भाई, लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किस जगह से आया था? सर तीन जगह से आया था लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। एक तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के थ्रू आया था, एक जुडिशियल डिसीजन जो कोर्ट के डिसीजन होते हैं, जज साहब के डिसीजन होते हैं उनकी वजह से, और एक लोगों द्वारा आया था, लोगों का मानना जाता कस्टम एंड ट्रेड। तो तीनों के द्वारा हमारा लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का जन्म हुआ, ऑल ऑफ दिस। अगला, लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कौन कौन सी बातें आती है? सारी लॉ ऑफ ऑब्लिगेशन नहीं सर, सारी नहीं आती, वही लॉ ऑफ ऑब्लिगेशन आएगी है जो लीगल ऑब्लिगेशन होती है, जिनको आपको एक एग्रीमेंट से बना है। अगर कोई हस्बैंड वाइफ के बीच में बात हो रही है, डिस्प्यूट हो गए, तो वो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कवर नहीं होता क्योंकि वहां लीगल एग्रीमेंट नहीं है, राइट। कॉन्ट्रैक्ट नहीं किसी और एक्ट के तहत कवर होगा पर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कवर नहीं होगा। डोमेस्टिक एग्रीमेंट, सोशल एग्रीमेंट ये कवर नहीं होते, ओनली ओनली कमर्शियल एग्रीमेंट ही हम कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कवर करते हैं। Deal with only such legal obligation which arise from agreement, ऐसे लीगल ऑब्लिगेशन जो एक एग्रीमेंट से बनकर आए हैं और वो कमर्शियल होनी चाहिए, राइट। इसके बाद social agreement not enforceable by law. Contract act कभी भी सोशल और डोमेस्टिक एग्रीमेंट को इंक्लूड नहीं करता, सिर्फ कमर्शियल एग्रीमेंट को इंक्लूड करता है। तो सोशल एग्रीमेंट हम इन्फोर्सेबल नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, कहीं और अदर लॉ में होगा पर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इन्फोर्सेबल नहीं माना जाता आपके पास। इसके बाद कहता है मर्चेंटाइल। मर्चेंटाइल का मैंने पहले ही बताया था, इसको बोलते हैं कमर्शियल। मर्चेंटाइल लॉ बोल दो या कमर्शियल लॉ बोल दो, ये सभी लोगों पर एप्लीकेबल होता है। Every people of the, every people, जितने भी लोग इंडिया में रहते हैं या जो बाहर से लोग इंडिया में आ रहे हैं उनके ऊपर भी एप्लीकेबल रहेगा ये, ठीक है। तो सभी लोग जो इंडिया में रह रहे हैं अभी रिसेंटली, उन सभी लोगों पर contract act, commercial law, commercial law के अंदर कितनी बातें आती है? चार पांच बातें आती है। कमर्शियल लॉ के अंदर आ जाता है contract act, sales of goods act, negotiable instrument act, partnership act और लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट। तो ये पांच एक्ट जो है वो कमर्शियल लॉ के अंदर आते हैं, मर्चेंटाइल लॉ के अंदर आते हैं। कौन कौन से? Indian contract act, sales of goods act, negotiable partnership और लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट। ये पांच एक्ट जो होते हैं कमर्शियल लॉ के अंदर आते हैं और सभी लोगों पर वो एप्लीकेबल होते हैं। अगला, A contract consist of mutual promise or an agreement enforceable by law, agreement not enforceable by law. A contract consist of mutual promise, दो लोग आपस में प्रॉमिस करते हैं, म्यूचुअली डिसाइड होते हैं, तब जाकर एक एग्रीमेंट बनाकर वो एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय लॉ होता है। तो ऐसा एग्रीमेंट जो इन्फोर्सेबल बाय लॉ होता है उसी को हम क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। बिल्कुल सही। ऐसा एग्रीमेंट जो लीगल लायबिलिटी क्रिएट करता है वो इन्फोर्सेबल बाय लॉ होगा। ऐसा एग्रीमेंट जो लीगल लायबिलिटी क्रिएट करता है वो इन्फोर्सेबल बाय लॉ माना जाएगा। ऑब्वियस है, लीगल लायबिलिटी क्रिएट होगी तो लॉ में इन्फोर्स होगा, कोर्ट ऑफ लॉ में हम उस पर केस कर सकते हैं अगर वो हमारी बात। आगे, obligation between party that from the contract are legal obligation which spring from the agreement are all kind of obligation. नहीं, सिर्फ लीगल ऑब्लिगेशन ही कवर करते हैं कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। जो दो पार्टी के बीच में ऑब्लिगेशन होती है सिर्फ लीगल ऑब्लिगेशन होती है, सभी टाइप की ऑब्लिगेशन नहीं होगी। जैसे एक सोशल ऑब्लिगेशन हो गई, समाज सेवा करना, एक डोमेस्टिक एग्रीमेंट ऑब्लिगेशन होगी। आपकी वाइफ कह रही है आपको कि भैया घर आते वक्त चार भिंडी, एक मूली और कुछ एक किलो प्याज और एक किलो टमाटर ले आना, नहीं लाना फिर बताऊंगी कोर्ट में केस कर दूंगी आपके खिलाफ, तो ये भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो जैसे बोला जा रहा है चुपचाप कर देना जब भी तुम्हारी शादी होगी। चलो, A contract or an obligation to perform a promise could arise in the following way. A contract or an obligation to perform a promise could arise in the following way. कितने तरीकों से हम अपने कॉन्ट्रैक्ट की ऑब्लिगेशन को पूरा कर सकते हैं दोस्तों? एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट, बाय एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट, यही तो होगा यार। एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऑब्लिगेशन आएगी, वो कैसे आएगी? जब एग्रीमेंट करोगे और जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तभी तो आप प्रॉमिस को परफॉर्म करोगे। तो एग्रीमेंट होगा तो फिर ऑब्लिगेशन आएगी, कॉन्ट्रैक्ट होगा ऑब्लिगेशन आएगी, फिर ही आप प्रॉमिस को परफॉर्म कर पाएंगे। तो कॉन्ट्रैक्ट और agreement. All contract should be in writing, should be oral, should be registered, none of this. All contract writing में होनी चाहिए, ओरल में होनी चाहिए, रजिस्टर होनी चाहिए। नहीं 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 नहीं, कॉन्ट्रैक्ट सर रिटर्न और ओरल दोनों हो सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट जो है वो रिटर्न और ओरल दोनों हो सकते हैं। यहां तो लिख रहा है सिर्फ राइटिंग में होना चाहिए, सिर्फ ओरल में होना चाहिए, नहीं, दोनों सब गलत है, ये सब गलत है, नन ऑफ the above. ऐसा बोलता ना contract should be in writing and oral both, तो मैं कहता हाँ ये ठीक है, D will be the right answer.
अब फॉरेनर, एक क्या फॉरेनर कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कॉम्पिटेंट होता है? बताओ सर, पढ़ाया था ना कैपेसिटी ऑफ द पार्टी में, क्या कॉन्ट्रैक्ट करने में कॉम्पिटेंट है? अब competent to enter in a contract if he fulfil the condition of section 11, it is not competent to enter in a contract. नहीं, एक जो सेक्शन 11 है अगर उसकी कंडीशन फुलफिल कर देते हैं तो फॉरेनर कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। ऑब्वियस है यार, एक फॉरेनर बाहर से यहाँ पर आया, क्या वो कहीं से सामान नहीं ले सकता, किसी से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता? कर सकता है। सेक्शन 11 की कंडीशन फुलफिल करनी होगी इसको। सेक्शन 11 अभी आगे पढ़ाऊंगा, रुक जाओ। वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? वो कॉन्ट्रैक्ट जो are enforceable by law if they are not avoided, yes. Are not enforceable, नहीं इन्फोर्सेबल होता है। Can be enforce if the court direct, court अगर बोलेगा तो इन्फोर्स होगा, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। Can be enforce with the prior permission of, नहीं। Are enforceable by law if they are not avoided. Voidable के अंदर अगर आ, मैंने आपको बताया था कि अगर कोई पर्सन के साथ आ, धमकी देकर अगर कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है और दूसरा पर्सन चुप है और वो उस कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड नहीं डिक्लेयर करना चाह रहा, कुछ नहीं बोल रहा, तो फिर वैलिड है। अगर वो अवॉइड नहीं करता तो फिर वॉइडेबल बना सकता है, वो केस कर सकता है उस पर, है ना। Terms of agreement must be certain, must be capable of made certain and ambiguous and clear. Agreement कैसा होना चाहिए? एग्रीमेंट कैसा होना चाहिए भाई? सर्टेन होना चाहिए, बिल्कुल सही है, सब होना चाहिए यार। भाई एग्रीमेंट जो होता है हमारा सर्टेन भी होना चाहिए, वो कैपेबल हो उसकी को करने के लिए, अनएम्बिगियस हो, क्लियर हो एकदम। अनएम्बिगियस मतलब ऐसा एग्रीमेंट ना हो जिसके डबल मीनिंग निकले, अनएम्बिगियस बोलते हैं, जिसके डबल मीनिंग निकलते हैं उसको एम्बिगियस कहा जाता है। जिसके डबल मीनिंग ना निकले, इन द सेंस कि किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के लिए आप कुछ और समझ रहे हो, मैं कुछ और समझ रहा हूँ। मैंने कहा भाई मेरी कार खरीदोगे, दो कार थे, एक ऑल्टो एक मर्सिडीज, आप समझ रहे हो मर्सिडीज की बात कर रहा है, मैं कह रहा हूँ ऑल्टो की बात कर रहा हूँ। तो इस केस के अंदर डबल मीनिंग ना निकले, क्लियर होना चाहिए। ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर होगा कि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर चीजें क्लियर होनी चाहिए, मस्ट बी सर्टेन भी होना चाहिए, उसको करने के लिए कैपेबल हो और क्लियर हो, डबल बातें ना हो, डबल अंडरस्टैंडिंग ना हो इसमें। A contract is a contract from a time it's made, from a time it's perform is due, from a time from its perform, from a time is made. Contract कब कॉन्ट्रैक्ट बनेगा? जब वो बनाया गया हो। कॉन्ट्रैक्ट कब कॉन्ट्रैक्ट बनेगा दोस्तों? जब वो बनाया गया हो। बहुत बढ़िया। In an executed contract, executed के अंदर दोनों पार्टी अपना कॉन्ट्रैक्ट ऑब्लिगेशन पूरा कर लेती है। Both the party have yet to, yet to be, yet to be का मतलब अभी करेगी, येट टू बी का मतलब है करेगी। ओनली वन पार्टी हैज फुलफिल ना, both the party have fulfil their promise. जब दोनों पार्टी अपनी प्रॉमिस को फुलफिल कर लेती है उसको एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। एक वॉइड एग्रीमेंट क्या होता है? Void agreement is void ab initio, is not void ab initio ना, मे बी और मे नॉट बी इलीगल ना, इट इज इलीगल ना, none of the above sir. Void agreement void ab initio होता है शुरू से ही।
मे और मे नॉट बी इलीगल, ये भी हो सकता है, इलीगल भी हो सकता है, इलीगल भी नहीं हो सकता, ये भी तो पहुँच सकता है, ये भी हो सकता है सर, नन ऑफ द और नहीं रखेंगे। मे और मे नॉट बी इलीगल भी हो सकता है। भाई देखो मैंने आपसे एक एग्जांपल बताया था, सारे इलीगल एग्रीमेंट वॉइड एग्रीमेंट होते हैं, बट सारे वॉइड एग्रीमेंट इलीगल नहीं होते। एग्जांपल बताया था ना, सारे इलीगल एग्रीमेंट वॉइड एग्रीमेंट होते हैं, सारे इलीगल एग्रीमेंट जो है उसको वॉइड तो कहेंगे, पर सारे वॉइड इलीगल, तो वो वॉइड एग्रीमेंट इलीगल भी हो सकते हैं और इलीगल नहीं भी हो सकते हैं, तो मे और मे नॉट बी इलीगल। आगे right in rem, right in rem का मतलब बता दो सर, पहले आप राइट इन रिम का मतलब बताइए। बहुत मैंने बताया था आपको एक क्लास के अंदर, और मैंने सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में भी बताया था इसको आपको। देखिए मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मान लो आपने आज नई नई एक स्कूटी खरीदी या बाइक खरीदी, ठीक है, मान लो अगेंस्ट द वर्ल्ड, मतलब क्या हुआ, मतलब क्या हुआ इसका अगेंस्ट द वर्ल्ड का? आप क्या तो रहे हो against the whole world, against the world, क्या मतलब हुआ? ये तो रट लिया आपने, मतलब ये तो पता होना चाहिए। What is the meaning? Ankit क्या मतलब हुआ? आर्यन, ऋतिक, हाँ तो क्या मतलब होता है सर? मतलब होता है, इधर बैठता हूं यार, इधर से, पूरी दुनिया में कोई भी उसे वो गुड्स नहीं ले सकता। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मेरे एग्जाम्पल देने से पहले ही बच्चे ने सही दे दिया एग्जाम, बहुत बढ़िया। मतलब अगर मैं स्कूटी बाई करता हूं या मैं एक आ, कार या बाइक बाई करता हूं तो मेरी है सर, कोई कोई दूसरा, कोई दुनिया में कोई भी पर्सन आकर ये क्लेम नहीं कर सकता ये बाइक मेरी है, क्योंकि मैंने उसके पैसे दिए, मैं उसका ऑनर हूं, तो बाइक भी मेरी है। That is called right to rem. तो राइट टू रिम का मतलब है कि हम, हमारे पास राइट है कि हम सभी पूरे दुनिया के अगेंस्ट जा सकते हैं और ये कह सकते हैं कि ये चीज मेरी है, तेरी नहीं है भैया, ठीक है। बहुत बढ़िया, सभी को पता है, मजा आ गया। आगे बढ़ते हैं।
आगे करते हैं। A void contract is void from the very beginning, ये तो बहुत सिंपल था। एक वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या है? Void from the very beginning है। अठारहवां, जल्दी जल्दी हो रहे हैं ना, बहुत ज्यादा भी तो है। और ये है कि तुम्हें अभी मैंने कॉन्ट्रैक्ट करा दिया ना, कॉन्ट्रैक्ट के एमसीक्यू करा दिया तो याद रहेंगे। अभी एक चीज को पढ़ने के बाद भूलने के लिए कम से कम तीन से चार दिन चाहिए, भूल जाता है इंसान, तीन चार दिन में भूल जाता है। तीन चार दिन से पहले ही पेपर है, परसों ही पेपर है, तो चलो परसों तक तो याद ही रहेगा भी होगा। अच्छा वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है यार, sorry sorry sorry, my mistake, this is not void agreement, this is contract. Void agreement is void from the beginning, void contract is void, valid होता है बिगिनिंग में, फिर बाद में वॉइड बन जाता है। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट लिखा था, मैंने सोचा वॉइड एग्रीमेंट है, sorry my mistake, void contract है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तुमने, मैंने ही तुम्हें पढ़ाया यार, मैंने ही तो पढ़ाया तुम्हें भी, ठीक है चलो। अब void agreement is one agreement है इस बार ध्यान दूँगा। A void agreement is one which is forbidden by law, बिल्कुल सही। Enforceable at the option one बनना, इनफोर्सेबल बनना, which is not enforceable by law, ये रहा, which is not, this is the best answer. Void agreement जो होता है वो इनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होता। बहुत बढ़िया, सभी को बच्चे को पता है। Which of the following statement is false, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है? ऑल इलीगल एग्रीमेंट वॉइड है, ये ठीक है सर। सारे कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट होते हैं, हाँ भाई कॉन्ट्रैक्ट तभी बन सकता है जब एग्रीमेंट होना चाहिए ऐसा। हाँ अगर ये होता ना सारे एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट होता तो गलत होता, सारे कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट है क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट होने के बाद बनेगा, पर एक एग्रीमेंट सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगे, ठीक है ना, ये भी ठीक है, सारे कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट है। Law of contract is whole law of obligation, ना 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 ना, certain contract must be in writing, कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होने चाहिए जो राइटिंग में हो। हाँ कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो रिटर्न में लिखने पड़ते हैं, ओरल से वहाँ पर काम नहीं आता। जैसे कि आप कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं लैंड खरीदने का, तो ओरली अगर आप बोलते हो कि यार ये लैंड आज के बाद तुम्हारी, तो तुम मानोगे? मेरे से खरीद लो, एक लैंड खरीद लो मेरे से, और मैं बोलता हूँ ये लैंड आज के बाद तुम्हारी, पैसे दे दो मुझे बीस लाख रुपए, फिर तीन दिन बाद आना, आपने बोला था, आप अपनी जबान के पक्की नहीं हो, मैं कहूँ नहीं हूँ, आप क्या करोगे? कह रहा मैं केस कर दूँगा, मैंने क्या सबूत है? कह रहा सबूत यह है कि तुमने बोला था। मैंने कहा कहाँ बोला, मैं तो बोला ही नहीं। कह रहा ये, ये चीटिंग कर रहे हो तुम, मैंने कहा चीटिंग ही मेरी आदत है, जो करना है कर लो, ठीक है। तो कुछ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो रेटिंग में करना होता है, लिखकर बताना होता है कि हाँ यार मैं आपको ये लैंड आपको ट्रांसफर कर रहा हूँ। कह रहे नहीं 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 आप चीटिंग कर रहे हो, चीटिंग ही मेरी आदत है, मैं यही करता हूँ सब लोगों के साथ, यही तो मेरा धंधा है, ये तो दोगलापन है, हाँ मैं कर रहा हूँ, ठीक है। चलो ये वाला law of contract whole law of obligation नहीं होती sir, whole law of obligation नहीं होता, लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट।
चलो बाकी सब ठीक है, ये ऊपर वाला गलत है, होल लॉ नहीं होता, जो एग्रीमेंट जो कॉन्ट्रैक्ट होगा उन्हीं के लिए ऑब्लिगेशन आएगी, बाकी किसी के लिए नहीं आएगी। Which of the following contract are not recognized by Indian contract, इनमें से कौन सा कॉन्ट्रैक्ट इंडियन कॉन्ट्रैक्ट द्वारा रिकॉग्नाइज नहीं है? Recognise, which of the following contract are not recognized by Indian Contract Act? सारे नहीं है भैया। रिकॉग्नाइज का मतलब है कि एक्चुअल में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट ने इन्होंने डिफाइन नहीं करा कि हाँ कि ये भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आते हैं, हाँ इनको मान लेते हैं। कोर्ट की जजमेंट जो आती है, जुडिशियल आपके पास कोर्ट जजमेंट जो होती है, इनको हम कॉन्ट्रैक्ट मान लेते हैं, पर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट ने टोटल डिफाइन नहीं करा। रिकॉग्नाइज मतलब रिकॉर्ड बताया नहीं है कॉन्ट्रैक्ट के तहत। हालांकि ये होते हैं, कोर्ट जजमेंट हमारी होगी, कॉन्ट्रैक्ट अंडर सील मान लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट को, पर इनको डिफाइन नहीं करा है, ठीक है। Which of the following statement is false in respect of the formal contract, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट के रिस्पेक्ट पर? It should be in a particular form, it should be writing and a witness, it should have consideration, consideration is no such. अब इसमें तो आप बता दो, आपको पढ़ाया था मैंने, क्या होगा? बहुत बढ़िया। फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट के अगर रिस्पेक्ट में देखें तो कंसिडरेशन नेसेसरी नहीं होता। यहां पर कह रहा है इट शुड हैव कंसिडरेशन, तो गलत है। अगर कंसिडरेशन नहीं भी होगा तब भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड माना जाता है फॉर्मल के अंदर। ये एक स्पेशलिटी होती है फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट में। फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर अगर कंसिडरेशन नहीं भी होगा तब भी वो वैलिड माना जाता है। तो ये गलत होगी ना, इट शुड हैव कंसिडरेशन ना, नहीं भी होगा तब भी वैलिड है वो। Under English law, English law आपको पता है सर किसको कहते हैं? इंग्लैंड के लॉ को। इंग्लिश लॉ के तहत formal, which of the following recognise as a formal contract, इनमें से कौन सा इंग्लिश लॉ के तहत फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बातें लिखी गई है? इंग्लिश लॉ के तहत हम फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट को पेरोल कॉन्ट्रैक्ट भी कहते हैं इंग्लिश लॉ के तहत। ये रहा इसका answer, simple. Acceptance is to offer what a light matched, lighted matched is to a train of a gunpowder. This statement indicate, ये अच्छा है। Acceptance is to offer what a lighted match is to a train of a gunpowder. Train of gunpowder मतलब समझाओ इसका। Which of the, अच्छा under English law which of the following are recognized as a formal contract. अच्छा हाँ, पेरोल को तो इंग्लिश सिंपल कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। विच आर नॉट रिकॉग्नाइज होना चाहिए था यहाँ पर।
ऐसा ऐसा कर लो ना, बाईसवें का डी कर लो, तो क्यों कर रहा हूँ, ये तो सिंपल हो गया। ये होगा both A and B, recognise और contract under seal. Formal contract के दो पार्ट बताए थे, एक रिकॉग्नाइज बताया था, एक कॉन्ट्रैक्ट अंडर सील बताया था। दिखा देते हैं कॉपी एक बार कॉन्ट्रैक्ट की। फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट के दो पार्ट टाइप होते हैं, contract under seal, contract under recognise मतलब रिकॉर्ड। तो हमारा, हमारा जो आंसर है वो ये रहा, बोथ ए एंड बी, ये दोनों को हम फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं, पेरोल को सिंपल कहते हैं। चलो ठीक है, इधर मेरी गलती हो गई। Acceptance is to offer what a lighted match, हाँ ये पढ़ रहे थे, is to a train of gun powder. इसका मतलब बताओ पहले एक स्टेटमेंट का, इस स्टेटमेंट का मतलब बताइए जल्दी से एक बार, क्या कह रही है वाली स्टेटमेंट? अरे पता है तो बोलो, नहीं पता तो मत बोलो ना, मैं बताऊंगा फिर, मैं वेट कर रहा हूँ तुम्हारे कमेंट का। देखिए वो आपको ना एक, एक वो दे रहा है शायरी, शायरी दे रहा है एक तरीके का। लाइटेड मैच, मैच का मतलब हो गया माचिस के डब्बे, माचिस के डब्बे में से तिल्ली निकालो, ऐसे करो और गन पाउडर में लगा दो ऐसे करके, और वहां यूं देखो, अगर नहीं लगा करना ऐसे करके ना, नहीं <laughs> जी अल्लाह, ऐसे करके करना। आज घर पे माचिस की तिल्ली लेना, एक गन पाउडर लेना, ये करके ऐसे करके लगाना, जल्दी लगाओ ना, फूक मार के जलाना ऐसे करके।
ठीक है, देखिए ये आपको कह रहा है कि जब आप माचिस की तिल्ली लेकर जलाते हो गन पाउडर को तो फिर वो पूरा जल जाता है। वो train of a gun powder, मतलब एक तरीके का मान लो कि जब भी हम कोई चीज गन पाउडर को जला रहे हैं तो वो चीज वापसी नहीं हो सकती। एक बार जो चीज हमने कर दिया सो कर दिया, अब वो वापस नहीं हो सकता। ये शायरी का मेन मोटिव है। तो ये कह रहा है once an offer is accepted it resulting be binding हो। एक बार ऑफर एक्सेप्ट हो गया तो वो रिवोकेशन नहीं हो सकता सर। एक बार एक्सेप्ट कर लिया तो कर लिया, फिर आपको कॉन्ट्रैक्ट पूरा करना होगा, आप बाइंड हो गए उसके लिए। एक बार माचिस की तिल्ली में गन पाउडर में लगा दिया तो बूम जल गया वो, ठीक है, उसके बाद वो दोबारा वापस नहीं हो सकता। सकीब कह रहा है हेलो सर हम आ गए हैं। वाह THANKYOU भाई, अगर तुम नहीं आते ना मतलब मन से नहीं लगता। इतनी देर से मैं यही तो कह रहा था यार सकीब कहाँ है भाई, मन से नहीं लग रहा उसके बिना। चलिए, तो एक बार अगर ऑफर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो आप कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बाइंड हो जाते हैं। तो this will be the answer 23। An offer come to an end, एक ऑफर कब खत्म हो जाता है? An offer come to an end by acceptance, accept करने के बाद ऑफर खत्म हो जाएगा, कम्युनिकेशन करने के बाद या रिवोकेशन करने के बाद, या तीनों में से कुछ भी नहीं। बताइए एक ऑफर कब खत्म होता है सर? एक ऑफर तब खत्म हो जाता है जब आप उस ऑफर को रिवोकेशन कर लेते हैं। मैंने ऑफर दिया, मुझे लग रहा है यार ऑफर मैंने गलत दे दिया, मैं उसको वापस ले रहा हूँ, तो ऑफर खत्म। मैंने कहा यार तुम मेरा ये पैनल खरीदोगे 1.5 लाख में, बाद में अरे ये तो मैंने 2 लाख में खरीदा है, ओहो नहीं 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 वापस ऑफर। तो रिवोकेशन, जब आप ऑफर वापसी ले लेते हैं तो उस केस के अंदर एक्सेप्ट करने से पहले ऑफर रिवोकेशन करना पड़ेगा। अगर मैंने ऑफर दिया आपने एक्सेप्ट कर लिया फिर नहीं हो सकता, फिर तो पूरा करना पड़ेगा। ऑफर देने से दिया, उसके एक्सेप्ट करने से पहले रिवोक कर लो आप, तो हम कहेंगे ऑफर खत्म हो जाएगा, फिर ऑफर नहीं आएगा। डेथ और insanity of the proposal will revoke the proposal. Death और insanity of the proposer will revoke the proposal. क्या बोल रहा पता आपको ये? यार कुछ कुछ भी बना दे रहे, कुछ भी। क्या बोल रहा है बच्चे कह रहे हैं 25 का भी है। पहले भाई मीनिंग तो बताओ, मीनिंग क्या कह रहा है? आंसर बुक में देखकर आंसर या तो ऐसे बता देते हैं ये।
एक बात बताओ, सबसे पहले प्रपोजर कौन होता है? जो एक्सेप्ट करता है वो होता है, जो ऑफर देता है वो होता है। पहले ये बताओ, पहले बेसिक पे आते हैं। प्रपोजर कौन होता है? जो एक्सेप्ट करता है वो होता है, जो ऑफर देता है वो होता है। बताओ सर जल्दी से, हु इज द प्रपोजर? जो ऑफर देता है, बहुत बढ़िया। तो अगर जो ऑफर देने वाला है या तो वो मर जाए या वो पागल हो जाए, तो ऐसे केस के अंदर जो उसने ऑफर दिया था क्या वो ऑटोमेटिक रिवोक हो जाएगा? क्या बोल रहा है? जब हो जाएगा क्या होगा कि अगर जो ऑफर देने वाला था वो मर जाए या फिर वो पागल हो जाए, तो क्या प्रपोजल जो उसने ऑफर दिया था वो रिवोक हो जाएगा automatically? Is the fact of a death or insanity known to the offeree, the knowledge of death or insanity is irrelevant only if the family member of the proposer informed to the offeree. क्या होगा? क्या वो ऑटोमेटिकली रिवोक होगा? नहीं सर, देखिए क्या होता है, ऑटोमेटिकली रिवोक नहीं होता। इफ द फैक्ट, आप जानते थे, अगर आप जानते थे कि जो डेथ है और इंसेनिटी है वो ऑफरी जानता है, वो ऑफरी जानता है, वो ऑफरी जानता है कि अगर डेथ और या तो वो प्रपोजर पागल हो गया है या वो मर गया है, इसका फैक्ट अगर ऑफरी जानता है तो फिर वो रिवोक हो जाएगा, ऑटोमेटिक नहीं होगा। वो जिसको ऑफर दिया था अगर उसको पता है कि हाँ यार इस बंदे की डेथ हो गई है या ये बंदा पागल हो गया, तो फिर क्या फायदा इसका ऑफर एक्सेप्ट करके, तो फिर ऑटोमेटिक बेसिकली ऑफर रिवोक हो जाता है। वैसे ऑटोमेटिक नहीं होगा कि बिना ऑफरी को पता चले, जिसको ऑफर दिया था उसको, उसको पता ही नहीं है कि यार बंदे की डेथ होगी या फिर वो क्या कहते हैं पागल हो गया, तो फिर ऐसे रिवोक नहीं करेगा, वो एक्सेप्ट कर लेगा। उसको पता ही नहीं है, उसको पता होना चाहिए ना कि हाँ इस बंदे की डेथ होगी इस वजह से हुई या पागल हो गया इस वजह से हो गया, फैक्ट भी पता होना चाहिए भाई इस वजह से हुआ, तो ऑफर एक्सेप्ट करने का कोई फायदा नहीं है, तो ऑटोमेटिक नहीं होगा। बी पार्ट, फैक्ट पता होना चाहिए ऑफरी को उसकी डेथ का या फिर उसकी इंसेनिटी का।
चलो सबके आंसर ठीक है, मैं कमेंट पढ़ रहा हूँ, सभी के आंसर ठीक है। एन ऑफर स्टैंड रिवोक, अभी हम तो, अ, दूसरे चैप्टर में हैं। An offer stand revoke if the fact of that incident, ये तो अभी अभी पढ़ा है हमने। By counter offer, by rejection of offer या ऑल ऑफ द अबव। ये तो अभी अभी पढ़ा कि ये ठीक होता है कि भाई अगर ऑफरी जानता है कि यार वो पर्सन की डेथ हो गई इस वजह से डेथ हुई, या वो पर्सन पागल हो गया इस वजह से हो गया, तो इसका ऑफर एक्सेप्ट करने का कोई फायदा नहीं है, ऑफर हटा दो या ऑफर रिजेक्ट कर दो। तो रिजेक्ट कर सकता है वो ऑफर इस केस के अंदर डेथ इंसिडेंट के, या वो काउंटर ऑफर दे सकता है कि हाँ यार, अ, रिजेक्शन कैसे तरीके से बोल, एक ऑफर कैसे हम खत्म कर सकते हैं। या तो जिस पर्सन ने ऑफर दिया वो गया या वो पागल हो गया, तब ऑफरी को पता चल गया तो ऑफर रिवोक हो जाएगा। दूसरा, जिस पर आपने मुझे ऑफर दिया मैंने उसको रिजेक्ट कर दिया, ऑफर वहां खत्म हो जाएगा। या आपने मुझे कहा कि यार ये मेरा पेन खरीद लो दस रुपए का, मैंने कहा नहीं पांच रुपए का खरीदूंगा, मैंने आपको काउंटर ऑफर दे दिया, तब वो वहां खत्म हो जाएगा जो आपने ऑफर दिया था, क्योंकि मैंने काउंटर रख दिया ना तो आपका वाला ऑफर तो खत्म हो गया। तो तीन रीजन की वजह से ऑफर खत्म हो सकता है। All of the above will be the right answer. तीनों रीजन की वजह से ऑफर को रिवोक कर सकते हैं। Cross offer do not constitute a contract because there is no acceptance, because they imply acceptance. Crossing imply cancellation, it amount to a counter offer. अगर मैं क्रॉस ऑफर करता हूं तो इनमें से कौन सा आंसर सही है बताइए सर। बहुत बढ़िया, क्रॉस ऑफर कभी भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनाएगा जब तक एक्सेप्टेंस ना हो। भाई मैंने ऑफर दिया, आपने ऑफर दिया, मैंने उस पर क्रॉस ऑफर करा, क्रॉस ऑफर दिया, आपने भी ऑफर दिया, मैंने भी क्रॉस ऑफर रख दिया, ठीक है, इकट्ठा रखा, एक साथ रखा। आपने कहा मैं दस रुपए का खरीदूंगा, मैंने कहा नहीं आठ रुपए का, सीधा सीधा आपने, मैंने भी आठ, मैंने कहा यार आठ रुपए का खरीदूंगा, आपने कहा मैं दस रुपए का, जैसे आपने बोला ना मैं दस रुपए का दूंगा, मैंने उसी वक्त बोल दिया मैंने आठ रुपए का लूंगा। क्रॉस ऑफर। काउंटर में क्या होता है, मैं आपका ऑफर सुनता हूं उसके बाद अपना ऑफर देता हूं। क्रॉस में क्या होता है, मैं ऑफर नहीं सुनता आपका, बिना सुने अपना ऑफर रख देता हूं कि मैं इतना का खरीदूंगा, आप कह रहे हो मैं इतना का बेचूंगा, मैं कह रहा हूं इतने में खरीदूंगा। तो काउंटर ऑफर और क्रॉस ऑफर में फर्क क्या होता है, क्रॉस ऑफर में एक पर्सन दूसरे का ऑफर नहीं सुनता, अपने अपने ऑफर रख देते हैं। काउंटर में एक पर्सन दूसरे का ऑफर सुनेगा, उसको पसंद आए नहीं आएगा, फिर उसका अपना काउंटर ऑफर रखेगा। तो क्रॉस ऑफर तब तक कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन सकता जब तक एक्सेप्टेंस नहीं होगी। एक्सेप्टेंस का होना बहुत जरूरी है ना ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफर केस में, ऑफर होगा एक्सेप्टेंस होगा तभी तो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। Proposal can be revoke, offer कब रिवोक होता है, before posting a letter to acceptance by the acceptor, before receiving the letter of the acceptance by the offer, after posting, posting जैसे ही लेटर को पोस्ट कर दिया एक्सेप्टेंस बाय द ऑफरी और can not be revoke, offer revoke ही नहीं हो सकता। बताओ इनमें से आपके पास कौन सा ठीक रहेगा। देखिए पहला पॉइंट है कि लेटर को पोस्ट करने से पहले ऑफ एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस के लेटर से पोस्ट करने से पहले बाय द एक्सेप्टेंस, मैंने यहां से आपको ऑफर दिया, ठीक है, मैंने एक लेटर भेजा, वो लेटर आपके पास पहुंच गया ऑफर का, वो लेटर आपके पास ऑफर का पहुंच गया और आपने ऑफर सुन लिया, आपने ऑफर सुन लिया, आपने देख लिया, मैंने यहां से लेटर भेजा, आपके पास लेटर का ऑफर पहुंच गया है, आपने सुना कि हाँ ऐसा ऐसा कोई ऑफर है। अब आपने एक्सेप्टेंस के लिए लेटर लिखा और आपने पोस्ट कर रहे थे, पोस्ट करने जा रहे थे, मैंने, मैंने आपको कॉल या मैसेज कर दिया कि भाई नहीं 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 ऑफर रिवोक कर रहा हूँ मैं, ऑफर आप एक्सेप्टेंस मत करना। तो मतलब ऑफर कब रिवोक कर सकते हैं? जब अगला पर्सन अपनी एक्सेप्टेंस का लेटर पोस्ट कर देता है, करने से पहले रिवोक हो जाएगा। जैसे ही उसने पोस्ट कर दिया एक बार, उसने भेज दिया पोस्ट ऑफिस में, तो फिर रिवोक नहीं हो सकता। फिर ऑफर कब रिवोक होगा? एक्सेप्टर जो होता है अपना एक्सेप्टेंस वाला लेटर को पोस्ट करने से पहले, बिफोर, जैसे ही उसने पोस्ट कर दिया फिर ऑफर रिवोक नहीं होगा, और पोस्ट करने से पहले एक्सेप्टेंस का लेटर तब तक रिवोक कर सकते हैं। तो इधर हमारा है बी ए आंसर कि before the posting of letter acceptance, acceptance के लेटर को पोस्ट करने से पहले ऑफर रिवोक किया जा सकता है। जैसे ही एक बार ऑफर एक्सेप्टेंस का लेटर कर दिया रिवोक, चलिए अगला, communication of acceptance is not necessary. क्या एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन देना जरूरी नहीं है? बताइए सर इसमें क्या होगा, पढ़ते हैं एक बार। By performing a condition of the offer by offeree, by acceptance of consideration by the offeree, by acceptance of benefit service by the offeree, और all of the above. Communication of acceptance is not necessary. भाई एक्सेप्टेंस, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं ऑफर को, इसको कम्युनिकेट करना जरूरी है या नहीं है? Not necessary. क्या कम्युनिकेशन एक्सेप्टेंस जरूरी नहीं है? By the acceptance of consideration by the offeree, by the acceptance of benefit, offeree द्वारा बेनिफिट या फिर सर्विस जो दी जा रही है उसको एक्सेप्ट करना, okay. By performing a condition of offer by offeree, अच्छा ठीक है, ठीक है समझ गया। देखिए मान लो, मान लो मैं एक कार ड्राइवर हूं, ठीक है, मैं एक कार ड्राइवर हूं, आपने मुझे बुलाया और आपने मुझे बुलाया, मैंने कहा, आपने कहा मुझे यहां तक छोड़ दो, मैंने कहा ठीक है बैठो, मैंने छोड़ दिया। तो आपने मेरी सर्विस ले ली, हाँ ले ली, तो अब जो मैं प्राइस आपको कोट करूंगा कि हाँ इतने बनते हैं सर्विस की, उतना आपको पे करना पड़ेगा। अब आप क्या कहोगे, भैया मैं तो आपको इतने में छोड़ूंगा, आपने सर्विस ले ली ना, आपने सर्विस का बेनिफिट उठा लिया ना, मैंने जो आपको ऑफर दे, ऑफर तो देता, ऑफर दिया, पर जो सर्विस दी साथ में उसका बेनिफिट आपने ले लिया। जब आपने सर्विस ही कंज्यूम कर ली उसके बाद एक्सेप्टेंस किस चीज की भाई?
उसके बाद एक्सेप्टेंस की चीज की सर्विस कंज्यूम कर तो ली, अब एक्सेप्टेंस देने का कोई मतलब है नहीं कि एक्सेप्टेंस, हाँ भाई मैं आपका ऑफर एक्सेप्ट कर रहा हूँ। अबे ऑफर क्या एक्सेप्ट कर रहा है, तूने तो सर्विस ही ले ली पूरी, पैसे दे अब। समझ में आ रहा है आपको? तो कब इस केस के अंदर होगा, जो ऑफरी है, जो ऑफरी, ऑफरी कौन होता है, जिसको ऑफर दिया जाता है, अगर वो बेनिफिट या फिर सर्विस एक्सेप्ट कर लेता है, उसको कंज्यूम कर लेता है, तो फिर एक्सेप्टेंस की कम्युनिकेशन जरूरी नहीं होती। समझ में आया क्वेश्चन? एक्सेप्टेंस की कम्युनिकेशन जरूरी नहीं होती। क्लियर हुआ आपको? मैं बाइक में बैठा के कहीं छोड़कर आ गया, बताओ भैया कितने में आपने छोड़ा है? मैंने कहा भैया इसके तो 200 लग गए। कह रहा नहीं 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 मैं 200 का ऑफर तो एक्सेप्ट नहीं कर रहा। मैंने कहा भाई छोड़ दिया है भाई, 200 रुपये दे, एक्सेप्ट नहीं कर रहा, फिर खाया हुसैन। एक मिनट, हाँ चलिए आगे, एक मैसेज कर रहा था, इंपॉर्टेंट है। A counter offer proposing different terms and condition, amount to accept of the offer, amount to reject of the offer, resulting in making a provisional contract, both A and C. Amount to accept of the offer, amount to reject of the, एक काउंटर ऑफर हम देते हैं, किस टर्म और कंडीशन के बेसिस पर हम काउंटर ऑफर डालते हैं दूसरे पे। यार काउंटर ऑफर का मतलब क्या है? मुझे आपका ऑफर पसंद नहीं आया इसलिए मैं अपना ऑफर दे रहा हूँ, यही है ना, तो मैं आपका ऑफर रिजेक्ट कर रहा हूँ। सिंपल सी कहानी तो ये हुई। आपने मुझे ऑफर दिया कि भाई मैं ये चीज़ दस हज़ार रुपये में दूंगा, मैंने कहा नहीं नहीं, नहीं मैं तो भाई आठ हज़ार से कम में ज़्यादा खरीदूंगा नहीं, तो मैं आपका काउंटर ऑफर इसलिए देता हूँ क्योंकि मुझे आपका ऑफर पसंद नहीं आया और मैं आपका ऑफर रिजेक्ट कर रहा हूँ। तो B will be the right answer, सीधा सीधा आंसर है अमाउंटिंग और रिजेक्टिंग ऑफ ऑफर। जो आपने ऑफर दिया मैं उसको रिजेक्ट करके अपना ऑफर दे रहा हूँ, सिंपल है। चलिए आगे, which of the following statement is false, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है? A response to invitation to treat lead to an agreement, a valid offer must be communicated, ठीक है। Supply information is not an offer, किसी को इंफॉर्मेशन देना वो ऑफर नहीं है। अ रिक्वेस्ट फॉर टेंडर, एक टेंडर की रिक्वेस्ट देना कोई इनविटेशन नहीं है, इनविटेशन टू ऑफर है। ट्रीट का मतलब इधर होता है ऑफर, ट्रीट का मतलब क्या है offer. A response to invitation to offer lead to an agreement, अगर हम इनविटेशन टू ऑफर को रिस्पॉन्स करते हैं तो क्या वो एग्रीमेंट बन जाएगा? अच्छा वेल देखो ये दोनों ठीक है, ये दोनों ठीक है कि एक वैलिड ऑफर को कम्युनिकेट करना जरूरी है, और किसी को इन्फॉर्मेशन अगर मैं देता हूं कि यार उसके शेयर का प्राइस बढ़ गया है, लेना चाहो तो ले सकते हो, तो ये इन्फॉर्मेशन देना कोई ऑफर नहीं है सर। दो तो ठीक है यहाँ पर। अब बात कर लेते हैं ऊपर वाला और नीचे वाला।
नीचे वाला कह रहा है कि अगर मैं रिक्वेस्ट करता हूं फॉर टेंडर, क्या वो इनविटेशन टू ऑफर होगा? ट्रीट का मतलब है ऑफर, ठीक है। हाँ, a response to invitation to offer lead to, नहीं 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 भाई, रेस्टोरेंट में मेन्यू है, ठीक है ना। अब रेस्टोरेंट जो का जो मेन्यू है वो इनविटेशन टू ऑफर है, मैं उस पर रिस्पॉन्स कर रहा हूं कि भैया यार ये वाला जो चाउमीन है, ये सिंगापुरी चाउमीन पनीर वाली कितने की है ये, मैंने रिस्पॉन्स करा तो वो क्या चाउमीन बना कर ले आएगा क्या? रिस्पॉन्स करने का मतलब ये थोड़ी ना है कि चाउमीन वो कहेगा बेवकूफ है क्या तू, वो लिख ले वहां पर, दिख नहीं रहा तेरे को पड़ा हुआ। भैया अंधा हूं मैं, भैया मैं अंधा हूं, बस यही दुख है भैया, सॉरी। वो मेरे को सॉरी बोल रहा है, मैं अंधा नहीं हूं। <laughs> चलो तो भाई इनविटेशन टू ऑफर मेन्यू पड़ा हुआ, अगर मैं उसमें कोई चीज पूछता हूँ, रिस्पॉन्स करता हूँ, तो वो चीज बनाकर नहीं लेके आता। मैंने पूछा भैया अब ये ये हक्का नूडल्स में ये होती तो चौम, ये तो नाम का ही हक्का नूडल्स है, ये है तो चाउमीन जो घर में बनती है, वो जो अरे वो जो रेडी में ननुआ चाउमीन वाला है वही तो बनाकर, वही तो चाउमीन है ये, इसमें हक्का क्या है ये? तुम अलग से इसमें लाल लाल कर दोगे चाउमीन को तो हक्का नूडल बन जाएगी। अब मैंने उसको ऐसा रिस्पॉन्स करा कि यार हमारे ये हमारी रेडी है एक बाहर पे, वहां पर ननुआ चाउमीन वाला है, दस रुपए की देता है फुल प्लेट, नहीं दस रुपए की हाफ, बीस रुपए की फुल, और तुम दे रहे हो एक सौ बीस रुपए की, क्या फर्क है इस चाउमीन के अंदर? मैं इतना रिस्पॉन्स कर रहा हूँ, इतने में हक्का नूडल ले आएगा क्या हमारे लिए? नहीं सर, हक्का नूडल तो नहीं लाएगा, ऐसा थोड़ी ना होता है। रिस्पॉन्स करना कोई इनविटेशन टू ऑफर नहीं है, ठीक है ना। अगर हम रिस्पॉन्स करते हैं इनविटेशन टू ऑफर तो वो एग्रीमेंट नहीं बनेगा, तो ये हमारी स्टेटमेंट गलत है, बाकी ठीक। When the promise does not acceptance, हमारे वहां पर एक चाउमीन वाला है, ननुआ चाउमीन, ननुआ चाउमीन बहुत फेमस है, बीस रुपए की फुल प्लेट देता है भर के, अलग से मसाला देता है, ऊपर से प्याज, ये खाओ, बस पनीर की जगह सोयाबीन डालता है वो, बस इतना फर्क है, तभी तो बीस रुपए की है, पनीर डालेगा तो बढ़ नहीं जाएगा, महंगा नहीं हो जाएगा। When the promisee does not accept the offer of performance, the promisee is not responsible for non-performance. अगर कोई promisee एक्सेप्ट नहीं करता ऑफर को और वो परफॉर्म नहीं करता तो वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। सही है ये स्टेटमेंट? बताइए। मेरे को आपने ऑफर दिया, मैंने उस ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करा, मैं हिंदी में समझाता हूं, मेरे को आपने ऑफर दिया, मैंने उसको एक्सेप्ट नहीं करा, और मैंने जब एक्सेप्ट नहीं करा तो मैं आपके ऑफर को परफॉर्म क्यों करूं भाई? एक्सेप्टेंस भी तो जरूरी है परफॉर्म करने के लिए, मैंने करा ही नहीं तो परफॉर्म भी नहीं करूंगा, तो परफॉर्मेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल थोड़ा ना हूंगा मैं। आप कहोगे, आप ये नहीं कह सकते कि भाई आपने ये ऑफर को परफॉर्म क्यों नहीं करा, मैंने कहा भाई मैंने एक्सेप्ट ही नहीं करा तो परफॉर्म क्यों करूंगा, तो ट्रू स्टेटमेंट है बिल्कुल, ठीक है।
ट्रू है। For an acceptance to be valid it must be communicate. अगर एक्सेप्टेंस वैलिड होता है तो हम उसको क्या कहते हैं? पार्शियल कॉल एब्सोल्यूट और क्वालिफाइड कहते हैं उसको। अगर एक्सेप्टेंस वैलिड होता है तो उसको हम क्या कहते हैं? एब्सोल्यूट और क्वालिफाइड नहीं, acceptance, for acceptance to be valid है, to be valid for an acceptance to it must be absolute होना चाहिए और अनक्वालिफाइड होना चाहिए। अनक्वालिफाइड का मतलब होता है अनकंडीशनल। ये है तो हमारी एक्सेप्टेंस की डेफिनेशन क्या, अब यहां से एक्सेप्टेंस चालू हो गया 33 से। एक्सेप्टेंस की डेफिनेशन क्या कहती है? एक्सेप्टेंस की डेफिनेशन कहती है कि भैया acceptance must be absolute and unconditional. B will be the right answer. Unqualified means unconditional. अगला, an acceptance take place as against the promisor. Acceptance take place, acceptance कर ली है प्रपोजर के against when the letter of acceptance is posted. हाँ, जैसे ही आप लेटर पोस्ट कर देता है एक्सेप्टर, एक्सेप्टर वो लेटर को पोस्ट कर देगा ना पोस्ट ऑफिस में, तो एक्सेप्टेंस मान ली जाएगी। When the letter of acceptance is received by the proposer. अच्छा, एक्सेप्टेंस कब मानी जाएगी ये आपसे कह रहा है। ये एक्सेप्टेंस कब मानी जाएगी? पोस्ट करने पर एक्सेप्टेंस मानी जाएगी या लेटर एक्सेप्टेंस का लेटर जब ऑफरी को, ऑफरर को रिसीव्ड होगा तब मानी जाएगी? क्या होगा? When the offeree write a letter, जब वो लेटर लिखेगा कि हाँ मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं, बस उसने पोस्ट नहीं करता मानी जाएगी, या सभी केस में एक्सेप्टेंस मान ली जाएगी? 34 का आंसर आप बताइए, सबसे सिंपल है, सबसे सिंपल है। क्या मेरे एक्सेप्टेंस के लेटर लिखने पर एक्सेप्टेंस मान ली जाएगी या पोस्ट करने मानी जाएगी या लेटर आपके पास पहुंच जाएगा तब मानोगे एक्सेप्टेंस? सर जब लेटर पोस्ट कर दोगे तब एक्सेप्टेंस मानी जाती है, ठीक है ना। जब लेटर पोस्ट कर दोगे तब, आपके पास पहुंचे या मैं लिख रहा हूं या उस पर नहीं, जब लेटर मैं लिखकर पोस्ट कर दूंगा तब एक्सेप्टेंस मान ली जाएगी। An advertisement for sale goods by auction, अगर मैं ऑक्शन में किसी गुड्स को सेल करने का एडवर्टाइजमेंट करता हूं तो क्या वो इनविटेशन टू ऑफर होगा? Amounting an offer to hold such sale, amounting to implied offer, amount to a general offer. जब भी हम कोई एडवर्टाइजमेंट करते हैं किसी गुड्स को बेचने का, तो बताओ सर वो क्या होता है एक तरीके की? भाई ऑक्शन के अंदर क्या होता है, हम लोगों को कह रहे हैं कि आओ और हमें अपने अपना ऑफर दो, बिड करो, यही तो कह रहे हैं हम। मैंने एडवर्टाइजमेंट लगाई कि हाँ इन गुड्स का ऑक्शन सेल होगा, तो लोग आएंगे और अपना अपना ऑफर रखेंगे, that is called invitation to offer. इसको क्या कहेंगे? इनविटेशन। बच्चे जनरल ऑफर कर देते हैं, इसमें गलती कर देते हैं। यहाँ पर जनरल ऑफर मत करिएगा, जनरल ऑफर में सिर्फ एडवर्टाइजमेंट होता है, ऑक्शन सेल यहाँ पर बोला है, साफ साफ इंडिकेट करा है, ऑक्शन कर रहे हैं, ऑक्शन के अंदर बायर्स आके हमें ऑफर देंगे, इसलिए उसको इनविटेशन टू ऑफर का। सिर्फ एडवर्टाइजमेंट होता तो मैं जनरल ऑफर कहता, कोई भी आकर ऑफर दे सकता है।
ठीक है। A contract is a formed when the acceptor has does not something to signify his intention. एक कॉन्ट्रैक्ट तब फॉर्म होता है जब एक एक्सेप्टर अपनी इंटेंशन सिग्निफाई करता है, make his mind to do so, read the offer and all of this. मेरे हिसाब से तो सारे सही है। रीड द ऑफर नहीं, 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 रीड द ऑफर कैसा है? एक कॉन्ट्रैक्ट इज फॉर्म्ड, तब एक contract form when the acceptor offer को रीड करने पे कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा। ना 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 ना, ऑफर अपने माइंड में सोचेगा यार मैं इसको एक्सेप्ट कर लूँ, ना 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 ना, तब भी नहीं बनेगा। जब वो एक्सेप्टेंस की इंटेंशन होगी और वो बताएगा कि हाँ मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, तब होगा। मतलब, मतलब ये दोस्तों कि मुझे एक बात बताओ, मैंने आपको ना एक ऑफर दिया, मुझे बात बताना, मैंने आपको एक ऑफर दिया, ठीक है। अब जो ऑफर मैंने आपको दिया है, अगर आप सोच रहे हो अपने दिमाग में कि मैं इसको एक्सेप्ट कर लूं तो ये एक्सेप्टेंस मान लूंगा मैं। अभी तो आप अपने दिमाग में सोच रहे हो ना, मैंने आपको जो ऑफर दिया आप उस ऑफर को रीड कर रहे हो, क्या मैं एक्सेप्ट, एक्सेप्टेंस मान लूं? नहीं। जब तक आप मुझे ये नहीं कहोगे कि हाँ मेरी इंटेंशन है इसको एक्सेप्ट करने की, तब तक मैं एक्सेप्टेंस नहीं मान सकता ना। तो ये आपके पास हमारा पहला पॉइंट है। आप कुछ ऐसा इंटेंशन दिखाते हो, ऐसा कुछ करते हो जिससे हमें लगता है कि हाँ एक्सेप्टेंस हो गई है। चलो, तो हमारे पे A answer will be the right है। 37 पर आ जाते हैं। If the offeree does not accept the offer according to the mode prescribed, नीचे दिए गए इफ द ऑफरी, अगर कोई ऑफरी एक्सेप्ट नहीं करता ऑफर को जो भी मोड प्रिस्क्राइब करे थे ऑफर के केस के अंदर, then the offer may accept और reject such acceptance, the offer lapse automatically, it is an counter offer, offer commit a breach of contract. अगर मैं कह रहा हूं कि मैंने आपको ऑफर दिया कि यार तुम मेरी कार खरीदोगे और पैसा मैं कैश ही लूंगा, अकाउंट ट्रांसफर नहीं लूंगा, मुझे कैश ही पैसा चाहिए, और आपने मेरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर रहे हो, अकाउंट ट्रांसफर करने की कर रहे हो, तो offeree does not accept the offer according to the mode prescribe. आप कह रहे हो नहीं सर नहीं, मैं कैश नहीं दूंगा, मैं तो अकाउंट में ट्रांसफर करूंगा। मैं कह रहा हूं मैं तो कैश ही लूंगा। मैं कह रहा हूं भाई मैं अपनी कार बेच रहा हूं, आप खरीदोगे? आपने कहा खरीद लूंगा। मैंने कितने में? 2 लाख रुपए। वहां कहा हाँ, बात बाकी। मैंने कहा भाई पैसे मैं कैश लूंगा, आपने कहा मैं तो अकाउंट ट्रांसफर करूंगा। बात यहीं खत्म हो गई, बात ही खत्म हो गई भैया। यहाँ पर शुरू होने से पहले मैं अपने उसमें अड़ रहा हूँ कि मैं तो कैश ही लूंगा, मेरा मोड है कैश में, आप कह रहे हो नहीं मैं तो अकाउंट ट्रांसफर करूंगा। तो फिर क्या होगा इस 37 में? ये हो सकता है कि हाँ दोनों में से कोई झुके और बात तय हो जाए कि 1 लाख कैश ले लो, 1 लाख अकाउंट ट्रांसफर। ऐसा हो सकता है कि भाई ऐसे करते हैं यार तुझको बेचनी तो है ही, तो ऐसा करो कुछ कैश दे दो, कुछ अकाउंट ट्रांसफर कर दो, तो ये तो हो सकता है। तो कुछ कंडीशन पे दोनों मान जाए और ऑफर एक्सेप्ट हो जाए, या फिर दोनों अपनी अपनी बात पड़ गए कि भाई नहीं पूरा पूरा 2 लाख रुपए अकाउंट में दूंगा, आप कह रहे हो, मैं कह रहा हूँ पूरा पूरा लूंगा, है मत खरीद मत खरीद, क्या रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑफर एक्सेप्ट होने के चांस भी है और रिजेक्ट होने के चांस भी है। अगर आप दोनों अड़ रहे हो, हम दोनों अड़ रहे हैं अपनी अपनी बात पर, तो ऑफर रिजेक्ट हो जाएगा। हम दोनों झुक रहे हैं थोड़ा थोड़ा, आप झुक रहे हो थोड़ा, मैं झुक रहा हूं, तो इसके अंदर एक्सेप्ट हो जाएगा। तो मे बी एक्सेप्ट और मे नॉट बी एक्सेप्ट हो जाएगा, है ना। मतलब मे बी एक्सेप्ट और रिजेक्ट एक्सेप्टेंस। एक्सेप्टेंस वो हाँ मना भी कर सकता है कि अगर अड़ रहे हो तो भाई मैं तो अकाउंट में, और एक्सेप्ट भी हो सकता है, ठीक है सर। ऑफरर में एक्सेप्ट और रिजेक्ट सेट एक्सेप्टेंस, कि मैं अगर कहूं कि चल वो आप कह रहे हो कि 2 लाख में अकाउंट ट्रांसफर करूंगा, मैंने कहा नहीं सर नहीं, मुझे कैश ही चाहिए, तो रिजेक्ट हो जाएगा। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, अब 2 में अकाउंट ट्रांसफर कर दो, एक्सेप्ट हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा। Okay, communication of offer is complete when, अबे यार ये ऑफर कब कंप्लीट माना जाता है? जब लेटर पोस्ट कर दूंगा, जब लेटर ऑफर के पास रिसीव्ड हो जाएगा, जब offer is acceptance by the person, जब ऑफर एक्सेप्ट हो जाएगा। बताओ जब लेटर पोस्ट करने पर ऑफर होगा या लेटर रिसीव्ड हो जाएगा जब एक्सेप्टर को, तब ऑफर कंप्लीट माना जाएगा। बताइए सर। ये तो यार मैंने आपको रिवोकेशन में चैप्टर में बताया भी था, जब हमारा लेटर एक्सेप्टर के पास पहुंच जाएगा, एक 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 सिंपल सा पॉइंट समझियो, ऑफर, मैं ऑफर दे रहा हूं, जब आपको ऑफर के बारे में पता चलेगा तब वो ऑफर कंप्लीट माना जाएगा। एक्सेप्टेंस देते टाइम जब आप लेटर पोस्ट कर दोगे, मुझे पता चला नहीं चला पर आपने लेटर पोस्ट कर दिया, एक्सेप्टेंस माना जाएगा, क्योंकि फिर इसको रोक नहीं सकते। तो ऑफर में ऑफरी को पता होना चाहिए क्या ऑफर है, तो ऑफर पहुंचने के बाद ऑफर का लेटर जब ऑफरी के बाद पहुंचेगा तब ऑफर कंप्लीट माना जाएगा। एक्सेप्टेंस का लेटर पोस्ट होते ही एक्सेप्टेंस कंप्लीट मानी जाएगी। Acceptance take place when and where the message is received. Acceptance take place when and where the message received. Acceptance कब होगी? जब व्हेन, जब मैसेज रिसीव्ड होगा। True false, incomplete information, none of the above. यार मैंने इसका मतलब ये हुआ कि मैं अपनी कार बेचने का आपको मैसेज कर रहा हूं, ठीक है, और आपने कहा हाँ, हाँ का मैसेज करके आपने मुझे मैसेज सेंड कर दिया, तो जैसी मैसेज मुझे रिसीव्ड हुआ क्या वो एक्सेप्टेंस मान ली जाएगी? हाँ की, यस, सिंपल है, तो क्या इतना मुश्किल था। यही तो कह रहा है जैसे आपने मैसेज भेजा और मुझे रिसीव्ड हुआ मैसेज कि हाँ मैं आपकी कार खरीदने को रेडी हूं, तो यार एक्सेप्टेंस हो गई ना। Mental acceptance is no acceptance at all, valid binding promise. Mental acceptance, ये कौन सी एक्सेप्टेंस होती है मेंटल एक्सेप्टेंस? मैं तो पहली बार सुन रहा हूं इसका नाम। मेंटल एक्सेप्टेंस का मतलब हो गया अनसाउंड माइंड के टाइम आपने अगर एक्सेप्ट करा है तो उसको एक्सेप्टेंस नहीं मानते, ये होगी। इन्होंने अपना नाम ही डाल दिया मेंटल एक्सेप्टेंस। अनसाउंड माइंड, अगर कोई पर्सन जिस टाइम वो अनसाउंड माइंड था, अगर वो उस टाइम एक्सेप्ट करता है तो उसको एक्सेप्टेंस नहीं माना जाता लॉ के।
ठीक है सर, ये इसको उसने इन्होंने मेंटल एक्सेप्टेंस नाम दे दिया, जबकि हमारे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में लिखा था कि जब एक्सेप्टेंस हो रही है, जब वो अनसाउंड माइंड था तब एक्सेप्टेंस नहीं मानी जाएगी, ये लिखा हुआ है। मेंटल एक्सेप्टेंस में नाम दे दिया, बताओ भाई ऑक्शन सेल कहाँ से आ गया। अच्छा, अगर कोई ऑक्शन सेल में बिड करता है तो वो एक इंप्लाइड ऑफर टू बाई है, एक्सप्रेस ऑफर टू बाई है, इनविटेशन टू ऑफर है या invitation to come to bid है। बताइए सर 41 का आपके पास क्या होगा। देखिए इनविटेशन तो कहीं नहीं होगा। इनविटेशन का मतलब होता है एडवर्टाइजमेंट करना कि हम ये गुड्स बेच रहे हैं, आकर हमें ऑफर दो। तो सर जब बायर ऑफर देते हैं वो इनविटेशन नहीं होगा, वो ऑफर होता है। इनविटेशन तो आपने दिया ना उनको आने की, तो इनविटेशन तो बात ही नहीं होती यहाँ पर। बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से जब बायर ऑफर प्लेस कर रहे हैं, बहुत सारे बायर ऑफर अपना ऑफर दे रहे हैं, वो एक्सप्रेस कर रहे हैं कि मैं इतने में खरीदूँगा, ठीक है ना। इनविटेशन तो वो हुई ना जब हमने उनको इन्वाइट करा कि आओ हमें ऑफर दो, तो इनविटेशन तो गई, ये दो तो भाई नहीं, इंप्लाइड नहीं है सर। वो कह रहे हैं मैं 2 लाख में खरीदूँगा, मैं 3 लाख में, एक्सप्रेस करके बोल रहे हैं, इंप्लाइड थोड़ी ना है, express offer. General offer open for world at large can be accepted by any person in the world, any person within the country, any person who comply with the condition of the offer, हाँ, any person who read the advertisement. ओ सही है, क्या होगा इसका आंसर? एनी पर्सन जिसने जनरल ऑफर, क्या होता है वो ऑफर जो किसी भी पर्सन को खरीदा, कोई भी पर्सन उसको एक्सेप्ट कर सकता है, कोई भी पर्सन एक्सेप्ट करता है, बस जो ऑफर दिया उसकी कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। याद है केस आपको पढ़ाया था, इसमें मैंने आ, वो केस का नाम भूल गया मैं, और उसके अंदर क्या होती है वो दवाइयों का एडवर्टाइज, स्मोक बॉल कंपनी वाला केस था, जो स्मोक बॉल कंपनी वाला, जहां पर एक डिजीज हुई थी, उसमें एक्सेप्ट कर लिया था, वो उसको कंडीशन भी उसने फुलफिल करी, उसने जैसे यूज करने को कहा था वैसे यूज करा, और तब भी वो सही नहीं हुई उसकी कोल्ड, और वो सही नहीं हुआ। तो ऐसे केस के अंदर उसने केस कर दिया था कंपनी की कि तुमने एडवर्टाइजमेंट दिया, मैंने एक्सेप्ट करा, इस तरीके स्मोक बॉल कंपनी वाला case. Any person who comply the condition of the offer, Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company, हाँ याद आ गया, Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. चलो, वो पर्सन जो ऑफर को एक्सेप्ट करता है, ऑफर कंप्लाई करता है, उसकी कंडीशन फुलफिल करता है, तो हम उसको जनरल ऑफर कहते हैं। The communication of an acceptance is complete as against the acceptor when it it's posted by him, when it put in the course of transmission, when it come to the knowledge of proposer. एक कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी अगेंस्ट द एक्सेप्टर, बताइए। एक communication of acceptance is complete as against the acceptor. एक एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी? जब वो लेटर पोस्ट कर देगा तब, जब वो लिख रहा है तब, या जब ऑफरर के नॉलेज में आएगी। अभी आपको बताया था मैंने ये वाला सेम पॉइंट दोबारा यहाँ पर हाजिर हो गया है। When it come to the knowledge of offerer, when it post by him, when it is posted by him. नहीं, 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 the communication of acceptance is complete. Complete का माना जाएगा as against the acceptor, acceptor के पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट माना जाएगा when it come to the knowledge of proposer. ए है यार इसका answer, when it posted by him, जैसे ही उसने पोस्ट कर दिया। अभी तो ऊपर पढ़ा था हमने, बुक में गलत दे रखा है इसका आंसर, बुक में दे रखा है शायद ये when it comes to the knowledge of proposer. अरे जैसे ही वो लेटर पोस्ट कर देगा एक्सेप्टेंस कंप्लीट मान ली जाती है। ए है इसका आंसर, बुक में आंसर गलत दे रखा है दोस्तों, इसका आंसर ए है। जैसे ही लेटर पोस्ट करेगा offer complete. If the communication is made by unauthorized person, it does not result in an contract, agreement, offer, consideration. If a communication is made by unauthorized person, अगर कोई कम्युनिकेशन अनऑथराइज्ड पर्सन देता है, it does not result in, क्या नहीं बनेगा उससे, कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, एग्रीमेंट नहीं बनेगा, ऑफर या कंसिडरेशन नहीं बनेगा। क्या होगा? एग्रीमेंट नहीं बनेगा, और जब एग्रीमेंट नहीं बनेगा तो कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं बनेगा। तो आप इसको क्या करना, एग्रीमेंट पे क्लिक करना। क्यों? क्योंकि दोस्तों जब एग्रीमेंट ही नहीं बनेगा तो कॉन्ट्रैक्ट ऑब्वियस से नहीं बनेगा। तो एग्रीमेंट पहले आता है, कॉन्ट्रैक्ट बाद में आता है, एग्रीमेंट बनने के बाद ही कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो अगर मैं कहूँगा कि एग्रीमेंट नहीं बनेगा तो ऑब्वियसली लोग समझेंगे कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं बना, है ना। तो अगर कम्युनिकेशन अगर अनऑथराइज पर्सन द्वारा, अगर कम्युनिकेशन कोई अनऑथराइज पर्सन द्वारा दी जाती है तो उससे हम एग्रीमेंट नहीं बनाएँगे। जब एग्रीमेंट नहीं बनेगा तो ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं होगा। Which section of Indian contract defines the performance of condition of the proposal is an acceptance of a proposal? किस सेक्शन में लिखा है कि performance of a condition of offer की परफॉर्मेंस पूरा करने पर is an acceptance of offer, offer कहते हैं कि अगर मैं ऑफर की परफॉर्मेंस को पूरा कर दूँ तो वो एक्सेप्टेंस ऑफ ऑफर माना जाता है। बताइए। बहुत बढ़िया, सेक्शन 8 क्या रट लिया मैंने, हैं? Which section of law a proposal may be revoked at any time, किसी भी टाइम में प्रपोजल आ सकता है बिफोर द कम्युनिकेशन आ सकता है, बिल्कुल सही है। बट किस सेक्शन में लिखा है, बट नॉट आफ्टरवर्ड, किस सेक्शन में लिखा है कि ऑफर को हम रिवॉक कर सकते हैं? ये भी पढ़ाया था मैंने क्लास के अंदर आपको। कहाँ है रिवोकेशन, किसमें था? बहुत बढ़िया, सेक्शन 5 में रिवोकेशन था, सेक्शन 5 के अंदर। क्लास में नोट्स में लिखवाया है।
Revocation of offer and acceptance section 5, ठीक है, revocation of offer and acceptance section 5, revocation का सेक्शन क्या है? 5। According to the Indian contract promise क्या है यार? प्रॉमिस की डेफिनेशन है, a promise is a communication of intention to do something, a proposal which has to be accepted, a gentleman word to say the at. Promise क्या है? एक communication of intention to do something, किसी काम को करने की इंटेंशन, उसका कम्युनिकेशन, या अ प्रपोजल। अब according to a promise is a proposal, promise क्या है? एक ऑफर है विच हैज बीन एक्सेप्टेड, जो एक्सेप्ट होने वाला है, ये है सर, ये B will be the right answer. Sir एक प्रॉमिस क्या है? एक प्रपोजल है जो एक्सेप्ट करने के लिए रेडी है। हाँ, और ऊपर वाले में क्या बोल रहा है? Communication of intention to do something. मेरा, मैं आपको कह रहा हूँ यार मेरा ये करने का मन कर रहा है, मेरी इंटेंशन है, मेरे को ये करने का मन कर रहा है, तो ये ऑफर बन जाएगा? नहीं। अगर आपकी इंटेंशन किसी को करने की हो रही है, आप किसी को कम्युनिकेट कर रहे हो, तो आप उसको ऑफर नहीं कर रहे, बस अब ये बता रहे हो कि आपको ये आपकी इंटेंशन है। पर जब आप किसी को प्रपोजल देते हो और कहते हो कि भाई एक्सेप्ट कर ले, तो उसको कहते हैं ऑफर, है ना। B will be the right answer. ठीक है हिमानी, बी है, B. Himani Soundarya, when parties enter into a contract on telephone, the contract become complete at the place where acceptance is heard by the pro-, proposer. This has been provided in no section of Indian contract but decided by the Supreme Court in section 2, in section 3 और in section 4. ये आपको याद करना होगा दोस्तों, जब भी हम टेलीफोन में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट होता है at the place where the acceptance here by the proposal. When a party enter into a contract on a telephone, the contract become complete. Contract complete माना जाएगा at the place where acceptance is heard by the proposal. जैसे हाँ हमने कहा कॉन्ट्रैक्ट हो गया आपके बीच में, भाई मैंने आपको कॉल करा भाई कार खरीदोगे क्या, आपने कहा हाँ मैं खरीदूंगा, जैसे आपने बोला हाँ मैंने सुन लिया, कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट। और एक किसी भी सेक्शन में लिखा, सुप्रीम कोर्ट ने यह बताया था there is no section Indian contract but Supreme Court decided by the Supreme Court. ये सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड करा था कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट टेलीफोन में करते हैं, अगर आप कॉन्ट्रैक्ट टेलीफोन में करते हैं और एक्सेप्टर जो है अगर आपको ये बोल दे कि हाँ या ना जो भी है हाँ कह दे, तो जैसे ही आपने वो सुन लिया कि हाँ, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो गया, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट मान लिया आप, ठीक है। A promise is a person, a promise, a promisee कौन होता है? प्रॉमिसी एक पर्सन जो प्रॉमिस करता है। A person who monitor the statement mention to party, a person to whom the promise is made. बताओ प्रॉमिसी कौन होता है? ये तो बहुत सिंपल है यार, इसकी डेफिनेशन मैंने कितनी बार पढ़ाई है आपको क्लास के अंदर। प्रॉमिसर होता है ऑफरर, जो ऑफर देने वाला है। प्रॉमिसी होता है ऑफरी, जिसको ऑफर दिया जाता है। C will be the right answer.
चलो भैया 50 मार दी। Which of the following is an invitation to offer, इनमें से कौन सा इनविटेशन टू ऑफर है? बिड ऑक्शन सेल में बिड करना, बिड करना, अगर कोई बायर ऑक्शन सेल में, जल्दीबाजी में बच्चा ये लगा देता है, जल्दीबाजी में बच्चा सी लगा देता है, जल्दीबाजी नहीं करनी, जल्दीबाजी है शैतान का काम, ठीक है। सुनिए, बिड करना होता है ऑफर, ऑक्शन सेल की एडवर्टाइजमेंट करना होता है invitation to offer. Auction sale की एडवर्टाइजमेंट कर रहा हूं वो इनविटेशन टू ऑफर, पर बायर बिड कर रहे हैं वो तो ऑफर ही है ना, तो यहाँ बिड लिखा हुआ है, ठीक है ना, ऑक्शन सेल का bid. A tender to supply goods for a certain at a certain time, एक टेंडर है कि आपको गुड्स सप्लाई करना है इस टाइम पर, टेंडर निकाला। A request for a loan, loan की रिक्वेस्ट नहीं। A catalogue for a goods of sale, catalogue जो होता है वो आपके पास क्या है सर? कैटलॉग जो होता है वो आपके पास एक इनविटेशन टू ऑफर है, क्योंकि जो मेन्यू होता है उसको पढ़कर लोग ऑफर देते हैं कि मुझे ये खाना है, इतने रुपए का, मतलब ये है, तो catalogue is an offer, invitation to offer. जो कैटलॉग होता है ना मेन्यू रेस्टोरेंट का, वो होता है invitation to offer. Which of the following is an offer, इनमें से कौन सा ऑफर है? Bid on an auction sale, अभी मैंने बताया था, देखो उसको पढ़ते समय आ गया। Bid in auction, auction sale में जो बिड लगाते हैं बायर कि हाँ मैं इतने में खरीदूंगा, मैं इतने में खरीदूंगा, वो सर ऑफर है। Acceptance in ignorance of offer, acceptance in ignorance of offer is valid, invalid, void, voidable. Acceptance in ignorance of offer, अगर मैं ऑफर को इग्नोर कर रहा हूं तो ऑफर क्या बन जाएगा? वैलिड होगा, इनवैलिड होगा, वॉइड होगा या वॉइडेबल होगा? इनवैलिड हो जाएगा ना सर। भाई मैंने आपको ऑफर दिया और आपने उसकी एक्सेप्टेंस को इग्नोर कर दिया, तो ऑफर वॉइड तो नहीं होगा सर, इनवैलिड होगा। वॉइड तो तब होता है जब आप जो ऑफर दे रहे हो वो सही ऑफर नहीं है, एसेंशियल एलिमेंट को पूरा नहीं कर रहा, पर आपने तो सही ऑफर दिया ना, पर उस पर्सन ने, पर्सन ने एक्सेप्ट करने से इनकार भी नहीं करा, कुछ भी नहीं करा, इग्नोर कर दिया, फोन ही नहीं रहा। मैंने कहा भाई मेरा मोबाइल खरीदो यार, पाँच हज़ार रुपये का दे रहा हूँ मैं, आपने रिप्लाई नहीं करा, नो रिप्लाई। जैसे आप किसी लड़की को कहते हो हाय कैसे हो, कहाँ रहते हो, और वो कोई भी रिप्लाई नहीं करती, तो इनवैलिड ऑफर कहा, समझ लो। आपने इंस्टाग्राम में कितनी लड़कियों को फॉलो करा है, सबको आप लिखते हो हेलो, और ये उम्मीद लगा के बैठते हो यार कोई तो रिप्लाई करे, और फिर कोई भी नहीं करती तो आपकी सारी उम्मीद टूट जाती है। तो उसको हम क्या कहते हैं सर? एक्सेप्टेंस इग्नोरेंस कहते हैं कि भाई कोई भी आपका एक तो फॉलो एक्सेप्ट नहीं कर रहा, उसके बाद रिप्लाई भी नहीं कर रहा। हो रहा है नहीं हो रहा तुम्हारे साथ? हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा? ये लड़कियों के भाव बढ़ रहे नहीं बढ़ रहे? बढ़ रहे। लड़कियां रिप्लाई नहीं कर रही, नहीं कर रही। इनको चाहिए सरकारी नौकरी वाला, और सरकारी नौकरी वाला चाहिए तो देखो कैसा है।
वो आता नहीं है मीम्स कि यही वो लड़कियां हैं जिन्होंने दस दस लड़कों को ब्लॉक कर रखा है और देखो किससे शादी हुई है इसकी, और कर लो ब्लॉक। कोई नहीं कोई नहीं, सिंगल लोंडो तुम्हारा भी ना आएगा। चलो अगला कर। An offer or its acceptance or both may be by word, by conduct at, अरे यार आंख बंद करके टिक मारो ना इसको, देखो ही मत, आंख बंद करो टिक लगा दो सी पर। Express offer and acceptance may be proved by the agreement between the party, but implied offer can be proved only by the conduct या circumstantial evidence. Oh, the word, word तो होता ही नहीं implied offer में। Implied offer के अंदर आप किसी को कंडक्ट कर कर बताते हैं या कुछ एविडेंस दिखाओ। कल को एक एग्जांपल और याद आया, एक बार मेरा दोस्त, पहले की बात है बारहवीं क्लास की, तो उसको एक लड़की पसंद आई, यार भाई ये लड़की तो बहुत अच्छी लग रही है यार। उनका चाचा जा बोलते बोलते चलो सही बता। मैंने कहा हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं है जा। कह रहा यार कब बोलूं? मैंने कहा जब ट्यूशन को निकलेगी ना घर से बाहर तो खड़ा रही उसके घर के बाहर साइड में, जैसे वो ट्यूशन को निकले तो बोलती हो। अब रेडी है, बन ठन के गया बंदा, जेल वेल लगा के बिल्कुल बालों पे छपरी बन के, ठीक है। अब अब हो गया, उनका हेलो यार I want to be friends, तो बोलो, वो हंस गई, उसने कंडक्ट कर दिया, फिर मम्मी आ गई उसकी, फेल दे लड़के को। अब वो कह रहा है कि आंटी जी आपकी लड़की हंस रही थी, मैं तो कुछ बोल ही नहीं रहा था। कह रहा क्या प्रूफ है, एविडेंस दे, एविडेंस दिखाना पड़ेगा उसको वहां पर, ठीक है। तो जब भी आप ऑफर करते हैं, जब भी आप express offer acceptance may be proved by the agreement between the parties, parties के एग्रीमेंट के हिसाब से प्रूव हो जाता है कि हाँ इनके बीच में एग्रीमेंट हुआ है। पर इंप्लाइड ऑफर में आप कैसे प्रूव करोगे कि तुम दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ है? या तो बाई कंडक्ट हुआ होगा या बाई सर्कमस्टांस। तो both B and C will be the right answer है, both B and C will be the right answer.
ठीक है, आगे voidable contract is one which is lawful, which is invalid, which is valid so long it is not avoided by the party until entitled to do so or no. Voidable contract क्या होता है? Which is valid so long it is not avoided by the party. अगर पार्टी अवॉइड ना करे तो वैलिड थोड़ा होगा सर, फिर तो वॉइडेबल बन जाएगा ना। Voidable contract is lawful, which is invalid, which is lawful, which is invalid, which is valid so long, जब तक वो लॉन्ग करते हैं तब तक it is not avoided by the party, जब तक पार्टी उसको अवॉइड नहीं कर रही तब तक वो वैलिड है। ऐसा कह रहा है, जब तक पार्टी अवॉइड नहीं कर रही, पार्टी अवॉइड कर रही है तब तक वैलिड है। उल्टा बोल दिया इसने। विच इज वैलिड तब तक वैलिड है so long it is not, it is avoided by the party. जब तक पार्टी उसको अवॉइड करती है तब तक वो वैलिड रहता है। जैसे ही पार्टी ने उसको अवॉइड करना छोड़ दिया, जैसे वो केस कर दिया, नॉट नहीं आना चाहिए था यार यहाँ पर, अवॉइड आना चाहिए था, फिर होता सी सही। समझ रहे हो आप? यार पार्टी ने मेरे को किसने धमकी देकर कहा कि कॉन्ट्रैक्ट कर लो, और उसने मेरे को कहा कि अगर तुमने पुलिस को बुलाया तो मैं तुम्हें मार दूंगा, ऐसा धमकी दे दी उसने। अब मैंने उसको अवॉइड करा, जब तक मैं अवॉइड करूंगा तब तक किसी को पता नहीं चलेगा, और जब तक किसी को पता नहीं चलेगा तब तक वो वैलिड है कि हाँ इसने बेचा होगा अपना घर या जो भी कॉन्ट्रैक्ट करा होगा अपने एग्री म्यूचुअल कंसर्न से ही करा होगा, क्योंकि धमकी दी होती तो बता देता, तो बता देता तो अवॉइड नहीं कर रहा, समझ रहे हो आप? तो जब तक मैं अवॉइड कर रहा हूं कि हाँ यार, या फिर ऐसा उल्टा पॉइंट हो सकता है ये, इसका उल्टा अब हम कह सकते हैं कि so long it is not avoid, कि अब मैं अवॉइड नहीं करूंगा धमकी देना, अवॉइड जब तक कर रहा है तब तक वैलिड है, और अवॉइड जब तक नहीं करेगा तब वॉइडेबल बन जाएगा। तो वॉइडेबल सर ये आपके पास, ये आपके पास नॉट ही नॉट हट जाएगा यहाँ से, ये ठीक है। देखिए वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट वो होता है जब तक वैलिड रहता है, जब तक कोई पर्सन कोई पार्टी उस कोरिशन को अवॉइड कर रही है। जैसी ही अवॉइड करना छोड़ देगी तो फिर वो वैलिड नहीं होगा, फिर वो वॉइडेबल बन जाएगा। तो वैलिड तब तक रहता है जब तक वो अवॉइड करे, नॉट नहीं आएगा sir. The difference between advertisement for a sale and a proposal, दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि अगर मैं कोई सेल कर रहा हूं एडवर्टाइजमेंट के थ्रू या मैं किसी ऑफर दे रहा हूं किसी को, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होगा? There is no difference at all. That a proposal become a promise as soon as the party to whom it is made accepted, but in advertisement does not. हाँ ये डिफरेंस है सर। जब आप एडवर्टाइजमेंट देते हो, एडवर्टाइजमेंट में ऑफर देते हो, तो यहां पर क्या होता है, बहुत सारे ऑफर्स एक्सेप्ट करने के लिए आ सकते हैं, पर जब आप प्रपोजल देते हो, सीधा ऑफर देते हो किसी पार्टी को, that the proposal become promise, वो एक्सेप्टेंस हो जाएगा, प्रॉमिस मतलब एग्रीमेंट बन जाएगा। As soon as a party to whom it is made acceptance, but it and not advertisement does not, but it does not, advertisement does not, मतलब but it, it but an advertisement does not, but does advertisement में ऐसा नहीं होता। एडवर्टाइजमेंट में आप एडवर्टाइजमेंट लगा देते हो और फिर इंतजार करते रहो। और प्रपोजल के अंदर हम डायरेक्टली उस पर्सन को देते हैं, कहता भाई खरीदेगा, वो कहता हाँ, तो डायरेक्टली हो जाता। पर एडवर्टाइजमेंट ऐसा नहीं होता वहां पर। तो डिफरेंस ये है कि प्रपोजल के केस के अंदर हम डायरेक्टली एक्सेप्ट हो जाता है, अगर पार्टी एक्सेप्ट करेगी तो एग्रीमेंट बन जाएगा। पर एडवर्टाइजमेंट में ऐसा नहीं होता। एडवर्टाइजमेंट में बायर पड़ेगा, फिर सोचेगा, फिर उसके बाद आएगा, दस बायर भी आ सकते हैं, एक नहीं, फिर वो अपने ऑफर रखेंगे कि हाँ मैं इतने का खरीदने को रेडी हूँ, तो इस तरीके से बन जाएगा। चलिए, in a book depot a catalogue of a book enlisting the price of each book and specify the place where the particular book is available is invitation to for offer invitation to visit the book shop. Hmm, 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 hmm. एक बुक शॉप, एक कैटलॉग लगा रखा है एक दुकान के बाहर, एक बुक डिपो में कैटलॉग लगा रखा है, एक बुक डिपो और बहुत सारी दुकानें हैं, बहुत सारी दुकानें हैं। एक जगह है उसमें एक बाहर पे डिपो है, उसमें ये बता रखा है कैटलॉग में कि ये वाली बुक इतने रुपए की इस दुकान नंबर पे मिलेगी और आगे बहुत सारी दुकानें हैं। तो मुझे बताओ क्या ये इनविटेशन टू ऑफर है? नहीं सर। क्या वो ऑफर, वो कैटलॉग इनविटेशन टू ऑफर दे रहा है कि हाँ मुझसे ले? नहीं, वो कैटलॉग ये बता रहा है कि ये वाली बुक इतने रुपए की इस दुकान में मिलेगी, वो invitation to visit the shop कह रहा है कि अगर आपको ये वाली बुक चाहिए ना तो इस दुकान पे जाओ, या वो शॉप पे विजिट करने को बोल रहा है कि हाँ अगर आपको ये वाली बुक चाहिए तो ये वाली दुकान पे जाना पड़ेगा आपको। That is called invitation to visit the book shop, कि अगर आपको ये वाली बुक चाहिए तो ये वाली बुक इस दुकान नंबर पे मिलेगी। आपने देखा हो कई कई दुकानों पे शॉप नंबर लिखे होते हैं। A catalog of goods of a company for a sale, a series of offer, but only an invitation of for offer. A catalog of goods of a company for a sale, a catalog of a goods of a company for a sale, a series of offer, but only an invitation to offer is, is not. अच्छा यहां पर लगाना है। अच्छा, अगर कोई company sale for a sale हो रही है, कंपनी का गुड्स बिकने के लिए कैटलॉग लगाया, क्या वो is a series of offer है but only an invitation for offer, but a series of offer but only an invitation to offer, क्या क्या आएगा? A catalog of, of the goods of a company for sale is a series of offer, is not a series of offer, but only invitation. अच्छा, अब बनाइए पूरा सेंटेंस, बन गया सर, बन गया। Is not a series offer. जब भी कोई कैटलॉग होता है गुड्स को बेचने का, वो ऑफर नहीं होता सर, वो सिर्फ इनविटेशन टू ऑफर होता है। Is not a series of offer but only an invitation for offer. ठीक है।
आगे is is, is the is promise defined under clause section, ये सेक्शन ये खुद करेंगे। 59 का कह रहा है कि clause dash the same thing as an agreement which define under clause E of the section 2। Promise के क्लॉज क्या है, कौन से क्लॉज में बताया गया सेक्शन 2 में? प्रॉमिस ऑफर होगा, एक्सेप्टेंस होगा, फिर प्रॉमिस बनेगा। प्रॉमिस एक्सेप्टेंस हो गया ना, सेक्शन 2 सब सेक्शन बी हो गए, सेक्शन 2 सब सेक्शन बी में लिखा गया है, प्रॉमिस को डिफाइन करा गया है। Where the offer were invited for purchasing a tree and the offer was accepted, an agreement is contemplated by section 2 coming to existence of, अरे यार एग्रीमेंट का आपसे when offer are invited for purchasing a tree, ठीक है, एक ऑफर दिया, मेरा ट्री खरीदोगे, उसने कहा हाँ मैं खरीद लूंगा, अब एग्रीमेंट बन गया, अब एग्रीमेंट बन गया तो बताओ सेक्शन 2 के किस सेक्शन के हिसाब से ये एग्रीमेंट बना है। तो एग्रीमेंट का सेक्शन क्या होता है भैया, एग्रीमेंट का सेक्शन क्या होता है, सेक्शन 2 सब सेक्शन या clause D, section 2 clause D, section 2 clause D होता है। An offer does not lapse, एक ऑफर लैप्स नहीं होगा if the offerer die before acceptance, if the offerer die before acceptance, वो बात तो एक ही ऑफर, अच्छा नीचे वाले में ऑफर ही दे रखा है। Acceptance is made by the offeree in ignorance of that of the offerer, acceptance is made by the offeree with the knowledge of the that of the offerer. ओ हो हो, 61 का बता दो क्या है। एक ऑफर डज नॉट लैप्स, ये लैप्स कब नहीं होगा, acceptance is made by the offeree in ignorance of that of the offerer. Offerer की डेथ को अगर इग्नोर कर दे और ऑफरी उसको एक्सेप्ट कर ले, an offer does not lapse, एक लैप्स तब तक नहीं होगा जब तक एक एक्सेप्टेंस दे रहा है ऑफरी कि हाँ कोई बात नहीं, डेथ हो गई तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं एक्सेप्ट करने को रेडी हूँ। तो ये तो ऑफरी के ऊपर ही डिपेंड करता है कि वो एक्सेप्ट करना चाहे नहीं करना चाहे। अगर ऑफरर की डेथ हो जाती है तो ऑफरी के ऊपर एक पॉइंट आ जाता है कि वो एक्सेप्ट करना चाहेगा या नहीं करना चाहेगा। अगर वो एक्सेप्ट करना चाहता है, अगर वो एक्सेप्ट करना चाहता है तो कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर ऑफर तब तक लैप्स नहीं करेगा जब तक कोई पर्सन उसको एक्सेप्ट करने के लिए रेडी ना हो। तो यहां पर तो ऑफर कह रहा है मैं एक्सेप्ट कर लूंगा, मैं इग्नोरेंस कर दूंगा डेथ ऑफ द ऑफरर की, ठीक है भाई तो कर ले, लैप्स नहीं है तेरे लिए ऑफर। अगर तू एक्सेप्ट करना चाहता है और तुम नहीं करना चाहता तो ऑफर खत्म हो जाएगा वहीं पर। A telephonic acceptance is a complete when the offer is spoken to the telephone. Acceptance कब कंप्लीट मानी जाएगी, जब मैं सुन लूंगा कि हाँ ऑफर ने कह दिया है कि हाँ मैं खरीदने को रेडी हूं।
A telephonic acceptance is complete when the offer is spoken into the telephone, heard but not understood by the offerer, heard and understood by the offerer, is received and heard and understood by some person in the offerer house. ना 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 ना, heard and understood by the offerer, spoken into the telephone. अरे एक्सेप्टेंस थोड़ा ना होगा यार, यार टेलीफोनिक एक्सेप्टेंस इज कंप्लीट तब मानी जाएगी ना जो ऑफर यहाँ कहे। ऑफर की तो बात ही नहीं हो रही यहाँ पर, ऑफर क्वेश्चन ही अजीब है। एक बात बताओ, एक्सेप्टेंस की बात क्यों आ गई? टेलीफोनिक एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी? जिस पर्सन को ऑफर दिया जा रहा है जब वो सुन ले और समझ ले तब तो ऑफर कंप्लीट माना जाएगा। एक्सेप्टेंस थोड़ी ना, एक्सेप्टेंस तो तब मानी जाएगी जब हाँ कह दे और मैं सुन लूं और मैं समझ लूं। अजीब गरीब क्वेश्चन है। A telephonic acceptance is complete when the offer, when the offeree, नहीं नहीं क्वेश्चन ही गलत है यार। A telephonic acceptance is complete, एक टेलीफोनिक एक्सेप्टेंस कम कंप्लीट मानी जाएगी, एक्सेप्टेंस तो तब कंप्लीट मानी जाएगी जिस पर्सन को ऑफर दिया था वो हाँ कर दे और मैं सुन लूं उसको। अजीब गरीब है यार। यहां लिखना चाहिए एक टेलीफोनिक ऑफर कब कंप्लीट माना जाएगा, ये लिखना चाहिए था यहां पर। एक टेलीफोनिक ऑफर कब कंप्लीट माना जाएगा, एक्सेप्टेंस की बात कहां से आएगी सर यहां पर? एक टेलीफोनिक ऑफर तब कंप्लीट माना जाएगा, मेरा एक ऑफर मैंने आपको दिया, अभी कब कंप्लीट माना जाएगा? जब आपने इस ऑफर को सुन लिया और इसको समझ लिया, हाँ तब होगा heard and understood by the offerer. Acceptance कहां से आ गया? ठीक है ना सर, तो यहां पर क्वेश्चन गलत है। टेलीफोनिक ऑफर कब कंप्लीट माना जाएगा? जब वो ऑफर अगला पर्सन सुन लेगा और समझ लेगा। ऑफरर, ऑफर सुनने वाला ऑफरर हो, हाँ ऑफर ही होगा यहां पर। ऑफर जो देता है वो ऑफरर होता है ना, और जो ऑफर रिसीव्ड करता है वो ऑफर ही होता है। Heard and understood by the offeree. ठीक है सर, मैंने ऑफर दिया, मैं तो ऑफरर हो गया ना। अब ये ऑफर सुनेगा कौन? ऑफर ही सुनेगा। तो ऑफर ही जब उसको सुन ले और समझ ले तब मैं कहूंगा मेरा ऑफर कंप्लीट हो गया। ये है सर। या आप इसको ऐसा कह सकते हैं, या आप इसको ऐसा भी कह सकते हैं सर, मैं एक चीज और बताता हूँ, एक्सेप्टेंस पे रहने दो, मैंने ऑफर दिया, यहां लिख दो when the acceptor, when the acceptance is heard and understood by the offerer. मैंने ऑफर दिया, आपने सुना, अब आपने एक्सेप्टेंस दी, आपने हाँ बोला और उस हाँ को मैं सुना और समझ लिया कि हाँ बोला हुआ है। तो एक एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी? जब एक्सेप्टेंस मैंने सुन ली हो, मैं कौन, मैं ऑफरर जिसने ऑफर दिया था, या अंडरस्टूड कर ली हो, ऐसा हो सकता है। तो यहां पर यह पॉइंट गलत हो सकता है।
ठीक है ना। तो हमने यहाँ पर चेंज कर दिया ना, इसको ही चेंज कर दिया, बाकी सब ठीक है। मैं अगर एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी, जब एक्सेप्टेंस जो है मैं सुन लूं और मैं समझ लूं, मैं कौन, मैं ऑफर है जिसने ऑफर दिया था, ये भी ठीक है, है ना। Which one of the following statement is about a valid statement of an offer is not correct? एक वैलिड एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस के अंदर क्या नहीं होना चाहिए, करेक्ट कौन सी स्टेटमेंट नहीं है। एक्सेप्टेंस शुड बी एब्सोल्यूट और अनकंडीशनल, यस सही है। Acceptance should be prescribed in a manner, ये भी ठीक है। Acceptance should be made while the offer is subsisting, जब ऑफर मिलेगा तभी एक्सेप्टेंस दोगे, yes. Acceptance should in all case be through register post, क्या एक्सेप्टेंस देने के लिए हमें लेटर पोस्ट करना होगा हर बार? नहीं, गलत स्टेटमेंट है। हम एक्सेप्टेंस कॉल के थ्रू भी दे सकते हैं, उसको मिलकर भी दे सकते हैं, या लेटर पोस्ट कर। तो लेटर पोस्ट करना एक सिर्फ कोई केस नहीं है, उसके अलावा भी बहुत सारे तरीकों से हम एक्सेप्टेंस दे सकते हैं। तो ये वाली स्टेटमेंट गलत है। Consider the following statement. There is no difference between the English law and England Indian law with regard to the acceptance through post. Both the English law and Indian law is a contract is concluded when the letter of acceptance is posted. Okay. Under the Indian law, when the letter acceptance post is complete only and against the proposer. It complete only against the proposer. It is complete only as against the proposer. Which of the above statement is correct? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ऊपर वाली स्टेटमेंट करेक्ट है? देखिए इंडियन लॉ के अंदर हम क्या कहते हैं, जब लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पोस्ट कर देते हैं तो कंप्लीट मानी जाती है ना, ये स्टेटमेंट ठीक है। तीसरी वाली ये वाली तो गलत है। डिफरेंस होता है इंग्लिश लॉ और इंडियन लॉ के अंदर। Both English law and Indian law have a contract concluded when the letter of acceptance is post. नहीं, इंडियन लॉ में अलग होता है, इंग्लिश लॉ में। इंडियन लॉ में ये होता है कि जब आपने लेटर पोस्ट कर दिया तो हम उसको एक्सेप्टेंस मान लेंगे, क्योंकि आप आउट ऑफ कंट्रोल हो गए, अब लेटर को आप नहीं कर सकते। तो तीसरा हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है, सी अलोन ही हमारी करेक्ट स्टेटमेंट है। ठीक है, बच्चे आंसर खोल के बैठे हुए, तुरंत आंसर दे रहे हैं, तुरंत। For binding contract both the party of to the contract must agree with each other, stipulated the individual offer and consideration agree upon the same thing in the same sense, but the offer and for binding contract both the party to a contract must agreed with each other या agree upon with the same thing same sense। ये होगा ना सी इसका कि भाई जब भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बाइंड होंगे तो दोनों पार्टी क्या जो है एक ही एग्री होंगे, same thing in a same sense के अंदर। कंसिडरेशन होना बहुत जरूरी है, same thing in a same sense.
The communication of acceptance through telephonic is regard as a complete. हाँ, एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी? जब एक्सेप्टेंस पार्टी की नॉलेज में आ जाए कि हाँ, acceptance spoken on phone, acceptance come to the knowledge of party proposing, acceptance is put in a course of acceptance and then when, when whatever. एक टेलीफोन में अगर एक्सेप्टेंस देनी हो तो कम कंप्लीट मानी जाएगी, एक्सेप्टेंस कम तब मानी जाएगी। अच्छा, कई कई बच्चे ये भी लिख देते हैं acceptance spoken on the phone. अरे सर आप समझदार हो, ये देखो कई कई बच्चे ऐसे कर देते हैं कि भाई मैंने आपको ऑफर दिया कि यार आप मेरा ये सामान खरीदोगे इतने रुपये, आपने हाँ बोला, वहां पर सिग्नल वीक हो गया और मुझे सुनाई नहीं दिया आपका हाँ, तो आपने तो हाँ बोल दिया, अब मुझे वो सुनाई नहीं दिया, तो क्या ये एक्सेप्टेंस कंप्लीट मानी जाएगी? नहीं सर, मेरे को नॉलेज में भी तो होना कि आपने हाँ बोला है। अब सिग्नल वहां पर वीक हो गया भैया, आपने हाँ बोला था मुझे सुनाई नहीं दिया, सिग्नल खराब था, कर कर आवाज आ रही थी, मुझे समझ नहीं आया हाँ बोला ना बोला है। तो आप हाँ बोलने पर एक्सेप्टेंस नहीं मानी जाएगी, जब आप हाँ बोलोगे उसके बाद मुझे पता भी चलना चाहिए कि हाँ आपने हाँ बोल दिया, मेरे नॉलेज में हो कि आपने एक्सेप्टेंस दे दी है, तब जाकर हम उसको एक्सेप्टेंस को टेलीफोनिक एक्सेप्टेंस कंप्लीट मानेंगे। मतलब acceptance come to a knowledge of party of propose, जिस पार्टी ने ऑफर दिया था एक्सेप्टेंस को बोलेंगे। The term consensus ad idem, इसका मतलब क्या है? मीटिंग ऑफ माइंड। क्या मतलब होता है इसका? Meeting of mind. The term consensus ad idem का मतलब क्या है? Meeting of mind. Which one of the following has the correct sequence? पहले ऑफर होगा, फिर एक्सेप्टेंस होगा, फिर कॉन्ट नहीं, पहले ऑफर होगा, फिर एक्सेप्टेंस होगा, फिर कंसिडरेशन, फिर कॉन्ट्रैक्ट होगा। बिल्कुल सही। 68 का आपका आंसर है बी। 68 का आपका आंसर कितना है? बी है। पहले ऑफर होगा, एक्सेप्ट करेंगे, कंसिडरेशन होगा, फिर कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। अब मैं बोलते बोलते थक गया हूं, पिछले मैं लगातार डेढ़ घंटे से बोल ही रहा हूं, अब मेरे को चाहिए ब्रेक। चलो 70 तक करते हैं। When a person signifies his assent to a proposal made to him to refrain from doing something, the resulting transaction is known as a. जब कोई पर्सन अपनी इच्छा बताता है दूसरे पर्सन को किसी काम को करने या किसी काम को ना करने के लिए, उसको क्या कहते हैं बताओ सर? ये एक कितनी बार बताया था मैंने एग्जाम, कितनी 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 बार बताया? बहुत बढ़िया सर, प्रॉमिस की डेफिनेशन है ये, प्रॉमिस की। लास्ट कर रहे हैं अभी के लिए, फिर ब्रेक लेते हैं आधे घंटे का, फिर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Which one of the following statement is true, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? चलो देखते हैं, अभी करते हैं थोड़ा और 100 तक करते हैं इसको। Offer and acceptance are recoverable, offer and acceptance are irrecoverable, an offer can be revoked but acceptance cannot. हैं, दोनों, अ, रिवोकेबल होते हैं। कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है?
An offer can be revoked but acceptance cannot be revoked. Offer and acceptance are revocable. Offer नहीं है, ये भी नहीं है। Acceptance रिवोक नहीं कर सकते क्योंकि एक बार लेटर पोस्ट हो जाता है तो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। ऑफर तो रिवोक हो जाता है पर एक्सेप्टेंस कैन नॉट। हाँ, आप ऑफर को रिवोक कर सकते हैं सर, एक्सेप्टेंस को नहीं कर सकते क्योंकि एक बार एक्सेप्टेंस आपने लेटर पोस्ट कर दिया उसके बाद फिर रिवोकेबल पॉसिबल नहीं है। हाँ, एक्सेप्टेंस रिवोकेबल नहीं होता। देखो जब तक आप लिख रहे हो तब तक आप हाँ कह रहे हो, जब एक बार लेटर आपने पोस्ट कर दिया तो बस। पर एक्चुअल लाइफ में तो एक्सेप्टेंस भी रिवोकेबल हो सकती है सर। कैसे? पकड़ लो ना पोस्ट लेटर वाले को कि भाई ये पर्ची दे दे भाई, मुझे नहीं देना, मेरी वाली पर्ची इसको देते, कैंसिल करते, पकड़ लो। जैसे ही वो आ जाए वहां पर घर के बाहर खड़े हो जाओ उसके कि भाई ला मुझे दे दे। पॉसिबल तो है, ऐसा तो नहीं है पॉसिबल नहीं है, पर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट के तहत पॉसिबल नहीं है, पर जनरल लाइफ में तो पॉसिबल है भाई। जैसे ही वो पोस्ट ऑफिस वाला घर के बाहर खड़ा हो और कहा कि ये लो मैं जाने जा रहा हूं, वहीं पकड़ लो साले को, इधर इधर आ तू, ये मेरे इधर बात की बात करेंगे, मेरा लेटर है मुझे नहीं देना इसको। चलो, वैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट के तहत ऑफर तो रिवोकेबल है पर एक्सेप्टेंस रिवोकेबल नहीं है। एक बार एक्सेप्ट कर दिया, लेटर पोस्ट कर दिया तो बस खत्म कहानी। कराऊं नहीं कराऊं, थक गया यार मैं। Which one of the following is not a legal requirement of valid offer? इनमें से कौन सी requirement legal requirement, which one of the following is not a legal requirement, requirement नहीं है लीगली वैलिड ऑफर के लिए। It must be communicate to the offer, नहीं ये तो है। It must be express offer finally willingness, it must be made to a specific person not to the public at large, it must be made with a view to obtaining offeree assent, it must be made to a specific person. ना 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 भाई, जनरल ऑफर भी तो ऑफर ही कहलाता है, जरूरी थोड़ा ना है हर ऑफर को स्पेसिफिक को दे, हम पब्लिक का लेटर भी दे सकते हैं। ये वाली स्टेटमेंट जरूरी नहीं है, आप जरूरी नहीं है कि स्पेसिफिक ऑफर ही दो, आप जनरल ऑफर भी दे सकते हैं, वो भी एक ऑफर का पार्ट माना जाता है। तो ये रिक्वायरमेंट जरूरी नहीं है हमारे को, बाकी चाहिए एक्सप्रेस ऑफर होना चाहिए, ऑफर ही होना चाहिए, एसेंट के लिए रेडी होना चाहिए। Section 4-5 of Indian contract provide the communication of offer and acceptance and revocation thereof in relation with one of the following statement is not correct. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है सेक्शन 4 और 5 के according? Communication of offer is complete when it reach to the offeree, बिल्कुल सही है। Revocation of acceptance complete when acceptance post in favour of the proposer. Revocation of acceptance गलत है सर।
Revocation of acceptance is complete when the acceptance is posted in favor of proposer. When the acceptance is posted, revocation of acceptance is complete when acceptance is posted, posted in favor of, ये क्या कह रहा है यार? अब proposal may be revoke any time before communication of acceptance. Acceptance may be revoke any time before communication of acceptance. Acceptance may be revoke any time. Offer तो रिवोक एनी टाइम हो सकता है, acceptance may be revoke any time. नहीं नहीं नहीं, ये यार ये स्टेटमेंट गलत है। एक बार लेटर पोस्ट कर दिया तो फिर एक्सेप्टेंस, लेटर पोस्ट करने से पहले आप मना कर दो, आप रिवोक कर लो कि हाँ यार मैं नहीं, लेटर लिखते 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 फाड़ दो, मन नहीं कर रहा एक्सेप्टेंस करने का, पर एक बार लेटर पोस्ट कर दे फिर आउट ऑफ कंट्रोल है सर, उसके बाद नहीं कर सकते आप। समझ में आ रहा है? एक्सेप्टेंस मे बी रिवोक्ड, कभी भी आप रिवोक कर सकते हो, कह रहा है कभी भी रिवोक कर सकते हैं जैसे ही उसके बाद पहुँचे एक्सेप्टेंस का लेटर। नहीं, गलत है ये, एक बार लेटर पोस्ट कर दिया, पहुँचे ना पहुँचे आप रिवोक नहीं कर सकते सर। एक बार लेटर पोस्ट करने से पहले रिवोकेबल है एक्सेप्टेंस, उसके बाद नहीं है, सही है। तो एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस रिवोकेबल कब हो सकती है? सिर्फ लेटर पोस्ट करने से पहले, उसके बाद एक बार लेटर पोस्ट कर दिया, पहुँचे ना पहुँचे आप रिवोक नहीं कर सकते। तो ये स्टेटमेंट गलत है। कह रहा है पहुँचने से पहले आप रिवोक कर सकते हैं, जनरल लाइफ में तो पॉसिबल है, पकड़ लो डाक या डाक वाले को, कह रहा भाई इधर दे दे, पर ऐसे पॉसिबल नहीं है। What can be a catalogue book listing price, same चीज आई थी आपके पास अभी। Each book and specify the place where the listed book is available as a term. It is invitation to, invitation to offer है, टू विजिट द शॉप है ये तो इसका आंसर, पर इसमें दे ही नहीं रखा, तो कोई बात नहीं, इनविटेशन टू ऑफर तो है ही, इनविटेशन टू ऑफर है, पर क्या ऑफर है इनविटेशन कि भाई शॉप पे विजिट करो, ये है, पूरा नहीं लिखा, पर इनविटेशन टू ऑफर तो है ही कि हाँ तुम्हें ये बुक चाहिए तो इस शॉप पे मिलेगी, इनविटेशन टू ऑफर है दोस्तों, पर ये इनविटेशन टू ऑफर जो है वो पूरा नहीं लिखा है। अरे 74 पे आ गए। Consideration the following statement, general offer require the communication of acceptance, all contract are agreement, all contract are contract, all illegal agreement are void agreement. तो क्या कह रहा है? अच्छा नीचे दे रखा है पूरा भी। Which of the following statement given above are correct, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? सर एक तो याली करेक्ट है, सारे एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, सारे इलीगल एग्रीमेंट वॉइड एग्रीमेंट, ये भी ठीक है। General offer require the communication acceptance, general offer के अंदर एक्सेप्टेंस का होना जरूरी है। तो मेरे हिसाब से तो 74 के अंदर जनरल ऑफर के अंदर कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस होनी चाहिए। नहीं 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 नहीं, आपने एक एडवर्टाइजमेंट दिया कि हमारी दवाइयां स्मोक बॉल वाली कंपनी का वाला दे कार्य वाला, हमारी दवाइयां यूज करो, आपने दुकान पे गए, आपने कंपनी का एक्सेप्टेंस थोड़ा दी, दुकान से दवाइयां यूज कर ली, तो जनरल ऑफर में एक्सेप्टेंस की नीड नहीं होती सर। आप कंपनी को ये नहीं कह रहे कि मैं आपकी दवाइयां यूज कर रहा हूं, आप दुकान पे जाते हो केमिस्ट पे और दवाई लेकर आ जाते हो। तो जनरल ऑफर में एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन देना जरूरी नहीं कि हाँ कार्बोलिक स्मॉल बॉल कंपनी हम आपकी दवाई यूज कर रहे हैं, यूज करो, अगर कुछ ना फर्क पड़े तो केस करो, बताओ मत तुमको। तो ये मेरे हिसाब से दूसरा और चौथा हमारा सही आंसर है, दूसरा और चौथा will be the right answer. General offer में एक्सेप्टेंस ले ली है, जनरल ऑफर में general offer require the communication of acceptance. General offer में ऐसा जब बताना जरूरी नहीं है कि हमने आपका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया है, आप एक्सेप्ट करो सीधा सीधा, बताने की नीड नहीं है। कंसिडरेशन, अब कंसिडरेशन चैप्टर में आए हम, ओहो अभी तो कंसिडरेशन चल रहा है। Consideration is doing an absent for doing something at the desire of promiser, essential condition of the contract, essential element of exchange in a contract, all of the above. Consideration की डेफिनेशन है ये, क्या कहते हैं कंसिडरेशन की डेफिनेशन? भाई कुछ देने के बदले में कुछ लो, ठीक है सर, एक्सचेंज जरूरी है, अगर मैं कोई आपको दे रहा हूं तो बदले में भी कुछ चाहिए। दूसरा, सारे एसेंशियल एलिमेंट होने चाहिए कंसिडरेशन में कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, बिल्कुल कंसिडरेशन एक एसेंशियल एलिमेंट होता है कॉन्ट्रैक्ट का, यस ये भी ठीक है। कंसिडरेशन के अंदर किसी चीज को करने या किसी को ना करने का कंसिडरेशन दिया था, ये भी ठीक है। कंसिडरेशन की डेफिनेशन होगी पूरी। कंसिडरेशन एक एसेंशियल एलिमेंट होता है कॉन्ट्रैक्ट का, इसमें एक एक्सचेंज होता है, अगर मैं कुछ दे रहा हूं बदले में भी कुछ लूंगा, और एक किसी चीज को करने का कंसिडरेशन दे सकते हैं, किसी चीज को ना करने का कंसिडरेशन भी दिया जा सकता है। 75 पे आ गए। अब वैलिड कंसिडरेशन इंक्लूड एग्जीक्यूटेड और executory consideration, past, inadequate consideration, all of this. एक वैलिड कंसिडरेशन क्या हो सकता है? एग्जीक्यूटेड, एग्जीक्यूटरी, पास्ट कंसिडरेशन हो सकता है। एग्जीक्यूटेड का मतलब हो गया प्रेजेंट, एग्जीक्यूटरी का मतलब हो गया फ्यूचर, पास्ट यहां पर लिख दिया है। इनएडुकेट कंसिडरेशन भी हो सकता है। ऑल ऑफ दिस यहां पर इसका आंसर है। भाई ये हो गया प्रेजेंट, ये हो गया पास्ट और फ्यूचर, ये हो गया पास्ट अलग से, तो तीनों तो होता ही है। इनएडुकेट भी होता है। कंसिडरेशन इनएडुकेट नहीं होना चाहिए, इनएडुकेट एडुकेट होना चाहिए। इन हाँ इनएडुकेट हो सकता है। मैं अगर मन कर रहा है मैं अपनी जीन्स 5000 की जीन्स 500 में दूं तो क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, मेरी मर्जी। इनएडुकेट चल सकता है कंसिडरेशन, लिखा था कंसिडरेशन इनएडुकेट हो सकता है। अगर कोई पर्सन अपनी कोई सामान कम में बेचना चाहे तो बेच सकता है, क्या दिक्कत है, उसकी मर्जी है, है ना। Inadequate consideration is valid.
A valid consideration has the following essential element. एक वैलिड कंसिडरेशन के अंदर आंख बंद करके ऑल ऑफ द अबव कर दो भाई, सब होता है यार, आपने कंसिडरेशन का चैप्टर पढ़ा हुआ है। Consideration completed under the Indian law, past consideration होता है इंडियन लॉ के अंदर, प्रेजेंट होता है, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों होते हैं। इंडियन लॉ में तो तीनों होते हैं, इंग्लैंड में नहीं होते तीनों। 78, 79 की बात कर लेते हैं अब। An agreement without consideration is void, section 25 subsection 2 में लिखा हुआ है, नहीं, none of the above clause in section 25। An agreement without consideration, ऐसा एग्रीमेंट जो कंसिडरेशन, जिसमें कंसिडरेशन नहीं है वो वॉइड कहलाता है। सेक्शन 25 में तो लिखा हुआ है consideration, no consideration no contract. अगर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कंसिडरेशन नहीं भी होगा तब भी वो वैलिड माना जाएगा। सेक्शन 25 में तो ये लिखा हुआ है, तो ये तो कह रहा है वॉइड माना जाएगा, तो ये नन ऑफ द अबव किसी भी क्लॉज में नहीं लिखा सर, किसी भी क्लॉज में नहीं लिखा कि नो कॉन्ट्रैक्ट नो कंसिडरेशन होगा, कंसिडरेशन नहीं होगा तो कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं होगा। इसकी एक्सेप्शन है, सेक्शन 25 की एक्सेप्शन है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कंसिडरेशन ना हो तब भी वैलिड माना जाता है। तो एक्सेप्शन के अंदर सेक्शन 25 के क्लोज में एक्सेप्शन है, याद हो तो आपको देखेंगे सेक्शन 25 का क्लोज देखेंगे ना, तब एक्सेप्शन के अंदर एक्सेप्शन क्या आती है कि कंसिडरेशन ना भी हो तब भी वैलिड माना जाता है। ये तो वर्ड की बात कर रहे थे, नन ऑफ द अबव आएगा क्लोज के अंदर वैलिड वाले पॉइंट सारे। Exception of to doctrine of privity of contract include family settlement agreement. ये exception of doctrine of privity of contract का तो एक्सेप्शन पेपर को हमारे सिलेबस में है ही नहीं है क्या, बता देता हूं। जब आप doctrine of privity of contract पढ़ोगे उसके एक्सेप्शन में फैमिली सेटलमेंट एग्रीमेंट और असाइनमेंट शायद आई थिंक है, आई थिंक है, ऑल ऑफ दीज आएगा। कंसिडरेशन चैप्टर खोलो, देखो सेक्शन 25 क्या है, exception of the no consideration no contract. Doctrine of privity of contract यहां पर था, ये रहा डॉक्ट्राइन ऑफ प्रिविटी कॉन्ट्रैक्ट और इसकी एक्सेप्शन ये रही है, याद आ गया था बाद में। देखो एक तो मैरिज सेटलमेंट है, उसके बाद असाइनमेंट है और एग्रीमेंट। एग्रीमेंट तो है ही, एग्रीमेंट सबसे ऊपर दे रखा है, ट्रस्ट दे रखा है, मैरिज सेटलमेंट दे दिया, acknowledgement of liability, agency contract, agreement के अंदर कवर हो जाता है। तो ये है, तीनों है इसके अंदर, एग्रीमेंट भी है, फैमिली सेटलमेंट हो गया, असाइनमेंट हो गया, लास्ट वाला एग्रीमेंट्स जैसे एजेंसी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में हम कवर कर लेते हैं उसको।
81, a stranger to the consideration can file a suit and such, such a stranger is a person who is not to the party to a stranger कौन होते हैं भैया, कौन होवत रहे stranger? Stranger to consideration can file a suit and such a stranger, such a stranger is a person who is not a party to a contract, a person who give consideration, a person who has not given consideration, a person stranger. देखो कंसीडरेशन के लिए स्ट्रेंजर पूछ रहा है आपसे, वैसे स्ट्रेंजर नहीं कह रहा। वैसे स्ट्रेंजर तो क्या होता है, पार्टी के लिए कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी में नहीं होते, पार्टी का कॉन्ट्रैक्ट वाली पार्टी का पार्टी नहीं होते। स्ट्रेंजर जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी का पार्टी नहीं होते। यहाँ पर कंसीडरेशन वाला स्ट्रेंजर पूछ रहा है, वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी, पार्टी टू अ कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट तो है पर कंसीडरेशन नहीं देते, उसको बोलते हैं कंसीडरेशन स्ट्रेंजर। क्या कहते हैं? स्ट्रेंजर टू अ कंसीडरेशन, जो कि पार्टी कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी का पार्ट है, उन्होंने के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है पर वो कंसीडरेशन नहीं देगा, ठीक है ना। जैसे कि गिफ्ट वाले पॉइंट में हम कहते हैं कि यार गिफ्ट के अंदर क्या होता है, हम, हम आपको क्या कह रहे हैं, गिफ्ट दे रहे हैं, आप बदले में क्या दे रहे हो, कुछ नहीं दे रहे। अगर मैंने आपको गिफ्ट नहीं दिया तो आप केस कर सकते हैं, क्योंकि आप वो स्ट्रेंजर हो जो कंसिडरेशन नहीं देता बट आप कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी हो, ये आएगा सर, इसको बोलते हैं स्ट्रेंजर टू कंसिडरेशन। तो नहीं है वर्सी न बनिया। Consideration may be given by the promiser, the promisee, any other person, the promisee और एनी अदर पर्सन। क्या होगा इसमें से पॉइंट, ये डेफिनेशन का पार्ट है। द प्रोमिसी और एनी अदर पर्सन, कंसिडरेशन कौन दे सकता है, द प्रोमिसी और एनी अदर पर्सन। डेफिनेशन का पार्ट है, डेफिनेशन पढ़ो, लिखा हुआ है इसमें। Which are the following statement is false, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है? Past consideration is a goods consideration, consideration need not to be adequate, और प्रॉमिस और any other person may supply consideration, consideration should be adequate. ना, ये गलत है, कंसिडरेशन इनएडुकेट हो सकती है, कंसिडरेशन शुड बी एडुकेट लिखा हुआ है, इनएडुकेट होती है कंसिडरेशन। अगर कोई चाहे अपनी जीन्स 5000 की 500 में बेचना, कोई दिक्कत नहीं, बेच सकता है, उसकी मर्जी, उसकी जीन्स है। 100 तक करेंगे, ठीक है। The exception to the rule of rule a stranger to a contract can not sue, can not sue beneficiary in case of trust, family settlement, assignment of contract, all of the above. ये सारे के सारे केस किसके एक्सेप्शन है doctrine of privity of contract के। D D D D will be the right answer sir. A stranger to a contract cannot sue are the beneficiary in a case of trust, assignment of contract और फैमिली सेटलमेंट। एक्सेप्शन है तीनों के तीनों doctrine of privity of contract के, अभी दिखाया था आपको मैंने। ट्रस्ट, फैमिली सेटलमेंट और असाइनमेंट, ये तीनों असाइन-, देखो ये दिखा दूं, असाइनमेंट, और, अ, फैमिली सेटलमेंट, मैरिज सेटलमेंट, वही फैमिली सेटलमेंट आ गया, ये रहा फैमिली अरेंजमेंट, इसके बाद ट्रस्ट, तीनों के तीनों एक्सेप्शन है doctrine of privity of contract, जो कि स्ट्रेंजर से रिलेटेड बात करता है। A stranger to a consideration can file a suit, cannot file a suit, can file only with the consent of court. It is similar to the stranger to contract. देखिए स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट और स्ट्रेंजर टू कंसिडरेशन में फर्क क्या होता है? स्ट्रेंजर टू कंसिडरेशन जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट, कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी तो होता है पर कंसिडरेशन नहीं देता, जबकि स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी का पार्टी नहीं होता। Stranger to consideration it is a contract party to the contract, ये पार्टी कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी होती है पर कंसिडरेशन नहीं देता। अब इसके अंदर कौन सही है? स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट जो होता है ना, कॉन्ट्रैक्ट जो स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट वो नहीं कर सकता केस, पर स्ट्रेंजर टू कंसिडरेशन केस कर सकता है। क्यों? क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी का तो पार्ट है ही, और कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी आपस में केस कर सकती है, बस कंसिडरेशन नहीं देता। कंसिडरेशन के लिए स्ट्रेंजर है वो, पर केस कर सकता है सर। आप कैन फाइल अ सूट, 15 और बचे हैं, 100 करते हैं। A stranger to a contract can file a stranger to a contract, ये आ गया सर। और मैंने आपको जैसे कि बताया कि स्ट्रेंजर टू कंसिडरेशन कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट होता है, कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी होती है, पर फा-, केस नहीं कर, केस कर सकती है क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी है। पर स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी ही नहीं होती, वो केस ही नहीं कर सकता sir, can not file a suit. The inadequacy of consideration may taken into account by the court. अगर इनएडिक्वेसी कंसिडरेशन, मैं अपनी 5000 की जीन्स अगर 500 में बेचूं तो क्या may be taken into account of by the court, क्या इसको कोर्ट द्वारा लिया जाएगा? In determine the question whether consent of promisor are freely given, always in all the cases when the party complain when the promisor has not perform his promise. देखिए मैं अपनी 5000 की जीन्स अगर 500 में किसी को दूं, अपने दोस्त को दूं, तो ये मेरी मर्जी है, बस मेरी कंसेंट होना जरूरी है। मेरी कंसेंट के बिना दिया जा रहा तो फिर तो गलत है, मैं तो केस करूंगा ही, पर मेरी मर्जी के दिया जा रहा है तो फिर क्या दिक्कत है? तो क्या लिखा है, in determination the question whether the consent of the promisor are freely given, क्या जिस पर्सन ने वो जीन्स 5000 की 500 में बेची, क्या उसका कंसेंट था? अगर था, बस इतना पूछेगा कोर्ट आपसे, बस क्या आपका कंसेंट था कि आपने 5000 की जीन्स 500 में बेची? अगर है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर आप दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपने अपनी मर्जी से दिया है, क्या प्रॉब्लम है। Consideration in contract may be present, may be past present, may be past present and future. Which one of the following is the correct statement? Stranger to consideration cannot sue. Stranger to consideration can file a suit. Correct statement तो यह है कि consideration to the stranger case कर सकता है।
Consideration the following statement, uh, consider the following. Consideration is a motive for any promise, is a price for any promise, only a moral obligation, something in a value in a eye of law of this statement. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? देखो कंसिडरेशन क्या होता है? A price for a promise, कि भाई आपने मुझे सामान दिया उसके बदले में आप कुछ पे करोगे या कुछ ना कुछ तो पे करोगे, चाहे आप एक रुपया दो, दो दो, कुछ, कुछ ना कुछ होना चाहिए, है ना। तो इन आई ऑफ कोर्ट में ये होना चाहिए, कंसिडरेशन कुछ ना कुछ होना चाहिए, चाहे आप कम दो ज्यादा दो उससे फर्क नहीं पड़ता, प्राइस होना चाहिए और कुछ ना कुछ होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से कंसिडरेशन क्या होना चाहिए? आप प्राइस फ्रॉम एनी प्रॉमिस, जो भी आप बदले रहे हो उसके बदले में कुछ प्राइस मिले और वो कुछ समथिंग इन वैल्यू हो, कुछ ना कुछ हो, ऐसे नहीं कि बदले में कुछ बार्टर सिस्टम चल रहा है, बार्टर सिस्टम नहीं चलेगा यहाँ पर, कुछ ना कुछ वैल्यू का हो। अब कम हो या ज्यादा हो उसको आपकी मर्जी है, आपकी कंसेंट है, पर कुछ ना कुछ हो। तो दूसरा और चौथा will be the correct. Moral फोरल नहीं और मोटी मोटी कुछ नहीं है यहाँ पर। पास्ट कंसिडरेशन का मतलब क्या है? पास्ट कंसिडरेशन का क्या मतलब है कि मनी हमें पास्ट में मिल चुका है। अब past act done before the promise is made, money received ना past without making even a purpose, नहीं गलत है। The price which is more than the promise, ना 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 ना, पास्ट में काम कर चुके हैं उसका, पास्ट में हम उसका काम कर चुके हैं, अभी हमें उसके अमाउंट कंसिडरेशन नहीं मिली, उसको बोलते हैं पास्ट की कंसिडरेशन है हमारी, हम उसके लिए काम कर चुके हैं सर, अब मैं आपसे पैसे मांगूँगा उसके, that is called past consideration. Past consideration का मतलब है कि आपको पैसे मिल तो अभी रहे हैं पर आपने उसका काम, उस कंसिडरेशन जो पैसा आपको अभी मिल रहा है उसका काम आप पास्ट में कर चुके हो। C will be the right answer. लो भाई, an agreement without consideration is void except in case of compensation. एक एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन वॉइड होता है, एक एक्सेप्शन है कंपनसेशन। अगर आप कोई कंपनसेट कर रहे हैं वॉलंटरी सर्विस रेंडर, किसी पर्सन ने अपनी सर्विस दी वॉलंटरी, अपनी इच्छा से सर्विस दे रहा है, तो उस केस के अंदर आप कंपनसेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। भाई मैं अपनी सर्विस दे रहा हूं, वो याद है एग्जाम्पल लिया था मैंने आपको कि किसी का घर जल रहा है, आपका दोस्त आया, आपने कहा कि ये लो भाई मैं अपनी इच्छा से दे रहा हूँ, अब वो कह रहा है कंसेशन नहीं दूँगा मैं, तो वो मांग नहीं सकता, वो दूँगा वो ले सकता है। भाई किसी का घर जल रहा है, आपने उसकी मदद कर दी उस घर को बुझाने में, अपनी इच्छा से आपने मदद करी है, तो आप अपने कंसिडरेशन क्लेम नहीं कर सकते मेरे से, अगर मैं चाहूँ तो दे सकता हूँ। तो वॉलंटरी सर्विस रेंडर में कंपनसेशन जरूरी नहीं है, अगर देना चाहो दो, नहीं देना चाहो दो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है जी। इसके बाद a contract without consideration is void, एक कॉन्ट्रैक्ट विदाउट कंसिडरेशन वॉइड होता है, देयर आर एक्सेप्शन, कुछ एक्सेप्शन है, उसमें से कौन से एक्सेप्शन करेक्ट है? Promise to pay time barred debt which is in writing and signed, promise to pay time barred debt, promise to pay dispute debt, promise to pay any debt. इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Promise to pay time barred debt वाली ठीक है, अब कौन सी वाली, बी वाली या सी वाली?
सर सी वाली, क्योंकि आपका रिटर्न में होना चाहिए, रिटर्न एंड साइंड होना चाहिए कि हाँ आपने एक डेप्ट देना था, उसका टाइम पीरियड खत्म हो गया है, ये लिखित में है कि तीन साल के अंदर अंदर पे करना था और वो मेरे से पे नहीं करवा पाया, अब ये मेरे से मांग नहीं सकता भाई, अब मैं वो मेरे सामने भी खड़ा होगा तब भी नहीं दूंगा, वो कुछ नहीं कर सकता लीगली। टाइम बैरिड डेप्ट हो गया सर, रिटर्न और साइन होना जरूरी है उसमें। आपने जो प्रॉमिस करा है, एग्रीमेंट बनाया है। Which one of the following statement is incorrect with regard the nature of void valid consideration? इसमें से कौन सा सही है? कंसिडरेशन पास्ट में इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट। एडुकेट नहीं होता, इनएडुकेट होता है। कंसिडरेशन क्या होता है? इनएडुकेट भी, देखो एडुकेट हो जाए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहां लिखा है मस्ट, मस्ट का मतलब एडुकेट ही होना चाहिए, ये गलत है सर। इनएडुकेट भी कंसिडरेशन वैलिड माना जाता है, ठीक है ना, ये इनकरेक्ट मान लेंगे। मस्ट लिखा है ना, मैं बोलता तो मैं कहता ठीक है, मस्ट यूज कर दिया उसने। Which of the, which one of the following statement about the doctrine of privity is correct? इनमें से कौन सी? Only a party to a contract can be sue, stranger to a contract cannot be sue, a contract is enforceable by the stranger, a contract is enforceable by the nine, both A and B. भाई देखो पार्टी ही कॉन्ट्रैक्ट वाली पार्टी में स्यू कर सकती है, स्ट्रेंजर स्यू नहीं कर सकता। ये दोनों ही सही है। 95 का आपका आंसर आ गया D, both A and B with the right statement. In India, a person who is stranger to a consideration can sue on the contract if he is a party. Yes. Cannot sue the contract, depend on the party. ये वाला है ना, इंडिया के अंदर स्ट्रेंजर टू कंसिडरेशन जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी होता है, इसलिए वो स्यू भी कर सकता है। ये तो याद हो गया। Which of the following statement regarding past consideration is incorrect? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है पास्ट कंसिडरेशन के पॉइंट से? पास्ट कंसिडरेशन वैलिड है? यस वैलिड है। It is done before making an agreement, it is done with making of contract और none of this. Past consideration हम करते हैं, एग्रीमेंट बनाए बिना हम, अ, पास्ट कंसिडरेशन कर सकते हैं। अगर आपका it is done before making, making the agreement, अगर एग्रीमेंट नहीं बनाया आपने उसके लिए काम कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, वैलिड है, ये ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर आपने उसके लिए काम कर दिया, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपके घर में कोई पेंट करने वाला आता है, आपने कहा मेरे घर का पेंट करना है, पैसे वैसे की कोई बात नहीं हो रखी, आपने कहा कि यार जो भी बनता होगा ले लीजिएगा, आपकी काफी टाइम से आप उसके जान पहचान में हो, तो आप कहते हो ये सही रेट लगाता ही है, आप पेंट कर दो। तो एग्रीमेंट अभी पूरा बना नहीं है, उसने पेंट कर दिया आपके घर में, फिर आपने पैसे मांगे उसने कि भाई मैं आपके घर में पेंट कर चुका हूँ, आप पैसे दे दो, उसने जेन्युइन पैसे मांगे, हमने दिया। तो एग्रीमेंट बनने से पहले भी कंसिडरेशन पास में काम हो सकता है, एग्रीमेंट बनाए बिना। वो तभी होता है जब आप अच्छे से जानते हो किसी पर्सन को, पैसे वैसे की बात नहीं कर रहे। फिर गलत क्या है? गलत यह है it is done with a making of contract, contract बनाऊंगा फिर काम करूंगा, तो ये तो प्रेजेंट हुआ ना, कॉन्ट्रैक्ट बनाने के बाद। पास्ट में क्या हुआ, काम कर चुका हूं अब एग्रीमेंट बन रहा है, ये हुआ पास्ट। तो ये गलत है। कॉन्ट्रैक्ट बनाने के बाद काम करोगे या कंसिडरेशन लोगे तो फिर वो आपके पास प्रेजेंट माना जाएगा। पास्ट कंसिडरेशन का मतलब क्या है? Consideration and promise should be move together. Executed consideration, consideration is provided prior to making a contract. ये है सी पास्ट कंसिडरेशन का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट बनाने से पहले आपने काम कर दिया है, अब आप उसके पैसे बता रहे हो कि हाँ इतने इतने हैं। एंड एग्जीक्यूटिव कंसिडरेशन, जब दोनों पार्टी अपनी अपनी कंसिडरेशन पे कर देते हैं, एग्जीक्यूटेड का मतलब है खत्म हो गया। An act done by one party नहीं, an act done in the exception of proposal, an act of a mutual exchange of promise. हाँ, म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ प्रॉमिस, दोनों ही पार्टी अपनी अपनी प्रॉमिस को पूरा कर देती है, काम कर लेती है, उसको कहते हैं हम एग्जीक्यूटेड। जब एक पार्टी करेगी तो एग्जीक्यूटरी, जब दोनों पार्टी अपने अपना प्रॉमिस पूरा कर देगी तो एग्जीक्यूटेड। लास्ट, फिर ब्रेक के बाद मिलेंगे। An executory consideration is a consideration promised by executive of the company, नहीं, a promise yet to be performed by both the party, ना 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 ना, liability is outstanding on both the side, both B and C. Executory consideration क्या होता है sir? A consideration promised by the executive of a company, a promise yet to be performed by both the party. Executory में दोनों पार्टी करते हैं क्या? नहीं यार, एक था ना उसमें तो। अच्छा, एग्जीक्यूटेड में जब दोनों पार्टी परफॉर्म कर देती है, एग्जीक्यूटरी में एक और दोनों दोनों आ जाता है ना। यहाँ पर एग्जीक्यूटरी के दो पार्ट बताए थे मैंने, बायलेटरल और unilateral. Yes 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 yes, याद आया मुझे, ध्यान से निकल गया था। एग्जीक्यूटरी के दो पार्ट होते हैं, एक बायलेटरल होता है, यूनिलेटरल। एक पार्टी अगर ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर रही, दूसरी कर ली, ये भी एग्जीक्यूटरी में आता है, और दोनों पार्टी नहीं करती, ये भी एग्जीक्यूटरी में आता है। तो इस केस के अंदर दोनों पार्टी की बात हो रही है, बोथ द पार्टी ने नहीं करा, बोथ द पार्टी के साथ लायबिलिटी आउटस्टैंडिंग है, तो बोथ बी एंड सी हो जाता है। एग्जीक्यूटरी के अंदर दो टाइप होते थे, एक बायलेटरल होता था, यूनिलेटरल होता था। बायलेटरल में दोनों पार्टी परफॉर्म नहीं करती, यूनिलेटरल में एक पार्टी नहीं करती, तो दोनों एग्जीक्यूटरी के पार्ट होते थे, and both B and C will be the right answer. Low sir, break के बाद मिलेंगे, 101 के बाद से स्टार्ट कराऊंगा और फिर 266 पूरे खत्म कर देंगे। Good afternoon.
Good afternoon everyone. थोड़ा सा वेट करते हैं। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. आइए तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट खत्म करते हैं। 101 से स्टार्ट करना है हमें। नॉलेज ट्री, तुम्हारा नाम क्या है? एक तो बच्चे अपने नाम नहीं लिखते, बड़ी शर्म से आती है उनको नाम लिखने में। अच्छा अर्घ, ठीक ठीक ठीक, चलो 101 से स्टार्ट करना है और 266 तक पहुंचना है, ठीक है। करते जनरली स्टार्ट फिर से, लगभग लगभग, अ, लंच टाइम तक खत्म कर देंगे, ठीक है। लंच टाइम तक हम इसको खत्म कर देंगे। चलो पहला 101 से लेकर 266 मतलब 166 एमसीक्यू करना है अभी और। आओ जल्दी से स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। In Indian law consideration must have been done at the desire of promiser. Indian law में consideration must have been done at the desire of promiser if it is done at the instant instance of third party और without the desire of promiser, it is consideration, not consideration, offer या फिर प्रॉमिस।
देखिए कंसिडरेशन में इंडियन लॉ कहता है कि कंसिडरेशन मस्ट जो होना चाहिए has been done at the desire of the promiser होना चाहिए। अगर किसी तीसरी पार्टी ने या फिर विदाउट डिजायर ऑफ प्रोमिसर से कंसिडरेशन दिया गया होगा, कंसिडरेशन, अ, पे किया होगा, तो ऐसे केस के अंदर वो कंसिडरेशन नहीं माना जाता। Consideration must have been done at the desire of promiser, promiser की डिजायर पे ही कंसिडरेशन होगा। अगर उसके अलावा थर्ड पार्टी या थर्ड पार्टी के अलावा किसी विदाउट डिजायर ऑफ प्रोमिसर हुआ तो फिर वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। ठीक है, अगला, where consideration is illegal और फिजिकली इम्पॉसिबल, अनसर्टेन और ambiguous, it shall not be transfer by law, है, enforceable by law, unenforceable by law या नन ऑफ the other. यार ये हमने पढ़ा था ना, कंसिडरेशन क्या है, लीगल और फिजिकली इंपॉसिबल हो तब भी वो क्या होता है, there is a enforceable by law. Illegal impossible तब भी कंसिडरेशन वो होता है, illusion consideration, uncertain, physical impossibility तब भी sir consideration enforceable by law रहता है। ये हमने पढ़ाया था आपको कंसिडरेशन चैप्टर के अंदर। तो यहाँ पर इसका आंसर है इनफोर्सेबल बाय लॉ। 103 में अगर बात करें तो आप promise to pay a time barred डेप्ट must be oral, written and signed होना चाहिए। जब भी आप टाइम बैरेड डेप्ट की प्रॉमिस का पेमेंट करने की बात करते हैं तो वो रिटर्न में और साइंड होना चाहिए। ये हमने पहले भी करा था, एल एमसीक्यू से पहले आया था। Which of the following statement is incorrect, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? कंसिडरेशन मस्ट बी रियल और इल्यूजनरी, यह भी पॉइंट पढ़ा है हमने। Performance of existence obligation is no consideration, अगर आप एग्जिस्टिंग, एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन को परफॉर्म करते हैं तो उसमें कोई भी कंसिडरेशन नहीं होगी। अच्छा, ऐसा तो नहीं है, कंसिडरेशन होती है। अगर आप कोई ऑब्लिगेशन को पूरा करोगे तो उसके बदले में आपको कंसिडरेशन मिलेगी नहीं मिलेगी? मिलेगी सर। अगर आप कोई ऑब्लिगेशन एग्जिस्टिंग हो या कैसे भी हो, आप कोई ऑब्लिगेशन करते हो, अपनी तरफ से अपनी ड्यूटी पूरी करते हो, तो अगला बंदा भी तो अपनी परफॉर्मेंस करेगा, तो कंसिडरेशन तो होगी। तो यह कह रहा है नो कंसिडरेशन, तो this will be the incorrect. Agreement without consideration always void, बिल्कुल सही सर। एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन हमेशा वॉइड होता है क्या? हाँ, एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन वॉइड माना जाता है। इसकी कुछ एक्सेप्शंस है, उनको छोड़कर बाकी सारे वॉइड होंगे। ठीक है, तो ये इंक्लूड एक्सेप्शन, एक्सेप्शन को छोड़कर बात कर रहा है ये वाला पॉइंट जो है ना, वो एक्सेप्शन कह रहा है कि एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन हमेशा वॉइड माना जाता है, एक्सेप्शंस को छोड़कर बाकी सारा वॉइड माना जाता है।
A promise to pay time barred debt is enforceable if some condition are fulfilled, which of the following condition is not required? भाई साइन होना जरूरी है, यस। रिटर्न में होना जरूरी है, yes. It must be definite and express होना जरूरी है, बिल्कुल। रजिस्टर करने की मेरे हिसाब से जरूरत नहीं होती जब टाइम बैरर डेट में। टाइम बैरर डेट में तीन चीज होनी जरूरी है, रिटर्न में, साइन में और एक्सप्रेसली होना चाहिए। रिटर्न में नहीं होना चाहिए। रिटर्न में कोई, सॉरी रिटर्न में कह रहा हूँ, रजिस्टर की कोई भी नीड यहां पर नहीं देखने को मिलती। अगला, a man can not acquire right under a contract. A man can not acquire right under a contract to which he is not a party. Which one of the following is not an exception to this rule? एक मैन कैन नॉट एक्वायर राइट, एक मैन अपना अधिकार एक्वायर नहीं कर पा रहा under a contract to which is assignment of right, sir, assignment of right. एक मैन अपने राइट्स को एक्वायर नहीं कर पा रहा तो उसको असाइन करो ना उसके राइट्स को। असाइनमेंट ऑफ राइट का कॉन्सेप्ट क्या था ये। Which of the following is not a competent to the contract? इनमें से कौन से कॉम्पिटेंट नहीं है कॉन्ट्रैक्ट के लिए? Sir all of this. Minor भी नहीं है, डिस्क्वालीफाई बाय लॉ भी नहीं है और पर्सन अनसाउंड माइंड भी नहीं है। ये आप जल्दी जल्दी कर दोगे क्योंकि ये चैप्टर बच्चों को बहुत जल्दी याद हो जाता है। वो वाला ना capacity to the party, consideration खत्म हो गया अब एक सौ छह तक कंसिडरेशन था, उसके बाद अब कैपेसिटी टू अ पार्टी आ गया। देख रहे हो चैप्टर वाइज चल रहा है आगे। तो कंसिडरेशन में हमने कहाँ करा था? कंसिडरेशन हमारा लास्ट वही था एक्सेप्शन तक, डॉक्ट्राइन ऑफ कैविएट एम्प्टर। उसके बाद आपका आ जाता है capacity to the party, free consent वाला चैप्टर। ऐसे ऐसे चैप्टर वाइज चलता रहेगा और एमसीक्यू आते रहेंगे। तो यहां से चालू हो गया फ्री कंसेंट वाला chapter. Two person have the capacity to contract if both are not of unsound mind. ठीक है, दो पर्सन कैपेबल है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए अगर दोनों अनसाउंड माइंड नहीं है। इफ नन ऑफ, दोनों में से कोई भी डिस्क्वालीफाई बाय लॉ नहीं है, दोनों के दोनों मैच्योरिटी, अरे ऑल ऑफ दिस, ये कह रहा है दो पर्सन आपस में कॉन्ट्रैक्ट तभी कर पाएंगे जब दोनों अनसाउंड माइंड नहीं है, दोनों डिस्क्वालीफाई नहीं है और दोनों एज ऑफ मैच्योरिटी इन्होंने कंप्लीट कर लिया अठारह साल। सही तो है, तीनों सही है। आगे तो necessary supply to the minor, minor के लिए नेसेसरी, बिल्कुल आपको पता है ना, माइनर के लिए नेसेसरी सप्लाई कब करनी होती है? जब उसके माता पिता नहीं होते, जब उसके माता पिता नहीं होते तो नेसेसरी चीज उसकी देनी होती है उसको। और वो किससे, आ, अच्छा, जब माइनर के माता पिता नहीं है तो उसके गार्जियन जो होते हैं वो उसको नेसेसरी चीज देंगे, और गार्जियन जिन्होंने नेसेसरी चीज को दी, खाना, रहने के लिए कपड़े, सोने के लिए घर वगैरह, तो वो चीज उसकी प्रॉपर्टी से ले सकते हैं गार्जियन। ठीक है ना, मान लो किसी के माता पिता नहीं है तो उनके चाचा या चाची ने उसको पाला, तो जितना भी उसको पालने में खर्चा आया उस बच्चे की प्रॉपर्टी से वो हक मान सकते हैं। Is state is liable, minor की नेसेसरी फूड के लिए स्टेट लाइबल होती है, उसकी स्टेट मतलब उसकी प्रॉपर्टी।
बिल्कुल सही बात। A married woman is under no disability as regard capacity to a contract. A married woman, एक मैरिड वुमन है, is under no disability as regard capacity to the contract. Under English law only, under Indian law only, under English and both Indian law, luxury only. A married woman is under no disability. यार ये कौन सा कॉन्सेप्ट है? एक मैरिड वुमेन अगर डिसेबल नहीं है तो क्या वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए लायबल है? हाँ लायबल है सर, चाहे इंग्लिश लॉ हो चाहे इंग्लैंड लॉ हो, कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है। मैरिड वुमेन के क्या अलग हो जाएगा क्या? मैरिड वुमेन कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकती क्या? कर सकती है, इंग्लिश लॉ के इसमें भी कर सकती है और इंडियन लॉ में भी कर सकती है, दोनों में कर सकती है। Under both English and Indian law as regard capacity, वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी बन सकती है अगर एक मैरिड वुमन डिसेबल नहीं है तो। अब minor enter into agreement representing himself to be a major concern, वो वाला याद आ रहा है, एग्जांपल आ रहा है। बच्चा अपनी नई नई साइकिल लेकर आता है और अपने आप को कहता है कि मैं अठारह साल का हूं, अंकल अंकल मेरी साइकिल ले लो। हैं? आ रहा है एग्जाम्पल याद, मैंने क्लास के अंदर करवाया था। चलिए, minor commit fraud if other party does not have a personal knowledge of his age, such agreement is not enforceable. The doctrine of estoppel does not apply in the minor case. Other party is entitled to get back the benefit passed to the minor if innocent about his age, which is given, which of the statement given above the correct. इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? पहला कह रहा है माइनर ने अपनी एज गलत बता के फ्रॉड करा। If the other party does not have a personal knowledge of his age, other party को पता नहीं था किसकी एज क्या है, तो माइनर ने गलत बता के फ्रॉड करा। दूसरा, such agreement is not enforceable, हाँ भाई माइनर के ऊपर केस नहीं किया जा सकता, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद अगला पॉइंट हमारे पास क्या आ रहा है? अगला पॉइंट, माइनर कमिट फ्रॉड कर सकता है if other party does not have personal knowledge of his age. Minor fraud कर सकता है अगर दूसरी पार्टी को उसकी एज के बारे में नहीं पता, if the other party does not have any personal knowledge of his age. The doctrine of estoppel does not apply, हाँ ये तो ठीक है सर, ये वाला तो ठीक है। Other party is entitled to get back the benefit pass to the minor if, नहीं नहीं ये नहीं हो सकता, if innocent about his age which of the statement given above, हाँ अदर पार्टी जो माइनर को बेनिफिट दे दिया वो वापस नहीं ले सकती। मुझे थोड़ी इसमें कंफ्यूजन है, माइनर ने फ्रॉड करा, जो दूसरी पार्टी है, if the other party does not have a personal knowledge of his age, अगर दूसरी पार्टी को के पास पर्सनल नॉलेज नहीं है, पर्सनल नॉलेज मतलब if other party does not have knowledge of his age, अगर दूसरी पार्टी को उसकी नॉलेज की नॉलेज नहीं है और फ्रॉड हो गया है तो उस केस के अंदर सही तो है यार ये। एक बच्चा मुझे इसकी इंग्लिश की हिंदी बता रहा है, अरे भाई वो तो मुझे दिख आ रही है समझ में, गलत कहाँ है फिर? माइनर ने फ्रॉड करा, दूसरी पार्टी को नहीं पता था उसकी एज के बारे में, तो वो कर सकता है फ्रॉड, ऑब्वियस है, स्टेटमेंट ठीक है। अगर पता होता तो फ्रॉड कैसे करता, तो स्टेटमेंट तो ठीक है यार। यहां पर यह नहीं पूछा है कि वॉइड होता है या वैलिड होता है, यहां पूछा गया है कि अगर दूसरी पार्टी को माइनर की एज नहीं पता तो क्या माइनर फ्रॉड कर सकता है? ऑब्वियस है, कर सकता है, है ना। माइनर के ऊपर वो केस कर सकता है? नहीं कर सकता। Such agreement is not enforceable, दूसरा भी सही है। तीसरा, डॉक्ट्राइन ऑफ एस्टॉपल नहीं लगाया जा सकता माइनर के केस के अंदर। पर हाँ, चौथा नहीं है कि भाई जो भी बेनिफिट माइनर को दिए वो वापस नहीं हो सकते। तो पहला, दूसरा, तीसरा मेरे हिसाब से तो सही है। पहले उन्होंने क्यों नहीं लिखा यार, ऐसा तो कोई ऑप्शन है ही नहीं इसमें। देखिए यहां पर ना गड़बड़ हो गई, यहां पर उन्होंने देखो दूसरा तीसरा ठीक है, पहला भी तो ठीक ही है यार, इनको यहां पर डज नॉट हैव की जगह डज हैव लगाना चाहिए था। माइनर ने फ्रॉड करा और अदर पार्टी उसकी एज के बारे में जानता था, तो ये स्टेटमेंट गलत है, फिर फ्रॉड कैसे होता? अगर अदर पार्टी जानती है उसकी एज के बारे में तब भी माइनर फ्रॉड कर रहा है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, वो करता ही नहीं कॉन्ट्रैक्ट, है ना। तो उस केस के अंदर दूसरा और तीसरा सही होता। अब ऐसा तो कोई ऑप्शन है इसमें एक दो तीन हो। चलो आगे बढ़ते हैं। एम एक माइनर है, बी एक बोरोवर है, बोरोवर है जिसने लोन दिया। Approach M for a loan on the basis of mortgage of the house on by B, hence M advance the money and B execute a mortgage in favour of M. A minor in this circumstance mortgage is not enforceable by M because he is a minor. एक तो चलाकी हो गई यहाँ पर तो बहुत बड़ी, क्या हो गई चलाकी पता है आपको? एम एक माइनर है और बी एक बोरोवर है, बोरोवर लोन लेने वाला। तो क्या हुआ, बी ने एम को अप्रोच करी for a loan on the basis of mortgage of his own house. तो बी ने कहा भाई मेरा एक घर है, मान लो आप एम हो, आप माइनर हो और मैं मेजर हूँ। मैंने कहा कि भाई ऐसा है, तुम ना मेरा घर मॉर्गेज कर दो, गिरवी रख दो, ठीक है, अपने नाम पे मेरा घर गिरवी रख दो और जो भी एडवांस आएगा मुझे दे देना, मैं तुम्हें कुछ कमीशन दे दूंगा, टॉफी दे दूंगा, टॉफी। आपने कहा ठीक है मैं टॉफी ले लूंगा। एम ने जिसको गिरवी रखवाया, मतलब आप एम हो, आपने जिसको गिरवी रखवाया वो उसने एडवांस दिया और वो एडवांस मैंने आपसे ले लिया और आपको बदले में टॉफी दे दी। B execute a mortgage in favour of M. अरे रुक जाओ, एंड अच्छा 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 अच्छा, M advance the money and B execute a mortgage in favour of M. हाँ ए माई, हाँ ठीक है, एम ने एडवांस ले लिया पैसा। B the borrower approach M for a loan on the basis of mortgage of his house owned by B. B ने एम ने एडवांस दे दिया, B execute a mortgage in favour of M, A minor in the circumstances. अच्छा यहाँ पर ऐसा है, यहाँ पर किसी और को नहीं करवाया, यहाँ नहीं, नहीं गलत पढ़ लिया मैंने। देखिए इधर, मान लो मैं बी हूँ और आप एम हो, तो मैंने कहा भाई मेरे पास एक घर है, इसको आप गिरवी रख लो और आप मुझे कुछ एडवांस दे दो, कुछ पैसे दे दो, मतलब मुझे आपसे पैसे चाहिए, आप माइनर हो और मैं मेजर हूँ। मैंने कहा भैया मुझे थोड़ी पैसों की जरूरत है और आप मुझे थोड़े पैसे दो, आपके पास पैसे पड़े थे, मैंने कहा आप मुझे पैसे दे दो, आपने कहा कुछ गिरवी रखवा, मैंने अपने घर गिरवी रखवा दिया आपके लिए। तो ऐसे केस के अंदर क्या ये वैलिड है, ये है, ये है क्वेश्चन, क्या ये वैलिड है या नहीं है, ये क्वेश्चन है। समझ में आया? बी एक बोरोवर है, उसने क्या करा, आपसे लोन लिया, आप माइनर हो, आपसे लोन लिया और अपना घर आपको गिरवी कर दिया। तो इस केस के अंदर क्या माइनर मॉर्गेज कर सकता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। हाँ कर सकता है, पर कब कर सकता है सर? जब वो अपनी एज पूरी कर लेगा तब कर सकता है सर, ऐसे नहीं कर सकता। कॉन्ट्रैक्ट है ना ये, तो एक तरह कॉन्ट्रैक्ट नहीं है भाई। हम दोनों के बीच में क्या हो रहा है, मैं आपको अपना घर गिरवी रख रहा हूँ, उसके बदले पैसे दे रहा हूँ, हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, तो माइनर तो कैपेबल होता ही नहीं कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। तो माइनर अपना घर, माइनर ये जो मॉर्गेज वाला कॉन्सेप्ट है वो तभी एप्लीकेबल होगा जो माइनर के ऊपर जब वो अपनी एज पूरी कर ले, उससे पहले नहीं कर सकता सर वो। तो the mortgage enforceable but only when he it is major, वो मेजर होगा, ठीक है। अभी जो आपने मॉर्गेज कर दिया, जैसे माइनर ने क्या कर दिया, अभी मॉर्गेज कर दिया, क्या कर दिया, माइनर ने बी का घर गिरवी रखा, उसको पैसे दे दिए, एडवांस दे दिए, दे दिए, अब हो गया तो हो गया।
आप माइनर हो, मैं आपने मुझे एडवांस दे दिया, मैंने अपना घर भी रख दिया। अब इस केस के अंदर क्या मैं आप पे केस कर सकता हूं? नहीं, मैं आप पे केस तब करूंगा जब आप मेजर हो जाएंगे, उससे पहले मैं केस नहीं कर सकता। भले ही आपसे मैंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया हो, अब कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो कर लिया, क्या कर सकते हैं, बट केस आप नहीं कर सकते। मतलब एक बोरोवर माइनर के ऊपर केस नहीं कर सकता, वो तभी केस कर पाएगा जब वो मेजर होगा। मतलब कोई केस करने वाला है तो मॉर्गेज में इन्फोर्सिबिलिटी तब आएगी जब मेजोरिटी अटेन कर लेगा माइनर। आगे, when a minor has been supplied with necessity in credit, तो उसकी property, the minor property is liable, the minor property is liable. उसके बाद प्रॉपर्टी नहीं होगी तो वो लाइबल भी नहीं होगा, ये भी सिंपल है। A supply B a lunatic, A ने बी को कुछ सप्लाई करा, लुनेटिक पागल है, necessity suitable for his condition in his life, A not entitled to be reimbursed from B property, entitled to reimburse from B property. यार ए बी जो है वो थोड़ा पागल सा है बेचारा, पगला है हमारा बी। तो हमारा जो बी है, अब ए ने उसको सप्लाई करा, सुटेबल खाना वाना दिया, रहने के लिए जगह दी, सब कुछ दिया। तो ये कह रहा है क्या ए अब जो भी उसने खर्चा करा बी के ऊपर नेसेसिटी फूड देने के लिए, नेसेसिटी चीज देने के लिए, क्या उसकी प्रॉपर्टी से रिइंबर्स कर सकता है? रिइंबर्स मतलब रिकवर कर सकता है? हाँ कर सकता है, क्या दिक्कत है? माइनर से कर सकता है तो उससे भी कर सकता है, ऑब्वियस। चलो भाई अगला, When a person incurred expense 5000 for a necessary supply for a minor, he can recover the said amount from the property of the minor. अरे कितनी बार आएगा भाई, कितनी बार आएगा, याद हो गया हमारे को, अब मत आइयो। The principle estoppel cannot be applied against a minor since he is no sound mind, since he has no privilege to cheat person by making any representation. He may be induced by dishonest trader to declare a return as that is a major at the time of the entering the contract, and he is not attaining the age of maturity. बताओ पहले प्रिंसिपल एस्टॉपल क्या होता है, पहले ये बताओ, तभी तो समझ पाओगे आप। ये प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल क्या होता है? हाँ सर आ गया ना सर, पहले एस्टॉपल तो समझा दो तभी तो हम समझेंगे, एस्टॉपल ही नहीं पता हमें। बताओ किसी को पता है? मैं वेट कर रहा हूं कमेंट का। एस्टॉपल का मतलब क्या होता है पता है किसी को? नहीं पता।
सही बच्चों ने गूगल कर लिए, सभी ने गूगल कर लिए, मिला फिर गूगल करके जो आंसर दे रहे हैं वही कमेंट में कर रहे हैं। देखिए प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल कहता है कि अगर कोई पर्सन इंटेंशनली किसी को ऐसी बात बता रहा है जिसका अगला पर्सन उसको वो सच मान रहा है, तो ये एक तरीके का गलत है। फॉर एग्जाम्पल, मान लो कोई मेरे से रास्ता पूछता है और मुझे सही रास्ता पता था, पर मैंने उसको जानबूझकर गलत रास्ता बताया। अब गलत रास्ता बताने के बाद उसने वो रास्ते को सच मान लिया कि हाँ जो ये बता रहा वो सच ही होगा, वो चले गया उस रास्ते में। तो ये होता है प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल, मतलब ये गलत है। तो ऐसे केस के अंदर अगर उसको पता चलेगा कि हाँ यार मैंने गलत बताया जानबूझकर, तो ऐसे केस के अंदर वो उन पर केस कर सकता है। पर माइनर अगर ये काम करे तो नहीं हो सकता उस पर केस। इसलिए कहते हैं प्रिंसिपल एस्टॉपल माइनर पर अप्लाई नहीं होता। कि वो तो बच्चा है, वो तो मासूम है बेचारा। सर ये आपने पहले क्यों नहीं बताया, अब तो हम मेजर हो गए, आप हमें पहले बता देना फिर मैं बताता मैथ वाले टीचर को अपने गलत रास्ता बताता रोज, फिर वो स्कूल नहीं आ पाता और स्कूल नहीं आ पाता तो मजा मजा आ गया। कोई स्कूल आए नहीं आए, मैथ का टीचर हमेशा हाजिर होता है स्कूल में। बच्चे कह रहे हैं रेड गेट ग्रीन गेट वाला एग्जाम्पल। चलो, तो प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल क्या है कि अगर आप किसी को ऐसी इंफॉर्मेशन देते हो जो कि गलत है, आपकी इंटेंशन गलत है, उसको गलत इंफॉर्मेशन देना और दूसरा पर्सन उसको सच मान रहा है, तो दूसरे पर्सन आप पे केस कर सकता है by the principle of estoppel से। पर ये चीज सेम अगर माइनर करे, गलत इंफॉर्मेशन देके मेजर बता दे अपने आप को कि भाई मैं मेजर और कॉन्ट्रैक्ट कर ले, फिर बाद में पता चला नहीं है, तो फिर आप उस पर केस नहीं कर सकते। इसलिए प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल कभी भी नहीं लगता, माइनर पर अप्लाई नहीं हो सकता, वो तभी अप्लाई होगा जब अपनी एज पूरी कर लेगा। ठीक है सर। एक मैथ का टीचर मैं ही मिला हूं आपको, कॉमेडी वाला। Principle estoppel can not be applied against a minor since, कब तक? जब तक वो अपनी एज मैच्योरिटी पूरी नहीं कर देता। जैसे अपनी एज पूरी कर लेगा फिर उस पर अप्लाई कर लिया जाएगा, फिर वो मेजर हो गया। सारी मैडम याद आ रही है तुम्हारे को, साइंस वाली मैडम, पीटी वाली मैडम, इंग्लिश वाली मैडम, कभी सर को भी याद कर लिया करो, मैडम बहुत याद है तुम्हारे को। A convict when undergoing imprisonment is capable of entering, अगर कोई पर्सन जेल की सजा, जेल का पानी पीना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, अब तो जेल में जाना पड़ेगा, हैं पोसमपा भी पोसमपा, लाल किले में क्या हुआ, सौ रुपए की घड़ी चुराई, अब तो जेल में जाना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा, अब तो जेल में जाना पड़ेगा। तो अगर कोई पर्सन जेल में जाकर आया है तो क्या वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, ये बोल रहा है क्वेश्चन।
तो is incapable of entering a contract. कितनी बार बता दिया मैंने आपको। कॉन्विक्ट हमारा जो होता है, जेल का पानी पी कर आया हो, पोसमपा भाई पोसमपा, ये, ये वाला आपने करा है कभी? है? पोसमपा पोसमपा वाला गेम खेला आपने? जो फंस जाता है उसकी डाइन होती है। ऐसे करके एक बंदा वहां खड़ा होता है, यहाँ खड़ा होता है, ऐसे करके ऐसे करके निकलना होता है बच्चों को, ऐसे करके। हमा-, हमारा ये नाइन्टीज़ का है ये, जो नाइन्टीज़, आप तो 2000 के बाद के होंगे। तो एक वहां से सामने से होगा, वो ऐसे करके ऐसे ऐसे खड़े खड़ेगा, ऐसे करके खड़ा रहेगा, और मैं हम ऐसे करके खड़े रहेंगे। फिर लोग यहाँ से निकलेंगे ऐसे करके बीच से बीच से बीच से, फिर हम कहेंगे पोसमपा भाई पोसमपा, लाल किले में क्या हुआ, 100 रुपए की घड़ी चुराई, अब तो जेल में जाना पड़ेगा, जेल की रोटी खा, निकलते जाएंगे लोग, निकल जाएंगे, जेल का पानी पीना पड़ेगा, अब तो जेल में पैसे पकड़ लेंगे उसको, फिर उसकी डाइन होती है। चलिए आगे, तो ये हमारा ऐसा था कुछ नाइन्टीज में, जो बच्चे, अ, मे-, मेरे एज के लगभग रहे होंगे उनको पता होगा ये गेम। मैं कहा तुम is आ प्रमोट, जब हम 10वीं क्लास क्रॉस कर रहे होंगे तब तुम पैदा हुए होंगे, जो भी बच्चे माइनर है, मतलब जो 18 साल या 19 साल के हैं। चलिए, in a promote pronote is a pronote, pronote मतलब होता है promissory note executed in favour of minor goods good in law. क्या हम प्रोनोट माइनर के फेवर में इशू कर सकते हैं? प्रोनोट, प्रोनोट मतलब प्रोमिसरी नोट, क्या प्रोमिसरी नोट इशू किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है, बेनिफिशियरी के पर्पस में किया जा सकता है माइनर पे इशू, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इस purchase of property for the benefit of minor is material, yes भैया, वैसे माइनर के बेनिफिट के लिए हम कर सकते हैं प्रॉपर्टी परचेज, करते नहीं है बड़े बड़े। कभी आप भी अपने बच्चों के लिए घर खरीदोगे, माइनर होगा किसके नाम पे खरीद लेते हैं कुछ, वही प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। The test of dash is whether the person is capable of understanding the business concern and its implication. The test of dash is whether the person is capable of understanding the business. Soundness of mind. आप साउंडनेस ऑफ माइंड का टेस्ट करोगे कि क्या वो पर्सन कैपेबल है बिजनेस की कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, बिजनेस समझने के लिए, ठीक है। तो the test of soundness of mind, mind का साउंडनेस चेक करेंगे कि वो साउंड माइंड तो नहीं है, साउंड माइंड इतना, क्योंकि हमें पर्सन को, ऐसे पर्सन को लेकर आना है जो हमारे बिजनेस के कंसर्न को अंडरस्टैंड करे। अंडरस्टैंड तभी कर पाएगा जब वो साउंड माइंड होगा। Dash is most extreme from the mental unsound minds. Dash is most extreme from of mental unsoundness. Minority तो कभी नहीं हो सकता, इनकैपेसिटी, लुनेसी या आइडोसी हो सकता है। बताओ क्या होगा, क्या पढ़ाया था आपको क्लास के अंदर?
जब आप एक्सट्रीम, जब आप नॉर्मल पागल होते हैं, एक होता है एक्सट्रीम पागल, एक होता है नॉर्मल, ज्यादा हरकतें नहीं करते, तो एक्सट्रीम होता है। तो जब एक्सट्रीम पागल होता है आईडीओसी कहते हैं उसको, आईडीओसी। चलिए, द ऑनस, ऑनस क्या होता है? ऑनस क्या होता है पता है आपको? लॉ की लैंग्वेज है, बर्डन ऑफ प्रूफ, कि भाई प्रूफ करने का बर्डन किस पे पड़ेगा। दो लोग हैं, मैंने डिस्प्यूट करा, हम दोनों लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, लोगों के पास जा रहे हैं, कोर्ट कह रहा है कि आप प्रूफ करो कि ये गलत है, तो द ऑनस ऑफ प्रूफ आपको मिल गया। ऑनस किसे कहते हैं? Burden of proof. ऑनस किसे कहते हैं दोस्तों? Burden of proof. बताओ उसका आंसर क्या होगा। एक मिनट में एक मैसेज कर दो जब तक। The onus of proving insanity is one is on the prospector, stated, state, accused, the person who is allied, who allies it. क्या मतलब हुआ बताओ? प्रूव करने का बर्डन किस पे आएगा कि यार मैं इंसेन हूं, मैं पागल हूं? कौन प्रूव करेगा? जो, जो पागल है वो तो प्रूव नहीं करेगा, वो तो कहेगा ही मैं तो हूं ही पागल। जो पर्सन कह रहा है ये पागल है तो उसको प्रूव करना होगा। The person who allies it, जिसने उस पर केस करा, उसने बोला कि हाँ ये है ससुरा पागल, हमें बता रहा है, वो तो कहेगा ही कमलेश, कमलेश 2.0। Which of the following statement is incorrect? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? Pardonacin, Denacine, Predestined human can enter into a contract if it is established, stabilized that the contract was explained to her and she understood it. Pardon is, अगर मैं आपको सच बताऊं, मैं ये लाइन पहली बार पढ़ रहा हूं, आज मुझे गूगल करना ही पड़ेगा इसके बारे में। पहले मैं तो समझ लूं, पिछली बार मिस हो गया था क्या ये? हो गया होगा या मैंने पिछली बार भी गूगल ही करा होगा। ये होता क्या है भैया, तुम भी कर लो गूगल। तो एक मिनट, अच्छा।
अच्छा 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 अच्छा, पर्दे में रहने वाली स्त्रियां, हिंदी में लिखा है पर्दे में रहने वाली स्त्री प्राय मर्दों के सामने अपने मुंह को कपड़े से ढककर रखने वाली स्त्री, इसको कहते हैं पारदर्शनी वुमेन्स। ठीक है, क्या वो जो पर्सन अपना मुंह, जो, अ, वुमेन्स अपना मुंह नहीं दिखाती, अपना ढककर रखती है, क्या वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है? प्लेन करे उसको, अगर वो समझ पाती है तो कर सकती है। वो लड़की, वो वुमेन जो open to undue influence and there can not be enter into contract, वो जो अनसाउंड माइंड है, वो वुमेन जो मैरिड और सिंगल है, मे बी मैरिड और सिंगल। तो क्वेश्चन क्या पूछा, क्वेश्चन ही भूल गया मैं तो। कह रहा है कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट कौन सी स्टेटमेंट, अच्छा इनकरेक्ट बतानी है क्या? ये कह रहा है वो लड़कियां जो घूंघट ढकती है वो अनसाउंड माइंड होती है। नहीं नहीं नहीं, ये, ये गलत है ना, तो ऐसा थोड़ा ना कहना चाहिए यार, गलत बातें कह रहे हैं, ये गलत है, हम इसको स्टेटमेंट को गलत कहेंगे। वो लड़कियां जो घूंघट या वो आंटीजीज आंटीज जो घूंघट ढकती है तो वो क्या होती है, वो अनसाउंड माइंड नहीं होती, साउंड माइंड समझती है यार। एम एक माइनर है, misrepresent that he is a major induce Z to enter into contract. ओहो, M is liable on the contract, M is not liable. ये एम ने माइनर मान ही नहीं रहा भाई, इतने फ्रॉड कर चुका है ये, ये इतने फ्रॉड कर चुका है, ये हर बार हर तीसरे बार पे ये आ जाता है कि माइनर है, अपनी एज गलत बता के कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है। तुम ही बता दो यार इसका आंसर, क्या वो लाइबल है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, लाइबल नहीं है? अरे माइनर लाइबल नहीं होता भैया कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, चाहे वो गलत बताए या ना सही बताए, मान ही नहीं रहा minor. Select the false statement. There can be no rectification of contract enter by the minor during his majority minority even after become a major. Restitution of benefit is allowed in case of minor. Argument with minor, agreement with the minor is void ab initio. अच्छा, the rule of estoppel cannot be applied, ये तो ठीक है। और माइनर के साथ एग्रीमेंट करना वॉइड अब इनिशियो होता है। Restitution of benefit allowed in case of minor, restitution of benefit, benefit allow किया जाता है इन केस ऑफ माइनर। अच्छा, कहता है कोई भी रेक्टिफिकेशन नहीं होगी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जब माइनर के ड्यूरिंग द माइनर वो कॉन्ट्रैक्ट करा गया, जब वो मेजर हो जाएगा तो रेक्टिफिकेशन नहीं कर सकते क्या? कर सकते हैं।
There can be no rectification of, अच्छा कॉन्ट्रैक्ट में रेक्टिफिकेशन नहीं हो सकता। हाँ, जब माइनर के टाइम पर कॉन्ट्रैक्ट करा गया था तो जब वो मेजर हो जाएगा तो रेक्टिफिकेशन नहीं कर सकते, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करके नया बनाओ पर पुराना कॉन्ट्रैक्ट को रेक्टिफाई नहीं कर सकते, ये तो ठीक है। तो गलत है कि restitution of benefit is allowed in case of minor, restitution of benefit is allowed in case of minor. Restitution का मतलब बताओ, बताओ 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 बताओ, रिस्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है? हाँ, रिस्टिट्यूशन का मतलब बताओ तभी तो समझ पाओगे। रिस्टिट्यूशन ऑफ बेनिफिट, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सभी बच्चों को पता है। रिस्टिट्यूशन का मतलब होता है रिकवर, एक तरीके से आप इसको दूसरी इंग्लिश में कह सकते हैं रीइंबर्स कह सकते हैं आप, कि जो भी बेनिफिट माइनर को दिए जा रहे हैं उससे आप वापस नहीं ले सकते, उसकी प्रॉपर्टी से आप उसका बेनिफिट का पैसा ले सकते हो पर वो बेनिफिट वापसी नहीं कर सकते। याद कर जब तू बच्चा था तो मैंने तेरे को 100 चॉकलेट दी थी, खिलाई थी, आज तू मुझे वो 100 चॉकलेट वापस कर, ऐसा नहीं हो सकता। पैसा ले ले भैया उसकी प्रॉपर्टी से। तो restitution of benefit is not allowed होता है, इसने लिखा अलाउड होता है, तो ये स्टेटमेंट गलत है, नॉट अलाउड। आप जो बेनिफिट माइनर को दे रहे हो वो बेनिफिट वापस रिकवर नहीं कर सकते। एक बार दे रहे हो फिर कह रहे हो ला वापस कर, ऐसा थोड़ा ना होता है। ये बच्चे जो गूगल पे सर्च मार के आ रहे हैं ना लाभ की भाईली, घुसन खाएगा बेटा सामने होता तू मेरे। Which of the following type of person are not disqualify from contract, इनमें से कौन से टाइप के पर्सन कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए डिस्क्वालीफाई नहीं है? देखिए कॉन्विक्ट तो डिस्क्वालीफाई होते हैं, है ना, एलियन एनिमी भी डिस्क्वालीफाई होते हैं और फॉरेन सॉवरेन भी डिस्क्वालीफाई, ये सारे क्वालिफाई, इसमें से कोई भी नहीं है भाई जो डिस्क्वालीफाई, तीनों डिस्क्वालीफाइड होते हैं। ये डिस्क्वालीफाई बाय द पर्सन लिखा हुआ है। Which of the following person do not fall under the category of person unsound mind? Blind person, idiot, lunatic, drunk. Blind, blind कोई अनसाउंड माइंड थोड़ा ना होता, सुनना सुनने समझने की शक्ति होती है, सुनने की शक्ति है उसके पास। ये वाला पर्सन अनसाउंड माइंड की कैटेगरी में नहीं आता।
अनलॉफुल डिटेनिंग और थ्रेटनिंग टू डिटेन एनी प्रॉपर्टी, ये किसकी डेफिनेशन थी? बताओ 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 जल्दी बताओ यार। मैं इतनी प्यार प्यार से एक एक घंटा लगा के मैंने डेफिनेशन सिखाई है कोरिशियन की। किसकी डेफिनेशन है ये? कोरिशियन की। The agreement made under mistake of fact by both the party forming the essential subject matter of the agreement, क्या वो वॉइड, वॉइडेबल, वैलिड होगा या अनइनफोर्सेबल होगा? मिस्टेक ऑफ फैक्ट है, मिस्टेक ऑफ फैक्ट दो होता है, एक होता है मिस्टेक ऑफ लॉ। एक छब्बीस में क्या बोला? नॉन डिस्क्वालीफाई तो बोला है, इनमें से कौन सा डिस्क्वालीफाई नहीं है, यही तो बोला है। ये तीनों डिस्क्वालीफाई होते हैं तो इनमें से कोई भी डिस्क्वालीफाई नहीं है। तो नॉन डिस्क्वालीफाई के अंदर में कौन सा कवर नहीं होता? नॉन डिस्क्वालीफाई सर ये डिस्क्वालीफाई में कवर होते हैं ना तीनों के तीनों, तो नॉन डिस्क्वालीफाई में तो है ही नहीं ये तीनों। क्या ये तीनों कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते, सही तो लिखा हुआ है। नशे में है क्या प्रशांत? एक होता है मिस्टेक ऑफ लॉ, एक होता है मिस्टेक ऑफ फैक्ट। बताइए, पढ़ाया था आपने, पूरा एक चार्ट लिखवाया था मैंने क्लास के अंदर, mistake of law, mistake of fact में। मिस्टेक ऑफ फैक्ट जब होता है सर वो वॉइड होता है। मिस्टेक ऑफ फैक्ट में हम क्या कहते हैं? एग्रीमेंट वॉइड माना जाता है। Threatening to commit certain act forbidden by the Indian Penal Code associated with the which of the following coercion. Threatening to commit, धमकी देने, एक्टिव कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट, ये सारी सब के सब आ रहे, कहाँ आ रहे, क्यों आ रहे ये, ये सारा पढ़ाया हुआ है आपको। एक्टिव कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट कहां पर यूज करते हैं? फ्रॉड में यूज करते हैं। डेफिनेशन पढ़ो फ्रॉड की। Lending money to a borrower at a higher rate of interest when the money market is tight render the agreement of loan. Lending money to a borrower, एक बोरोवर को मनी लेंड करा बोरोवर से हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, when the money market is tight render the agreement of loan, renders the agreement of loan void, valid, voidable, illegal. ये कह रहा है कि देखिए मार्केट बहुत टाइट थी, लोन कहीं मिल नहीं रहा था, तो जो भी पर्सन लोन दे रहा था वो हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन दे रहा था। तो ऐसा हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन देना तो क्या ये इलीगल है? नहीं, इलीगल नहीं है, वैलिड है बिल्कुल। क्यों वैलिड है भाई? जो कोई भी पर्सन लोन नहीं दे रहा, हम दे रहे हैं, तो भाई हम इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हम कमाना भी चाहते हैं, तो ये बिल्कुल ठीक है, वैलिड है। जब मार्केट में कोई लोन नहीं दे रहा, मार्केट टाइट है, कोई लोन नहीं दे रहा और कोई पर्सन लोन दे रहा है, तो वह रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा लेगा क्योंकि डिमांड ज्यादा है, लोन लेने वाले ज्यादा है और लोन देने वाले कम है। With regard to contractual capacity of a person of unsound mind, which one of the following statement is most appropriate? With regard to a contractual capacity of person of unsound mind, a person of unsound mind can, can never enter into a contract. ठीक है, a person unsound mind can enter into a गलत है। A person who is usually unsound mind can contract में enter होता है when he is at the time of entering contract of sound mind, ये ठीक है। A person who is occasionally unsound mind can end contract through at the time of making a contract He is of unsound mind, ये गलत है। तो सबसे बढ़िया आपके पास अगर मैं कहूँ कौन सी वाली स्टेटमेंट सबसे बढ़िया है, मोस्ट अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट कौन सी है? A person can never enter into contract, never नहीं, नेवर नहीं, ऐसा नहीं होता कि एक अनसाउंड माइंड पर्सन हमेशा कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता। एक ऐसा अनसाउंड माइंड पर्सन जब वो साउंड माइंड में है ना तब वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकता है। ये वाला राइट स्टेटमेंट है, मतलब ये C. A person who is usually unsound mind, वैसे तो अनसाउंड माइंड रहता है, can contract when he is at a time of entry, जब वो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर होता था तब वो साउंड माइंड था, तो ठीक है भाई, ये पढ़ाया था मैंने आपको। उस वालों आगे नहीं पता। While obtaining the consent of promisee, keeping silence by the promisor when he has duty to speak about the material fact, the amount to consent obtained by, बताओ क्या, मिस्टेक, फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन। जहाँ पर उसकी बोलने की ड्यूटी थी वहाँ उसने बोला नहीं, वो जानबूझकर चुप रहा। तो साइलेंस को हम फ्रॉड मान सकते हैं क्या? साइलेंस फ्रॉड ट्रीट करा जाता है? नहीं सर, साइलेंस फ्रॉड ट्रीट नहीं करा जाता, बट जहाँ पर बोलने की ड्यूटी थी वहाँ साइलेंस अगर होते हैं तो फ्रॉड ट्रीट करा जाएगा। वहाँ आपको बोलने की ड्यूटी थी, ठीक है ना, क्या ना ड्यूटी टू स्पीक, यहाँ पर बोलने की ड्यूटी थी आपकी और वहाँ आप चुप रहे, तो भाई फिर आपको फ्रॉड बोलेंगे, भाई आपने बोलना चाहिए था पर आपने बोला नहीं। साइलेंस फ्रॉड नहीं होता, पर जहाँ बोलना होता है वहाँ बोलना चाहिए था तो आपने वहाँ नहीं बोला, तो हम उसको फ्रॉड ट्रीट करेंगे। थ्रेटनिंग टू कमिट सुसाइड, ए धमकी दे रहा है कि मैं सुसाइड कर लूँगा अपनी वाइफ को। If his wife did not execute a sale deed in a favor of the wife execute the sale deed and this transaction is voidable due to coercion. अरे यार धमकी देना हमेशा voidable due to coercion रहेगा। अपनी वाइफ को बोल रहा है कि मैं, मैं मर जाऊँगा, मैं बोल अपने भाई से कि प्रॉपर्टी मेरे नाम पे कर, नहीं तो मैं मर जाऊँगा। बेचारी वाइफ ने भाई बोला कि हाँ भाई, भाई, भैया प्रॉपर्टी कर दो यार, इनके नाम से तो ही मर जाएँगे। चलो, a contract which is vitiate by the undue influence is declared as when which one of the following by the Indian con. जब कोई भी कॉन्ट्रैक्ट अनड्यू इन्फ्लुएंस होता है तो वो इनवैलिड होता है, वॉइड होता है, इलीगल होता है, वॉइडेबल होता है। बताओ, वॉइडेबल होता है, वॉइडेबल क्या होता है? वॉइडेबल, या फिर which of the undue influence, हाँ वॉइड होता है, वॉइड अनड्यू इन्फ्लुएंस के केस के अंदर नहीं यार, वॉइड कहाँ से होते हैं, ये तो सारे वॉइडेबल ही होते हैं। कोरिशियन, आपका कोरिशियन हो गया, अनड्यू इन्फ्लुएंस हो गया, ठीक है, coercion, undue influence, fraud, misrepresentation, ये चारों वॉइडेबल होते हैं, जिसमें एक पार्टी के पास ऑप्शन होता है दूसरी पार्टी के पास ऑप्शन नहीं होता।
हाँ, फ्री कंसेंट, बस मिस्टेक को छोड़कर, मिस्टेक को छोड़कर, मिस्टेक के अंदर बहुत सारे पॉइंट में वॉइड भी होता है, मिस्टेक ऑफ फैक्ट के अंदर। Consider the following: active concealment of fact, made promise, promise made without intention of performing, breach of duty which gain advantage to person committed, inducing mistake as to subject matter, what is the what which of the above amount to fraud। इसमें से फ्रॉड क्या है? फ्रॉड तो ये है सर, प्रॉमिस करा था कि भाई करूंगा और जानबूझकर सोच रहा है कि नहीं करूंगा, मतलब क्या है कि इंटेंशन थी नहीं करने की, फिर भी प्रॉमिस कर रहा है। Active concealment of fact, facts को छुपा रहा है सर, फैक्ट्स को छुपा रहा है, जो मेन फैक्ट है वही छुपा दिया उसने, ये भी एक तरीके का फ्रॉड होता है, ठीक है sir. Breach of duty, duty breach करना फ्रॉड नहीं है और मिस्टेक फ्रॉड नहीं है सर, यहाँ लिखा है ना मिस्टेक, ये तो है ही नहीं। और कोई काम को पूरा नहीं कर पाऊं तो वो ब्रीच ऑफ ड्यूटी कहलाता है। ब्रीच ऑफ ड्यूटी कोई फ्रॉड थोड़ा होता है, आपने फ्रॉड नहीं करा भाई ठीक है, केस कर दे, फ्रॉड का केस थोड़ा डालेगा। पहला और दूसरा will be the right answer. एक मिनट दो आप, अगला करो, चलो 139 करके दिखाओ, बताओ। 139 तो आसान है भाई। फैक्टर विटिएटिंग, विटिएटिंग का मतलब होता है ऐसे काम जो गलत है, बिगाड़ने वाले काम, जिनसे काम बिगड़ता है, ऐसा कोई भी काम, ऐसा कोई भी बातें जो गलत है उसको हम कहते हैं विटिएटिंग फैक्टर्स। कंसेंट आर क्या हो गया? कोरिशन होगा, अनड्यू इन्फ्लुएंस होगा, फ्रॉड होगा, मिसरिप्रेजेंटेशन, मिस्टेक होगा, सारे आ गए ना यहाँ पर। कोरिशन आ गया, अनड्यू इन्फ्लुएंस आ गया, फ्रॉड भी आ गया, मिसरिप्रेजेंटेशन और मिस्टेक भी आ गया। तो पहले तीन में सारे आ गए। 138 क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव सारे आ गए यहाँ पर। मिसरिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या होता है? Innocent mistake, any breach of duty without any intention to deceive, yes, unwarranted, all of the above. If a party stand is a fiduciary relationship to other, he cannot dominate, he can dominate the will of another. Fiduciary relationship में क्या होता है? He can dominate the will of another, the trust should be maintained, none of this. Fiduciary relationship में अंदर क्या होता है सर कि जब कोई पर्सन अपनी विल को डोमिनेट कर देता है उसको फिड्यूशरी रिलेशनशिप कहते हैं। A person is deemed to be in a position to dominate the will of another if he is he is stand in a fiduciary relationship. ये सारा पढ़ा रहा हुआ है आपको मैंने यार।
नहीं नहीं, और ये भी तो इस वाले में तो होता है रियल एंड अपेरेंट अथॉरिटी, इन दोनों में होता है सर, फिड्यूसरी में भी होता है और रियल एंड अपेरेंट दोनों में अपनी विल को डोमिनेट कर देता है। कौन सा बताया था ना अनड्यू इन्फ्लुएंस वाला, ये रहा undue fiduciary relationship, real authority, apparent authority, तो ये सभी में अपनी विल को डोमिनेट कर देता है। जब इंसान अपनी विल को डोमिनेट कर देता है तो फिर वो अनड्यू इन्फ्लुएंस कहलाता है। If both the party to a contract believe in existence of a subject which in fact does not exist, the agreement would be. अब दोनों पार्टी ये टू अ कॉन्ट्रैक्ट बिलीव करते हैं कि existence subject, believe in the existence subject which in fact does not exist, मतलब जिसके लिए कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा और उसके लिए उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो ये एग्रीमेंट क्या होगा? अनइनफोर्सेबल होगा, वॉइड होगा, वॉइडेबल होगा या नन ऑफ दिस होगा? वॉइड होगा। ऐसे इसका कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जिसका एग्जिस्टेंस ही नहीं है तो वो वॉइड में आ जाता है। फॉर अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, यार ये वॉइड वैलिड वाला तुम करोगे यार, ये हर जगह वॉइड वैलिड वॉइड वैलिड आ रहा है बार बार, सेम चीज। वॉइड वैलिड वॉइड वैलिड वाला करना है यार आप, ऐसे तो दिन लग जाएँगे बहुत सारे इनको सॉल्व करने में। अगर आप एनिमी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो इमोरल एग्रीमेंट होगा, वैलिड एग्रीमेंट होगा, agreement oppose to public policy होगा या इनफोर्सेबल एग्रीमेंट होगा? बताओ। An agreement oppose to public policy, जो जो अच्छे हैं ना मैं वो करवा देता हूँ। ये सिंपल सिंपल जो है वॉइड वॉइडेबल वाले ये तो कर लेंगे आप या नहीं कर पाएँगे। An agreement will be unlawful है यार, ये सब छोटे छोटे। वेजरिंग एग्रीमेंट क्या होता है? जब बोथ पार्टी विन करती है तब दोनों पार्टी लूज करती है, या नन ऑफ पार्टी, या ओनली पार्टी विन एक पार्टी लूज करेगी, फिफ्टी फिफ्टी का यहाँ चांस होता है, वो वेजरिंग एग्रीमेंट कहलाता है। Which of the following statement is correct, ये वाला आप करोगे, सब पढ़ा रखा है। ये वाला थोड़ा अच्छा है, ये वाला देखो। A wagering agreement in India is declared by the contractor as illegal, void, void but not illegal, voidable at the option of agreed party या इमोरल। बताओ सर, वॉइड होता है पर इलीगल नहीं है। आप अगर कोई वेजरिंग एग्रीमेंट करते हैं, शर्त लगाते हैं, सट्टा लगाते हैं, तो वो इलीगल नहीं है, कोई आपको पकड़ नहीं करेगा। मतलब कोई शर्त लगा रहे, शर्त लगाना कोई इलीगल थोड़ा है। हाँ, अगर कोई शर्त हार जाता है और पैसे नहीं दे रहा तो फिर कानून पे केस नहीं कर सकते आप कि हाँ इसने मुझे शर्त के पैसे हार गया, वो नहीं मानेगा भाई कॉन्ट्रैक्ट के। वॉइड है, इलीगल नहीं है। अरे इलीगल नहीं है ना, अगर पैसे नहीं दे रहा, इलीगल का मतलब है कि आप गलत काम कर रहे हो। मैंने और आपने शर्त लगाई, आप हार गए, आपने पैसे नहीं दिए, तो मैं आप केस नहीं कर सकता आपके ऊपर, क्योंकि वॉइड है, इन्फोर्सिबिलिटी नहीं होती वॉइड में। वॉइड में इलीगल थोड़ा ना, इलीगल अलग होता है, वॉइड अलग होता है। फिर वॉइड एग्रीमेंट, फिर वॉइड एग्रीमेंट, फिर वॉइड एग्रीमेंट, अरे कितनी बार करा दूं यार वॉइड एग्रीमेंट। ये सब वॉइड वाले तुम करना, ये वॉइडेबल देख रहे हो आप, शुरू से लेकर एंड तक वॉइड ही चल रहा है। अब ये देखो वॉइड वॉइड मिस रिप्रेजेंटेशन यहां पर आ गया, यहां अच्छे अच्छे हैं। फिर ये वॉइड वॉइडेबल, ये वॉइड वॉइडेबल से तो परेशान हो गया मैं अब। ये देखो वॉइड वॉइडेबल, ये वॉइड वॉइडेबल, ये देख लेते हैं। A enter into an agreement with B who is robbed A 10,000 to drop prosecution against him. B is a consideration returning 8,000. Afterward B refused to pay. A can get from B. A और B दोनों एंटर में हुए, इन्होंने कहा चोरी करेंगे भैया, दस हजार रुपये में से दस हजार ए के हिस्से में आना था, दस हजार बी के हिस्से में आना था, और, अ, दस हजार to drop prosecution against B in consideration of B returning eight हजार, दस हजार देने के बदले बी ने वापसी आठ हजार दिए। Afterward B refuse to pay, B मना करने लगा कि भाई मैं नहीं दूंगा। A can get from B, क्या ए को मिलेगा डैमेजेस? कुछ नहीं मिलेगा, भग जाए यहां से। डैमेजेस तुम चोरी कर रहे हो, उसके बाद तुम कॉन्ट्रैक्ट करो भैया अच्छा तूने, मैं तो केस कर दूंगा तेरे ऊपर, क्या कर दे जा, क्या करेगा, हम दोनों चोरी करी थी उसमें पैसे नहीं दे रहा मैं। <laughs> अरे यार कैसे ऐसी गरीब, ये क्या है ये, simple simple. A agree with B to discover treasure of magic, कह रहा मैं जादू से मैजिक दिखाऊंगा और ऐसे कर दूंगा, ये ले आऊंगा वो ले आऊंगा, तू मुझे पांच सौ रुपए देगा। A agree with B to discover treasure for by magic for consideration of five hundred, पांच सौ रुपए दे, अभी तेरे को दिखाता हूँ, एक बीड़ी का बंडल निकाल के दिखाता हूँ तुझे मैं जादू से। पांच सौ रुपए में एक बीड़ी का बंडल।
ये फिर दोबारा वॉइड वॉइडेबल वाला आ गया, ये वॉइड है, मैं नहीं कराऊंगा वॉइड वॉइडेबल, मैं हो चुका हूँ अब परेशान हो गया मैं, देख रहे हो हद मचा दी इन्होंने, वॉइड वॉइड वॉइडेबल वॉइडेबल, ये है थोड़ा सही। ए प्रॉमिस कर रहा है B to not to carry a similar business at the B is paying him a certain amount, B pay the money but A continue to carry a business. <laughs> अबे यार सही में हरामी हरामी लोग रहते हैं यार। ए कह रहा भाई तू मेरे जैसा बिजनेस मत करियो, बी कह रहा ठीक है। ए कह रहा कि कितने, बी कह रहा कितने पैसे देगा, वो कह रहा दो लाख रुपए दूंगा, कह रहा दे, उसने दो लाख रुपए लिए जेब में डाला और वही बिजनेस कर रहा जहाँ कर रहा कर रहा था पहले, कह रहा करना जो कर ले, कह रहा जो करना वो कर ले। तो क्या बी क्या कर सकता है? कुछ भी नहीं कर सकता। बी उस बिजनेस को स्टॉप करवा सकता है, बी फ्रॉड के लिए उसको केस डाल सकता है और डैमेजेस <laughs> मांग सकता है। यार कॉमेडी होती है, कॉमेडी, कुछ नहीं कर पाएगा भाई, कुछ नहीं, ऐसा थोड़ी ना होता है। तू भाई किसी को पैसे दे रहा हो, कह रहा है बिजनेस कैरी मत करिए, दो लाख रुपए पड़े, कुछ नहीं कर पाएगा तू, कुछ नहीं कर पाएगा, करते रहते हो। तुम भी ऐसी करना कि भाई मुझे दो लाख रुपए दे दे, मैं यहाँ से चले जाऊंगा और कोई बिजनेस करूंगा, दो लाख लेना और बिजनेस भी यहीं करना, फिर आपसे बस आपकी बैक होनी चाहिए, बैक, बैक मतलब गुंडे होने चाहिए आपके पीछे। बस सर बस, अब मेरी शक्तियां खत्म हो गई है, कॉन्ट्रैक्ट पढ़ पढ़ के मैं हो गया हूँ पागल, पढ़ पढ़ गई, पढ़ा पढ़ा के भी। अभी आज नया बैच चालू हो रहा है, उसमें भी कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाना है। अब भगवान भरोसे चले जाना तुम, हद हो गई यार, दो सौ छियासठ एम सी क्यू, अरे इतना कौन देता है यार। भाई मैं डाल दूंगा रिकॉर्डेड अब, अब जिसको पढ़ने रिकॉर्डेड में पढ़ लेना, डाल दूंगा, अपलोड कर दूंगा, बस। मैं पागल हो चुका हूँ, ये दो सौ छियासठ, अरे भाई साहब क्या चाह रहे हो, इतने तो पेपर भी नहीं आएगा, इतने में तो कितने पेपर बन जाएंगे, तीन पेपर बन जाएंगे, ढाई पेपर। देखिए वन सेवेंटी सेवन के बाद ऐसे नहीं है, मैं लाइव में नहीं पढ़ा रहा, मैं बहुत हो गया परेशान, अभी फिर दोबारा कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाना है मुझे, देख रहे हो तुम। अब मुझे क्या करना होगा, नए बैच में आओ बच्चों, what is the meaning of contract समझाता हूं तुम्हें। An agreement which is enforceable by law is contract. Agreement क्या होता है? ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस। अब मैं दोबारा से स्टार्ट करूंगा ये यार, तुम तो पढ़ पढ़ के निकल लिए, अब तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट पढ़ना नहीं है, अब मैं दोबारा वहीं से स्टार्ट करूंगा, बिल्कुल स्टार्टिंग से। आओ आज मैं आपको रेशियो और प्रपोर्शन सिखाता हूं। आइए आज मैं आपको बताता हूं कॉस्ट, कॉस्टिंग या कॉस्ट अकाउंटिंग, इनमें डिफरेंस क्या होता है।
भाई साहब मैं हो चुका हूँ परेशान इतने, अब मैं लूंगा ही नहीं बैच, कोई नया मैं नहीं पढ़ा रहा भाई, रिकॉर्डेड देख लो तुम। सुनो मैं सारे करवा दूंगा, 177 के बाद आपको ग्रुप में रिकॉर्डेड का लिंक भेज दूंगा, एथिक्स का भी भेज दूंगा और इसका भी भेज दूंगा आपको। एथिक्स का तो मैं आपको क्लास में ही पढ़ा चुका था, वही वाली क्लास देख लीजिएगा, क्लास में पढ़ाया तो था मैंने आपको एथिक्स, उसका भी डाल दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। एथिक्स के सारे एमसीक्यू और ये कॉन्ट्रैक्ट के भी आपको सारे लिंक भेज दूंगा आपको मैं। बस अब मेरी जान निकल गई है। शाम को मिलेंगे 7 बजे अकाउंट में। हाँ थोड़ा अकाउंट पढ़ाना चाहता हूँ यार, सेल्स ऑफ गुड्स के सारे बता दिए, नेगोशिएबल करा दिए, कॉन्ट्रैक्ट के 150-60 करा दिए, खत्म ही नहीं हो रहा। शाम को मिलते हैं, बाकी रिकॉर्डिंग में कर लेना आप, मैं दे दूंगा आपको रिकॉर्डिंग, शेयर लिंक कर दूंगा ग्रुप में। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और बिजनेस कम्युनिकेशन की आज हमारी लास्ट क्लास है, जिसके अंदर आज हमें सारे MCQ true false fill up पढ़ने हैं, ठीक है ना। एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपके पास दो बातें शेयर करना चाहता हूं। पहला, इसमें कुछ एमसीक्यू ऐसे होंगे आपके दिमाग से परे होंगे, कुछ एमसीक्यू ऐसे होंगे आपके दिमाग में एकदम ही हिट करेंगे। तो बिजनेस कम्युनिकेशन के एमसीक्यू जो भी हमारे स्टडी मैट में दे रखे हैं वो दो पार्ट में हम बांटेंगे। पहला पार्ट वो पार्ट होगा जो एमसीक्यू पढ़ते ही हमें एकदम ही हिट करेगा, हमने पढ़ा होगा ऐसा लगेगा आपको कि हाँ ये तो हमने पढ़ा था, ये वाली बात भी हमने पढ़ी थी, कहीं ना कहीं ये वाली बात भी हमने पढ़ी थी, तो हिट करेगी एक चीज़। पर जो दूसरा पार्ट ऑफ एमसीक्यू है उसमें कुछ एमसीक्यू ऐसे होंगे जो आपको लगेगा कि यार मैंने पढ़ा ही नहीं, ये तो नया आया है, ऐसा होता है, ऐसा होगा इसमें। तो हमें क्या करना है, जो पार्ट वन है जिसमें हमें पता चलेगा कि यार ये लाइन पढ़ते ही हमें समझ में आएगा यार ये हमने पढ़ा हुआ है, हमारा माइंड उस चीज़ को रिलेट करेगा। और जो चीज़ आपको ऐसा लगेगा कि यार ये तो मैंने कभी सुना ही नहीं, ये पढ़ा ही नहीं, पूरा चैप्टर खत्म हो गया, उस चीज़ को हम वहीं समझेंगे। समझ में आया? तो दो पार्ट कैटेगरी है इन एमसीक्यूज की। अब आपको पता क्यों ऐसा क्यों लगा कि आपको ऐसा ये एमसीक्यू की दो कैटेगरी क्यों बनाई मैंने, रीजन क्या है? रीजन ये है कि पूरा बिजनेस कम्युनिकेशन हमने पढ़ने के बाद एक बार भी रिवाइज नहीं करा, पहला रीजन। दूसरा, हमने याद नहीं करा, हमने सिर्फ पढ़ा पढ़ा है। पढ़ने में और याद करने में फर्क होता है। पढ़ने में क्या होता है, जब हम एक चैप्टर, दो चैप्टर, तीन चैप्टर पढ़ते हैं तो तीसरा चैप्टर पढ़ने के बाद हम पहला भूल जाते हैं। जब याद करना होता है तो हम पहला, दूसरा, तीसरा सब याद रखते हैं। तो याद करने में और पढ़ने में डिफरेंसेस होता है, है ना? क्लियर कह रहा हूं मैं, सही बातें कह रहा हूं? अब पहला पढ़ोगे, पढ़ा और याद करना फर्क होता है। हमने सिर्फ पढ़ा है, हमने कॉन्सेप्ट को पढ़ा है, क्या है उसका मतलब समझा है, इसलिए वो हिट करेगी दिमाग में एमसीक्यू। पर अगर हम उसको अंदर याद करते, एक एक लाइन याद करते, तो हमें जो दूसरा पार्ट ऑफ कैटेगरी है वो भी आ जाता। तो आपको कुछ ऐसे एमसीक्यू यहाँ पर दिखाई देंगे कि जो आपके समझ से परे होंगे, जो आपको समझ नहीं आएंगे।
पढ़ने के बाद आपको समझ ही नहीं आएगा इसका आंसर क्या होना चाहिए। और कुछ ऐसे एमसीक्यू होंगे इसके आप दिमाग में रिलेट करेगा कि यार ये चीज़ मैंने पढ़ी थी, क्योंकि वो मेन मेन पॉइंट थे इसलिए वो है। तो हमें क्या करना है, कुछ ऐसे एमसीक्यू जो हमारे दिमाग में समझ नहीं आ रहे, हमें उसको क्लियरली क्लियर नहीं हो रहे, हमें उसका आंसर नहीं पसंद, हमें मतलब नहीं समझ आ रहा, उसका मतलब हम वहीं पर सीखेंगे और वहीं उसका आंसर याद करेंगे। और जो एमसीक्यू हमें पढ़ते ही हिट कर रही है हमारे दिमाग में, उसके लिए तो आपने पढ़ा ही है पूरा सिलेबस। क्लियर हो गई बातें? तो कैसे करना है समझ में आ गया आपको, है ना। तो आइए, तो टोटल 44 एमसीक्यू है। आज की क्लास के बाद मुझे रात तक इस 44 एमसीक्यू को 10 बार कर कर दिखाना है। 5 बार आज करना है, 5 बार कल करना है। क्या बोला मैंने? मुझे जितने भी बच्चे यहाँ पर है वो मुझे 10 बार ये एमसीक्यू करके दिखाएंगे, 5 बार आज और 5 बार कल। 10 बार करने के बाद आप मुझे बताना, एक भी एमसीक्यू ऐसा होगा, पेपर में, पेपर इसी में से आएगा, पहला पेपर है ना, इसी में से आएगा, एक भी अगर एमसीक्यू बाहर आ गया तो मैं कहना नहीं आएगा, क्योंकि इंस्टीट्यूट कभी नहीं चाहेगा। ये इंस्टीट्यूट की पास्ट एक्सपीरियंस से मैं बता रहा हूँ कि जब भी कोई नया चीज़ इंस्टीट्यूट डालता है वो हमेशा स्टडी मैट से पूछता है, अपने ही स्टडी मैट से पूछता है। पहले भी ऐसा होता था, जब 2016 सिलेबस था, जब नया नया आया था, पूरा पूरा लॉ के 50 एमसीक्यू, 25 एमसीक्यू आते थे तब, 25 के 25 एमसीक्यू पूरा पेपर स्टडी मैट के एमसीक्यू से आता था। और मैंने वीडियो डाल रखी है 2 साल पुरानी, चेक कर सकते हैं आप। पूरा पेपर, पूरा पेपर एक एक एमसीक्यू स्टडी मैट में टिक करके दिखाया था। उस टाइम क्वेश्चन पेपर मिलता था, सब्जेक्टिव पेपर था, क्वेश्चन पेपर मिलता था, टिक करके दिखाते, देखो ये एमसीक्यू ये रहा, ये एमसीक्यू ये रहा, ऐसे। ठीक है। तो क्या करना है, आज क्लास के बाद पांच, अ, पांच बार एमसीक्यू अभी और 5 एमसीक्यू कल करना है, बस इतना करना है। पेपर में 20 में से 20 आएंगे। जैसे कॉस्टिंग में 20 में से 19, 20 में से 20 आते हैं ना, इसमें भी 20 में से 20, 20 में से 19 आएंगे। तरीका देख लो, स्टडी करने का तरीका बता रहा हूं आपको मैं, राइट। आइए स्टार्ट करते हैं। अभी जो लॉ का सर है ना, लॉ का जो है वो भी स्टडी मैट से आएगा, नए स्टडी मैट से नहीं, पुराने स्टडी मैट के एमसीक्यू कर लेना, क्योंकि नए स्टडी मैट में एमसीक्यू है ही नहीं। मैंने एमसीक्यू की आपको लिस्ट भेजी थी, याद है, क्लास भेजी थी आपको एमसीक्यू की। मैंने अकाउंट के सारे एमसीक्यू की क्लास भी भेजी थी आपको, मैंने लॉ के एमसीक्यू की क्लास भी आपको भेजी थी आपके इस व्हाट्सएप पे। अगर आपने देखा हो तो उसमें लॉ के सारे एमसीक्यू, अकाउंट के सारे एमसीक्यू सारे करा रखे हैं। एक बार वॉच तो करिए, स्पीड में ही देख लीजिए, रिवीजन हो जाएगा आपका।
मैंने सब करा रखा है, बस आपको देखना देखना बाकी है। समय होता है तो देखिए, नहीं होगा तो फिर वही फंस जाओगे आप, नंबर कमाएंगे। क्योंकि जितना आप पढ़ोगे उतना ही आपको याद रहेगा, रिटेन रहेगा। अकाउंट के एमसीक्यू की, लॉ के एमसीक्यू की मैं दोबारा भेज दूंगा आज, देख लेना उसको। सारे करा रखे हैं, पूरा सिलेबस कंप्लीट करा रखा है एमसीक्यू की, पूरी सीरीज बना रखी है और पूरा कंप्लीट करा रखा है एमसीक्यू, मत छोड़िएगा उसको। लो जी, बातें खत्म हो गई है, अब आ जाते हैं सीधा question amount. Communication that originate at lower level and flow to higher level. मुझे एक बात बताओ, कहाँ होता है लोअर लेवल? ऊपर होता है नीचे होता है? सर नीचे होता है लोअर लेवल, है ना। अब देखो ये ये कितना सिंपल एमसीक्यू है, पर कुछ ऐसे एमसीक्यू आएंगे देखना आपके दिमाग हिला देगा, क्योंकि मेरा खुद का हिला दिया भैया, उसको मेरे को वहीं बताना है आपको। देखिए ये होता है टॉप लेवल, ये होता है मिडल लेवल और ये होता है लोअर लेवल। ऐसे होता है ना, टॉप लेवल, मिडल लेवल और लोअर लेवल। अगर मैं कहूं लोअर लेवल से फ्लो ऊपर की तरफ कर रहा है टॉप लेवल की, तो ये अपवर्ड डायरेक्शन हुआ या डाउनवर्ड हुआ? अपवर्ड हुआ, ये तो हमें दिख ही रहा है। देखो कितना सिंपल है, तो बोलते हैं अपवर्ड कम्युनिकेशन। लोअर लेवल से जब अपर लेवल की टॉप लेवल की तरफ जाएगा उसको क्या कहेंगे? अपवर्ड कम्युनिकेशन कहा जाएगा। सिंपल है, खत्म। अपवर्ड कम्युनिकेशन सिंपल हुआ ना, है ना सिंपल। आपको लग रहा है कितना आसान है, आगे आते आएगा देखना कितना आसान है, कितना मुश्किल है। Communication along employee among employee at a same level in organization structure is called. क्या बोला? Communication among employee at a same level. For example, पहले मैं इसका मतलब बताऊंगा आपको, ऐसे थोड़ी ना। एक डिपार्टमेंट वन है, ठीक है, और एक डिपार्टमेंट टू है। डिपार्टमेंट वन में तीन लेवल है, ठीक है जी, टॉप, मिड और लोअर। और डिपार्टमेंट टू में भी तीन लेवल है, टॉप, मिड और लोअर, टॉप, मिड और लोअर। मैं कह रहा हूं देखिए, जो लोअर डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय है और इस वाले लोअर डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। बताओ इसको क्या कहते हैं, ये पूछ रहा है आपसे क्वेश्चन में, क्या कहते हैं? लोअर लेवल के सिमिलर लेवल के एम्प्लॉय आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, इसको क्या कहते हैं बताओ? डायगोनल तो नहीं कहते, क्यों? क्योंकि डायगोनल ऐसे होता है टेढ़ा, है ना, डायगोनल टेढ़ा होता है। देखो ना, अगर मैं कहता यहाँ के एम्प्लॉय और यहाँ के एम्प्लॉय आपस में कम्युनिकेट करते तो मैं कहता डायगोनल बन गया, या यहाँ से यहाँ डायगोनल हो गया। ये तो सेम लेवल, इसको बोलते हैं लेटरल, लेटरल कम्युनिकेशन। भूल गए मुझे पता है, क्या कहते हैं इसको? लेटरल कम्युनिकेशन कहते हैं।
हाँ बहुत बढ़िया, आंसर नहीं देखना, आंसर बुक बंद कर दो, बुक बंद कर दो, ईमानदारी से कर दो बंद। जब तक दिमाग नहीं लगेगा नहीं आएगा, नहीं आएगा। सोचो ना, आप खुद सोचो, बुक खोलो मत, बुक मत खोलो, आना होगा आएगा, नहीं आना होगा नहीं आएगा, सिंपल। आ जाएगा तो कमेंट कर देना, जो आपके दिमाग में आ रहा है वो कमेंट कर देना, नहीं आएगा तो जय राम जी की कोई बात नहीं जी, हम क्या करते हैं सीख लेंगे उसको वहीं पर, क्या दिक्कत है। ठीक है सर। तो लेटरल कम्युनिकेशन कहा जाता है जब सेम लेवल पर एम्प्लॉय कम्युनिकेट करते हैं, जिसको हॉरिजॉन्टल भी कहा जाता है। लेटरल को भी हॉरिजॉन्टल, मतलब हॉरिजॉन्टल ही हो गया, सेम लेवल है। ठीक है सर। चलो जी, पहला पॉइंट क्या था? अच्छा पहला बताओ, इधर देखो याद कैसे करना है। कम्युनिकेशन that lower level से अपर लेवल पे जाएगा तो क्या होगा? अपवर्ड कम्युनिकेशन होगा। ठीक है जी। दूसरा, अगर सेम लेवल के एम्प्लॉय आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल, जिसको हम लेटरल कम्युनिकेशन भी कहते हैं, पढ़ा था हमने कम्युनिकेशन वाले चैप्टर में। आ जाइए आगे, which of the following should be avoid in a group discussion. Group discussion में क्या हमें अवॉइड करना चाहिए? Positive body language, positive body language तो अच्छा होता है ना। लीडरशिप इनिशिएटिव, यस ये भी अच्छा होता है। गलत स्टेटमेंट बोलना या कॉन्फिडेंस, सर साफ साफ दिख रहा है ग्रुप डिस्कशन में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आप खड़े होकर लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए कि खड़े होकर आप बोल सके हो, है ना। और पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज, ऐड के नहीं, हाँ वही क्या हाल है, जान लग रहा है, लड़ाना बदमाश हो रही है, हैं? ऐसे नहीं बोलना ना। पॉजिटिव फॉल्स स्टेटमेंट मतलब जब आप ग्रुप डिस्कशन में खड़े होकर बोलो तो कुछ जब बोल रहे हो वो गलत नहीं होना चाहिए, फॉल्स स्टेटमेंट। बताओ सिंपल तो सिंपल। अब ये आ रहा है ना दिमाग में, हिट कर रहा है ना, आने तो आगे आगे आएगा ना तब अब तोते उड़ेंगे सारे। चलो अब दोबारा से एक बार रिपीट करते हैं। मैं रिपीट, देखिए वो बच्चा जिसको लगता है कि ऐसा बार बार रिपीट कराने से टाइम का वेस्टेज है, निकल लो, साफ कह रहा हूं चले जाओ। हाँ हाँ बिल्कुल, क्योंकि बहुत बच्चे कमेंट करके कहते हैं सर एक ही चीज बार बार बता रहे हो, टाइम वेस्ट कर रहे हो, भाई चले जाओ, हाथ जोड़ के कृपया है आपसे चले जाइए, क्योंकि मेरा पर्पस आपको यहाँ पर सिर्फ बताना नहीं है, मेरा पर्पस याद कराना है, मेरा पर्पस याद कराना है। तो जो यूट्यूब पर तो डालूंगा ये वीडियो, तो जो बच्चा अगर ये कहता है कि बार बार रिपीट करने से मेरा टाइम खराब हो रहा है तो आप जा सकते हैं, धन्यवाद आपका, क्योंकि मेरा पर्पस यहाँ पर याद कराना है और मैं एक ही चीज बार बार रिपीट करूंगा। आज आप शुरू से पढ़ेंगे, मैं याद करा दूंगा, मैं बता रहा हूँ यहीं के चालीस के चालीस याद करा दूंगा आपको मैं, चौवालीस के चालीस, मुझे पता ना पेपर यहीं से आने वाला है। पहला, लोअर लेवल से अगर अपर लेवल पे जाएंगे तो क्या होता है, अपवर्ड कम्युनिकेशन होता है। बस सुनते जाओ ना, आप बोल रहे हो कि आपकी एनर्जी वेस्ट हो रही है, नहीं हो रही, बैठकर देख ही तो रहे हो, सुनने में क्या जा रहा है, कान दर्द हो रहा है, चले जाओ।
मैं बोल रहा हूं ना, मेरी एनर्जी वेस्ट हो रही है, होने दो, कोई बात नहीं, मैं करने तैयार हूं। दूसरा आ जाओ, अगर सेम लेवल के एम्प्लॉय आपस में बात कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, क्या बोलेंगे? लेटरल कम्युनिकेशन कहेंगे। लेटरल ग्रुप डिस्कशन में क्या नहीं करना चाहिए? फॉल्स स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए। क्या नहीं देना चाहिए? फॉल्स स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए। बताओ, तो हो गए तीनों याद? याद कराऊंगा <laughs> यहीं पर, कुछ हो जाए आज यहीं याद कराऊंगा। एक एक टिप्स पे याद नहीं करा देना, चौथा कराऊंगा फिर चारों पढ़ाऊंगा, पांचवा कराऊंगा फिर पांचों पढ़ेंगे दोबारा। Which business communicate use provide a bird eye view on a matter? क्या बोल रहा है? कौन सा ऐसा बिजनेस कम्युनिकेशन है जो बर्ड आई व्यू प्रोवाइड करता है किसी भी मैटर में? अब ये बर्ड आई व्यू क्या होता है? पहले तो बर्ड आई व्यू का मतलब होता है कि आप एक ओवरव्यू देख लो। क्या देख लो? एक ओवरव्यू, मतलब शॉर्ट टाइम में आप ज्यादा चीजें समझ पाओ, इसको कहते हैं प्रेजेंटेशन। क्या कहते हैं? Presentation. Bird eye view presentation. जब आप किसी को प्रेजेंट करते हो तो आप पावर पॉइंट में प्रेजेंट करते हो, तो आप क्या करते हो? शॉर्ट टाइम में ज्यादा चीजें बता देते हो, इसी को कहते हैं बर्ड आई व्यू। फोर्थ, तो कौन सी ऐसी बिजनेस कम्युनिकेशन है जो आपको बर्ड आई व्यू प्रोवाइड करता है मैटर में? क्या? प्रेजेंटेशन। आओ शुरू से आज आज अगर कम्युनिकेशन लोअर लेवल से अपर लेवल पे जाएगा तो क्या होता है बताओ? अपवर्ड कम्युनिकेशन होता है। बहुत बढ़िया। दूसरा मुझे एक बताओ, अगर सेम लेवल के एम्प्लॉय आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं तो क्या होता है? लेटरल कम्युनिकेशन होता है। ओहो हो हो। तीसरा बताओ, ऐसा कौन सा मेथड है, ऐसा कौन सा चीज है जो हमें अवॉइड करनी चाहिए ग्रुप डिस्कशन में? फॉल्स स्टेटमेंट। बताइए, आ जाओ दोबारा। एक बात बताओ, ऐसे कौन सी बिजनेस कम्युनिकेशन मेथड है जो आपको किसी भी मैटर में बर्ड आई व्यू देता है? बर्ड आई व्यू मतलब शॉर्ट टाइम में ज्यादा चीजें बता देना, प्रेजेंटेशन। क्या बोलेंगे? प्रेजेंटेशन। बहुत बढ़िया। अब आ जाओ, how many type of communication take place in an organisation? कितने टाइप की कम्युनिकेशन? रट लो यार, कितने टाइप की कम्युनिकेशन होती है बताओ सर? कितने टाइप की कम्युनिकेशन होती है एक ऑर्गेनाइजेशन में? पांच टाइप की होती है, पांच टाइप की। मुझे याद नहीं है, सही में याद नहीं है, मैं खुद भूल गया हूँ। पांच टाइप की होती है ये पता है मुझे। सर कौन कौन सी होती है? आपके पास स्टडी मटेरियल है, उठाओ स्टडी मटेरियल, देख लो टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन। और कौन कौन सी मत पूछो यार, पांच टाइप की होती है, हमें इतना पता है बस। देख लो ना यार, मैं, मैं दिखा देता हूँ आपको बिजनेस कम्युनिकेशन देख लेते हैं। मैं सही में भूल गया हूँ यार, मैं खुद भूल गया हूँ, मैं तुमसे क्या उम्मीद रखूँ। याद मैं सारे करा दूंगा आज, चाहे एक घंटा लग जाए मुझे।
देखो यहाँ पढ़ा था हमने types of business communication, fourth chapter. ये नहीं है, मैं एक काम करता हूँ दोबारा स्टडी मटेरियल खोल लेता हूँ, वहीं पर देख लेते हैं ना, सारे याद करा दूंगा आज ही। ऐसे कैसे याद नहीं होते तो मैं एमसीक्यू मैं भी देखता हूँ। अभी चालीस के चालीस टिप्स मैंने याद करा दिए तो नाम बदल देना मेरा, पढ़ाना छोड़ दूंगा मैं। और बताओ, पेज नंबर 161, बच्चे ने बता दिया, धन्यवाद। 5 करोड़ 7 करोड़, धन्यवाद। टाइप्स ऑफ बिजनेस कम्युनिकेशन देखिए जरा कहाँ है रे टाइप्स, कहाँ है इसमें? हाँ तो 4 ही दिखा रहा है। ये देखो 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 देखो, एक चीज तो बता दूं, ये देखो, horizontal communication is a communication that plays among the employee on the same organization level, it is known as lateral communication. ओहो, ये तो 4 दिखा रहा है, 5, 1 2 3 4, 4 है भैया यहाँ तो। और कहीं भी पढ़ाया था क्या सर? 4 टाइप के बिजनेस कम्युनिकेशन होते हैं, 5 के नहीं होते, 4 ही दे रखे हैं सर। बताओ, बुक की अपने जवान की पक्की नहीं है, बताओ बुक क्या करा जाए, क्या उम्मीद रखे? ये देखो ना, यहाँ लिखा हुआ है types of business communication, the following are the different type of communication in in informal communication. Informal communication के अंदर कम्युनिकेशन होता है।
ये तो इनफॉर्मल में है, रुक जाओ यार, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये नहीं, ये नहीं, ये वाला नहीं, इनफॉर्मल वाला नहीं, ये ये वाला दोस्तों, फ्लो ऑफ कम्युनिकेशन, एक दो तीन चार, मीडिया यूज ड्यूरिंग कम्युनिकेशन नहीं, तो फॉर्मल और इनफॉर्मल, चार टाइप है यार, चार ही है सर, चार करो इसको, गलत क्यों दे रखा है फिर बुक में, चार टाइप कर दो उसको, चार टाइप के बिजनेस कम्युनिकेशन होते हैं सर, चार टाइप के, ही होगा इसका आंसर, ठीक है ना। How many type of communication take place in an organisation? चार, अपवर्ड, डाउनवर्ड, हॉरिजॉन्टल, डायगोनल, चार टाइप के बिजनेस कम्युनिकेशन हमें देखने को मिलते हैं। अब अब दोबारा से आ जाओ, बोर हो रहे हो, याद कराना है, बताओ कम्युनिकेशन लोअर लेवल से अपर लेवल जाएगा क्या होगा, अपवर्ड कम्युनिकेशन। बताओ कौन सेम लेवल के एम्प्लॉय क्या होगा, हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन, जिसको लेटरल कम्युनिकेशन भी कहते हैं। क्या ग्रुप डिस्कशन में अवॉइड करना चाहिए, फॉल्स स्टेटमेंट अवॉइड करना चाहिए। बर्ड आई व्यू मैटर में क्या हमें बिजनेस कम्युनिकेशन प्रोवाइड करते हैं, प्रेजेंटेशन को बर्ड आई व्यू कहते हैं। कितने टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं, चार टाइप के होते हैं सर, चार, बुक में दे रखा है पांच, चार लिखना है आपको। In which business communication a speaker has to clearly speak for और अगेंस्ट अ टॉपिक। ऐसा कौन सा कम्युनिकेशन है जहां पर एक स्पीकर क्लियरली स्पीक करता है, अगेंस्ट भी जाता है। अगर कोई बात कह रहा है कोई बंदा कि हाँ मैं, मेरा व्यू ये है, तो दूसरा बंदा उठ के कहेगा नहीं आपका व्यू गलत है, तीसरा बंदा कहेगा आपका व्यू सही है। ऐसा कौन सा बिजनेस कम्युनिकेशन होता है बताओ, कौन सा ऐसा बिजनेस कम्युनिकेशन है जहां पर हम, जहां पर हम एक दूसरों के व्यू को समर्थन भी देते हैं और एक दूसरे के व्यू को अगेंस्ट भी होते हैं। डिबेट कहां पर है सर? डिबेट में ऐसा होता है जब हम दूसरे से अगेंस्ट होते हैं, स्पीकर स्पीकर करता है अगेंस्ट और टॉपिक, कुछ बोलता है, न्यूज देख लो ना आप खोलकर, डिबेट देख लो आप कैसे लड़ झगड़ते रहते हैं।
ठीक है, छठा आपके पास आ गया डिबेट। अच्छा, include face to face interaction with customer for closing the sale. Face to face interaction के लिए क्या कहते हैं बताओ बताओ बताओ, आप बताओ, कितना सिंपल है, कितना कितना प्यारा तुझे सबने बनाया, क्या करूं मैं personal selling, face to face में पर्सनली मिलोगे ना, पर्सनल सेलिंग, पता है समझ में आया? Personal selling. Use of coupon sample come under which mode of marketing communication. इसमें कौन सा ऐसा मार्केटिंग कम्युनिकेशन है जहां पर हम कूपन्स का यूज करते हैं, सैंपल देते हैं कि यार हमारा एक सैंपल है, इसको यूज करो, अगर पसंद आएगा तो ले लेना, आप हमारा प्रोडक्ट खरीदो आपको एक कूपन मिलेगा। बताओ कौन सा ऐसा कम्युनिकेशन है? अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया। सेल प्रमोशन, क्या बोलते हैं उसको? सेल प्रमोशन कहते हैं। आओ एक बार दोबारा से पढ़ते हैं। पहले वाले का आंसर क्या है? Upward direction, lower to higher. दूसरे वाले का बताओ, सेम लेवल पे क्या बोलेंगे? Lateral communication. गुड रिलेशन में क्या अवॉइड करना चाहिए? False statement. इसके बाद बर्ड आई व्यू मैटर कौन दिखाता है? प्रेजेंटेशन। कितने टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं? चार टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं। यहाँ पर स्पीकर क्लियरली स्पीक बोलता है और उसको अगेंस्ट में दूसरा बंदा बोलता है, क्या होता है? डिबेट। इसमें फेस टू फेस इंटरेक्शन के लिए कौन सा एडवर्टाइजमेंट मेथड बढ़िया? Personal selling. कूपन और सैंपल कहाँ से प्रमोशन, कौन से कम्युनिकेशन, मार्केटिंग कम्युनिकेशन में? सेल प्रमोशन में दिया जाता है। लो जी, आठ के आठ याद हो गए नहीं हो गए पहले बताओ? आठ के आठ याद हो गए? नौवा देखते हैं। What is the situation called when a bad image of company की, ऐसी कौन सी सिचुएशन है जहां पर कंपनी की बैड इमेज बन जाती है? बैड में सबसे आपको क्या दिख रहा है? कस्टमर सर्विस बैड होता है? नहीं। प्रमोशन बैड होता है? नहीं। पॉजिटिव पर्सनल पीआर क्या बोलते हैं? पर्सनल रिलेशन प्रेजेंट बोलते थे यार, इसको ध्यान नहीं आ रहा। पब्लिक, पब्लिक रिलेशन बोलते थे शायद कुछ। चाहिए नेगेटिव, नेगेटिव मतलब नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, साफ साफ कहानी आ रही है। बैड इमेज का मतलब है नेगेटिव इंपैक्ट पड़ना, है ना। तो B will be the right answer. खत्म। इसके बाद बिजनेस कम्युनिकेशन हेल्प करता है स्टैब्लिश करने में dash when marketing, dash when marketing, professionalism, rudeness, negativity और कैजुअलनेस। अरे बिजनेस कम्युनिकेशन क्या एस्टेब्लिश करता है सर? कितना सिंपल है यार। भाई रूडनेस क्यों करेगा? हम तो कहते हैं बिजनेस कम्युनिकेशन अप्लाई करो अपने अंदर, रूडनेस, नेगेटिव, ये सब चीजें क्यों करेगा? प्रोफेशनलिज्म करेगा ना। कितना सिंपल हुआ, जनरल क्वेश्चन है ये तो। प्रोफेशनलिज्म दस हो गए भाई, दस याद कर लिए जी।
एक बार दोबारा से दस के दस दोबारा से एक बार रिपीट करेंगे, रिपीट करेंगे, रिपीट, जस्ट रिपीट, जल्दी जल्दी करेंगे। लोअर लेवल से अपर लेवल पे जाएंगे, क्या बोलेंगे? अपवर्ड कम्युनिकेशन। दूसरा, सेम लेवल के एम्प्लॉय कम्युनिकेट करते थे, क्या बोलते हैं? Lateral communication. ग्रुप डिस्कशन में क्या अवॉइड करना चाहिए? False statement. इसके बाद बर्ड आई व्यू क्या देता है? प्रेजेंटेशन। कितने टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं? चार टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं। आपके पास एक बंदा स्पीकर अपनी बात रख रहा है, दूसरा बंदा उसके अगेंस्ट जा रहा है, कहाँ होता है? डिबेट में। इसके बाद कस्टमर को कस्टमर से डायरेक्टली फेस टू फेस बात करना, उसको बोलते हैं पर्सनल सेलिंग। इसके बाद क्या होता है? कूपन और सैंपल जहां दिया जाता है सेल को बेचने, सेल करने के लिए, उसको बोलते हैं सेल प्रमोशन। इसके बाद ऐसा कौन सी चीज है, सिचुएशन है जहां पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है कंपनी के ऊपर, नेगेटिव पीआर, ठीक है। इसके बाद बिजनेस कम्युनिकेशन क्या करता है? प्रोफेशनलिज्म बिल्ड करता है। खत्म हो गए दस के दस याद, दस याद हो गए सर? पांच है, देखना एक बार, मैंने अभी चेक करा, ये देखो एक बार देखना, पांच बता दिए इन्होंने तो। देखो इधर देखो, आगे लिखा है चार, यहाँ दे रखे पांच। यहाँ देखिए वर्टिकल कम्युनिकेशन, ठीक है, वर्टिकल ऐसे वाला, ठीक है, हॉरिजॉन्टल ऐसे, डायगोनल ऐसे, और अपवर्ड डाउनवर्ड, पांच ही तो हुए। गलत सलत पढ़ रहे हो, पांच ही तो हुए दोस्तों। देखो कौन कौन से पांच है, एक तो वर्टिकल, ठीक है ना, दूसरा हॉरिजॉन्टल, देखो वर्टिकल ऐसे होता है, ओ वर्टिकल ऐसे होते हैं, हॉरिजॉन्टल ऐसे होता है, फिर होता है डायगोनल, डायगोनल ऐसे होता है, फिर होता है अपवर्ड, अपवर्ड ऐसे होता है, फिर होता है पांचवा डाउनवर्ड। सर पांच ही है वो, गलत हो जाता अभी, डाउनवर्ड। पांच टाइप के कम्युनिकेशन होता है, मजे हो गए थे अभी, दो नंबर जाते सीधे सीधे। सर वर्बल और ये पार्ट है सर, ये पार्ट है, जो टाइप्स ऑफ है ना वो ये है, बाकी सब पार्ट है, जैसे इनफॉर्मल फॉर्मल, ये एक अलग डिफरेंट हो गया। जो टाइप बोल रहा है ना पांच, जो हमें क्वेश्चन में पूछा पांच टाइप, ये भी एक टाइप है इनफॉर्मल फॉर्मल, पर जो क्वेश्चन में हमें आप पूछ रहा है वो ये पांच पूछ रहा है, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, डायगोनल, अपवर्ड और डाउनवर्ड। पर यार ये धोखा नहीं है, एक बात बताओ यार, सीधा सीधा ऊपर दे देते यार, कंफ्यूज कर रहे हो तुम, हैं?
हम मौत आ रही थी देने में, यहाँ मौत आ रही थी क्या देने में? Vertical, upward, downward, diagonal, vertical और लिख देता, सीधे सीधा कहानी खत्म हो जाती। वर्टिकल में ही तो अपवर्ड डाउनवर्ड आ जाएगा, नहीं नहीं अलग है, अपवर्ड डाउनवर्ड अलग है। अपवर्ड में सिर्फ एरो ऊपर की तरफ जाता है, डाउनवर्ड में एरो सिर्फ नीचे की तरफ जाता है। हाँ आप कह सकते हो वर्टिकल का पार्ट होगा, पर वर्टिकल एक अलग होगा। वर्टिकल में अपवर्ड डाउनवर्ड दोनों बोल सकते हैं। मैं अपवर्ड में खड़ा हूँ, आप डाउनवर्ड में खड़े हो, मैं आपसे बात करूंगा, आप मेरे से बात कर सकते हैं। ये हो गया। आप आप मेरे को इन्फॉर्मेशन देंगे, मैं आपको। अपवर्ड डाउनवर्ड, वर्टिकल में दोनों ऊपर साइड होता है, पर अपवर्ड में सिर्फ ऊपर ऊपर होता है, डाउनवर्ड में सिर्फ नीचे नीचे होता है। ठीक है सर, ये होता है, फर्क है। पांच है यार, गलत सलत मत कराओ, एक बार दोबारा रिवाइज करेंगे, एक बार दोबारा दस के दस रिवाइज करते हैं। ठीक है, पांच है यहाँ, पांच, पंच पंच, फिर करेंगे, फिर क्या करेंगे, ग्यारह से पंद्रह तक करेंगे, फिर रिवीजन करेंगे, ऐसे करेंगे, पांच पांच करके रिवाइज करेंगे दोबारा। आ जाओ, पहला याद हो गया यार, ऐसे याद हो गए तो। अपवर्ड लोअर लेवल से अपर लेवल पे जाएगा तो अपवर्ड कम्युनिकेशन होगा, ठीक है। सेम लेवल पे एम्प्लॉय बात करेंगे तो क्या होगा, लेटरल कम्युनिकेशन। इसके बाद ग्रुप डिस्कशन में क्या वर्ड करना चाहिए, फॉल्स स्टेटमेंट। इसके बाद जहां पर एक पर्सन दूसरे पर्सन के अगेंस्ट रहता है बात करते वक्त, स्पीकर में स्पीक करते हुए, डिबेट। कितने टाइप के कम्युनिकेशन होता है, पांच, पांच, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, डायगोनल, अपवर्ड और डाउनवर्ड। स्पीकर जब डिबेट यहाँ भी था क्या, अच्छा ये था bird eye view. Bird eye view क्या चीज दिखाता है, स्टेटमेंट, प्रेजेंटेशन। डिबेट में क्या होता है, वहां पर एक स्पीकर बोलता है, दूसरा उसके अगेंस्ट होता है। इसके बाद पर्सनल इंटरेक्शन, अगर कस्टमर से फेस टू फेस सेल कराएंगे तो क्या बोलेंगे, पर्सनल सेलिंग। इसके बाद कूपन और सैंपल देने के बाद अगर करेंगे तो सेल क्या बोलते हैं, सेल प्रमोशन कहते हैं। इसके बाद जो ऐसी कौन सी सिचुएशन है जब नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है बिजनेस के ऊपर, नेगेटिव पीआर। इसके बाद बिजनेस कम्युनिकेशन क्यों हमें एस्टेब्लिश करना चाहिए, क्योंकि हमें प्रोफेशनलिज्म सिखाता है। हो गया दस के दस याद, कोई दिक्कत? चलो अब ग्यारह से करते हैं पंद्रह, ग्यारह से बीस करते हैं, फिर दोबारा रिवाइज करेंगे एक बार, ठीक है ना। ग्यारह से बीस तक जाते हैं। Participate involve in process of communication must be judgmental, open minded, both A and B. आप मुझे बताओ, कोई भी पार्टिसिपेशन जब कम्युनिकेशन के प्रोसेस में आता है, क्या वो जजमेंटल होना चाहिए, हर वो किसी को जज करेगा? क्या वो ओपन माइंडेड होना चाहिए या दोनों होने चाहिए, जजमेंटल भी ओपन माइंडेड? आप खुद बताओ यार, ये कितना सिंपल क्वेश्चन है।
क्या हमें जजमेंटल होना चाहिए अपनी लाइफ के अंदर? आप खुद बताओ। छोड़ो कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर आपके पास कोई अधिकार है कि आप किसी को जज करो? करते हैं ना लोग, लड़कियों को जज करने लग जाते हैं अगर वो छोटे कपड़े पहनती है तो, कहते हैं ये देखो लड़की कितने छोटे कपड़े पहनती है, अरे तेरे को क्या मतलब है, तो अपना काम कर। तो जजमेंटल नहीं होना है, है ना। तो लोग इंसान क्या करने लगाते हैं, जज करने लग जाते हैं, इसलिए कहते हैं जजमेंटल मत हो भैया, किसी को जज नहीं करो, आपके पास कोई अधिकार नहीं है कि आप किसी को जज करते हो, वो जैसे मर्जी कपड़े कह रहे हैं उसकी मर्जी है वो, है ना। तो जजमेंटल क्या होना चाहिए, ओपन माइंडेड होना चाहिए। देखो सिंपल है ना, ओपन माइंडेड होना चाहिए। Which of the following is not one of the eight C of communication? Eight C of communication मैंने आपको बताया था, एक बार आप उस लाइन को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, बट इसके अंदर मैं आपको बता देता हूं क्या नहीं था। देखिए ये तीन थे, कंसिडरेट, कॉन्सेंट्रेट और कंसिस्टेंस। क्रूसनेसनेस नहीं था, क्या नहीं था, क्रूसनेसनेस नहीं था उस एट सी के अंदर। तो ये आपको याद जरूरी थोड़ा ना एट सी याद करो, यही याद कर लो ना क्या नहीं है। आठ याद करने से अच्छा एक याद कर लो कि जो नहीं है, क्रूसनेसनेस, ये एट सी के अंदर नहीं आता। तो पहले का आंसर क्या है कि कौन सा जब पार्टिसिपेट कोई पर्सन कम्युनिकेशन के प्रोसेस में आता है तो उसको ओपन माइंडेड होना चाहिए। एट सी के अंदर क्या नहीं आता, क्रूसनेसनेस नहीं आता। ठीक है जी। Need a proper grammar syntax come under which C of communication. Communication के अंदर कौन से ऐसे सी ऑफ कम्युनिकेशन है जिसके अंदर प्रॉपर ग्रामर आनी चाहिए, प्रॉपर ग्रामर आनी चाहिए। देखिए एट सी ऑफ कम्युनिकेशन पढ़ा था तो सबसे पहले आपने पढ़ा था कंप्लीटनेस। कंप्लीटनेस के अंदर यही होता है कि आप जब कोई चीज बोलते हो तो प्रॉपरली बोलो, आधी अधूरी बात मत करो कि मुझे जाना है, ये गलत है। अरे पहले बताओ ना कहाँ जाना है, कब जाना है, प्रॉपर वे में, कंप्लीटनेस। तो कंप्लीटनेस ऐसे होता है जहां पर आप प्रॉपर ग्रामर का यूज करते हैं, आधी अधूरी बातें नहीं शेयर करते। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको शेयर करनी है, क्या करनी है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको शेयर करनी है। नहीं नहीं नहीं, एक मिनट को, कंप्लीट इंफॉर्मेशन तो शेयर करनी है, ग्रामरनेस नहीं आएगा ना, ग्रामर में आएगा करेक्टनेस। आई थिंक मिस्टेक हो गई, करेक्टनेस आएगा ग्रामर में। प्रॉपर ग्रामर मतलब अगर आप ग्रामेटिकली मिस्टेक करो तो आप इनकरेक्ट इनकरेक्ट हो, करेक्टनेस ये आएगा सर। कंप्लीटनेस में तो ठीक है कि हम तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए, आधी अधूरी जानकारी नहीं। तो यहाँ पर ग्रामेटिकली कोई बात नहीं आ रही, ग्रामेटिकली बात आ रही कि आप अगर ग्रामेटिकली मिस्टेक करो, ऐसे स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, मीनिंग ग्रामर का अलग कर दिया, इनकी जगह आई लगा दिया, दैट की जगह दोज लगा दिया, ग्रामेटिकली जब मिस्टेक करते हैं उसको इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन कहते हैं, इनकरेक्ट स्टेटमेंट कहते हैं। तो correctness word will be the right answer for this question number thirteen. तो ग्रामेटिकली के लिए correctness will be the right answer.
आ जाओ सर 14। अगर मैसेज छोटा है, if a message is short and to the point, the message said to be correct, concise, coherent and complete. अगर मैसेज छोटा है और हम टू द पॉइंट बात करते हैं तो मैसेज को हम क्या कहेंगे? Message, the message is said to be concise कहते हैं sir, concise. Message is said to be concise. दिखाता हूं मैं आपको एट सी ऑफ कम्युनिकेशन, तेरह, eight C of effective communication, clarity, conciseness. देखिए लिखा है ऑल मैसेज शॉर्ट, डायरेक्ट और टू दी पॉइंट, तो उसके लिए क्या होगा? कंसिसनेस। इतना बड़ा लिखने से अच्छा कि यार मैं इस जगह पर, इस जगह पर अपनी नई ब्रांच खोलूंगा, ऐसा ऐसा होगा, ये हो, इधर लिख दो ना मेरे को एक नई ब्रांच खोलनी है। मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। कंसिसनेस, कंसिसनेस में ही आपका राइट आंसर है। जहाँ पर हम short message to the point message करते हैं तो वहाँ कंसिसनेस कहा जाता है। ठीक है, पूरा लिखा conciseness. 15, the way the information is describe और ट्रांसलेट इनटू मैसेज। ऐसा कौन सा वे है, इंफॉर्मेशन है जो मैसेज को डिस्क्राइब करता है, ट्रांसलेट करता है and put in a verbal and non verbal medium is called feedback, decoding, encoding. मतलब कौन सा वे है जहां पर मैसेज को डिस्क्राइब, इंफॉर्मेशन इज डिस्क्राइब और ट्रांसलेट इनटू मैसेज। इंफॉर्मेशन को जब मैसेज की फॉर्म में डालते हैं, मेरे दिमाग में इंफॉर्मेशन है, मुझे मैसेज में लिखना है, तो जब मैं मैसेज में लिखता हूं तो क्या कहते हैं, डिकोड करना है, इंकोड करना, क्योंकि फीडबैक तो लास्ट प्रोसेस है, फीडबैक तो हो ही नहीं सकता। बताओ आप, इंकोड करना कहते हैं, डिकोड करना कहते हैं। डिकोड का मतलब क्या है, मैसेज पढ़ने के बाद उसको समझना, दैट इज कॉल्ड डिकोड। समझ लो, पहले मैं आपको बताता हूँ, मेरे दि-, मेरे को एक मैसेज देना है आपको, ठीक है, तो मैं आपके मैसेज लिख रहा हूँ, तो मेरे माइंड में इंफॉर्मेशन है वो मैं लिख रहा हूँ, इसको कहते हैं इनकोडिंग करना। आप लिख रहे हो, इनकोड कर रहे हो, मैसेज लिख रहे हो, मैसेज मैंने आपको भेजा तो आप मैसेज को पढ़ोगे और समझोगे, इसको कहते हैं डिकोड करना, पढ़ने के बाद समझना, डिकोड, माइंड की इंफॉर्मेशन को लिखना इंकोड, एंड देन फिर आप रिप्लाई करोगे फीडबैक। तो यहाँ पर क्या है, मैसेज को हम इंफॉर्मेशन से मैसेज में पुट कर रहे हैं, कोई हमारे दिमाग में इंफॉर्मेशन को मैसेज लैंग्वेज में पुट कर रहे हैं, तो इसको इनकोड कहते हैं। क्लियर? इनकोड या encoding. Affirmation comment with regard future behaviour, affirming comments, affirming comment with regard to future behaviour is called positive feedback, negative feedback, positive, positive feedback है, नेगेटिव फीड फॉरवर्ड है, पॉजिटिव फीड फॉरवर्ड है और रिकॉर्डिंग है।
पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा, देखो इनकोडिंग मैसेज में कन्वर्ट हुआ, डिकोड और रिसीवर, ये देखिए ये आ गया वो। Positive feed forwarding, it basically mean affirming comment with regard to the future behaviour. आ गया, देखो पहली लाइन में लिख दिया जी, खत्म। ऐसे आते हैं देखो एमसीक्यू घुस घुस के अंदर से। एक मिनट दीजिए बस, चार्जिंग हटा दूं फोन से, थोड़ा सा रेस्ट लेते हैं दोस्तों, क्योंकि क्या हो रहा है बहुत देर से बोल रहा हूँ, लगातार एक दो घंटे हो गए मुझे बोलते हुए। जरा पढ़ना इन सबको, ठीक है। ये क्या होता है सर, अफर्मिंग कमेंट क्या होता है? अफर्मिंग का मतलब होता है जब भी आप कोई बात दावे के साथ कहते हो, दावे के साथ कहने का मतलब क्या हुआ, आपको पता है वो बात सही है, आप कंफर्म्ड हो उस बात के लिए, अफर्मिंग कमेंट कहते हैं उसको। दावे के साथ जब आप कोई बात कहते हो उसको अफर्मिंग कमेंट कहते हैं, और उसको क्या कहते हैं, पॉजिटिव फीड फॉरवर्ड, फीडबैक नहीं, feed forward, right. Positive feed forward, third be the C will be the right answer. आगे आ जाओ, फिर से पढ़ो। नेगेटिव फीड फॉरवर्ड मतलब पॉजिटिव फीड फॉरवर्ड का उल्टा, अफर्मिंग। जब आप दावे के साथ बात नहीं कहते, अंदाजा लगाते हो, तो वो नेगेटिव फीड फॉरवर्ड होता है। Positive feedback means affirming comment with regard to past behaviour, future behaviour और पास्ट बिहेवियर। जब आप दावे के साथ कहते हो कोई बात कि भाई पास्ट में ऐसा हुआ था, मैं इस बात पे कंफर्म्ड हूं, पास्ट में ये बात हुई थी, अरे तुझे पता है कल उसकी लड़ाई हो गई थी, सही में क्या? हाँ भाई मैं कंफर्म्ड हूं, कल लड़ाई हुई है उसकी। दैट इज कॉल्ड पास्ट की बात पे दावा कर रहे हो आप। पॉजिटिव फीड वर्क फीडबैक, इसको बोलते हैं पॉजिटिव फीडबैक। यार कल ना शेयर, यार कल पता है क्या हुआ, कल आपका एक इस, इस क्या कहते हैं, कल आपके पास आपकी एग्जाम फॉर्म का प्राइस बढ़ जाएगा, कल आपका एग्जाम फॉर्म खत्म हो जाएगा, कल लास्ट डेट एग्जाम फॉर्म भरने की। तो फ्यूचर बिहेवियर पे जब आप दावे के साथ कुछ बोल रहे हो, that is called positive feed forward, right. समझा भी रहा हूं आपको, भूल गए हो तो। क्लियर हो रही है चीजें? पॉजिटिव फीड फॉरवर्ड और पॉजिटिव फीडबैक। फीडबैक होता है हम पास्ट की बातों पे करते हैं, फीड फॉरवर्ड होता है फ्यूचर की बात पे करना, ठीक है सर। और नेगेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव का उल्टा। जब हम जब हम negative feedback is opposite of positive feedback, it include corrective comment with regard to past behaviour. Corrective comment, past में ऐसा हुआ था, आपने कुछ बातें बोली, कह रहा नहीं सर ये नहीं हुआ था पास्ट में, गलत बोल रहे हो आप। करेक्टिव कमेंट मतलब आप कोई आपको बोल रहा है कि यार भाई पास्ट में ऐसा हुआ था, कल उसकी लड़ाई हो गई थी, वो कह रहा नहीं भाई कल नहीं हुई थी लड़ाई। करेक्टिव कमेंट मतलब आप करेक्ट कर रहे हो अगले बंदे को पास्ट की बातों को लेकर, क्योंकि पॉजिटिव का उल्टा है। तो नेगेटिव फीडबैक के अंदर हम करेक्टिव कमेंट करते हैं, जो बात आप दावे के साथ कहते हो, अफर्मिंग कमेंट करते हो, उस पर हम करेक्टिव करते हैं उसको। होप आपको ये बात समझ में आ गई है। That is called negative, that is called negative feed for feedback, negative feedback, corrective comment with regard to past negative. Corrective comment के लिए नेगेटिव फीडबैक होगा, अफर्मिंग कमेंट के लिए फ्यूचर के लिए। आपको बात समझ लीजिए, अब आप बस ये समझिए, तीन बातें आपको कहूंगा मैं। कहाँ गया यार पेन, पेन गायब, लो जी लो कर लो बात, अरे मिल गया मुझे। देखो मैं आपको बात कहूंगा, एक होता है अफर्मिंग कमेंट, ठीक है, एक होता है अफर्मिंग कमेंट, ठीक है, अफर्मिंग कमेंट। अफर्मिंग कमेंट के अंदर ये हो सकता है एक फ्यूचर बिहेवियर के लिए हो सकता है और एक पास्ट बिहेवियर के लिए हो सकता है। बात हुई थी अफर्मिंग कमेंट की, फ्यूचर बिहेवियर पास्ट बिहेवियर। एक होता है करेक्टिव कमेंट, करेक्टिव में हम किसी को सही करते हैं, और ये कहता है जब दावे के साथ कोई बात बोलते हैं तो अफर्मिंग कमेंट, करेक्टिव कमेंट के लिए वो भी दो तरीके से होता है, फ्यूचर बिहेवियर और पास्ट बिहेवियर, ठीक है सर। इसे समझो, अगर अफर्मिंग कमेंट फ्यूचर बिहेवियर के साथ है तो उसको बोलते हैं positive feed forward, positive feed forward बोलते हैं उसे। और अगर अफर्मिंग कमेंट और करेक्टिव कमेंट फ्यूचर के लिए है तो उसको नेगेटिव फीड फॉरवर्ड कहते हैं। और ये देखो, अफर्मिंग कमेंट अगर फ्यूचर के लिए तो फॉरवर्ड आएगा, फॉरवर्ड आएगा, राइट। अफर्मिंग है तो पॉजिटिव, करेक्टिव है तो नेगेटिव। पहले तो समझो, अफर्मिंग कमेंट होगा तो पॉजिटिव, पॉजिटिव, करेक्टिव कमेंट होगा तो नेगेटिव। अब ये देखो फ्यूचर है या पास्ट है, ठीक है। अफर्मिंग, अफर्मिंग कमेंट होगा, फ्यूचर बिहेवियर की बात कर रहा होगा तो फीड फॉरवर्ड बोलेगा, फीड फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मतलब आगे की बात। अफर्मिंग कमेंट होगा अगर पास्ट बिहेवियर की बात कर रहा होगा तो ये भी फीड फॉरवर्ड होगा पर नेगेटिव होगा, नेगेटिव फीड फॉरवर्ड, क्योंकि ये ओ पास्ट की बात करना है ना, नेगेटिव फीडबैक होगा। क्या होगा? फीडबैक, फीडबैक होगा दोस्तों। पास्ट में फीडबैक का आएगा और फ्यूचर बिहेवियर में फॉरवर्ड का आएगा। ये समझ में आया? पास्ट में, फ्यूचर में फॉरवर्ड का आएगा और पास्ट बिहेवियर में फीडबैक का आएगा।
क्लियर होगी, समझ में आ गया। और ये पॉजिटिव आएगा, तो ये नेगेटिव आएगा, नेगेटिव, ये आएगा पॉजिटिव, पॉजिटिव। फिर से समझो, फिर से समझो एक बार और। अगर अफर्मिंग कमेंट है तो पॉजिटिव आएगा, पहली बात तो ये समझो, ठीक है। और अगर करेक्टिव कमेंट है तो नेगेटिव आएगा, खत्म। अफर्मिंग कमेंट है तो पॉजिटिव, करेक्टिव कमेंट है तो नेगेटिव। अगर बात कर रहे हैं फ्यूचर बिहेवियर की, इसके साथ फ्यूचर बिहेवियर की बात हो रही है तो फीड फॉरवर्ड क्या होगा, फीड फॉरवर्ड। और अगर पास्ट बिहेवियर की बात करें तो क्या होगा, फीडबैक। क्या होगा, फीडबैक। अब आप देख लो, अगर इसके साथ ये है तो पॉजिटिव फीड फॉरवर्ड, अगर इसके साथ ये है तो नेगेटिव फीड फॉरवर्ड, अगर इसके साथ ये है तो पॉजिटिव फीडबैक, अगर इसके साथ ये है तो नेगेटिव फीडबैक। ऐसे समझ में आया? होप आपको अब क्लियर हो गया है। अब आप कोई भी कर देंगे, देखना affirming comment future behaviour, affirming comment मतलब पॉजिटिव, फ्यूचर बिहेवियर मतलब फॉरवर्ड, पॉजिटिव फीड फॉरवर्ड। ये देखो ट्रिक सिखा दी, ट्रिक बढ़िया ट्रिक सिखा दी, आ तो जाएगा ऐसा क्वेश्चन। करेक्टिव कमेंट मतलब, करेक्टिव मतलब नेगेटिव, करेक्टिव मतलब नेगेटिव, अफर्मिंग मतलब पॉजिटिव। इधर देखो पास्ट बिहेवियर मतलब feedback, past behaviour feedback, corrective मतलब नेगेटिव, नेगेटिव फीडबैक। ये लो जी, जादू जादू हो गया ना। सत्रह का सी होगा, पास्ट बिहेवियर की, सत्रह का डी होगा, पास्ट बिहेवियर की बात करा, फीड फॉरवर्ड आता है फ्यूचर के लिए। सत्रह का क्या होगा, डी, नेगेटिव फीडबैक आएगा। करेक्टिव कमेंट पास्ट बिहेवियर, ये रहा corrective comment past behaviour, negative feedback, corrective comment future behaviour, negative feed forward. समझ में आ गया ना। अब हम हंड्रेड परसेंट कंफर्म्ड है, यहां पर अब बुक गलत है। Interpretation, converse, conversion, information communicate into intelligent form so that recipient can fully understand and true meaning of the information is called decoding, encoding, feedback or none of the above. देखिए इंटरप्रिटेट करना, कन्वर्ट करना, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेटेड जो हुई है उसको अपने दिमाग में कन्वर्ट करना। मतलब फॉर एग्जांपल आपके पास जो मैसेज आया उसको आप पढ़ोगे, एनालाइज करोगे, इंटरप्रिटेट करोगे, समझोगे, फिर अपने दिमाग में वो इन्फॉर्मेशन जाएगी। तो जो मैसेज आपके पास आ रखा है उससे जब आप इंफॉर्मेशन अपने दिमाग के अंदर पुट करते हो, ये कह रहा है वो, तो उस इंफॉर्मेशन अपने दिमाग के अंदर डाली मैसेज से पढ़कर, उसको कहते हैं डिकोडिंग। क्या कहते हैं? डिकोडिंग। क्या कहा जाता है दोस्तों? Decoding. What is the first step of communication process? Encode, transmission, decoding और डेवलपिंग एन आइडिया। क्या सीधा ही सीधा मैसेज कर दोगे क्या, या पहले सोचोगे? क्या सीधा सीधा मैसेज कर दोगे या पहले सोचोगे? सर पहले हम सोचेंगे, पहले हम सोचेंगे क्या हमें भेजना है, इसलिए डेवलपिंग एन आइडिया। बहुत बढ़िया। Method of delivering the message known as, अगर हम मेथड, वो मेथड जो मेथड मैसेज को डिलीवर करने के मेथड को क्या कहा जाता है? मीडियम या चैनल। चैनल भी तो कहा जाता है। सेंडर, सेंडर कौन होता है? भेजने वाला। रिसीवर कौन होता है? रिसीव करने वाला। फीडबैक क्या होता है? रिप्लाई। चैनल का मतलब होता है मीडियम, कौन से मेथड से आप इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हो। चैनल, मीडियम और method, one of the same thing, one of the same thing. एक बार ग्यारह से लेकर ग्यारह से लेकर <coughs> बीस तक दोबारा रिपीट करेंगे, ग्यारह से लेकर बीस तक दोबारा रिपीट करेंगे दोस्तों। हाँ, मीडियम, चैनल और method one of the same thing. आ जाओ, ग्यारह से लेकर बीस तक दोबारा रिपीट करेंगे, ठीक है। चलो, सबसे पहला, मैं बैठा हूं नीचे, थक गया हूं। पहले का आंसर हमें कैसा होना चाहिए? ओपन माइंडेड होना चाहिए, ठीक है ना। दूसरा, एट सी के अंदर क्या नहीं आता? क्रूसनेस नहीं आता। क्या नहीं आता? क्रूसनेस नहीं आता। बताइए, प्रॉपर ग्रामर अगर सही है तो हम कहेंगे करेक्टनेस है। क्या है? करेक्टनेस, डी। इसके बाद अगर मैसेज शॉर्ट है और टू द पॉइंट है, इसको बोलते हैं क्या? Conciseness, conciseness, B will be the right answer, conciseness, ठीक है जी। इसके बाद इंफॉर्मेशन को आप जब मैसेज में ट्रांसलेट करते हो उसको इनकोडिंग कहते हैं। इंफॉर्मेशन में मैसेज टाइप करना इनकोडिंग, मैसेज से इंफॉर्मेशन दोबारा लेना decoding. Affirming comment with future behaviour, affirming comment मतलब पॉजिटिव, फ्यूचर बिहेवियर मतलब feed forward, positive feed forward, C will be the right answer. Corrective comment मतलब नेगेटिव, पास्ट बिहेवियर मतलब फीडबैक, तो negative feedback, D will be the right answer. जब आप इंफॉर्मेशन जो आपको मैसेज आया है उसको आप समझकर अपने दिमाग में डालते हो उसको डिकोडिंग कहा जाता है। इंटरप्रिटेशन, कन्वर्ज करते हो इंफॉर्मेशन को अपने दिमाग के अंदर इंटेलिजेंट फॉर्म में। रिसिप्टेंट कौन करता है? रिसिप्टेंट मतलब जिसको मैसेज रिसीव्ड हुआ है वो क्या होता है? डिकोड करना होता है। पहला स्टेप क्या होता है कम्युनिकेशन का? आइडिया में डेवलप करना। और जब आप मैसेज भेजने के मेथड को क्या कहते हैं? चैनल कहते हैं। बताइए सर, आगे समझ में हो गया याद?
बहुत बढ़िया। एक बार मैं दोबारा शुरू से एक बार पूछूंगा तो आप कमेंट करके बताना मुझे। पहले का आंसर क्या है? पहला पढ़ो उसका आंसर, अब आप पढ़ो बस। पहले का आंसर पूरा पूरा लिखना है आपको, कमेंट में पूरा पूरा लिखना है, ए बी सी डी नहीं लिखना, पूरा पूरा लिखना है, ठीक है ना। लिखो पहले का आंसर क्या है, कमेंट में पूरा पूरा लिखेंगे। बहुत बढ़िया। दूसरा लिखो, दूसरे का याद करने अभी यहीं पर, ठीक है ना। मैं थक गया दोस्तों, मैं बहुत देर से बोल रहा हूँ। देखो तीसरे का बताओ, थर्टीन। चलिए अगला फोर्टीन, फिफ्टीन, जल्दी बताइए। पढ़ो और पढ़ो और लिखो, पढ़ो और लिखो, इसी को कहते हैं रिवीजन करना। पढ़ो और लिखो, ठीक है। बहुत बढ़िया। सिक्सटीन बताइए, सिक्सटीन सेवनटीन बताइए। अरे फिफ्टीन का डिकोडिंग नहीं है रे, इंकोडिंग है, ये सब घुसन खाएगा। फिफ्टीन का इंकोडिंग है, इंफॉर्मेशन से मैसेज टाइप करना इनकोड होता है, और मैसेज से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना वापस डिकोड, ठीक है ना। सिक्सटीन बताओ, सिक्सटीन। अच्छा ठीक है, एक एक करके बताओ। सिक्सटीन बताओ, सेवनटीन, एटीन बताओ, जल्दी से करो।
बहुत बढ़िया। बस अब 19 और 20 बता दो, चल रहे हैं फिर आगे। 19 और 20, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, याद हो गया? अब मुझे बताओ क्या आपको याद हुआ? बहुत बढ़िया, चलो धन्यवाद। क्लियर, याद हुआ आपको? ठीक है, चलो अभी तक जितने भी थे हमें सब आसान लगा, कोई मुश्किल नहीं था, ठीक है ना। अभी जितने भी थे सब आसान था, कोई भी मुश्किल नहीं था। चलो अब आ जाते हैं अगला 21 से। अब हम क्या करेंगे, 21 से लेकर 30 तक करेंगे, ठीक है। फिर 21 से 30 एक बार रिवाइज करेंगे, ठीक है। फिर 1 से लेकर 30 तक दोबारा रिवीजन करेंगे, फिर आएँगे 40 पर, राइट। 44 से तो है, चलो आ जाओ। Feedback is needed in which, in which way communication, किस वे में फीडबैक जरूरी होता है? फीडबैक टू वे में, टू वे में, टू वे का मतलब मैं कुछ बोल रहा हूं तो आप भी कुछ रिप्लाई करोगे। टू वे कम्युनिकेशन के अंदर फीडबैक जरूरी होता है। टू वे कम्युनिकेशन के अंदर फीडबैक जरूर। वन वे में तो क्या होता है, अगला एक मिनट, हाँ।
अगला, communication happen when a person randomly choose some person to pass out the information which are little interest but not important, which are little interest but not important. First क्या है कम्युनिकेशन, कौन सा ऐसा कम्युनिकेशन है जहां पर एक पर्सन रैंडमली किसी पर्सन को उठाता है, चुनता है और उसको अपनी बातें रखता है, जो बात उसको बताता है वो कुछ लिटिल बिट इंटरेस्टेड होता है पर ज्यादा इंपॉर्टेंट बात वो नहीं होती। बताओ सर कौन सा ऐसा वे ऑफ कम्युनिकेशन होता है, कौन सा ऐसा होता है? गॉसिप में तो क्या होता है, सारे लोग मिलते हैं तो गलियों की आंटी करती है ना, अरे अरे तुझे पता है उसकी लड़की भाग गई थी रे, तो भागी, अरे वही बगल वाला लड़का। प्रोबेबिलिटी चेन, प्रोबेबिलिटी में क्या होता है, हम किसी एक पर्सन को पढ़ते हैं और उसमें अपनी बात रखते हैं, उसको अपनी बात बताते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और क्या कहते हैं रैंडमली किसी को पकड़ के अपनी इंफॉर्मेशन करते हैं जो कि लिटिल बिट इंटरेस्टेड होता है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता। प्रोबेबिलिटी चेन कहते हैं उसे। Communication start when a person tell something to a group of a people, group of a people, देख रहे हो आप, आ गया यहां पर ग्रुप ऑफ अ पीपल। कौन? गलियों की आंटी। एक आंटी को अगर कुछ बात पता चलेगी तो वो पूरी अपनी आंटियों को, पूरी अपने दोस्तों को बताएगी कि अच्छा ऐसा हुआ था पिछली गली में, हाँ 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 हाँ, that is called gossip chain. क्या कहते हैं? गॉसिप। इस वाली वीडियो में तो आपको मैंने इतना हंसाया था, अभी मैं दोबारा वीडियो देखता हूँ तो मैं खुद हंस जाता हूँ। Which of the following is not an advantage of formal communication? ऐसा कौन सा फॉर्मल कम्युनिकेशन एडवांटेज नहीं है? रिलायबल, फास्ट, सीक्रेसी और नन ऑफ द अबव। इसमें से कौन सा एडवांटेज नहीं है? क्या बोला इसने? नहीं है। कौन सा ऐसा है जो एडवांटेज? देखिए फॉर्मल कम्युनिकेशन के अंदर क्या होता है, हम एक, एक वेल ऑर्गेनाइज वे में कम्युनिकेट करते हैं, तो ये फास्ट नहीं होता, याद रखिएगा। फॉर्मल कम्युनिकेशन कभी फास्ट नहीं होगा, ये बहुत स्लो होता है क्योंकि इसके अंदर कुछ प्रोसीजर, कुछ ऑर्गेनाइजेशन फॉर्मेट फॉलो करने पड़ते हैं। जबकि इनफॉर्म, जो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता है तुरंत घूमती है बात वहां पर। अब आप बात करोगे एग्जाम्पल जैसे कि इसमें हो सकता है कि हमने पहले आ, किससे बात करी, हमें एक सुपरवाइजर, एक वर्कर है, उसको सुपरवाइजर को बोलना होगा, सुपरवाइजर आगे बोलेगा, तो एक फास्ट कम्युनिकेशन नहीं है। अगर वर्कर टॉप लेवल मैनेजमेंट को कोई बात बताना चाहता है तो वो फास्ट कम्युनिकेशन नहीं होगा, वो अपने लेवल के थ्रू बात पहुंचेगी वहां तक। जबकि अगर वर्कर और टॉप लेवल मैनेजमेंट के कोई बंदे की अगर दोस्ती है तो इनफॉर्मल लंच के पीरियड में साफ साफ सीधा सीधा बोल देगा इनफॉर्मल। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन फास्ट होता है, फॉर्मल कम्युनिकेशन स्लो होता है, लेट तक पहुंचती है। तो ये इसका एडवांटेज नहीं, एक तरीके का डिसएडवांटेज है।
कौन सी ऐसी स्टेज है जहां पर the communicating factor, communicator factor और communicator focus on correcting the grammar, spelling and, अरे यार ये तो पढ़ाया था मैंने अभी आपको। ऐसी कौन सी स्टेज है जहां पर जो कम्युनिकेटर होता है, जो बात करने, कम्युनिकेट करने वाला पर्सन होता है, वो क्या करता है, फोकस करता है कि अपनी ग्रामर, स्पेलिंग और पंक्चुएशन को करेक्ट करे। आप सब दिख रहा है यहाँ पर रिवाइज करना और एडिट करना। अगर ग्रामर मिस्टेक होगा तो ठीक करोगे ना, उसको कहते हैं ना एडिट करना। अरे यार ये तो इतना सिंपल तो भैया हो ही नहीं सकता कुछ। अगला, study of body language of a person. किसी पर्सन की बॉडी लैंग्वेज को स्टडी करने को क्या कहा जाता है सर? तो क्या कहेंगे? निसिस, नाइसिस कहेंगे ना, के साइलेंट होगा नहीं, आई भी लगाएगी, किनेसिस कहेंगे, के साइलेंट रहेगा इसमें। ये तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। मैंने कहा था ना कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपको याद करनी पड़ती है, वो यही है। अगर मुझे किसी की स्टडी करनी है बॉडी लैंग्वेज को, उसको किनेसिस या नीसिस कहेंगे, ठीक है, ये इसको आपको याद रखना होगा। A cloud computing is availability of computer resource. Cloud क्या कर रहा है, कंप्यूटर के रिसोर्स, कितने रिसोर्सेज है कंप्यूटर के अंदर, क्या क्या रिसोर्सेज है, उसकी अवेलेबिलिटी चेक कर रहा है कि क्या क्या रिसोर्सेज है। तो ये ऑफ डिमांड होगा, फ्रॉम डिमांड होगा या ऑन डिमांड होगा? सर ऑन डिमांड होगा, याद रखना। ऐसी क्लाउड से आप किसी की रिसोर्सेज चेक नहीं कर सकते। जब आप डिमांड करोगे कि मुझे रिसोर्सेज जानना है, मेरे कंप्यूटर के अंदर क्या क्या रिसोर्सेज है, तो वो आपको ऑन डिमांड ही बताया जाएगा। तो क्लाउड के अंदर जो रिसोर्सेज, आप कंप्यूटर रिसोर्सेज की बात करते हैं कि कितना कंप्यूटर रिसोर्स अवेलेबल है, तो क्लाउड कंप्यूटिंग क्या करता है, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या करता है, बेसिकली कंप्यूटर के अंदर रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी चेक करवाता है। वो आप डिमांड करोगे, जब आप बोलोगे कि मुझे चाहिए रिसोर्सेज, ये जानना है, तभी आप करेंगे, तो ऑन डिमांड ही कंप्यूट किया जाएगा, ठीक है ना। The cost incurred in interacting with customer via video call has been dash constant, reduced और इंक्रीज्ड। वीडियो कॉल पर अगर मैं किसी कस्टमर से बात करता हूं तो मेरी कॉस्ट बढ़ जाएगी, सेम रहेगी या घट जाएगी, क्या होगा बताओ? वीडियो कॉल से क्या होगा, कॉस्ट बढ़ेगी, कम होगी या घट जाएगी? कितना सिंपल है यार, कितना ही सिंपल है, इससे ज़्यादा सिंपल और क्या ही होगा इसमें।
इंक्रीज हो जाएगी कॉस्ट। कैसे सर? वीडियो कॉल पर आपको सेटअप लेना पड़ेगा, आपको वेबकैम लेना पड़ेगा, आपको कंप्यूटर लेना पड़ेगा, आपको नेट रिचार्ज कराना पड़ेगा, इतनी सारी। अरे सीधा ही कस्टमर से आके बात कर ले, कितना ही खर्चा होगा, जाने का तो खर्चा होगा। अगर वीडियो कॉल पे बात करेगा तो नेट रिचार्ज चाहिए, वीडियो कॉल के लिए कस्टमर के लिए फोन होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। तो कॉस्ट बढ़ती है। अगर आप कस्टमर से वीडियो कॉल पे बात करते हैं तो आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, क्योंकि उसके अंदर बहुत से अलग अलग चीज़ें भी चाहिए होंगे। अगर आप कस्टमर से डायरेक्टली पर्सनल वे में बात कर रहे हैं तो फिर कुछ नहीं चाहिए होगा, डायरेक्टली जाओ, किराया भरो, उसके बाद मिलो और बात कर लो। Providing FAQ, frequently asked question to the customer resulting in which the flowing benefit of the internet communication. अगर मैं कस्टमर से फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि आप कुछ भी पूछो मैं उसका जवाब दूंगा, तो ये किसमें आता है? सपोर्ट केयर में आएगा, प्रोफेशनल प्रेजेंटेशन में आएगा, पर्सनल टच में आएगा, या नन ऑफ द अबव में आएगा। तो आप अपने कस्टमर के क्वेश्चनों का जब आंसर देते हैं उसको क्या कहते हैं? सपोर्ट केयर कहते हैं। जब आप अपने कस्टमर को क्या कहेंगे? सपोर्ट केयर कहा जाएगा। तो जब आप कस्टमर से उनके क्वेश्चनों का आंसर देते हैं, जैसे मुझे दिक्कत आती है मेरे प्रोडक्ट में, मैं पूछ रहा हूँ, तो उसको सपोर्ट केयर कह रहे हैं कि हमें कोई सामने खड़ा है सपोर्ट करने के लिए। और professional behaviour include behave in a dash manner in the work place. Professional behaviour का मतलब क्या है? जैसे हो वैसे रहो, नेगेटिव बन जाओ या पॉजिटिव रहो। प्रोफेशनल बिहेवियर का मतलब क्या है? ऐसे है वैसे रहो, न्यूट्रल, पहले जैसा था मैं वैसे ही रहूंगा, या मुझे अपना बिहेवियर चेंज करना होगा, पॉजिटिव बिहेवियर करना होगा। कितना सिंपल है, पॉजिटिव बिहेवियर करना होगा। मुझे लग रहा है एक घंटे से पार हो गया क्लास लेते लेते ना, आज भी नहीं लगा, क्योंकि देखिए हमने जितना ही पढ़ा हम उसको रिवीजन कर रहे हैं, इसलिए हमें टाइम ज़्यादा लग रहा है। अगर अन्यथा एक घंटे में सारा खत्म करा देता, पर पर्पस खत्म नहीं होता, याद कराना पर्पस है, राइट। एक क्लास और सही, कोई बात नहीं। चलो आओ मैं दोबारा कराता हूँ, आज इतना ही करेंगे तीस तक। तो एक बार तीस तक करने से पहले पहले इकतीस से तीस रिवीजन करेंगे, फिर एक से लेकर तीस करेंगे, फिर क्लास खत्म करेंगे, ठीक है। पहला फीडबैक कैसा होना चाहिए? फीडबैक के अंदर क्या कौन सा कम्युनिकेशन आता है? टू वे कम्युनिकेशन में फीडबैक होता है। दूसरा कम्युनिकेशन कब होगा? जब किसी रैंडम पर्सन को किसी रैंडम पर्सन को उठाकर उसको अपनी बातें बताऊं, वो लिटिल बिट इंटरेस्टेड हो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें भी नहीं हो, तो उसको क्या कहते हैं? प्रोबेबिलिटी चेन कहते हैं। जहां पर एक पर्सन बहुत सारे ग्रुप में बातें बताएगा उसको गॉसिप चेन कहते हैं। इसके बाद इसमें से कौन सा एडवांट कौन सा एडवांटेज नहीं है फॉर्मल कम्युनिकेशन का? फास्ट। फॉर्मल कम्युनिकेशन कभी फास्ट नहीं होता। इसके बाद इसमें अगर कम्युनिकेशन कम्युनिकेटर क्या कर रहा है, फोकस कर रहा है ग्रामर ठीक करने में, स्पेलिंग ठीक करने में, पंक्चुएशन ठीक करने में, तो उसको हम क्या कहते हैं? रिवाइजिंग एंड एडिटिंग। इसके बाद अगर हम किसी बॉडी लैंग्वेज की स्टडी करते हैं इसको निसिस कहा जाता है।
ठीक है, इसके बाद क्लाउड कंप्यूटिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होगा? क्लाउड कंप्यूटिंग कंप्यूटर रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी तभी बताएगा जब आप ऑन डिमांड करोगे, जब डिमांड करोगे तभी वो कंप्यूट करेगा कि आपके कंप्यूटर में कितने रिसोर्सेज अवेलेबल है। इसके बाद अगर मैं कस्टमर से वीडियो कॉल पे बात करता हूं तो मेरी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन अगर प्रोवाइड करते हो तो उसको क्या कहते हैं? सपोर्ट केयर कहते हैं। प्रोफेशनल बिहेवियर के अंदर आपको बिहेवियर पॉजिटिव मैनर में होना चाहिए। खत्म। पढ़े एक से लेकर तीस दोबारा, चलो आ जाओ, एक से लेकर तीस पढ़ते हैं, फिर इकतीस से चौवालीस, फिर in the blanks MCQ next class में कर लेंगे, याद भी कर लेंगे, फिर एक बार सारा रिवाइज करके खत्म कर देंगे। तो आइए एक बार जल्दी से एक से लेकर तीस करते हैं और देखते हैं कि हमें याद है अभी भी। चलो सबसे पहले आ जाता है वन। ठीक है दोस्तों, पहले रेडी हो जाओ, पहले रेडी हो जाओ। एमसीक्यू के बाद टेस्ट ले लेना, अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। ठीक है जी, ले लेंगे, टेस्ट ले लूंगा मैं इसका, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आ जाओ। कम्युनिकेशन लोअर लेवल से अपर लेवल पे जाएगी तो अपवर्ड कम्युनिकेशन होगा। एम्प्लॉय सेम लेवल के एम्प्लॉय बात करेंगे आपस में तो लेटरल कम्युनिकेशन होगा। ग्रुप डिस्कशन में क्या अवॉइड करना चाहिए? फॉल्स स्टेटमेंट अवॉइड करनी चाहिए। इसके बाद बर्ड आई व्यू हमें क्या दिखाता है? प्रेजेंटेशन दिखाता है बर्ड आई व्यू। कितने टाइप की कम्युनिकेशन होता है? पांच टाइप की कम्युनिकेशन होते हैं। अगर एक स्पीकर बोल रहा है और दूसरा स्पीकर उसके अगेंस्ट में है तो उसको क्या कहा जाता है? डिबेट कहा जाता है। फेस टू फेस अगर इंटरेक्शन करोगे कस्टमर के साथ तो उसको होता है पर्सनल सेलिंग। क्या बोलते हैं उसको? पर्सनल सेलिंग। याद भी हो गया है। अगर आप कूपन का यूज कर रहे हो, सैंपल दे रहे हो सेल करने के लिए, उसको कहते हैं सेल प्रमोशन। क्या कहते हैं? Sale promotion. अगर आपकी कंपनी की बैड इमेज है उसको बोलते हैं negative PR. Negative PR. Business communication क्या करता है? प्रोफेशनल बिहेवियर, प्रोफेशनलिज्म स्टेब्लिश करता है। क्या करता है? प्रोफेशनलिज्म स्टेब्लिश। अगर पार्टिसिपेट इन्वॉल्व कर रहे हैं प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन में तो वो जजमेंटल नहीं होने चाहिए, ओपन माइंडेड होने चाहिए। ओके, इसमें से कौन सा एट सी के अंदर नहीं आता? क्रूसनेस नहीं आता। ओके, अगर बात कर रहे हैं ग्रामर को ठीक करने की, स्पेलिंग को ठीक करने की, तो उसको कहते हैं कंप्लीट करेक्टनेस। क्या कहते हैं? करेक्टनेस। मैं ठीक कर रहा हूं उसको, करेक्टनेस। इसके बाद अगर कहीं हमें शॉर्ट मैसेज देना होता है, टू द पॉइंट मैसेज देना तो कॉन्सिस कंसाइसनेस होता है। क्या होता है? कॉन्सियसनेस। ओके, इसके बाद अगर मैं इंफॉर्मेशन से मैसेज में टाइप कर रहा हूं उसको क्या कहते हैं? इनकोडिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इनकोडिंग कहा जाता है। अफर्मेटिव कमेंट का मतलब होता है पॉजिटिव, फ्यूचर बिहेवियर का मतलब होता है feed forward, positive feed forward. क्या होता है? Positive feed forward. Corrective comment का मतलब होता है नेगेटिव, और पास्ट बिहेवियर का मतलब होता है फीडबैक, नेगेटिव फीडबैक। क्या होता है? Negative feedback.
आगे, अगर मैं, मेरे को कोई मैसेज रिसीव होता है और उस मैसेज को मैं इंटरप्रिटेट करके समझता हूं, अंडरस्टैंड करता हूं, उसको कहते हैं डिकोड करना। क्या कहते हैं? डिकोड। पहला स्टेप क्या है कम्युनिकेशन का? आइडिया डेवलप करना। मेथड, मैसेज करने के कौन कौन से मेथड को क्या कहा जाता है? चैनल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चैनल। फीडबैक कैसा होना चाहिए? टू वे कम्युनिकेशन होना चाहिए फीडबैक के अंदर। Communication happen when a person randomly choose a person and tell him a little bit interest information and not important information, that is called probability chain. एक पर्सन अगर ग्रुप ऑफ पर्सन को बता रहा है तो गॉसिप चेन कहते हैं। भाई फॉर्मल कम्युनिकेशन क्या नहीं होता? फास्ट नहीं होता। ओके, अगर आप एक कम्युनिकेटर, कम्युनिकेटर कौन हो गए? जो आपस में कम्युनिकेशन करते हैं। अगर हम ग्रामेटिकल मिस्टेक, स्पेलिंग मिस्टेक इसके बारे में फोकस कर रहे हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? रिवाइजिंग एंड एडिटिंग कहते हैं। बॉडी ऑफ लैंग्वेज को समझने को क्या कहते हैं? निसिस कहा जाता है। इसके बाद क्लाउड कंप्यूटिंग आपके कंप्यूटर के रिसोर्स की एबिलिटी तभी बताएगा जब आप ऑन डिमांड करोगे। ओके, अगर आप अपने कस्टमर से वीडियो कॉल पे बात करते हैं तो आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अगर आप कस्टमर को फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन की सर्विस देते हैं तो उसको सपोर्ट केयर कहा जाता है। इसके बाद प्रोफेशनल बिहेवियर रखोगे तो कैसा होना चाहिए? पॉजिटिव बिहेवियर होना चाहिए आपका। दिस इज द, बताइए सर क्या आपको समझ में आया? चलिए एक काम करेंगे, एक क्लास हम और रखेंगे अपने दिन में, इस बार रख देंगे। कल तो मुझे नींद आ गई थी, मैं सीधा उठाऊं ग्यारह बारह, ग्यारह बजे उठाऊं, और मैंने देखा अरे मुझे तो क्लास थी नौ बजे यार, साढ़े सात बजे भी क्लास थी, गई दोनों क्लास गई, साढ़े सात वाली भी गई, ग्यारह बजे वाली, दस नौ बजे वाली भी गई, इसलिए तो नहीं हो पाई क्लास। ठीक है, तो थर्टी तक याद करा दिया मैंने आपको, तीस तक याद करा दिया है। शाम तक दो बार इसको लिखना है। क्या करना है? दो बार लिखना है इसको। शाम को क्लास होगी, दिन में रख लेंगे या शाम को रख लेंगे, मैं बता दूंगा आपको मैसेज में। ठीक है, खत्म करते हैं। अब बचा ही क्या है, इकतीस से लेके चौवालीस क्वेश्चन। ठीक है सर, इसके बाद ट्रू फॉल्स, उसके बाद फिलअप। ये तो करने की नीड भी नहीं है, पर फिर भी हम करेंगे इसको कि हाँ इससे एमसीक्यू ना बन जाए। ठीक है, चलिए खत्म, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। और नेक्स्ट क्लास हमारी लास्ट होगी। चलो आज भी नहीं हुई लास्ट, मैं आज लास्ट करा देता, पर मेरा पर्पस आज कुछ और था। मैं आज की क्लास में इसको ख़त्म करा देता, पर मेरा पर्पस था आपको याद कराना, और मुझे इतना पता है मैंने तीस के तीस आपको याद करा दिए। हाँ, एक बार अगर पेपर में ऐसे वर्ड लिखा हुआ आएगा आपको एकदम ही आएगा, हिंट हिट करेगा आपको कि हाँ ये था इसका आंसर। मिलते हैं, ठीक है जी, bye bye, take care, have a nice day. चलिए दोस्तों, good morning, very very good morning. आज बिजनेस कम्युनिकेशन खत्म ही हो जाएगा, हालांकि मैं कल भी ख़त्म करा ही देता, बट क्या था कि हमें याद भी करना था, इस वजह से हमने कल नहीं करा। ठीक है, तो एक बार कल का एक बार रिवीजन करते हैं और उसके बाद आगे की कहानी पढ़ते हैं। टोटल चौदह एमसीक्यू रह गए, पर कल का एक बार रिवीजन हम देख लेते हैं याद करने के लिए।
आइए आज टेस्ट भी ले लेना, ठीक है ले लूंगा। Communication that originate at a lower to flow higher, मतलब नीचे से हायर लेवल पे जाएगा तो क्या कहते हैं उसको, अपवर्ड कम्युनिकेशन कहते हैं। इसके बाद communication among the same level के एम्प्लॉय जब आपस में कम्युनिकेट करते हैं उसको लेटरल कम्युनिकेशन कहते हैं। इनमें से कौन सी चीज है जो ग्रुप डिस्कशन में अवॉइड करना चाहिए? False statement. Which communication business provide bird eye view, that is called presentation. कितने टाइप की कम्युनिकेशन होती है? पांच टाइप की कम्युनिकेशन होती है। बिजनेस, एक स्पीकर बोल रहा है दूसरा उसके अगेंस्ट बोलता है, इसको क्या कहते हैं? डिबेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डिबेट। जब हम कस्टमर से फेस टू फेस इंटरेक्शन करके माल बेचते हैं उसको क्या कहते हैं? पर्सनल सेलिंग। क्या कहते हैं? Personal selling. उसके बाद आपके पास आ जाता है कि जब हम जब भी कोई सामान बेचते हैं, सेल करने का जो हम प्रमोशन यूज करते हैं, जैसे कि हमने सैंपल दे दिया, हमने उसको कूपन दे दिया, तो उसको क्या कहा जाता है? सेल प्रमोशन कहा जाता है। अगर कंपनी के ऊपर बैड इमेज बन रही है तो नेगेटिव पीआर कहा जाएगा। बिजनेस कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करता है प्रोफेशनलिज्म। क्या स्टैब्लिश करता है? प्रोफेशनलिज्म। पार्टिसिपेट इन्वॉल्व करते हैं in process of communication must be, क्या होना चाहिए? ओपन माइंडेड होने चाहिए। ओहो हो, इनमें से कौन सा चीज नहीं है? क्रूसनेस नहीं है। प्रॉपर ग्रामर को चेक करना सब कुछ, दैट इज कॉल्ड करेक्टनेस। याद है? हिट कर रहा है दिमाग में, एक दिन हो चुका है हमें, पूरा बी-, बीत गया, कल भी सेम टाइम पे क्लास लिख दी, चौबीस घंटे हो चुके हैं और हमें, और हमें दोस्तों अभी भी पूरा पूरा हिट करता है। अगर मैं इंफॉर्मेशन, अपने दिमाग की इंफॉर्मेशन को मैसेज में डालूं, टाइप करूं, उसको क्या कहते हैं? इनकोडिंग कहा जाता है। अफर्मेशन, अफर्मेटिंग कमेंट का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव। फ्यूचर बिहेवियर का मतलब होता है फीड फॉरवर्ड, तो positive feed forward. Corrective comment का मतलब होता है नेगेटिव। पास्ट बिहेवियर का मतलब होता है फीडबैक, तो negative feedback, right. Interpretation, conversion, information. अगर रिसीवर के पास कोई मैसेज आता है और वो उसको इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है, अंडरस्टैंड करता है, समझता है, उसको क्या कहते हैं? डिकोडिंग। क्या कहा जाता है? डिकोडिंग। पहला स्टेप क्या है कम्युनिकेशन का? Developing an idea. उसके बाद कौन से मेथड, मैसेज डिलीवर करने के मेथड को क्या कहा जाता है? चैनल कहा जाता है। फीडबैक कहां पर होता है? वन वे में, टू वे में? टू वे कम्युनिकेशन में फीडबैक जरूरी होता है। Communication happen when a person randomly choose. जब मैं किसी रैंडमली पर्सन को चूज करके उसको इन्फॉर्मेशन देता हूं, दैट इज प्रोबेबिलिटी चेन। और जब एक पर्सन ग्रुप को इन्फॉर्मेशन देता है, that is gossip change chain. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आ जाओ। Which of the following is not an advantage of formal fast? Formal communication कभी फास्ट नहीं होता। इनमें से कौन सी स्टेट है जहां पर फोकस किया जाता है ग्रामर ठीक करने में, स्पेलिंग ठीक करने में? Revising and editing. मेरे का पेपर होता बिजनेस कम्युनिकेशन का और ये तीस चालीस क्वेश्चन आ जाते ना, मैं सौ में से सौ ले, चालीस में से चालीस लेकर आता, सही बता रहा हूं मैं।
आगे बॉडी लैंग्वेज को स्टडी करने को कहते हैं निशिस, है ना। इसके बाद क्लाउड कंप्यूटिंग कैसे करी जाती है? ऑन डिमांड करी जाती है। क्या करा जाता है? On demand. अगर मैं कस्टमर से वीडियो कॉन्फ्रेंस में बात कर रहा हूं तो कॉस्ट मेरी बढ़ेगी, इंक्रीज होगी। इसके बाद अगर कस्टमर को फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन की फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको कहते हैं सपोर्ट केयर। क्या कहा जाता है? प्रोफेशनल बिहेवियर कैसा होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। खत्म। बताओ आया नहीं आया दिमाग के अंदर वापसी? अब, अब जब मैं आपका टेस्ट लूंगा, जब मैं आपका टेस्ट लूंगा तो देखना आपके टेस्ट में से पूरे के पूरे मार्क्स आएंगे, टेस्ट में पूरे पूरे मार्क्स आएंगे। पेपर में अगर पेपर में आ गया बिजनेस कम्युनिकेशन 20 नंबर के 10 क्वेश्चन आएंगे इसमें, और 10 क्वेश्चन ऐसे आ गए इस 44 में से, तो आप मुझे दुआई देंगे कि सर मजा आ गया, आप मैसेज करके कहेंगे। और अगर नहीं आया इसमें से एक भी, तो आप मुझे गाली बकेंगे वहीं पर, तेरी ऐसी की तैसी, पढ़ाया नहीं ढंग से। यही होता है ह्यूमन नेचर, ह्यूमन नेचर यही होता है दोस्तों। अगर आ गया तो दुआएं, नहीं आया तो गाली, वही गाली देने चालू कर देंगे, अरे यार एक तो कोर्स नहीं कराया ढंग से, लेट कराया, एमसीक्यू भी नहीं कराया इतने, और आ गया तो जैसे ही पेपर खत्म होगा तुरंत मैसेज आ जाता है मेरे पास कि सर जैसा आपने बताया था वैसे ही आया है। आज तक तो ऐसे ही हुआ है हमेशा, पर देखते हैं, पहला पेपर है ना, इसलिए कुछ पता नहीं है अभी हिसाब किताब, मुझे खुद नहीं पता बिजनेस कम्युनिकेशन कहाँ से आएगा, पर जहाँ तक मेरा मानना है 90% मैं श्योर हूँ पेपर स्टडी मैट से आएगा। चलो तो सुख भगवान से दुआएं करेंगा, करूँगा मैं अभी कि पेपर यहीं से आए स्टडी मैट से। मैं बता रहा हूँ टेस्ट आज शाम को टेस्ट लूँगा आपका मैं, ठीक है, तो देखना आप कितना आता है आपको। इसलिए लेट आ रही है। चलिए अब अगला करते हैं, क्या कहता है सर, ध्यान सुनिएगा। Business attire refer to, attire refer to dash in a professional conduct. Business attire का मतलब होता है कि आप किस तरीके से जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं, कहीं पर जाते हैं, मीटिंग करने जाते हैं, बिजनेस मीटिंग करने जाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं, तो आपका जो कपड़े पहनने का तरीका है वो प्रोफेशनल वे में होना चाहिए। मैंने इसके भी याद करा, मैंने क्लास में बताया था कि लड़कियां जा रही है शॉर्ट्स पहन के, और लड़कियां देखो बिजनेस अटायर का मतलब है कि कैसी क्लोथिंग होनी चाहिए।
जहां पूजा है वहां शॉर्ट्स पहन के जाना है, अब जहां क्लब है वहां आप सूट पहन के जा रहे हैं। तो ये वाला एग्जाम्पल दिया था, याद है आपको? That is called clothing professional होना चाहिए, बिल्कुल सही बात। तो business attire refer to clothing in a professional conduct, right? It is to interrupt people while they are speaking. अगर आप किसी लोग, कोई पर्सन आपको बोल रहा है, कोई पर्सन बात कर रहा है और उस बात करते करते आप उसको टोक रहे हो, तो भाई क्या होगा बताओ? कोई पर्सन बात कर रहा है और बात करते करते आप उसको टोक रहे हो, तो क्या कहते हैं उसको? रूड कहते हैं। क्या कहा जाता है? रूड। पोलाइट बिहेवियर है उसका? नहीं, रूड बिहेवियर है भैया, बेकार है। बात करते करते किसी को टोकना रूड बिहेवियर माना जाता है। बहुत बढ़िया। इसके बाद at the end of day who need to be satisfied. Sir end of the day में कौन सेटिस्फाई होना चाहिए? At the end of day who need to be satisfied. Company तो बाद में भी हो सर, कस्टमर होना चाहिए यहाँ पर तो, supplier, supplier. At at the end of the day who will be satisfied, supplier customer. देखिए बुक में तो सप्लायर दे रखा है, है ना, बुक में सप्लायर ही दे रखा है ना, बट मेरे हिसाब से यहाँ पर कस्टमर होना चाहिए। Let me check, ये लिखा दोस्तों, एवरी बिजनेस हैज ऑडियंस। हर एक बिजनेस की क्या है? ऑडियंस है। ऑडियंस क्या होती है? नन अदर देन कस्टमर और क्लाइंट होते हैं। ऑडियंस क्या होते हैं? कस्टमर और क्लाइंट होते हैं। ऑडियंस क्या होता है? देखो ना, यही तो खोला है, इसलिए तुम, मुझे पता है ना तुम डिबेट करते हो मेरे साथ, इसलिए मैंने यहाँ पर खोल दिया है। क्या लिखा है? एवरी बिजनेस हैज ऑडियंस, हर एक बिजनेस की अपनी अपनी ऑडियंस है। दीज ऑडियंस नन अनदर, ये ऑडियंस और कोई नहीं, क्या है? कस्टमर और क्लाइंट है बिजनेस के। It is the duty of every business to satisfy their audience at the end of the day. आ गया ना, ऑडियंस मींस कस्टमर और क्लाइंट, दिखा दिया मैंने, बाद में मत कहना।
At the end of the day कौन सेटिस्फाई होना चाहिए sir? Client, customer, customer satisfy होना चाहिए भैया, सप्लायर थोड़ी ना। सप्लायर को सेटिस्फाई करके क्या बोलना है मुझे? सप्लायर एक नहीं तो दूसरा, कस्टमर अगर चले गया फिर कैसे चलेगा बिजनेस? सप्लायर ही नहीं है, सप्लायर हमें सामान देगा, हमें इसको पैसे देना है, बात खत्म हो जाती है। कस्टमर को हमें अलग अलग तरीके से सेटिस्फाई करना होता है, good quality product, customer support, after sale service. Clear है? मेरे हिसाब से यहाँ पर होना चाहिए सर हमारे पॉइंट ऑफ व्यू ऑर्गेनाइजेशन है इसलिए शायद नहीं भाई, आंसर के हिसाब से अपने दिमाग को चेंज मत करो, ये बच्चे काफ़ी करते हैं, आंसर लिखा होगा ना तो अपने माइंड को चेंज कर लेते हैं कि हमारा पॉइंट ऑफ व्यू तो ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू है तभी ये सप्लायर हुआ है, अदरवाइज थोड़ा ना होगा, ऐसा थोड़ी होता है। आंसर के हिसाब से आप अपने माइंड को चेंज ना करें कृपया करके। कस्टमर होना चाहिए वहां पर, at the end of the day customer satisfy होना चाहिए, राइट। टेस्ट में दूंगा ये question. Writing is dash in a nature. Writing कैसा होता है? पर्सनल, इम्पर्सनल, न्यूट्रल मतलब कांस्टेंट, और कैसा होगा बताइए? Writing is a personal in a nature. कैसा होता है? Personal in a nature. Which of the following skill is most important for profession like editor? Editor के लिए क्या इंपॉर्टेंट? एडिटर क्या करता है बताओ? ओरली बोलता है, लिखता है, क्या करता है एडिटर? आप बताओ सर। एडिटर का काम क्या है? एडिटर एक होता है तो उसका काम क्या होगा? लिखना होगा ना, तो क्या उसका अच्छा होना चाहिए? स्किल्स, राइटिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए। एडिटर का काम लिखना होता है दोस्तों, तो उसकी राइटिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए, राइट? सही कह रहा हूं मैं? बहुत बढ़िया। आगे, in which type of letter buyer want to know the price and quantity of goods they will to buy. ऐसा कौन सा लेटर होता है जिसमें बायर प्राइस जानता है, कितनी क्वांटिटी में भेजोगे, कितना प्राइस है, that is called quotation. Quotation ही तो होती है जिसमें हम pricing of the good, quantity of the goods बताते हैं बायर को कि भैया इस क्वांटिटी है उसमें भेजेंगे। ये तो बहुत सिंपल सिंपल है। एक मिनट हुआ नहीं, कोटेशन में नहीं। In which type of letter buyer want to know the price, inquiry यार, कोटेशन थोड़ी ना, इंक्वायरी, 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 कोटेशन में नहीं। एक मिनट रुक जाओ। चैप्टर का चैप्टर कौन सा है? लिटिल बिट कंफ्यूज हो रहा हूं मैं। चैप्टर बताओ एक बार, लेटर वाला चैप्टर है ये, राइटिंग स्किल एंड लेटर पे पहुंच गए हम। आ, ये रहा लेटर, बिल्कुल सही। इंक्वायरी लेटर कहते हैं buyer usually want to know the detail of goods which are willing to buy, inquiry letter, बिल्कुल अब क्लियर हो गया। लिटिल बिल मैं भी कभी कभी कंफ्यूज हो जाता हूँ, ठीक है ना। कोटेशन उसके बाद होती है कि भाई बायर ने पहले इंक्वायरी करी कि भाई कितने का गुड्स है, कितनी क्वांटिटी में है, अगर इतनी क्वांटिटी लूंगा तो क्या प्राइस रखोगे, ज़्यादा लूंगा तो क्या प्राइस रखोगे, कम लूंगा तो क्या प्राइस रखोगे। उसके बाद सेलर इस सब का जवाब देता है, उसको कोटेशन कहते हैं। सेलर इस सबका जवाब देता है तो बायर पूछेगा तो इंक्वायरी, सेलर उसका जवाब देगा तो कोटेशन। यही बताया था मैंने रेगुलर क्लास में भी और मैं ही भूल गया, बताओ। इंक्वायरी आएगा, ठीक है। How many report are there on basis of legality. देखिए सर लीगैलिटी वाला चैप्टर हमने पढ़ा था, पढ़ा था, पढ़ा था, पढ़ा था। आ जाओ मैं दिखाता हूँ आपको कहाँ पढ़ा था। एक एक चैप्टर से एक एक एमसीक्यू आ रहा, हमारे इतना टाइम लग गया इसको करने में, देख रहे हो आप, गलत बात नहीं है। Legal aspect of business, there are various case which business communication essential and non compliance could be serious legal matter impact. पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। आ, ये नहीं है, क्या क्वेश्चन क्या बोला है, इन विच टाइप ऑफ, नहीं, how many report are there on the basis of legality. कितने टाइप की रिपोर्ट होती है लीगैलिटी के बेसिस पर, यही नहीं देखा, पहले वाले में था क्या रिपोर्ट, कहाँ पर था, कहाँ पढ़ाया था रिपोर्ट आपको मैंने, याद है क्या आपको रिपोर्ट कहाँ पढ़ाया था? कह रहा है हमसे कहाँ पूछ रहे हो सर, आपको याद नहीं तो हमें कैसे होगा। मैं बेवकूफ़, तुम्हें तो पेपर देना है, मैं पढ़ा के भूल भी जाऊंगा तो कहाँ दिक्कत आ रही है। बिजनेस रिपोर्ट्स ये नहीं है, कौन सी रिपोर्ट है? How many reports are there on basis of legality. यार ये तो ध्यान में नहीं आ रहा। देखिए आंसर मैं भी बुक से देख सकता हूँ, लीगैलिटी के बेस पर बताना है हमें। रिपोर्ट तो ये है, लीगैलिटी के बेस पर चीजें बतानी है। आंसर क्या दिया है इसका?
हाँ लीगैलिटी के बेस पर ये रहा सर, ये रहा, ये रहा स्टैट्यूटरी और नॉन स्टैट्यूटरी रिपोर्ट है ना। लीगैलिटी के मतलब यही तो बात आ रही थी, लीगल रिक्वायरमेंट से, लीगैलिटी मतलब लीगल की कहीं ना कहीं डिस्कशन हो रहा है। तो स्टैट्यूटरी में और नॉन स्टैट्यूटरी रिपोर्ट होती है, दो टाइप से बांटा गया है लीगैलिटी के बेस पर, स्टैट्यूटरी और नॉन स्टैट्यूटरी। देखो मिल गया, ऐसे नहीं हवा में बात करेंगे, दो टाइप आएगा यहाँ पर। हाउ लीगैलिटी के बेस पर कितने टाइप से रिपोर्ट को बांटा गया, दो, स्टैट्यूटरी और रिपोर्ट और नॉन स्टैट्यूटरी रिपोर्ट, राइट। अब ठीक है, 38, at stay a stage wherein a member have spotted the difference in their culture, culture में जब डिफरेंस देखा जाता है and they look upon these difference as a negative, ओहो, और जब कल्चर में डिफरेंस देखा जाता है कि उनका कल्चर अलग है, हमारा कल्चर अलग है, और हम इसको नेगेटिव में, उनका कल्चर बेकार है यार, बेकार, पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं, हमारा कल्चर अच्छा है। जब ऐसे बात आती है, जब हम कल्चर में और इसको नेगेटिव वे में जब लेते हैं, तो ऐसे केस के अंदर दोस्तों इनमें से कोई भी नहीं है भैया। मिनिमाइजेशन कहाँ से आ गया, इंटीग्रेशन कहाँ से आ गया, डैनियल कहाँ से आ गया, है ना ना, नन ऑफ द अबव है इसका answer, none of the above, इनमें से कोई भी नहीं। कुछ और नाम होता है उसका, आई बताता हूँ मैं थोड़ी देर में, रुक जाओ ढूंढ के। मिस्टर ए, देखो एक चीज कहते हैं, ऐसा करके कॉपी करा, फिर इस कॉपी, कॉपी का ऑप्शन नहीं है, अभी दिखाते हैं, रुक जाओ, मिल तो गया पर एक बार रीचेक कर रहा हूँ मैं। ये देखो मिनिमाइजेशन डिफेंस डैनियल, ये तो स्टेप्स थे कि आपको स्टेप फॉलो करना है। देखो मिनिमाइजेशन इंटीग्रल इंटीग्रेशन डैनियल, ये था स्टेप्स थे, ये तो इंटीग्रेशन ये है sir. When a person believe that his or her culture, मेरा कल्चर सुपीरियर है, बड़ा है कंपेयर टू अदर कल्चर, मतलब मेरा कल्चर बड़ा है, आपका कल्चर छोटा है, इस तरीके से हम बात करते हैं दोस्तों, इस तरीके से हम बात करते हैं।
ठीक है, तो हम उस केस के अंदर कहते हैं ये हो गया, एक तो ये बोल सकते हैं, दूसरा इस पे करेक्टनेस और एक चीज और देख लेते हैं। ये रहा सर पूरा एग्जैक्टली आ गया। देखिए यहाँ पर ये बात कर रहा है, ये, ये बात कर रहा है कि ये कह रहा है कि मेरा कल्चर ज्यादा बड़ा है as compare to other culture, उनसे ज्यादा बड़ा है, नेगेटिव की बात नहीं हो रही, इसलिए मैं दोबारा चेक कर रहा था। डिफेंस, डिफेंस के अंदर देखिए इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, इसको एक बार पढ़ लेना, ठीक है ना आप। डिफेंस के अंदर देखो आप क्या लिखा है, Once the member have spotted that the difference in a culture and their look upon their difference in is a negative, तो उसको क्या कहते हैं, डिफेंस कहते हैं। कि वो अपने कल्चर और कहता है कि मेरा कल्चर तो ठीक है और दूसरे कल्चर बेकार कल्चर है, तो उसको क्या कहते हैं, डिफेंस कहते हैं। ये नहीं है defence. Mister A and mister B belonging to distinct culture background, अलग अलग कल्चर से डिपेंड करते थे। मिस्टर बी जो है बिलीव करते हैं इसका कल्चर सुपीरियर है, देखो क्या लिखा है, सुपीरियर आ गया ना वही, एथोन सेंट्रिज्म, इथोनोसेंट्रिज्म, इथनोसेंट्रिज्म, हाँ एथनोसेंट्रिज्म ये कह सकते हैं उसको, एथनोसेंट्रिज्म, जिसमें हमने अभी अभी पढ़ा कि यहाँ पर क्या होता है एथनोसेंट्रिज्म में कि हमारा कल्चर सुपीरियर है, ज़्यादा बड़ा है, कहते नहीं है हम ठाकुर है, हम राजपूत है, ऐसे कहते हैं ना, तो कहते हैं ठाकुर है राजपूत है, ऐसे बोलते हैं ना, गलत है, ऐसे तो गलत ही है यार, फिर भी ऐसे अपने कल्चर को सुपीरियर मत रखो। ये एक गलत जो मैं बोल रहा हूँ ये लॉ की लैंग्वेज बोल रहा हूँ, लॉ इसको गलत कहता है कि आप अपने कल्चर को सुपीरियर कह रहे हो, दूसरे कल्चर को जारी रे तू भाई हमारी नीची कास्ट का है, तू ये सब कास्ट के बेसिस पर डिफ्रेंशिएट करना। तो मिस्टर ए और दोनों अलग अलग कल्चर से डिपेंड कर बिलोंग कर रहे थे। मिस्टर बी कहता है कि मेरा कल्चर सुपीरियर है as compare to mister A, इसको एथनोसेंट्रिज्म कहते हैं। बिल्कुल टू दी पॉइंट बात आ गई यहाँ पर। Dash state at which member, stages याद करिएंगे सर आप, ठीक है ना, ये सारी स्टेजेस आप याद करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है ये। देख लो इससे कई क्वेश्चन बन रहे हैं, तो आप खुद जान लीजिए कि स्टेज कितनी इंपॉर्टेंट है। That stage at which member learn to accept each other culture, जब हम दूसरे कल्चर को एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ यार ये भी ठीक है, इनका कल्चर भी ठीक है, ये दैट इज कॉल्ड एडॉप्शन। क्या कहते हैं उसको, एडॉप्शन। एडॉप्शन मतलब होता है एडॉप्ट करना, दूसरे के कल्चर को क्या करते हैं हम, एडॉप्ट करते हैं, एडॉप्शन। देखो ये रहा। In fifth state internally sensitive the member function by they learn more about, नहीं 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 नहीं, एडॉप्शन एक्सेप्टेंस है। Reasonable goal every organisation must seek to achieve the expanding across the culture. नहीं ये भी नहीं है भाई, जो भी ना है, जो भी ना है, एडॉप्शन है यार। देखो ये लिखा ना, mentally shift, adapt, adjust, operate within the other culture after understanding both the culture. Adoption हम कह सकते हैं, एडॉप्शन यहाँ लिखा है, वहाँ एडॉप्शन लिखा है, one of the same thing, ठीक है ना, कोई डाउट?
Recognition that the different types of culture, the similarity and difference between them without being judgmental is called acceptance, cultural sensitivity, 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 adoption और integration. Recognition the different types of culture. देखो पहले मैं आपको ये पढ़ाता हूँ, रुक जाओ एक मिनट, फिर आपको ये समझ में आएगा। ये पढ़ो, देखो ये पढ़ो, ये लाइन ही पढ़ो। Cultural sensitivity is defined as recognizing the different types of culture, the similar and difference between them without being judgmental, without being, पूरी लाइन कॉपी करी हुई है। Recognize the different types of culture, देखो recognize the different types of culture, इसके बाद देखो similarity and difference between the without being judgmental is called, without being judgmental is called cultural sensitivity, cultural sensitivity. देख रहे हो आप पूरी लाइन, देखिए आप तो आंसर, आप तो आंसर देख के जवाब दे रहे हो बेवकूफ हो, मैं आपको बुक में दिखा रहा हूँ जानबूझकर, तो समझ लो ये चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है। देख रहे हो आप, ये चैप्टर याद करके जाएंगे। सुनो, इस चैप्टर से इससे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इससे भी पूछ सकता है, इससे भी पूछ सकता है, तो ये चैप्टर का ये वाला पॉइंट जो है वो याद करके जाना है आपको, ठीक है। एक एक ऊपर ऊपर की लाइन याद करनी है। Which of the following is not an example of physical communication barrier? इसमें से कौन सा ऐसा है जो एग्जाम्पल नहीं है फिजिकल कम्युनिकेशन बैरियर का? Is not an example of physical communication barrier. अगला चैप्टर ये बिजनेस बैरियर। ये देखो फिजिकल बैरियर, डिस्टेंस आता है, इन्वायरमेंट आता है, टेक्निकल डिस्टर्बेंस आता है और टाइम आता है। अब क्या नहीं है, टेलीफोनिक डिस्टर्बेंस वही टेक्निकल वाला आ गया, डिस्टेंस आ गया और इन्वायरमेंट से आ गया नॉइस, ठीक है ना, डिस्टेंस आ गया, इन्वायरमेंट से नॉइस का आ गया, इन्वायरमेंट से बहुत नॉइस आती है, आ, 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 नहीं इन्वायरमेंट से वेदर कंडीशन आता है, इन्वायरमेंट से वेदर कंडीशन आता है।
बैकग्राउंड नॉइज भी आ सकती है यार। फिजिकल कम्युनिकेशन का मतलब क्या हुआ कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ, नॉइज बहुत तेज है तो आप सुन नहीं पा रहे, तो फिजिकल बैरियर के अंदर आ जाता है। पर लैंग्वेज जो होता है ना, लैंग्वेज वो आता है सिस्टमेटिक बैरियर के अंदर। देखो यहाँ लिखा हुआ है सिमेटिक बैरियर के अंदर, सिमेटिक बैरियर और लैंग्वेज बैरियर। तो सिमेटिक बैरियर का एग्जाम्पल है लैंग्वेज बैरियर, ना कि फिजिकल बैरियर का, ठीक है ना। तो इसमें से कौन सा एग्जाम्पल नहीं है फिजिकल बैरियर का? लैंग्वेज नहीं है। वो कहता है excessive usage of technical words, double meaning words, technical words हो गए, डबल मीनिंग वर्ड्स हो गए, जो दूसरा समझ नहीं पा रहा, आप ऐसे तरीके से बोल रहे हो घुमा फिरा के बातें, वो समझ कुछ और रहा है। मतलब एक वर्ड के दो मतलब जब हो जाते हैं, डबल मीनिंग का वो डबल मीनिंग वाली बात नहीं कह रहा मैं, जब किसी एक वर्ड के दो मतलब निकाल लेते हैं, मैं कुछ और बोलना चाह रहा था, आप कुछ और समझ गए, तो ऐसी केस के अंदर कहां पर आते हैं सारे कौन से बैरियर है? लैंग्वेज बैरियर है। लैंग्वेज की बात हो रही है ना यहाँ पर, मैं कोई वर्ड बोल रहा हूँ उसके दो मतलब निकल रहे हैं, that is called language barrier. वो लैंग्वेज बैरियर को क्या कहते हैं? सिमेटिक बैरियर, ठीक है sir. Last, information overload is when listener get inadequate information, listener get too much information, listener get adequate information, या लिसनर इज इनअटेंटिव। तो आप बताइए सर, इंफॉर्मेशन कब ओवरलोड हो जाएगी? भाई इंफॉर्मेशन ओवरलोड मतलब मैं आपको बताया जा रहा हूँ, मैं पढ़ाई जा रहा हूँ, पढ़ाई जा रहा हूँ, पढ़ाई जा रहा हूँ, पढ़ाई जा रहा हूँ, आपका मन ही नहीं हो रहा क्योंकि आप बहुत कुछ ले चुके हो। Listener get too much information. मैं अगर आप सुबह से लेकर रात तक पढ़ाऊँ आपको तो आप कहोगे भैया आप इन आप सुनोगे ही नहीं, चले जाओगे, सुनोगे ही नहीं, अंधेरा कर दोगे, पड़ा रहेगा फोन ऐसे। जब आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं और आप नहीं ले पाते उसके बाद, तो ओवरलोड इंफॉर्मेशन कहते हैं। Listener get too much information. बस जब लिसनर को बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है तो इंफॉर्मेशन ओवरलोड किया जाती है। खत्म हो गए। एक बार में थर्टी वन से लेकर फोर्टी फोर तक दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, थर्टी वन से फोर्टी फोर दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, फिर खत्म करते हैं। Business attire refer to clothing of professional conduct. It is interrupt people while they are speaking, that is called rude. At the end of the who need to satisfy? Customers. Customer को सेटिस्फाई करना होता है, ठीक है। राइटिंग में क्या होना चाहिए? पर्सनल इन नेचर होना चाहिए। राइटिंग कैसे होनी चाहिए? Personal in nature. एक एडिटर को कैसा इंपॉर्टेंट स्किल होनी चाहिए इसके अंदर? राइटिंग स्किल होनी चाहिए। बायर जब प्राइस पूछता है तो कहते हैं इंक्वायरी, और सेलर जब बताता है कहते हैं कोटेशन, इंक्वायरी आएगा। लीगलिटी के बेसिस पर कैसे बांटा? दो तरीके से, स्टैट्यूटरी और नॉन स्टैट्यूटरी रिपोर्ट। इसके बाद वो कौन सी स्टेज है जहां पर difference in their culture and they look upon these difference as a negative, क्या होता है? नॉन ऑफ द अबव, क्योंकि वो, वो जो, अ, स्टेज है वो है डिफेंस। क्या है? डिफेंस, ठीक है। इसका क्या था कि मिस्टर ए और मिस्टर बी आपस में अलग अलग कल्चर से, मिस्टर बी कहता है मेरा कल्चर सुपीरियर है, that will the answer, answer is.
एथनोसेंट्रिज्म। बोलने में भी रुकना पड़ रहा है। डैश ऐसी कौन सी स्टेज है जहां पर हम दूसरे के कल्चर को मेंबर लर्न टू एक्सेप्ट करना सीखते हैं, that is called adoption, right. Recognise and different types, that is called cultural sensitivity में कहते हैं हम जब दूसरे के कल्चर को समझते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं और देखते हैं हमारे में सिमिलरिटी कितनी है, उनके कल्चर से डिसिमिलरिटी कितनी है, that is called cultural sensitivity, right. इसके बाद ये इनमें से कौन सा एग्जाम्पल नहीं है फिजिकल कम्युनिकेशन बैरियर का? लैंग्वेज नहीं है। जब आप एक वर्ड के जब दो मतलब निकलते हैं उसको बोलते हैं लैंग्वेज बैरियर, जिसको कॉल्ड सेमेटिक बैरियर। इंफॉर्मेशन जब ओवरलोड हो जाती है तो कहते हैं listener get too much information, that's over, खत्म। याद हो गया? True false. पहला, the word communicare mean share, yes, communication का मतलब क्या होता है? शेयर, ट्रू है। पहले का आंसर क्या है? ट्रू। दूसरे का answer, communication that arise out of social relationship, social relationship, सामाजिक रिलेशनशिप बनाने के से जो कम्युनिकेशन होता है, कम्युनिकेशन that arise, भाई मैं किसी से बात बात कर रहा हूँ तो वहां मेरी कम्युनिकेशन हुई, इसको वर्टिकल कम्युनिकेशन कहते हैं? नहीं, फॉल्स, ये वर्टिकल कम्युनिकेशन नहीं होता। Television, radio, advertisement are the example of broadcast, yes, broadcast में यही होते हैं, ट्रू है। Advertisement derive from the Latin word, ये आप देख लेना, गूगल पे चेक कर लेना, एडवर्टाइजमेंट को लैटिन वर्ड में क्या कहते हैं, ये नहीं कहते, इतना पता है मुझे। वेनल क्लिम, देख ले एक बार, कॉपी भी नहीं होगा, एक बार चेक कर लेना, ये आपको बुक में मिलेगा भी नहीं, चेक कर लेना एक बार एडवर्टाइजमेंट को लैटिन, पहले देख ही लेता हूँ मैं एक बार, रुक जाओ, है ना, आप भी देख लो। एडवर्टाइजमेंट को लैटिन वर्ड में कहते हैं tabula, T A B U L A, tabula, T A B U L A, याद रहेगा, तबुला, तबुला, ये क्या है? टी ए, मैं कमेंट कर रहा हूँ, ठीक है ना, टी ए, आप लिख लो कहीं पर, मैं बोल रहा हूँ, T A B U L A, T A B U L A, ये कहते हैं सर एडवर्टाइजमेंट को, ठीक है दोस्त, तो ये फॉल्स है। Employee disengagement is a result, employee Disengagement is a result of poor communication. Disengagement मतलब हो गया एक तरीके का। सर लैटिन वर्ड इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है? इंपॉर्टेंट कुछ नहीं होता भाई, चला आ रहा है पहले से। लैटिन वर्ड का मतलब क्या होता है मैं बताता हूँ। रोम की लैंग्वेज को लैटिन वर्ड कहते हैं। लैटिन, जैसे हमारी इंडिया में लैंग्वेज क्या है, हिंदी है ना, ऐसी रोम एक कंट्री है, उनकी लैंग्वेज है लैटिन लैंग्वेज। तो जो भी लॉ बने हैं, जो भी कानून बने हैं, वो वहीं से बने हैं। कई बार हम देखते हैं जर्मन लैंग्वेज, इटालियन में क्या कहते हैं, लैटिन में क्या कहते हैं, तो अलग-अलग ये जानना चाहते थे लोग कि यार अगर इंडिया में ऐसा कहा जा रहा है, इंग्लिश में ऐसे कहा जा रहा है, तो जर्मन में क्या कहेंगे सेम वर्ड को, लैटिन में क्या कहा जाएगा। तो लॉ जो लिया गया है वो कहाँ से लिया गया है, रोम के कंट्री से लिया गया है लॉ को। इंग्लैंड ने कहाँ से लिया था लॉ, हमारा, हमारा लॉ कॉपी कहाँ से है, इंग्लैंड से बेसिकली। और इंग्लैंड ने कहाँ से लिया है, रोम से, इसलिए वो चला हुआ आ रहा है। तो लो, रोम यूज़ करते, रोम कंट्री यूज़ करती थी लैटिन लैंग्वेज, ठीक है ना। इंग्लैंड कौन सी कंट्री, इंग्लैंड यूज़ करती है इंग्लिश लैंग्वेज, और हमें हमारा यूज़ है हिंदी। हम तो इंग्लिश का हम तो कॉपी कर लेते हैं। ग्रीक, हाँ, तो ये लैंग्वेज है सर, ग्रीक लैंग्वेज है। एक वर्ड को अलग अलग लैंग्वेज में कैसे कैसे बोला जाता है। एडवर्टाइजमेंट को टेबुला कहा जाता है लैंग्वेज। एम्प्लॉय डिसएंगेजमेंट का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है पुअर कम्युनिकेशन। जब एक एम्प्लॉय गलत कम्युनिकेशन करता है, पुअर कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है उसकी, उसको एम्प्लॉय डिसएंगेजमेंट कहा जाता है। ट्रू है। One way communication process is a circular model. नहीं, सर्कुलर कहाँ से आएगा? सर्कुलर कब होता है, यहाँ से यहाँ बात पहुंची और यहाँ से यहाँ बात वापसी आई। टू वे कम्युनिकेशन में सर्कुलर आता है ना, एक से एक, इससे ये, that is called false. One way communication में सर्कुलर मॉडल नहीं बनता, टू वे कम्युनिकेशन में बनता है। इसके बाद हैप्टिक का मीनिंग आप एक बार देख लीजिएगा। हैप्टिक का मतलब होता है the use of touch in communication, use of touch in communication. Communication करते टाइम आप जब टच करते हैं, एक लड़का जा रहा है अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, और क्या हाल है, चलो ऐसे करके जा रहा है, कम्युनिकेशन करते करते टच कर रहा है, तो that is called use of touch in communication, that is called haptic. बिल्कुल ट्रू है। हैप्टिक के अंदर आप कम्युनिकेशन करते करते टच करते हैं। अब जरूरी नहीं है लड़का लड़का, एक लड़का अपने दोस्त के साथ जा रहा है और पता नहीं क्या हुआ उसको, इतना भी उसने पीछे घुसन मार दिया उसके, वो ऐसा क्या हो गया, तुम्हारा भी कह रहा मजा आ रहा है बस। Chain of command means level of authority. Chain of command का मतलब क्या होता है? लेवल ऑफ अथॉरिटी। ये तो पढ़ा आपने मैनेजमेंट में, chain of command, level of authority, किससे कहां पर लेवल पे ट्रांसफर होगी authority, responsibility, accountability. Social media post is a writer typing written type of communication. Yes, social media में आप क्या करते हो? ओरली तो नहीं करते, रिटर्न में करते हो। सोशल मीडिया जो पोस्ट करते हो आप क्या करते हो? रिटर्न। अब तो ओरली भी होने लगा है वैसे, हालांकि रिटर्न टाइप कह सकते हैं उसको, हाँ कह सकते हैं। Statutory report are required to prepare and submit periodically on matter required by the organization. Yes, statutory report हमें जमा करानी पड़ती है जब हमें ऑर्गेनाइजेशन में पता है कि ये जमा लीगल है, लीगलिटी है। स्टैट्यूटरी का मतलब होगा कंपलसरी, आपको जमा करानी ही पड़ेगी, आप मना नहीं कर सकते इसको। बिल्कुल सही है, ट्रू। रीचिंग बिफोर और on time of meeting reflect, यार ये आपको खुद पढ़ना होगा, सेल्फ करो, ये फिल इन द ब्लैंक सेल्फ करने हैं आपको, ठीक है, खत्म। फिल इन द ब्लैंक देखो सेल्फ करने होंगे, इनको क्या करना होगा, इनको आपको याद करना होगा। एमसीक्यू में चार ऑप्शन होते हैं, इसमें ट्रू फॉल्स होते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स में आपको याद करना पड़ता है। तो ये मेरे बताने से नहीं होगा, ये आपको खुद को याद करना पड़ेगा, क्योंकि चैप्टर तो हम पूरा सिलेबस पढ़ चुके हैं, तो आपको फिल इन द ब्लैंक्स को खुद से रीड करके याद करना है कि इसका आंसर क्या था, इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है, ऐसे। और कोई बात है अगर समझ ना आए तो उसको वही पॉइंट को आप बुक में जाकर देखो, बताया होगा मैंने, ठीक है ना। तो ये आप सेल्फ से करेंगे, खुद करेंगे, मतलब एक बार पढ़ लेना, मतलब ज़्यादा फोकस आप एमसीक्यू में रखना है, पर एक बार आप इसको भी घुमा देना, ठीक है। पर ख़त्म हो गया कोर्स, रिवाइज कर लिया सारा, रिवीजन करा दिया मैंने आपको, रिवीजन इन द सेंस कि आपको एमसीक्यू सारे याद करवा दिए। 44 के 44 एमसीक्यू आपको याद है। आज आप एक बार दो से तीन बार इसको रिपीट कर लेना, एक बार दो या तीन बार इसके एमसीक्यू रिपीट कर लेना, कल दो या तीन बार एक बार इसके एमसीक्यू रिपीट कर लेना, पेपर तक भूलोगे ही नहीं, पेपर तक भूलोगे ही नहीं आप। लास्ट टाइम पे जब आएगा ना पेपर आने वाला है तो दो तीन बार इसको रिपीट कर लेना, ठीक है जी। Bye bye, take care.